as hello दोस्तों तो चलिए इस लेक्चर में आज हम लोग बात करेंगी इतिहास के बारे में इसमें हम लोग बात करेंगी आपका बारत का इतिहास और विकी कहीं जाएं अगर यह लेक्चर आप ठीक है बस एड़ेश्ट करिए किसी भी तरह से क्योंकि यह लेक्चर तब रेकॉर्ड किया गया है जब ना तो मेरे पास इतना टाइम था कि आराम से कर सके ना ही आप लोगों के पास था ठीक है तो आपको एड़ेश्ट करना है जैसा भी है आगे तो इसमें हम लोग बात करे बारे में बैदिक सब्विता की बारे में महा जैन पदों का उदाय जैन धर्म देखेंगे बोध धर्म देखेंगे सेफ धर्म देखेंगे बैश्ण धर्म देखेंगे इसलाम धर्म देखेंगे इसाई धर्म मगद राजी का उतकर्स सीकंदर मौर समराच ब्रह्मन समराच भ राजबंसों का अभूद है ठीक है यह होगा आपका प्राचीन भारत में इतना फिर बात करेंगे हम लोग मद्द कालीन भारत के बारे में इसमें बात करेंगे भारत पर अरवों का अकमर हुआ उसे देखेंगे महमूद गजनभी को देखेंगे मुहमद गौरी को देखेंगे सल्तनत काल को देखेंगे विजे नगर समराज को देखेंगे बहमनी राजी को देखेंगे सुतंत प्रांतिय राजी को देखेंगे सोफी आंदोलन को देखेंगे भक्तियान दोलन को देखेंगे मोगल समराजी को देखेंगे मोगल सासन विवस्था को देखेंगे मराठों का उतकर्ष देखेंगे ठीक है यह होगा आपका मद्देकालीन भारत याद रखिए फिर से मैं यही बोला हूँ कि वन डे ग्याम तद तो मैं कम्प्लीट कारंटी ले सकता हूँ कि इससे बाहर एक भी कुश्चन्स नहीं जाएगा लेकिन आईएस PCS में कुछ कुश्चन्स यह से आजाते हैं जो बड़े डिसकर्शन के ताई बड़े निसकर्शन निकालना पड़ता है वो डेटेल ही पढ़ना पड़ेगा तभी तुम्हारी सॉल्व कर पाऊगे तुम लोग तो वन डे एक जाम तक आपके लिए रीडे जन के पॉइंट वीडियो से बहुत अच्छा वीडियो है क्योंकि एक ही लेक्चर में पूरा इतिहास आपका फिर चाहे भारत का हो फिर विष्ट का हो मिल जाएगा पिर बात करेंगे हम लोग आधुनिक भारत के बारे में इसमें बात करेंगे उत्तर कालीन मुगल समराट भारत में यूरोपिय व्यापारी ब्यापारी कंपनियों का आगमन देखेंगे बंगाल पर अंग्रेजियों का अधिपत देखेंगे अंग्रेजियों का मैसूल से सम्मण सिख एवं अंग्रेज देखेंगे कंपनी के अधीन गवर्नर जनरल देखेंगे 18-17 की महान किरांती देखेंगे अंग्रेजी सासन के दोरान हुए मत्पूं विद्रो देखेंगे भारत का सुतंता संग्रस देखेंगे इसम भात्पूर्तत जो है वो भी देख लेंगे भारती राष्टी आंदोलन से सम्मदित महत्पूं संगठन सरस्थाएं देखेंगे भारतीय राष्टीय आंदोलन से सम्मधित महत्पूर्तत्थ देखेंगे, भारत के महाल सहीद देखेंगे, भारतीय सुतंता आंदोलन के दोरान देगए पिरमुक बचन एवं नादे देखेंगे, सुतंता आंदोलन से सम्मधित प्यकासित पत्तिकाएं देखेंगे हम लोग, पत्तिकाई वपुस्त कें देखेंगे कॉंग्रिक्स अधीवेशन देखेंगे सभी कब और कहां हुए यह भी देखेंगे भारत का इतिहासिक भारत की जो इतिहासिक लडाईया हुई उसे देखेंगे फिर मुख राजबंस देखेंगे संस्थापक तत्हाराजधानिया देख का एकी करण देखेंगे जर्मनी का एकी करण देखेंगे रूसी करांती देखेंगे उद्धोगी करांती देखेंगे इंग्लेंड में करांती देखेंगे पिथम विसे देखेंगे चीनी करांती तुर्की इटली में फार्शिस्टों का उदाय देखेंगे जर्मनी में नाजी कम्पलीट हो जाएगा तो इस लेक्चर में हम लोग कम्पलीट आपका शुरू करेंगे 2ं qi pit ait प्रहाचीन भारत से और उसके बाद हम रोुग म्द्ध्यकालीन भारत देखेंगे आधुनिक भारत पूरा घंपलर करेंगे जिस इतियास तरते इसी तरहागे हम लोग paper पूर कंप्लीट देखेंगे पिर चाहे आपका भारत का ओ विसका ओ ठीक है इस तरह चे मेरा नाय की जान्दा आप लोगों को बटक ना नहीं पड़ेगा और एक ही जगे आपका पूरा कंप्लीट मिल जाएगा तो आप लोगों को भी सहूलियत होगी से ठीक है हेलो दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर चुके ये थी लूस-इंड सामानियां तो चलिए बिसाय सुची देख ली थी हम लोगों ने पिछले लेक्चर में अब इसमें बात करते हैं हम लोग प्राचीन इतिहास को सुरूं करते हैं इतिहास के बारे में जानते हैं ठीड़ भारत का इतिहास उत्तर में हिमालय से लेकर दश्चेड में समुद तक ठेलाया उप महादी भारत वर्स के नाम से ग्याद है जिसे महाकाब तथा फुराणों में भारत वर्स अर्थाद भारत का देश का तथा यहां के निवासियों को भारती अर्थाद भारत की संतान का गया है युनानियों ने भारत को इंडिया और मद्दे कालीन मुसलिम इतिहास कारों ने हिंद अत्वा हिंदोस्तान के नाम से सम्मूदित किया तो याद रखिए भारत वर्स को भारत का देश भी का जाता है यहां के निवासियों को भारती यानी की भारत की संतान का गया है गुव्यानियों ने भारत को इंडिया का आये, तथा मद्यकालीन मुस्लिम इतिहासकारों ने हिंद अथवा इंदुठान के नाम से संबदित किया है भारत को अपने. भारती इतियासको अद्यान की अधियां की विधा के लिए तीन भागों में बाठा गया है. याद रखिए प्राचीन भारत प्रह मद्यकालीन भारत और प्रह आधुनीक भारत तो इस लेक्चर में में लोग बात करते हैं प्राचीन भारत के बारे किसके बारे में प्राचीन भारत के बारे में ये कौन-कौन से हैं धर्म ग्रंथ, इतिहासिक ग्रंथ, विदेशियों का विवरण, फिर पूरातत्य संबंदी साप्च, तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग, धर्म ग्रंथ एबं इतिहासिक ग्रंथ से मिलने वाली मत्मुन जानकारियां, भारत का सर्व प्राचीन धर्म ग्रंथ क्या है वेद, याद रखिए कई बार परिक्षा में पूछा जा चुका है कि भारत का सबसे पुराना धर्म ग्रंथ कौन सा है वेद, जिसके संकलन करता महय सी कृष्ण द्वापाय और वेद व्यास को माना गया जाता है, वेद चार हैं, कौन-कौन से हैं, फिर यजुबेद, यजुबेद, सामवेद और अथरवेद, तो कौन-कौन से हैं, रिगवेद, यजुबेद, सामवेद, अथरवेद, फिर सबसे पहली बात करते हैं, रिगवेद के बारे में, रिजाओं के क्रम बद्ध, ज्यान के संग्रह को रिगवेद कहा जाता है, खिल्ल पार्ट के ग्यारा सूप्तों सहत हैं और इसमें रिगवेद में 10462 रिचाएं हैं इस बेद की रिचाओं के पढ़ने वाले रिषी को होद कहा जाता है इस बेद से आरी की राजनितिक पेडाली इवंगितिहास के आरी में जानकारी मिलती है विस्वामित द्वारा और फिस्ट गायति मंत है तो याद रखिए जो रिगवेद का तीसरा मंदल है गायति मंत से समंदित है इसके नौवे मंदल में देवता सौम का उलेख है इसके आठवे मंदल में मंदल की हस्त लिखतरे चाओं को खे कहा जाता है चतुर्स वर्ड समाज की कल्पना का आदी स इसरोत रिगवेद की तस्वे मंदल में बर्ड पूरुष सूप थे जिसके अनुसार चार वर्ड ब्रहमण चत्रिये वैस सुध यह चारों कौन-कौन से चार वर्ड ब्रहमण चत्रिये वैस तथा सुध आदी पूरुष ग्रम्मा की क्रमसा मुख भुजाओं जांगाओं और चृणओ से उत्पन हुए इन चारों पर्ड वर्ड वर्ड वर्डों का कहा से उतपन है तो पूरुष ग्रम्मा की क्रमसा मुख बोजाओं जागों से और चर्णों से ठीक फिर बात करते हैं धरम सूथ चार पर मुख जातियों की इस्तितियों विवसायों दायतों कर्तबों तथा विसे सदिकारों में इसपर्ट विभेद करता है बावन बावना अवतार की तीन पवों के ख्यान का प्राचीनतं त्रिवत इन रिगवेद है रिगवेद में इन्द के लिए 250 तथा अगनी के लिए 200 रिचाओं की रचना की गई है इन्द के लिए कितने हैं 250 याद रखिए और अगनी के लिए 200 रिचाओं की रचना की गई है फिर प्राचीन इतिहास किस साधन के रूम में बैदिक साहित में रिगवेद के बाद सत्वत ब्रहमर्ड का इस्थान है फिर आता है ये रिगवेद के बाद की याजूर बैद सास्वर फार्ट के लिए मंत्रों तत्ता बली के समय अनुपालन के लिए नेमों को संकलन याजूर बैद कहलाता है इसके फार्ट करता को अधेर यूग कहते हैं यह एक ऐसा बैद है जो गद्ध एवंपद दोनों में है तो कई बार पर इक्छाओं में पूंचा जा चुका है कि यह ऐसा कौन सा बैद है जो गद्ध एवंपद दोनों में है तो याद रखी यह जूर बैद है फिर आ जाता ह हमारा कौन सा आ जाते हैं सामवेद यह गाई जा सकने वाली रिचाओं का संक्लन है इसके पार्ठर करता को उद्धात कहते हैं इससे भारतिय संगीत का जनक कहा जाता है यह भी कई वार पर इक्छा में पूचा चुका है कि भारतिय संगीत का जनक कौन से वेद को कहते हैं तो यह सांबेद कौन सा सांबेद थी फिर हमारा अथर विवेद अथरवार इसी द्वारा लिख प्रचित इस वेद में रोग नीवारन तंतमंत जादू कोना स्राफ वसी कर आलशी वाद इस्तुती फ्राश्चित औस दी अनुसंधान विवाय प्रेम राजकरम मात्र भूमी महमत अधर विवेद विश्याओं के से समध्ध मंत तता सामानने मनुस्ष्के विचारों विश्वासों अंदे विश्वासों इत्यादी का बरण है अथर विवेवेद में इसके सबात तता एवंसमिती को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है सबसे प्राचीन बेद रिख बेद एवन सबसे बात याद रखिये यहाँ, क्या है, सबसे प्राचीन बेद कुन सा है, सबसे बात का बेद है, अथरविवेद, बेदों को वली वाती समöhने कि, छे बेदाबों की रचना हुई है, ये हैं सिच्छा, जियोतिस, कल्ब, ब्याकरण, निरुक्त तथा चन्द फिर बात करते हैं भारती इतिहासी कत्थाओं का सबसे चक्रमबद विवरण पुराणों में मिलता है इसके रचेता पुराणों की लौम हरस अथवाई इसके पुत उग्ज सर्वा माने जाती है इनकी संख्या अठार है फुराणों की ठीक जिनमें से केवल पांच मत से भायू विश्णू ब्रामड एवन भागबद में ही राजाओं की बंसावली पाई जाती है ठीक पुराणों में मत से पुराण सबसे प्राचीन एवन दर्माडिक है याद रखिया यहाँ देख लेते हैं पुराण संबंदित बंस देख लेते हैं तो याद रखिये विश्णू पुराण किसे संबंदित कौन से बंस है मौरी बंस अंगे बात करते हैं अधिकतर पुराणों पुराण सरल संस्कित स्लोप में लिखे गए है इस्तरियों तथा सूध जिने बेद पढ़ने की अनुमती नहीं थी वे पुराण सुन सकते थे किनकी बात करें जी याद रखे इस्तरियां और सूध मैलाओं और सूध को बेद पढ़ने की अनुमती नहीं थी याद रखे इन्हें के वाद जिस लोग सुन सकते थे पुराणों का पार्ट पुजारी मंदरों में किया करता था इस्मिती गरंतों में सबसे प्राचीन प्रमा मनुस्थमिती मानी जाती है यह सुंग काल का मानक ग्रंथ है नारद इस्मिती गुपत युग के विशह में जानकारी पिदान करता है जातक में बौद के पूर्ब जनम की कहानिया वाड़े थे ही नान का प्रमुक ग्रंथ है कथा वस्तु इन्यान यह बौद साखक थी एक जिसके महात्मा बौद का जीवन चरित अनेक कथानकों के साथ बर्ड़ थे इसमें जैन साहित को आगन कहा जाता है जैन तरम का प्राम्बे की दियास कल्प सूत से ग्यात होता है जैन गेंत भगवती सूत में महावीर के जीवन कृत्तों तथा अन्य समकालिक के साथ उनके स समographers का बेबरान मिलता है अरतस्त के लीएका है याद रखी अरतस्त जो है वह चाडक ने लिखी थी ट्री को कोटिल या विश्नुकुत भी बोला जाता है यह सबसे पहले याद रखी अरक है क Richmond है चाड़कने कई बार पिपरों में पूंचा जुका है यह 15 अधी करणों एवन 180 पिकरणों में विभाजित है कौनसी अर्थसाथ इसमें मौर कालीन इतिहास की जाने करीव प्राप्त होती है संस्कित साहित में इतिहास घटनाव क्रमबद लिखने का सरफ्रतम फिरयास कलहड द रचित पुस्ता कौन सी है राज तरंगनी जिसका संबंद कस्मीर से है तो याद रखे अर्थसास्त लिखी थी कोटल ने जिनका चाड़क नाम है और कलहड में लिखी राज तरंगनी जिसका संबंद कस्मीर से राज तरंगनी का और अर्थसास्त का था मौर बंस से संबंद अर्वों का सिंद विजय का वितांत चचनामा अली एहमद ने लिखा था में सुरक्षे था टीर चचनामा कितने लिखा अली एहमद ने अश्टध्याई संस्क्रित भासा ब्याकरण की पित्धम पुष्टक है इसका लेका के पढ़नी पढ़नी इसके मौर के पहले इतिहास त अवस्था की जानकारी प्राफ्त हो थी इससे अश्टध्याई से कात्यायन की गार्गी सहता एक जियोतिस्क्रत है फिर भी इसमें भारत पर होने वाले इहमद आकमर का उलेक बलता है पतंजली फुस्च मित्य सुंग के प्रोहित थे पतंजली इनके महाभास में सुंगों क एतिहास का पता चलता है इससे अब करते हैं लोग बितेशी यात्रियों से मिलने वाले तिनवों की जानकारी तो सबसे वीषरण आश्चर जनत कहानियों से प्रिपूर्ण होने की कारण आविस्वस्जनिय है फिर हमारे हैरोडोटस सिभ इतिहास का पिता कहा जाता है हैरोडोटस को इतिहास का पिता कहा जाता है याद रखिए इसने अपनी कुस्तर हिसटोरी का में पांच भी सताबदी इसापूर्ग के भारत भारत के संबंदिक अबाइडन किया है परंतो इसका विवरण भी अनुस रोतियों एवं अपवाहों पर आधा रहे थे टेसियस हेरोडोडस फिर बात करते हैं सिकंदर के समर आने वाले लेकक में नरियाकस आने सिकेटस आस्टोगूलस की विर्भण अथेक प्रमाड़े के वंबिस्वसनी है फिर बात करते हैं मेगस्थनीज यह सेलुकस निकेटर का राज़दूर था जो चंदगुप्त मौर की राज़दर्वार में आया था इसने अपनी पुस्तक लिखी है इंडिका में मौर इग्विन समाज एवं सच्किती के विशन में लिखा तो मेगस्थनीज की पुस्तक कों सी ने इंडिका याद रखी डाइमिकस यह सिरियन नरेस आन्तियोकस का राज़दूर था जो बिंद इसके राज़दर्वार में आया था टॉलमी इसमें दूसरी सताब्दी में भारत का भोगोल नामक पुस्तक लिखी भारत का भोगोल किसमें नामक पुस्तक इसने लिखी टॉलमी ने फिलेनी इसके पित्थम सताब्दी में नैचुर्यल हिस्टरी नामक पुस्तक लिखी इ पजारतों आधी की बार वेबरम मिलता है फिराह फेरीप्लस पुस्तक की लेकक के बारे में जानकारी नहीं है यह फोस्तक है याद रुखिए फेरीफ्लस पुस्तक की लेकक करीब 80 इसी में हिंद महासागर की यात्रा में पराया इस ने उस समय कि भारत की बंदरगाहों तथा ब्यापारि बस्तों के बारे में जाने करी दिये फिर आते हमारे चीनी लिखब फाहियां यह चीनी या त्री गुप्त नरेश चंदगुप्त दुदीय के दरबार में आया था इसने अपने विबरन में मद्विदिश के समाज सं संब्रद्ध बताया फिर आया संगुवन यह पास्टो अठारे इस भी भारत आया इसने अपने तीन वर्सों की यात्रा में बहुत द्रहां की प्राथियां एकत्तित की फिर आये हुएंशांग यह हरस परधन किसासनकाल के में भारत आया था हुएंशांग 629 सीशबी में चीन से भारत बरस के लिए प्रिस्थान किया लगवग एक बरस की यत्रा के बाद सरप्यतम भारतिये राजिक कपीसा कहुंचा भारत के 15 वरसों तक ठहर कर इसने 645 सीशबी में चीन लोट गया वह बिहार में नालंदा जिला इस्थित नालंदा विस विद्याले में अध्यान करने तथा भारत से बहुत गरंतों को एकत्तित करने ले जाने के लिए था इसका विवमर्ड वितांस सी यू की नाम से पिसित है जिसमें 138 देशों का विवमर्ड मिलता ह जोत taybyunyaً संघ्रि के समय नालंदा विस वध्याले के कुलपती थे अचार ओ सीलवति थे। फिर है इत्सिंगौड यह साथभी सदाब दीव के अंतिमें वरत आया था इसने अपने विवरण में नालंदा विस विद्याले Multiple विविर्च्रम विज्विथ अर्वी में लिखी गई उसकी किती किताब उलहिल तहक या तहकीक एहन भारत की कोई आज भी इतियासकार के लिए एक मत्पून स्रोत है इसमें राजपूत काली समाय धरमरी तीरवाज राजनितिक आधी पर सुन्धर व्विकार डाला गया अन्य लेका को कही बारे में बात करें तो तारानात यह एक तिबती लेक था इसने कंगी और तंगी और नामा ग्रंतों की रचना की इसने भारती एति लिहास के अध्यन के लिए उपय होगी है फिर बात करते हैं पुरात्त संबंदी साक्ष से मिलने वाली जानते हैं 1420 पूर में कि अभी लिए एक बोगाज कोई किस्या माइनर से पैदिक दिवता मित्य वरून इंद ना सत्य के नाम से मिलते हैं मत्य कालीन भारत में भागव दिर्विक का जानकारी देने वाला अविलेक सो है गोरा अविलेक है शरप मतम भारत पर होने वाले वूड आकमण की जानकरी भीत्री स्थम लेख से प्राथ होती है सती पित्या का पहला लिखित साक्ष एरण अविलेख सासक भानुगुप्त से प्राथ होता है रिषर पोनकर की सेणियों की चांकरी मन्द सोर अविलिक से प्राथ होती है मात्तों अविलिक को भी देख लेते हैं आतीजुपोlles अविलिकंस तिथी रहें अविलिक है कलिंगरॉजा खागल, खाक्खेल, फ्रफय जुनागर अविलिक, रोध दामद से नासिक अभीले सासक गौत्यमी बल्श्री प्रयाग स्तमले समुद्गुप्त से संबंदे थे इहोल अभीले पुलकेशिन दुतिये से संबंदे थे ठीक तरह मंद्र सौर अभीले तो ये मालवा नरेश यसो बर्दन से संबंदे थे गौालियर अभीले इफितिहार नरेश बो से संबन देते हैं आगे बात करते हैं लोग आगे लेकों का देन एपीग्राफिक का इत्पलाती है कस्मीरी नवपासाड नवपासाड एक पुरास्थल बोर्जहॉम से करतावास गड़्धा का साक्ष मिला है इसमें उतरने के लिए सीड़ियां होती थी प्राचिनतम सिक्कों को आठ सिक्क्य का जाता था है इसी को साहत में कासाल पन कहा गया है सर्पितम सिक्के पर लेख लिखने के कारगी यवन साथ कुने किया समुद्ध गुप्त की बीड़ा बजाती भी मुद्रा वाले सिक्के से उसके संगीत फ्रेमी होने का तर्मान मिलता है अरिक मैडू फु प्राचीन भारत की बारे में इतियास की उसी में पहला चेप्टर उनने देखा है इसके सिरूत प्राचीन भारत के सिरूत ठेक चलिए तो हम लोग लूसेंड देखर है सामने ग्यान इसी कड़ी में हम बात करते हैं प्रगतिहा से काल के बारी में जिस काल में मनुस्ने घटनाओ का कोई लिखित याद रखे कोई लिखित विवरण वो द्यद नहीं किया इसका मतलब है याद रखे घटनाओ का जो कोई लिखित साक्ष नहीं है उसे क्या कहते हैं प्रगतिहासिक काल जो लिखा गया नहीं है उस टाइम पर उसे प्रगतिहासिक काल कहा रहता है मानव विकास के उस काल को इतिहास कहते हैं जिसका विवरण लिखित रूम में उपलब्द है इसका मतलब क्या हुए? इतिहास उसे कहते हैं जिसका कोई विवरण लिखा हुआ है रूम है और बिना लिखे हुए कोई लिखित विवरण नहीं है उसे क्या कहते है प्रग इतिहासिक काल आग इतिहासिक काल उस काल को कहते हैं जिस काल में लेखन कला के पिछलन के बाद उपलब्द लेख पड़े नहीं जा सकते हैं आग इतिहासिक काल उसे कहते हैं उस काल को लेखन की कला तो पिछलिती लिकिन उसे पड़ा नहीं जा सकता ह ज्यानी मानोव होमो सीपियस का प्रवेश इस धर्ती पर आज से लगवक 30 या 40 हजार बर्स पूर्व हुआ पूर्व पासाड युग की मानोव की जीविका का मुखाधार सिकाल था आग का विश्कार पूरा पासाड काल में एवन पहिये का नव पासाड काल में हुआ तो आग का विश्कार कब हुआ पूरा पासाड काल में और पहिये का अविश्कार कब हुआ नव पासाड काल में याद रखे मनोस में इस्थाई निवास की प्रवित्ती नव पासाड काल में हुई क्या पूछा गया है कि सबसे पहले किस जानमर को मनुस ने पालतु बनाया था तो याद रखिए एक उत्ता डौ मनुस ने सरफ फिथम तावा धातु का फियोग किया याद रखिए तावा धातु का फियोग मनुस ने सरफ फिथम किया था उसके बाद बनाय जाने वाला पिथ सबसे पहले कौन सा अजार बनाए कुलहाडी किरसी का अब इसका नव पासा अड़काल में हुआ फ्रगितिहा से अन उत्पादक स्थल मेहरगड फश्मी बलुस्थान बलुचिस्थान में वस्तित है किरसी के लिए अपनाई गई सबसे प्राचीन फसल है गेहूं और जो तो कौन-कौन सी है गेहूं और जो फलावरम नावकिस्थान पर फित्थम भारतिय फूराद पासान कलापिति की खुच हुई थी भारत में पूर्व पिस्तर यूग के अधिकान सोजाद इस्पिटिक पत्थर के बने थे भारत का सबसे प्राचीन अगर कौन सा है मोहन जोड़ो था सिंदी भासा में जिसका आरत होता है मिर्द कों का टीला ठीक है चलिए थो हम लोग बात कर रहा है फ्रागिति हासिकाल को देख लिए अब बात करते हैं हम लोग सिंदू सब्धता को देखते हैं रेडियो कारवन सीट 14 जैसी नवीन विसलेशन पदिती के द्वारा सिंदू सब्धता की सर्व माननक्ति थी 2350 इसापूर्व से 1750 इसापूर्व मानी गई है तो याद रखिए रेडियो कारवन कि तहट सिंदू सब्धता की सर्व माननक्ति थी कौन सी है 2350 से इसापूर्व से 1750 इसापूर्व माननक्ति थी सिंदू सब्धता की कोज राय बहादूर दयाराम साहिनी ने की थी सिंदू सब्धता की कोज किस ने की थी राय बहादूर दयाराम साहिनी ने सिंदू सब्विता को प्रगितिहासिक काल अथवा कास योग में रखा जा सकता है इस सब्विता के मुख नेवासी, द्रविण एवं भूमद सागरिय थे सिंदू सब्विता के सरभादिक पश्चमी पुरा इस्थल सूतकांग के डोर बलुचिस्तान पूर्वी पुराइस्थल आलम गिरपूर मेरत रुटतर प्रदेश में उत्री पुराइस्थल मांदा जिलाक नोर जम्मू कसमीर में दच्छडी पुराइस्थल दाइमाबाद जिला एहमद नगय महराष्ट में सिंदू सब्विता या सिंदो सब्विता नगरीय सब्विता थी सेंदो सब्विता से प्राप परीपक अवस्था वाले इस्थलों में किवल 6 कोई बड़े नगर की संग्या दी गई है यह च्छैनगर हैं मोहंजोद्रो, हडपा, गडवारीवाला, दोलावीरा, राकी गड़ी एवं काली वंदन ठीट, सुतंतिता प्राप्वती पष्चार्थ हडपा संस्किती के सरबाधी किस्तल गुजरात में खुजे गए तो याद रुखे, सुतंतता, प्राप्ति, पश्चात, हडपप, संस्कृति, सरबादी किस्तल कहा खोजे गए? गुजरात में खोजे गए लोथल एवं सुत्कोटदा, सिंदू सब्धता का पंदरगाय था, कौन से? लोथल और सुत्कोटदा जोते हुए खेत और नकासी दार इंटों के पेवक कसाथ काली वंगन से प्राप्त हुआ है मोहन जोदलो सिप्राप्त अन्नागार संभता सैंदू सब्धागी सबसे वड़ी इमारत है मोहन जोदलों से प्राप्त बेहद इस्नान नागार एक प्रमुक इसमारक है जिसके मद दिश्थित इस्नान कुंड 11.88 मीटर लंबा 7.01 मीटर चौड़ा और 2.43 मीटर गहरा है अगनी कुंड लोथल कहा कहा से अगनी कुंड लोथल एवं काली बंगन से प्राप्त हुएं मोहन जोदलों से प्राप्त एक सील पर 3 मुख वाले देवता पसुपति नात की मूर्थी मिली है उनके चारों और हाथी गैणा चीता एवं भेशा विराजमान मोहन जो दोडों से नर्दकी की एक कास्प मोर्ती मिली है हरपपा की मोहरों पर सबसे अधिक एक सिंगी पसु का अंकन मिलता है मन के बनाने के कारिखाने लोथल एवं चंद दोडों में मिले है सिंदु सब्दा की लिपी भाव चित्रात्मक थी सिंदू सब्विता के लिपी क्या थी भाव चित्रात्मक यह लिपी दाई से वाई ओल लिखी जाती थी जब अविलेक एक से अधिक पंक्तियों का होता था तो पहली पंती दाई से वाई और दूसरी पंती वाई से दाई ओल लिखी जाती थी सिंदू सब्विता के लोगों ने नवरों पता घरों के विन्यास के लिए ग्रेण फद्दिती अपनाई थी घरों के दर्वाजे और खिटकिया सडक की और ना कुल कर फिछवाडे की और खुलते थे केवल लोथल नगर के घरों के दरवाजे मुख को सड़की और खुलेते थे सिंदू सप्ता में मुख फसल थी गेहू वजो सेंदोस बासी मिठास के लिए सहद का पेवग करते थे याद रखिए रंगपूर रंगपूर एवं लोथल से चावल के दाने मिले जिन से धान की खेती होने का फिर्माण मिलता है चावल के पित्थम साक्ष लोथल से इपराप्थ हुई थी सुरकोतिदा, काली बंगन एवं लोथल से सेंदाव कालीन, गोडे के अस्तर, फंजर भी मिले तौल की काई संभावता सोला के अनुपात में थी सेंदाव सब्विता के लोग याता आयात के लिए दो पहियों एवं चार पहियों वाली बहल गाड़ी या भैसा गाड़ी का उप्योग करते थी यहां देख लेते हैं सिंधू भाटी में बिदेशी ब्यापार भी होता था तो आयातित बस्तु में किस देश से होती थी यह सब देख लेते हैं तावा की बात करें तामा तो एक खेदरी वलुचिस्तान ओमान से होती थी इसकी आयातित होती थी आयात होता था चादी की बात करें तो अफगानिस्तान इरान से होता था सोना की बात करें तो करनाटक अफगानिस्तान इरान से होता था फिर टिन की बात करें तो अफगानिस्तान इरान से होता था गोमेद तो यादर की ये सौराष्ट से होता था लायो अर्द तो यह मैसुपोटामियां से होती थी है इसकी आयात सीसा की बात करें तो सीसा इरां से आता थाar मैसोटीमियां के अभी लेखों में बर्डित मेल हुआ सब्द का अभी फ्राय सिंदू सब्दा से ही है संभातर हरपा संस्कती किसासन वर्डिक वर्ड की हाथों में था फिगट ने किसमें फिगट ने हरपपा एवं मोहन चोदुड़े को एक विस्तत समराज की जुड़वा राजधानी का है सिंदू सब्विता की लोगधर्ती को और वरता की देवी मान कर उसकी हुजा किया करते थे व्यक्ष पूजा इवं सिप पूजा के पिछलन के साक्ष भी सिंदू सब्विता से मिलते हैं। पसुओं में कूबर्वाला साण इस सब्विता के लोगों के लिए विसेश पूजनिय था। इस्ती मिल मूर्तियां मिट्टी की मूर्तियां अधिक मिलने से एहसानवान लगाया जाता है कि संधव समाज मात्य सत्तात्मक था। संधव वासी सूती एवं उनी वस्तों का प्योग करते थे। संधव वासी सिंदु सब्विता गया व्यक्ती मनोरंजन के लिए संधव वासी मचली पकड़ना, सिखार करना, पसू पक्छियों को आपस में लड़ाना, चौपड और पासा केलना आधी साधनों का प्योग करते थे। सिंदु सब्विता के लोग काले रंग से डिजाइन किये हुए, लाल मिट्टी के बलतन बनाते थे। सिंदु घाटी के लोग तलवार से परिचित नहीं थे। काली वंगन एक माध ठडपा काली निस्ता रख था, जिसका निचला सहर भी किले से गिरा हुआ था। सिंदु सब्विता में पिचलें थी याद pin सवों को जलाने, armour यांनी दोनों पिचलें थी, हृडपा मी सवों को को दफनाने जपकी मोहन जोदलों में जलाने की पिथा थी कि मोखन जोदंलों में जलाने की पिथा थी लोथल एवं काली वंगन में योगुं समाधियां मिली सेंदो सब्धा के वीनास का समभुता सबसे प्रभावी कारण वार था आग में पकी हुई मिट्टी को टेरा कोटा कहा जाता था अब बात कर लेते हैं हम लोग सेंदो सब्धा या सिंदू सब्धा के प्रमुकिस्थल नदी उत्खनन करता इवं बरत्मान इस्थिति उनकी ठीक है कि इन सब को याद कर लेना क्योंकि इनसे एक नाई कुश्चन पूच्छा ही जाता है जैसे प्रमुकिस्थल हो गए यह नदी हो गई जिस किनार है इस सहर है उत्खनन करता हो गए वर्स हो गया है इस्थिति हो गई प्रत्मान इस्थिति तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग हडपा के बारे में तो हडपा किस नदी के किनारे है रावी नदी के इसके उत्खनन करता कुन थे दयाराम साहिनी और माधव सरोग वत्स इन्होंने कप की ये खुल तो याद रखिए 1921 में परत्मान इस्तिति क्या है हडपा की तो पाकिस्तान का मौंड गौमरी जिला फिर है मोहन जोद्रो तो इस सिंधु नदी के किनारे है राखल दास बनर जी ने उत्खनन करता थे इसके 1922 में इनने उत्खनन करवाया ये बरत्मान में इस्तिति है इसकी पाकिस्तान के सिंध्य प्रांत का लर्काना जिला है इसका फिर है चंधु देड़ो कौन सा है इस सिंधु नदी के किनारे है गोपाल मजूमदार ने इसकी उत्खनन करता है इसके उत्खनन करता है बीवी लाल एवं बी के थापर 1953 में इसका उत्खनन हुआ इसकी बरत्मान इत्ती है राजिस्थान का हनुमान गड़ जिला फिले कोट देजी ये सिंदु नदी के किनारे है फजल अहमाद ने इसकी उत्खनन करवाए था 1953 में सिंद परांद का खेरपोर इस्थान है इसका बरत्मान फिरे रंगपूर रंगपूर मादन नदी के किनारे इसके उत्खनन करता है रंगनात राज इन्होंने 1953 में इसका उत्खनन करवाए इसकी बरत्मान इस्थिति ये गुजरात का काठियावाड जिला फिरे रोपड तो है सत्लज नदी के किनारे इसके उत्खनन करता रही यगदत सर्मा 1953-56 इसकी वर्तमार इस्तिती है पंजाब का रूपड जिला फिर हमारा लोथल स्थल ये भोकवार नभी के किनारे है रंगनात राव ने इसका उत्खनन करवाया 1955 एबं 1962 में इसकी वर्तमार इस्तिती है गुजरात का एहमदाबाद जि इसके उत्खनन करता रहे है उत्खनन करता रहे है 1908 में उत्खनन करता रहे है 1927 इवं 1962 इसकी बल्तमान इस्तिती बताए है तो पाकिस्तान के मकरान करता है संमुद्य moderate के के किनारे है थ्रैबन वाल माली तो रंगोईली के किनारे इसके उत्खनन करता है रविन्द सिंग विष्ट उनिछ्ड उनिस चात्र में यह हरयाना का हिस्तार्च जिला में है रहे है न्यक्रम करता है रविन्दर्ट सिंग विश्ड उनिस नब्य एक में गुजरात के कच्छ जला में है ठीर तो यह थे हमारे सिंदू सब्विता ठीर चलिए तो हम लोग सिंदू सब्विता देख लिए अब बात करते हैं बैदिक सब्विता की कि इसकी बैदिक सब्विता की बैदिक काल का विभाज़त दो भागों में रिख वैदिक काल इसका समय पंदल्यसो से एक हजार की सब्वित और फिर उत्तर वैदिक का तो इसका समय है एक हजार से चैसो इसापूर्प में ठीक आरे शर्पितम पंजाब एवं अफगानिस्तान में बसे मैक्स मूडर में आयों का मूल निवासिस्तान मध्य एसिया को माना है ठीक आरे यां द्वारा निर्मि सब्विता बैदिक सब्विता कहलाई आरे यों द्वारा विक से सब्विता ग्रामिड सब्विता थी याद रखिए आरे यों की वासा थी संस्कित क्या थी संस्कित आरे यों की पिसासने के कारी आरो ही क्रम में से इन पांच भागों में बाटा था कुल गिराम विस जन राष्ट गिराम के मुखिया ग्रामिडी और विस का पिदान होता है विस्पति जन के सासक को राजन कहा जाता था राज्या दिकारियों में पुरोहित एवं सैनानी पिरमुप थे सूत रतकार सूत रतकार तथा कमादी नामक दिकारी रत्नी कहे जाते थी इनकी संख्या राजा सहथ करीब बारह हुआ करती थी पुरप पुरप द्रोगपती इस पस यह जनता की गतिवधियों को देखने वाले गुप्टचर होते थी वाजपती वाजपती एक गौचर भूमी का अधिकारी होता था उग तो यह अपरादियों को पकड़ने का कार करता था उग ठीक सभा एवं समती राजा को सलाय देने वाली सज्था थी सभा सेष्ट सब्रहांत लोगों की सज्था थी जबकि समती सामान जनता का पिती ने देखती करती थी इसके अधियक्च को ईसान कहा जाता था था इसमें देख लिए हम लोग देशा उत्तरविधिक राजा थी तो राची यहां बूला जाता था राजा को सम्राठ ठीक है क्या बूला जाता था पूर में सम्राठ पश्च में प्रितिची सब्द और राजा को बूला जाता था यहां सवराष्ट उत्तर में उदीची यहां की राजा को बूला जाता था बीराठ मद्द में राजा बूला ज पुश्ट में सौराट, सौराष्ट, उत्तर में वीराट, उम्द में राजा, दच्छ में बूद, आगे देखते हम लोग, योद्ध में कभीले का नेतत राजा करता था, योद्ध के लिए गविष्ट, गविष्ट रब्दे का फियोग किया गया था, जिसका रथ होता था ग गायों का गाय का बहुत ही बहुत दे था, गाय के लिए योद्ध भी हुआ करते थे, दसराज योद्ध का उलेक रिकवेद के सादवे मंदल में है, यह योद्ध फरुश्णी रावी नदी के तटपर, सुदारा, सुदास एवं दस जनों के वीच लड़ा गया था, जिसमे दसराज योद्ध का हुगा था, परुश्णी नदी, रावी नदी के तटपर, सुदास इसमें अंतिग रूप से विजई हुए थी, रिगवेदिक समाज चार बड़ों में बिपक्त था, इवर्थ ब्रहमण चत्रिये वैस सूद्ध, यह विवाजन ब्योसाय पराधारित था यादर की, रिगवेद के दसवी मंदल में, पुरो सुब्त में चत्र वर्डों काउलेख मिलता है, इसमें कहा रहा है कि रुप्रहमण और परम को उसके मुख से, चत्रिये उनकी भुजाओं से, और बैस उनकी जाओं से, यह उन सूद्ध उनकी फैरों से उत्पन्न हु समाज की सबसे छोटी काई थी परीवाय या कुन, जिसका मुखिया होता था फिता, यह से कुलब कहा जाता था, इस त्रिया इस काल में अपने पती के साथ यह कार में भाग लेती थी, वाल विवाय एवं परदा पिता का पिछलन नहीं था इस पिछलन, विदिवा अपने मि तक पती के छोटे भाई से विवाय कर सकती थी, वेदिक काल में, इस त्रिया सिच्छा गहण करती थी, रिगवेद में लोपा मुद्रा, घोसा, सिक्ता, अपाला, विश्वास जैसी विदू सी इस त्रियों का वैडम है, जीवन भर आविवायत रहने वाली महिलाओं को आम यह बनस्पती से बनाया जाता था, ठीक, और मुख तीन प्रिकार के बस्तों का उप्योग करते थी, वास, अधिवास, और उफिडिस, अंदर पहनने वाले कपरों को निवी, निवी कहा जाता था, याद रुखे, अब यहाँ देख ले, उपने सिदों की कुल संख्या कितन यह, कुल, 108, महापोराणों की संख्या, 18, बेदान की संख्या, 6, ठीक, आंगे देखते में, आर्यों की मनुरण्यन के मुख साधन थे संगीद, रत दोड, घुर्दोड, धूत, कीड़ा, ठीक, आर्यों का मुख बेवसायता पसू पानन, एवं किरसी, गाय को अगन्या, न मारे जाने योग पसू की सेणी में रखा गया, गय की हत्या करने वाले, या उसे गायल करने वाले के लिए, बेदों में, मित्तु दंड, अत्मादेश से निकालने की विवस्ता की गई थी, आर्यों का प्रिये पसू था गोड़ा, सर्भादिक फ्रिये देवता था इंद, ब्यापार है तो दूर दूर तक जाने वाले व्यक्ति को पड़ी कहा जाता था, लें देन में बस्तू बीनिवाय की पिडाली विक्सित थी, बस्तू बीनिवाय मतलब बस्तू के बदले, दूसरी बस्तू के बदले एक बस्तू देना, इस तरह से बीनिवाय, रेड देकर व प्याज लेने वाले व्यक्ति को वेक नौट या सूद्ध कोर का जाता था मनोस एवं देवता की भूमिक्या नेवाने वाले देवता के रूम में अगनी की पुजा की जाती थी ठीक है यह हम लोग कुछ प्रमुक दर्सन एवं उनकी प्रिवर्तक देख लेते हैं जैसे चाव जो ठन की प्रिवर्तक चार वा घंege योग रर्शन जो इसके प्रिवर्तक है पतन्य आखक का कपिल नया है तो इसके प्यवर्टक है गौतम पूर मिमान सा इसके प्यवर्टक है जैमनी उत्तर मिमान सा याद रखिए इसके प्यवर्टक है बादरायन विसे सिक तरशन तो इसके प्यवर्टक है कडार या उलूग ठीज याद रखिए अब बात करते हैं लोग आंगे देखते हूं रिगवेद में रिगवेद में उल्लेखे सभी नदियों में सरसुती सबसे महत्वोन तथा पविद्य मानी जाती थी रिगवेद में गंगा यमना का उल्लेख सरिफ एक बार हुआ है उत्तरवेदिक काल में इंद के स्थान पर प्रिजापती सरवाधिक प्रिये देवता हो गए तो क्या है रिगवेदिक काल में इंद सबसे प्रिये देवता थी लेकि उत्तरवेदिक काल में प्रिजापती सरवाधिक प्रिये हो गए बेल्द काल में राजसूर्य यग्ज का अनुष्ठान किया जाता था वर्ण विवस्ता की वज़ा जनम की आधार पर निज्धारत होता था येैं उत्तरव्यदिक काल में जनम की आदावर पर निरधाणीथ होने लगी है? ठीक है? यहां हएं लोग उत्तरव काली नदिया देखे लिए थी तु सフ meow कि राथे, नाम है उस व्य मुत turning और तो जैसे नाम ना म है ने जलिदky कुम्भा इसका कावुल वित्तस्था वित्तस्था जेलं अस्किनी चैनाव परुष्णी रावी सतुदी तो इसका ब्रत्माने सतलज विपासा व्यास सदानीर इसका ब्रत्माने गंडग जुरस दित्ती गगर गोम्ती गोमल सवस्तन सवात इप्राची नाम ये त्व कि अधम्यूदी काम कर दों कि हमें लके तो अांगे दिखते हैं कि उत्तभ परुथ क्रों सिरा वर्रीका को सअ गार्य कल धाता थे उत्तर विदे कने निस्क इस को और सतमार्मुद्रा की कायि ती लेकिन इस काल में किसी खास बार सांक दर्शन भारत के सभी दर्शनों में सबसे कराची इसके आंपने सार मूल्टथ 25 जिन में प्रक्ति पहला तत्थ है प्रक्ति पहला तत्थ है से क्रवाध करते हैं सत्य मेरी हैम ओ जयति यह मुंड को उपनिसद से लिया गया है कई बार पर एक्छा हो पूछा में नाहाओ करते हैं याद रखी है मुंड को उपनिसद में इसी उपने सद में यग की तुला तोटी नाव włosay किreyky गैत्री मंद सब्दित नामक देवता को संपुदित करता है जिसका सम्मद रिगवेद से हैं उत्तरवेदिक काल में कौसांबी नगर में पिथम बार्पकी इंटों का फियोग किया गया महाकब्द दो है महाभारत और रामायन महाभारत का फुरान नाम है जैसहिता क्या है जैसहिता यह विसका सबसे बड़ा महाकब्द है गोत नामक संथा का जनम उत्तरवेदिक काल में हुए था यादर की अब हम लोग देख लेते हैं रिगवादिक कालीन दिवता तो यह दिव देवता है और उनका संबंद किस्से तो सबसे पहले बात करके लोग इंद की तो इंद को युद्ध का देवता एवं वर्षा का देवता कहा जाता है अगनी अगनी देवता एवं मनुसों के बीच मद्ध्यस्त थी वर्ण तो यह पित भी एवं सुरी की निर्माता ने कहा जाता है समुद्य का देवता भी कहा जाता है विस्त के नियामक एवं सासत सत्य का पिती भी जाता है रितु परिवातन एवं दिन रात का कलता है घो तो यह आकास का देवता कहा जाता है सबसे प्राचिन है सोम वनस्पति द एबन उद्धान देवता, आस्वन ये विपत्तियों को हरने वाले देवता थे, पूसन पसुंगों का देवता, विश्णु विविश्वे संरक्चक एबन पालन करता, मारूत ये आधी दूपानों का देवता माना जाता है, ठीवे, तो ये था वहारा बैदिक काल, ठीग, बैदिक काल देख लिए अब लोगों, चलिए तो अब बात करते हैं, महा जनपदों का उद्ध, महा जनपदों के बारे में देखते हैं, ठीग, बोद्ध के जनम के पूर्व, छटवी सताब्दी इसा पूर्व में, भारत वर्ष, सोला है, जनपदों में बटा हुआ था, इसकी जानकारी में बहुत ग्रंथ अगुंतर नीकाय से मिलती है, किसे अगुंतर नीकाय से, याद रखें, ठीज, अब यह हमारे महाजनपद, उनकी राजधानिया है, और यह छेत याद रूने के इस्थान, ठीग, तो सबसे पहले हम बात करते हैं, अंग की, महाजनपद है हमारा अंग, इसकी राजधानिया चंपा, इसका छेत है भागलपूर, मुंगेर, बीहाद, ठीग, तो क्या है अंग, अंगी की राजधानिया चंपा, इसका इस्थान क्या है, भागलपूर, मुंगेर, बीहाद, ठीग, मगद, दूसरा जनपद है मगद, इसकी राजधानिया ग्रिविज, ग्रिविज या राजगे, इसका छित है फटना, गया बिहार, तीसरा महा जनपद है कासी, इसकी राजधानिया वराणडसी, क्या है वराणडसी, इसका छित है वराणडसी के आसपास, उत्तर फिदेश में, ठीक है, वज्जी, इसकी राजधानिया वैसाली, विदे, मिथिला, इसका बर्तमानिस्थान वैस्थान है, मुझभ फर्पुर एवं तर्भंगा के आसपास का छित, ठीक है, फिर है हमारा कौसल, इसकी राजधानिया स्रावस्ती, फैजाबाद उत्तर फिदेश के आसपास, अवंती, इसकी राजधानिया उज्जेनी या महस्मकी भी बोला जाता है, मालवा, मद्द फिदेश में, ठीक, फिर है हमारा मल, इसकी राजधानिया कुसावती, देवरिया उट्तर पिदेस में है इसके चेत ठेर तरह हमारा पंचाल इसकी रातधनी है एइछ Exchange गामपीविलब इसकी राध इस्थान है ब्रेली व्यदाइव अरप खावाद उत्तर पिदेस में रज्यदी चेदी ₷ सक्ती मती है इसकी रातधनी बुंदेल कन उत्तर पिदेस में मत्रा में इसकी राद्धानी विराट नगर जैबु राजिस्थान के आसपास के चित्थ हैं कमबोज हाटक है यहां की राद्धानी इसकी महाजनकत की कमबोज की राज्योरी एवं हजारा चित उत्तर पिदिश में हैं तरह मद्व हंगला जन पद्ध हमारा सूर सें मत्रा मैं इसकी राद्धानी इसकी मत्रा उत्तर के अधिस में चित्थ में हैं तरह मारा असमक तो पोटली यापोतन में इसकी राद्धान नहीं गोदावरी नदी चित के दच्छे भारत का एक मात जनपद है अस्मक प्रेगंधार तक्छिला रावल पिंडी एवं पेशावर में ठीक तो यह थे 16 जनपद चलिए एक बार हम लोग जनपद उनकी राजधानी के बद देख लेती अंग इसकी राजधानी चंपा है छंगे की राजधानी चंपा है बिहार में मगत ग्रिविड या राजधानी कासी वाडसी इसकी राजधानी ए उत्तर पिदेश में वत्स कौसाम्वी ये भी उत्तर पिदेश में वज्जी पैसाली विदे या मिथला भी इसकी राद्धानी ये भी मोजप्र नगर एवन दरवंगा में कोसल स्रावस्ती ये उत्तर पिदिस में अवंती की राध्धानी उज्जन महस्मति मालवां बद पर दिस में मल कुसावती दिवरिया में तृरब पंचाल अहिद आहिछ चत कंपविल कंपल यह इसकी राध्धानी है यह राध्धानी होगी और यह उत्तरप दिश में चैदी सक्ती मती मुंदिल हन में कुरूर इंदकरस्त इसकी राध्धानी आधुनिक दिल्ली मेरक्ट हर्याना के छित हैं मत्स ये विराठनगर है इसकी राददानी, जैपुर राजिस्थान के आसपा से, कंबोज हाटा के इसकी राददानी, राजोरी ये भूं हजारा चित में, सूरिसेन मत्रा अपुत्रफिदिस में, असमब पोटली पोटन है इसकी राददानी, गोदावरी नदी के चित में, दख्चिनवारत में गंधार तक्चिला रावल पिंडी तेसावर पाकिस्तान में तो यह हमते हमारे आजनपद चलियों तो हम देखते हैं जैन्धरम जैन्धरम के संस्थाबा के पित्थम तीर्द करते रिशब देव जैन्धरम के संस्थाबा को पित्थम तीर्द करते रिशब देव जैन्धरम के तेईसवे तीर्द करते पासर फार्ज नात जो कासी के इस छाकू वंसी राजा अस्सुसैन के पुद्थ थे इन्होंने तीस वर्स के अवस्था में सन्याज जीवन को सुई करा महा भीर स्वामी जैन्धरम के 24 वे अंतिन तीर्द कर हुए महा भीर स्वामी कौन से नमबर के थे? 24 वे नमबर के थे? महा भीर का जन्ब 540 सेंशापूर में कुन्ड दिराम वैसाली में हुआ इनके पिता सिदार्थ ग्यात्रक कुल की सरदार थी माता तिसला लिच्छवीर राजा चेटक की भैन थी थीगत महावीर की पत्नी का नाम था यसोद्रा पुत्री का नाम था अनुज्या फ्रिये दर्सनी महावीर का बचमर का नाम था वर्दमान इन्होंने 30 परस की उम्में माता पिता की मित्तीव के पश्चाद अपने वड़े भाई नंदी वरधन से अनुमती लेकर सन्याज जीवन को स्विकारा वाराय वर्सों की कठिन तफस्या के वाद महावीर को जिरम्भिक के समीक तरजू फालीका नदी के तटपर साल व्यक्ष के नीचे तफस्या करते हुए संपूर्ण ग्यांका बोध हुगा इसी समझ से महावीर जिन विजेता अरहत पोज्य निरगरंध बंदनीन कहलाए महावीर ने अपना उप्देश प्राकत अर्द मगदी मासा में दिया महावीर के पिथम अनुआई उनके दमान प्रिय दर्सनी के पती जामिल थे महावीर ने अपने सिस्सों को ग्यारे गड़धरों में विभाजित किया था आरे सुधर्मा अकेला ऐसा गंधरब था क्यों महावीर की मित्यू के बाद भी जिवित रहा जो जैन धर्म का पिथम थेरा या मुख उपदेशक हुआ लगवग तीन सो इसापूर में मगद में बाराए बरसों का भीसर अकाल पड़ा जिसके कारण भद्द बाहु भद्द बाहु अपने सिस्सों सहिद करना तक चले गए किन्तु कुछ अनुवाईस इस थूल भद्द के साथ मगद में ही रुकी रहे भद्द बाहु के बापस लोटने पर मगद के साधूओं से उनका गहरा मद्वेद हो गया जिसके पईडाम स्वरूप जैन मत स्वतामबर इबन दिगंबर नामक दो संपतायों में बढ़ गया इस थूल भद्द के सिस्स से स्वतामबर कहलाई स्वेद बस्त धिधारण करने वाले और भद्द बाहु के सिस्स कहलाई दिगंबर नगन रहने वाले कि तो याद रखी स्थूल भद्द के सिस्स क्या कहलाई स्वतामबर और भद्द बाहु के सिस्स दिगंबर कि चलिए अब देखते हैं आगे जैन धरम के त्री रतन समय दर्सन समय ज्ञान और अच्रण त्री रतन के अनुसीलन में निम्ने पांच महा वर्तों का पालन अनिवाई अहिंसा सत्त वचन अस्ते आपरी गरें ब्रह्मा चाल जैन धरम में यस्ष्वर की मानता नहीं है जैन धरम में आत्मा की मानता है, याद रखें जैन धरम में इस्वर की मानता नहीं है, जैन धरम में आत्मा की मानता है, महावीर, पुनरजनम एवन करमबाद में विश्वास करते थे, जैन धरम के सक्त भंगी ग्राण के अन्नाम थे, स्यादवाल या अनेकांतवाल और अनेक दर्शन से कहन किया जैंद्रम मानने वाले कुछ राजा थे उदाइन वंद राजा चंद गुप्त मौरक कलिंग नरेश खारवेल और फिर राष्ट पूट राजा अमोग बर्ज चंदिल राजा सकते हैं यहां कुछ पिरमुख जैन दीर्थकर्थ और उनके फिदीक चिन तुसल्बस से पहले बात करते हैं रिसप देव पित्थम तीज़ करते हैं इनका फितिक चिन है 6 और अजीत नात दूतिए थे इनका फितिक चिन है संभव तितिय है इनका फितिक चिन है घूदा संपाश सब्धम थे साद्वी नम्मर स्वास्तिक चिन इनका पिदिक चुन है। शोलाय soul वे थे दिद्ध वन्हार्ण विदिजय शने नामी 21 वो पॐन्ला माने संक्थ आरिश। दो जैन तेर्ट करों रिसब देव एवं अरिष्ट नेमी की नामुकावलिक रिगवेल में मिलता है ठीव अरिष्ट नेमी को भगवाद किष्ण का निकट सम्गान्दी मना जाता है चलिए बात करते हैं आँगे देखते हैं मैसूर के गंगवंस की मंतरी चामुंड की फुत्सान से करनाटक के स्तरवण बेल गोला में दसबी सताब्दी के मत्य भाग में बैसाली बाहुवली की मूर्थी गौमते सोल की मूर्थी का निर्माड कराये गया खजराहो में जैन मंदिरों का निर्माड चंदेल सास को द्वारा किया गया था खजराहो एमपी में याद रखी मौरोत्तर यह में मत्रा जैन धरम का प्रिस्ट केंदेता मत्रा कला का संब्द जैन धरम से है जैन ती रितकरों की जीवनी वंदवाहु द्वारा रचित कल्व सूत में है बहत्तर वर्स की आये में महावीर की मित्तिव निर्माड बुला जाता है जिसे 468 इसापूर में विहार राजी के पावापुरी राजिगर में हुआ मल राज श्रस्ति पाल के राज प्रसाद में महावीर स्वामी कुल निर्माड प्राप्त हुआ ठीक जैन संगितियां भी देख लेते हैं ठीक तो ये संगितियां हुए बर्स हुए इस्थल हुए अध्यक्षुल तो पितम की बात करें तो 300 इसापूर में पितम संग्ती हु इस तूलगत इसके अध्यक्ष थी दुथी हुई है चटी सताब्दी में ठीक वल्ली भी गुजरात में हुई थी चमा सर्वण इसके अध्यक्ष थी ओंते चमा सर्वण याद रखिए पहली वीटी पाटली कुद दूसरी वल्ली में तो ये था हमारा जैन धरम ठीक चलिए तो हमने जैन धरम देख लिया है अब बात करते हैं लोग बहुत धरम के बारे में आप लोगों को बता दे हैं लोग लूसेंट की सामान बुक देख रहे हैं सामन गयान वाली है तो बहुत धरम के बारे में बात करते हैं बहुत धरम के संस्था पक गौतम बहुत थे बौध धरम के संस्था पकों थे गौतम बौध इन्हें एसिया का जियोती फुर्ज कहा जाता है लाइट और एसिया कहा जाता है कि इन्हें गौतम बौध को गौतम बौध का जनम हुआ था 563 इसापूर में कफिल वस्तु के लुम्मिनी नावाकिस्थान पर हुआ थे इनका इनके फिता का नाम था सुद्धोधन साक्कगर के मुखिया थे, इनकी मात्ता का नाम था महादेवी, जिनकी मुथ्य इनके जनम के साथ वे दिन हो गई थी, इनका लालन पालन इनकी सौतेली मा प्रजापत्ती गौत्मी ने किया था, इनके बच्पन का नाम था सिद्धार्थ, क्या था सिद्धार्थ, गौतम बौध का बिवाय सोला वर्स की अवस्था में यसोधरा के साथ गुआ, इनके पुत्त का नाम था राहूल, गौतम बौध के पुत्त का नाम था राहूल, चील, सिद्धार्थ जब कफिल वस्तु की ओर की सेर्फ निकलिव दोनों ने चार देस्टों को क्रमसा देखा ये चार दरस्त कौन-कौन से थे बूड़ा बैक्ती एक बीमार बैक्ती एक सव देखा और एक सन्यासी थे यादर के बूड़ा बैक्ती एक बीमार बैक्ती और एक सव ए सन्यासी संसारिक समस्याओं से विठ्थित होकर सिदार्थ ने 39 वर्ष की अवस्था में गरहत त्रयाग दिया जिसे बौधे धरम में महाविनिस्करमण कहते हैं गरहत त्रयाग करने के बाद सिदार्थ बहुत ने बैसाली के अलार कलाम से सांख दरसन की सिक्षा ग्रहण की अलार कलाम सिदारत के पित्थम गुरु थे याद रखिए अलार कलाम के बाद सिदारत में राजगर के रुद्ध काराम पुत्ध से सिक्षा ग्रहण की यहां कुछ देख ली थे हैं बहुत जीवन से संबन्दित बुद्ध के जीवन से संबन्दित भूद्ध धरम के पितीकों के बारे में तो जर्म में का इनका पितिक्चन था कमल एवं साण, ग्रह तयाक था गोडा पितिक्चन, ज्यान फीफल बौद्री वेप्च, निर्वाड पदिक्चन, उमित्तिव इस्तू, ठीक, आंगे बात का त्यांग लोग? उरुवेला में सिद्दार कुप, कौड़न, वप्पा, भादिया, महानामा एवं असागी नामपा साधक मिले, विना अन ग्रहण की छे बरस की कट्षिन तपस्या के बाद 35 बरस की आयू में, बैसाक पूनमा की राद, नीरण्यना, फाल्गो नदी के केनारे, पीपल पेक्च के नीचे सिद्धार्थ को ग्यान प्राप्त हुआ, ग्यान प्राप्ति के बाद सिद्धार्थ बौध के नाम से जाने जगए, वह स्थान जहां इने ग्यान प्राप्त हुआ, उसे बौध गयात कहा जाता है, बौध ने अपता पिथम उप्देश सारनात, रिसी पतनम में जिसे बौद गरंतों में धरम चक्रवर्तन कहा जाता है। याद रखिये बुद्ध्ध ने अपड़ना पिथम उब्वदेश, तारणात रिसी फत्नमस में दिया, जिसे बौद गरंतों में धरम, चक्र वांakigers रिख्वर्तन कहा अनराज्यों में दिये, बुद्ध ने अपने सरवादिक उपदेश कौसल देश की रादानी स्रावस्ती में दिये, इनके फिर्मों खनवाई सासकती विम्भी सार, फिसैन जी तथा उदेन, बुद्ध की मित्यू असी बरस की अवस्ता में 463 इसापूर में कुसी नगर, दिय बुद्ध धर्म में महा परी निर्वाड कहा गया, मलों ने अतेंत संबान पूर्वक बुद्ध का अंतिष्टी संसकन किया, एक अनुस्तुरी के अनुसार, सुरूती के अनुसार, मित्धी विवाद बुद्ध के सरीर के अफसेसों को आठ भागों में बाट कर उन पर आठ इस्तोपों का निर्वन कराए गया, बुद्ध के जनब एवं मित्यू कि तिथी को चीनी परप्रा के केंटोन अभी लेक के आधार अपर निश्चत किया गया, बौध धर्म के बारे में हमें विसद जानकारी पाली तिरी पिटक से प्राप्त हुई, बौध धर्म उलता आन सुर्व वादी है, इसमें आत्मा की परीकल्पना भी नहीं है, बौध धर्म में पुनय जर्म की मानता है, चिश्चना को छीड हो जाने की अवस्ता में ही बौध ने निर्वाण कहा, बिस दुखों से वराय है, कसिध्धान बौध ने ओपनिसस से लिया, बौध के अनवाई दो भागों में विवाजे थे, विच्चुप, बौध धर्म के परचार के लिए उन्होंने जिनों सन्यास गया, उन्हें विच्चुप कहा लिए, उफासक, ग्रहसते जीवन वितीत करते हुए बौध धर्म अपनाने बालों को, उफासक कहा गया, संग में प्रविष्ठ होने को उफ संपदा कहा जाता है, बौध धर्म के त्री रहतन हैं, बौध धाम संग, अब बात कर लेते हैं लोग, यहीं बौध सभाओं के बारे में, फित्थम बौध संगिती हुई 483 इसापूर में, राजग्रह में हुई थिये, इसके संगिती हुई 383 इसापूर में, वैसाली में, सभाकामी इसके अध्यक्ष थे, काला सोग के इसापूर में हुई, तित्थिये बौध संगिती की बात करें, तो 200 पच्छपन इसापूर में हुई, पाठली फुत में, मौगली फुत्त, तिस अध्यक्ष थे संगिती में, असोग के साशनकाल में हुई, चत्थूरत बौध संगिती की बात करें तो 20 की पितम सतापूर में हुई, यह हुई थी कुंडल वन में, इसके अध्यक्ष थे वसूमित या अस्वोस, कनिस्क के साशनकाल में हुई थी, चत्थूरत बौध बुद्ध संगिती के बाद बुद्ध धरम दो भागों में ही इन्यान एवा महायान में विवाजित हो गया धार्मिक जुलोसों का फ्यारम सबसे पहले बुद्ध धरम के द्वारा फ्यारम किया गया बुद्धों का सबसे पवित्यभार वैसाक पुणिमा है जिसे बुद्ध पूरिमा के दिन ही बुद्ध का जनम ग्यान की प्राप्ति और महाप्री निर्माण यानि की मित्ति हुई अंगली बात करते हैं आगे दुख बुद्ध ने सांसारिक दुखों के संबन्द में चार आरे सत्तियों का उपदेत दिया जिसमें दुख है दुख समुदाय दुख निरोद गामिनी फिती पद्ध इन सारिक दुखों से मुक्ति है तुब गुद्ध ने अस्टांगिक मारक की बात कई वह कि आक साधने समय का संब्ध दिरिश्टि, समय क संकल्प, वानि्यी पुद्ध समय करवांत्थ, समय क आधिव, व्यायम आगे बात के हमें की अनुसार अस्टांगिक मार्गों के पालन करने के उपरां मनुस्व की भाव त्रहना नश्ट हो जाती है उसे निर्वाड प्राप्त हो जाता है निर्वाड पौद्धरम का परम लक्ष है जिसका अध्य दीपक का बुझाना अधा जीवन बरण चक से मुक्त हो जाना साविल है आयन्सा सत्य आस्त्य चोरी ना करना आप परीगर रहे किसी प्रकार की संपत्ति ना रखना मद सेवन ना करना आसमाय भोजन ना करना सुख्रत विस्तर्पन नहीं सोना धन संचायना करना इस्तिरियों से दूर रहना नित्य कान आधी से दूर रहना ग्रश्तों के लिए केवल पास सील तथा मिच्चियों के लिए दसों सील मानना अडिवार था बुद्धिन ने मध्यमार का उदेश दिया अनिस्तरवात के संबन्द में बहुत दर्म और जैन दर्म में समानता है जातक कथाएं फिदर्शित करती हैं बहुती सत्थ काउसत अवतार मनुसों के रूप मनस रूम में भी हो सकता है तथा पसों के रूम में 22 सत्थ के रूम में फुनर जनमों की दीर्ग संखला के अंतरगत बहुत दें साथ कमुनी के रूम में अफना अंतिम जनम प्राफ्त किया किन्तु इसके उपरां मिठ्थे तथा अन अनाम बहुत अभी आउद्रित होने से सरवादिक बहुत मूरतिय अगंतरगत किया गया तुछ दीकित्व पिथम मूरति समा बत्वराख अलाके अंतरगत बनी थी यो चलिए दो हम देखते हैं सेवधरम की बारे में यह भाद धरम को देख चुक है अब सेवधररम को देकते हैं भगवान सिब की पोजा करने वालों को सेव तिवम सिव से संबंदि धर्म को सेव धर्म के घाजात कहा है सिविलिंग वो पासना का फ्यारमीक फूरा तात्विक साथ साक्षे हड़ापपा संस्किती के आउसेसों से मिलता है कि रिगवेद में सिव के लिए रोत नामक देउता का उनलेक मिलता है याद रखिए अथर्व वेद में सिव को भाव शर्व पसूपती इवं भूपती कहा गया है याद रखिए अथर्व वेद में सिव को भाव या साव शर्व पसूपती इवं भूपती कहा गया है लिंग पूजा का पहला इस पर्ष्ट बर्डन मत्स पुराण में मिलता है कहा मिलता है मत्स पुराण में महाभारत की अनुसासन फर्व से भी लिंग पूजा का बर्डन मिलता है याद रखिए महाभारत के अनुसासन परव से भी लिंग पूजा का बरडन मिलता है उस सिवलिंग उपासना का फ्यारंबेक साक्ष कर मिलता है पुरा तात्विक साक्ष हडपा संस्किति के आउसेसों से मिलता है ते वावन वावन पुराण में सेवधरमक की संख्यार चार बताईए है पासुपत कपालिक कालामक लेंग आए कौन-कौन से है पासुपत कपालिक कालामक लेंग आए पासुपत संपदाय सेहों का सरवादिक प्राचीन संपदाय है इसके संस्था करते लपूलीस लपूलीस थे इस संपदाय की संस्था पर चिने भगवान सिर्थी अठारे आउतारों में से एक माना गया है पासुपत संपदाय की अनुवाईयों को पंचार्थिक कहा जाता है यह स्मक्क अप्रमुक सिधान्तिक ग्रंध है पासुपत सूर्थ श्री करपंडित एक विख्यात पासुपत आचारित है याद रखिये यह कुछ संपदाय देख लेते हैं पहले और उनके संस्थापक थे अजीवक संपदाय तो याद रखें मखली पुत्यगोसाल थे इसके अजीवक संपदाय थे घोर आक्रियावादी संपदाय तो इसके संपदाय के संस्थापकों थे पूरण कस्यर ते यद चावाद संपदाय के संस्थापकों थे आचार अजीवक तरह भौतिक वादी भौतिक वादी संपदाय के संस्थापकों थे पकुद कच्चायान कच्चायान थे आगलेश्चे वादी संपदाय तो इसके संस्थापको कपालिक संपदाय के इश्ट देव हैं वहरों, इस संपदाय के लोग नरकपाल मही भोजन, जल तथा सुराफान करते थे, साथ ही अपने सरीर पर चिता की वसन मलते थे लोग, लिंगाय संपदाय दच्छिण में पिछलित था, इन्हें जंगम भी कहा जाता था, इस संपदाय के लोग सिर्व लिंग की उपासना करते थे, थिए, वासव पुराण में लिंगाय संपदाय के प्रिबर्तक अल्लाः प् इस संपदाय को वीर सिर्व संपदाय भी कहा जाता है, याद रखें, दस्वी सताब्दी में मत्सें नात्ने, नात संपदाय की इस संपदाय की, इस संपदाय का व्यापक प्रचार पिसार बाबा गोरक नात के सबय में वह भुगा, दच्छे भारत में सेव धरम चालों की राष्टकूर पल्लों एगों चोलों के समय लोग पिरिये रहा है, याद रखें, पल्लों काल में सेव धरम का पिचार पिचार नाय नारों द्वारा किया गया, नाय नारों द्वारा किया गया, नाय नारों द्वारा किया गया, नाय संदर मूर्ती आदी के नाम उलेगनी है। एलूरा के पिसिद कहलास मंदिर का निर्मार्ण राश्ट कूटों ने करवाया था। याद रखे हैं कई बात कुछा जूचा है जुट्छाउ heter है केलास मंदिर का निर्वाण किस ने करवाय था राष्ट कूटों ने चोल सासक राज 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 कि थम ने तंजोर में पिसिद्ध राज से खस्य मंदिर का निर्वाण कराया था जिसे वेहदीस और मंदिर के नाम से भी जाना जाता है तो राज राज कि थम ने चोल सासक था तंजोर में पिसिद्ध राजराजे सिव मंदर का निर्वाण करा है जिसे बेखदी सोर मंदिर के नाम से जाना नेता है कुसार सासकों की मुद्राओं पर सिव एवं नंदी के एक साथ अंकर प्राप्त हुआ है क्या हुआ है कुसार सास्कों की मुद्राओं पर सिर्व एवं नंदी की का एक साथ अंकर प्राप्त हुआ है कि अगया है ठाण ठीजिए तो हमने देख लिया है सेवत्रम बात करते हैं हम लोग बैश्नाव धरम के बारे में ठीज़िए बैश्नाव धरम की विषय में प्यारंविक जानकारी उपनिश्दों से मिलती है इसका विकास भगवत धरम में इसका विकास भगवत धरम से हुआ है याद रखिये बैश्नाव धरम के विषय में प्यारंविक जानकारी उपनिश्दों से मिलती है और इसका विकास भगवत ध धरम से हुआ है बैशनाव धरम के फिवर्तक हैं श्रीक किष्ण जो बिरसन कभीले के थे और जिनका नेवास इस्थान मत्वुरा में था तो किष्ण का उले स्टरफितम कहा मिलता है छादोग अपने सदमें देव की पुत्थ और अंगीरस के सिस्के रूम हैं तो किष्णे का उले एक सरफितम कहा मिलता है छांदोग हुपनिसद में देव की पुत्त और अंगीरस के सिस्के रूम में देव की पुत्त और अंगीरस के सिस्के रूम में विश्णु के दस आउतारों का उले मत्स पुराण में मिलता है दस अउतार किस्पिकार थे? मत्स, कुरूम, वराह, नर्शिंग, वामन, फरुस्तुराम, राम, बलराम, बौत और कल्की क्या थे? एक वारोज देख ले थे हम दस अउतार विश्णु भग्वान के मत्स, कुरूम, वराह, नर्शिंग, वामन, परुस्राम, राम, बलराम, बौत और कल्की बैशना धरम में इस इस्वर को प्राप्त करने के लिए सरवादिक महत्त भक्ती को दिया गया है ठी? अब बात कर ले थे हम लोग फिरमुक, संपधाय, मत, एवं आचारे ठी? ये फिरमुक, संपधाय होगे अपने, इम्मत होगे और ये आचारे होगे तो सबसे पहले बात करते हैं वेफनाव संपधाय के तो इनका मत्था विशिष्टा द्वेत इसके आचारे थे रामा नुझ बिरम्मा संपधाय इसका मत्था द्वेत इनकी आचारते आनंद तीध फिर रुद्य संपधाय तो इनके मत्था सुध्धा द्वेत और इसके अचारते वल्लभाचार फियों सनक संपधाय मत्तायन का देटाबात और इसके आचारते निमार्ख निमार्ख फिर बात करते हैं यहीं प्रमुक्ष संपदाय संस्थापक एवं पुस्थक पुस्थक तो इस प्रमुक्ष संपदाय और संस्थापक उनके उनकी पुस्थक ठीक वरकरी वरकरी तो नामदेव थे इसके संस्थापक स्रीवेश्णव तो इसके संस्थापक थे रामानुच और पुस्थक ती से प्रमय तो संथा पकते राम दास पुस्तक्ति दास बोध राम भक्त चु इसके संथा पकते रामानड पुस्तक्ति अध्यात्म रामायंण ट्रीग और फिर से संपताये देख लएते हैं पिस्ता班 रहिए बेहनस संपताये अचाई है इसके रामानुच ब्रह्मद श leer संपदाय, इसके आचाट थे आनंतीत, रुद्ध संपदाय, बल्लवाचार थे इसके आचाय, सनक संपदाय, निमारक थे इसके आचाय, ठीक है, और पुस्त, इनके प्रमुक संपदाय के पुस्त के लिए दिख ले थे, संबनेत उनकी जो रही है, बरकरी, इसके संस्था बक वह संबनाइब स्री बैशन आधर मैंनेAg avoided इसकी सप्वक्ति में इसके सबता वा थे स संब्धि थे संबद्ध아요 फर्मार्थ रंद्राश्छ पुस्टकि त्या सुब्धर रांभक्त रामनम्त अध्यात्म आम राम अयड पुस्टक ये संप्दाइइ से संबन दी हुआ है चलिए नहीं बात बात करों लूशन सामा भियान की वारे में उम लोग बात कर छुके हैं अब है लूग इस्लाम दर्म के संस्थापक थे हजरत मोहमद साव कौन थे हजरत मुहमद चाहब का ज RAW में हुआ इंढ़ना के जर्म्हान मोहमद साहब का 573 में मक्का में हुआ थल्थ महमद साहब Price आ के वीट्जा का नाम था अक्दुल्ला और जीजा का नाम था अमीना हजरत मुहम्मद साहब को 610 इसवी में 610 इसवी में मक्का के पास हीरा नामक गुफा में ग्यान की द्रापती हुई 24 सेप्टमबर 622 इसवी को पेगंबर की मक्का से मदीना की यात्रा इसलाम धरण इसलाम जगत में मुसलिम संबद या हिजिरी संबद की नाम सचाना जाता है मुहम्मद की साधी 25 वर्स की अवस्ता में खली ख़दीचा नामक विद्वा के साथ हुई थी मुहम्मद की पुत्री का नाम था थातिमा और इनकी दमान का नाम था अली हुसेंड ठीक देवदूद ग्रेंबियल ने पेगंबर मुहम्मद साहब को कुरान अर्वी भासा में संप्रेशित की पेगंबर मुहम्मद साहब ने कुरान की सिच्छाओं का उपदेश दिया है हजरत मुहम्मद साहब की मित्जी आठ जून 632 सीसीवी को हुई उन्हें मदीना में दपनाया गया जनम हुआ था मक्का में याद रखिए उन्हें दखनाय कहा गया मदीना में मुहम्मबत साहब की मित्तियों के बाद इसलाम सुन्नी तथा सिया नामक दो पंथों में विवाजित हो गया सुन्नी उन्हें कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास करते हैं सुन्ना प्यगंबर मुहम्मद साहब के कत्नों तथा कारेओं का विवरण है सुन्नी याद रखिए मुहम्मद साहब की मित्यु के बाद सुन्नी तथा सिया नमक दो पंतों में विवाजित हो गया है सलाम धरम सुन्नी उन्हें कहते हैं जो सुन्ना में विश्वास करते हैं सुन्ना प्रेगंबर मुहम्मद साहब के कत्नों तथा कारेओं का विवरण है सिया अली की सिक्षाओं में विश्वास करते हैं तका उन्हें मुहम्म्मत साहब का नियाय सम्मत उत्तरादीकारी मानते हैं। अली मुहम्मत साहब के दमान थे व्याद है। अली का जनव की जनव 661 इसवी में हत्या कर दी गई थी। अली के पुत्त हुसेन की हत्या 630 इसवी में कर दी गई। करवला नमगेस्थान इरान में यहां कर दी गई थी इन दोनों हत्तिया ने सियाग को निश्चित मत करूप दे दिया फेगमोर मुहम्मद साहब के उत्रादीकारी खलीपा कहलाए इसलाम जगत में खलीपा कपत 1924 इसीवी तक चला 1924 में इसे तुर्की के सासन मुस्तफा कमाल पासा ने समाप्त कद दिया एबन इसाक ने सरव प्रिथम पैगमबर साहब का जीवन चरित लिखा था मुहम्मद साहब पैगमबर के जनम दिन पर इद ए मिलाद उन नभी परब मनाया जाता है मुहम्मद साहब के पैगमबर के जनम दिन पर क्या बनाया जाता है इद ए मिलाद उन नभी परब मनाया जाता है चलिए तो हम बात करते हैं इसाई धर्म के बारे में इसलाम धर्म देख चुपे हम लोग इसाई धर्म के बारे में बात करते हैं इसाई धर्म के संस्थापक इसा मसीह थे इसाई धर्म का प्रमुक गरंथ क्या है वाईविल इसाई धर्म के संस्थापक कों थे इसा मसीह और इसाई धर्म का प्रमुक गरंथ है वाईविल इसा मसीह का जनम जेरू सिलम के निकट वैत लेहम नामक स्थान पर हुआ इशा के जनम दिवस को किसमस के रूम में मनाया जाता है। इशा मसीह के माता का नाम था मैरी और पिता का नाम था जोसेब। इशा ने अपने जीवन के पित्थम 30 बर्स एक बड़ई के रूम में वैथलेहम के निकट नाज रेत में बिताये। इशा मसीह के पित्थम दो सिस्थे एंडूस और पीटर। इशा मसीह को सूली पर रॉमन गवनन पॉन्टियस में चड़ाया। इशा मसीह को 33 इसवी में सूली पर चड़ाये गया था। इशाई धरम का सबसिप पवित चन्ने क्रॉस। इशाई त्री द्थम में विश्वात रखते हैं। इस्वर्पिता इस्वर्पुत और इस्वर्पवित्थ आत्मा इसाई धरम त्री तत्त में विश्वात रखता है इस्वर्पिता इस्वर्पुत इस्वर्पवित्थ आत्मा तो ये था हमारा इसाई धरम यही हम बात कर लेते हैं पार्शी धरम के बारे में फार्शी धरम के पेगंबर थे जर्थुष्ट इरान के थे इनकी सिक्षाओं का संकलन जेंद अविश्था नामक ग्रंथ में जो फार्शीयों का धार्मिक ग्रंथ थे इनकी मोल शिक्षा का सूथ दद्र इसके अनुआई एक एस्वर आहूर कुमांदे इस धर्म के अन्वयाईयों को अगनी पूजग भी कहा जाता है इस धर्म के पार्शी धर्म के अन्वयाईयों को अगनी पूजग भी कहा जाता है चलिए तो इस था पार्शी धर्म चलिए तुम लोग देख चुके हैं इसाई दर्म और पार्शी दर्म अब बात करते हैं लोग मगद राजी का उतकर्ष मगद के सबसे प्राचीन बंस की संस्थापक थी व्रह दिर्थ इसकी राद्दानी थी ग्रिवरज राज ग्रेड जरासंद वेह दर्थ का पुत्य था हर एक बंस की संस्थापक विम्मिसार मगद की गद्दी पर 544 इसापूर में बहुत ग्रंथों के अनुसारी डेटे बेटा वह बहुत धर्म का अनुवाई था विम्मिसार था जो बहुत धर्म का अनुवाई था राज़ी को मगद में मिला लिया विम्मिसार ने राजग्रेड का निर्मान कर से अपनी राजदानी बनाया विम्मिसार ने मगद पर करीब 52 वरसों तक सासन किया महत्मा बौध की सेवा में विम्मी सार ने राज वेल जीवक को भेजा था आवंती के राजा प्रगोध जब पांडू रोग से ग्रसित थे तो उस समर्वी विम्मी सार ने जीवक को उनकी सेवा सुस्रुषा के लिए भेजा था विम्मी सार ने वीवाहिक संबन्द इस्थापित कर अपने समराज का विस्थार किया इसने कौसल नरेश पसेंड जीद की बहें महा कौसला से वेसाली की चेटक की पुत्री चेलेन्डा से तथा मद्ध देश की आधुनी पंजाब की राजकुमारी छेमा से साधी की विम्मी सार ने याद रखे विवाहिक संबन्द दोर अपने समराज को विस्थार दिया इसमें कौसल नरेश पसेंड जीद की बहें थी जो महा कौसला से विवाहिकिया बैसाली की चेटक की पुत्री चेलेना से मद्ध देश की आधुनी पंजाब की राजकुमारी छेमा से विम्मी सार की हत्या उसके पुत्र अजाद सत्तु किसने विम्मी सार की हत्या उसके अजाद पुत्र अजाद सत्तु ने कर दी वर 493 इसापुर्व तक में मगत की गद्धी पर बैठा था अजाद सत्तु का उपनाम था कुडिक अजाद सत्तु का उपनाम क्या था कुडिक अजाज सत्रू ने 32 बरसनों तक मगत पर साथन किया अजाज सत्रू प्यारब में जैन धरम का अनुगाई था अजाज सत्रू के सुये मंत्री का नाम था वरसकार वरसकार इसी की साहेता से अजाज सत्रू ने वैसाली पर विजय प्राप्त की अजाद सत्तु की हत्यां उसके पुत्त उदाएन ने 461 पीज़ा इसाउ गुडमे की वई मगत की गद्धी पर बैठा उदेन ने पाटली पुत्त की स्थापना की थी उदेन ने जैंदरं भी जैंदरं का अनुवाज थी उदाएन भी जैंदरं का अनुवाजि थी हर एक बंस का अंतिमराजय कों था उदाइयियन का पुटि छर एक बंस का कि अंतिमराजय कों था धुटि नांग全 स्थामने चार आपurgh दोत्त कर नीचार सो बारा किमें अधिक की सथापणु तो याद रखी पर आफ़्सी सिसुना वंस की स्थाफना, किसने शीसुणाग नहीं अपनी रड़ादानी पाठली पुत्से से हटा कर वैसाली में स्थाबिक इसू नांग का उत्तरा अध्यकारी था काला सु कुनारा दनी को पाम इawiते। धावर्फ नांड बनस का अंतिंध्य घ्णन पैरान था बाम्पदम्नद, यह स्घंधर का अंतिंध्यक्त मोर ने योद में पराजित किया और मगत परी नए बंस मोरी बंस की स्थापना किया ठीम चली तो अब हम बात करते हैं सिकंदर के बारे में सिकंदर का जनम 556 इसापूर में हुए सिकंदर का जनम कम हुए याद रखिये हम इसाब 356 इसापूर में जिकंदर के पित्र का नाम था फिलीप फिलीप पांस तीन सो वनन appropriate मैं मक्दूनिया का अस्वजन नहीं इसकी टीन सो उनटीश इस इस्पूर में खर दी गई थी फिलीप की सिकंदर अरस्तू का सिस्द्ठा सिकंदर किस सिस्द्धा अरस्तू सिकंदर की गुरू थे याद रखना सिकंदर ने भारत विजय का वियार तीन तो चब्वीस की साफूर में प्यारम किया सिकंदर का सेनापती सेलूकस ने केटर था सिकंदर को पंजाब के साथ पूरस के साथ युद करना पड़ा जिसे हाई डिस्पीज के युद जेलम का युद के नाम से जाना जाता है याद रखिए सिकंदर को पंजाब के साथ पूरस के साथ युद करना पड़ा उसे युद को हाई डिस्पीज के युद या जेलम का युद के नाम से जाना जाता है जिलम याद रखिए वित्रष्टा भी से बुला जाता है जिलम नदी को सिकंदर की सेना को व्यास नदी को पार करने से इंकार कर दिया सिकंदर की सेना ने सिकंदर इस्तल मार्ग से 325 इसापूर में भारस से लोटा सिकंदर की मित्ती हुई 323 इसापुर में देवी लौन में 33 वर्स की अवस्था में हो गई थी सिकंदर की जल सेना पती था सिकंदर का जल सेना पती था निरयाकस याद रखिए ठीक है चली तो हम बात करते हैं मौर इबंस की बारे में किसमें मौर इबंस मौर वंस का संस्थावक था चंद गुप्त मौर का जनम 345 इसापूर में हुआ घनानन्द को हराने में चाणक ने चंद गुप्त मौर की मदग की थी जो बाद में चंद गुप्त का पिधानमंतरी बना कौन चाणक की यादर की चाणक को कोटल ले अविश्नोगुप्त भी कहा जाता है अरत सास्त जिसका संबंद राजनीती से अब अधियों अरत सास्त जो बुस्तक है चाणक की है यादर को चंद गुप्त मगर्द की राजगर्दी पर 322 इसापूर में बैठा था चंद गुप्त जैन धरम का अनिवाई था चंद गुप्त ने अपना अंतिम समय कर्णाटक कहां कर्णाटक की सेवड वेल गोला नाम इस जंद कुप्त नें किस यह राये सेलोगर्च न कर्डर को 300 यसापूर में से लूकष न कर्डर न पैपमी पुत्री कार्णने लिया की साधी चंदकुप्त महः ये साथ किर दि और इयोति की संधी सर्द्युमोर पिल अनुसार्प्वाध काबूल कंधान हैरात मक्रान च चंदकुत मौर ने जैनी गुरू भध्यवावों से जैन धर्म की दीख चली मेगस्थनीज सेल्बस निकेटर का राजदूर था जिस चंदकुत मौर की दरवार में रहा। मेघस्तिमीन द्वाला लिकी गई पुस्तक्ती इंडी का याद रखे MAGA ST fountain which looked at kLife weld को लिखे तरी चंनकों और मोर कि मिलेघ थे सहले के बीच विएधक बड़न एक एम पीए आनस एक पी आनस ने किया कि तिईटार्ट के अनुसार चंद्कुप्थ मोर्डर स्यलुकस को पांच चयार हां थी उपहर में दिये थे चंद्कुप्थ मोर की मित्ति हुई दोसो अंठाउन इसापूर में सेवर बेलगुल बेलगुला में उपकवास बारा हुई थी उसकी मित्ति फिर आता है चंदगुप्ट मौर का उत्रादीकारी बिन्दु सार अमित्य घात के नाम से बिन्दु सार जाना जाता है अमित्य घाद का यहाँ दैस्टूब बिनासर बिन्दूसार अजीवक संपधाय का नुयाई था वायू पुराण किसमें वायू पुराण में एक बिन्दूसार को भद्यसार कहा गया इस्टेवू के अनुसार सिरियन नरेश एंटी योकस में विंदू सार के दरवार में डाइमेकस नामक राजदूद बेजा इसे ही मैगस्तनीच का उत्रादिकारी माने जाता है 거지 में जैन elbow जेंग उनलको में विंदु सार को सिंग सेंट कहा गया विंदु सार के सासनकाल में तक रिचल sürh कि में दूऊंड विद्रों विद्रों गवर्ण है इस विद्रों को जड़ों के लिद्रों के लिए फेर बाद को देने पहले सुसीम को और risks को मिला चांग दार्सलिक भेजने की प्रात्मां की थी मदिरा सुखै नॡिढ दारा नात ने गिंदु सार को सोला राजियों का विज़िता रहे हैं आपकरते हैं डीकार डीकारी यह फुनल माद तक कि राजगंधी पर बैठा राजगंधी पर बैठने के समय असधों अवंति का राजपल था मासकी aż फीरा आहि कि अभी लेक में असोग का नाम असोग मिलता है मासकी फेल पुराणों rolls वेसोग को को असोग हुवा नतन कहा गया है असोग ने अपने अभिसे के आठवे बस यानी की 261 इसापूर में कलिंग पर आखमड किया और कलिंग की राध्धानी तोसली पर अधिकार कर लिया प्लीनी का कथन है कि मिस्त का राजा फ्ला डेलफस टॉलमी सेकंड ने पाटली कोत्त में डियानी सियस नामकी राधूत भेजा था असोग की दर्वाद में वोको गुप्त नामक बौन्द विच्चुने असोग को बहुत धरम की दीख्चा दी थी किसने वोको गुप्त ने अ असोग ने अजीबकों को रहने के लिए बराबर की पहाड़ियाँ पहाड़ियों मेरे चार गुपाओ का निर्मान तरस जिनका नाम neutral चौपार ुदाम वि स्त जोप्णी तरफ अगे बात करते हैं असोग के हुट्ट इसमें असोग के दसरत ने अजीबकों को नांगा असोग ने बहुत दर्म के विचार के लिए अपने पुत्र महेंद, पुत्री, संगी, मितागो, स्रीयरक का बेजा, भारत में सिलालेख का पिछलन सरफितम असोग ने कराया था, असोग के सिलालेखों में ब्रह्मी, खरोष्टी, ग्री, अर्माईक लिपी का फ्योगा, ग्री के अर्माईक लिपी का अविलेख अफगानिस्तान से, खरोष्टी लिपी का अविलेख वत्र वश्चिम पाकिस्तान से, सेस भारत में ब्रह्मी लिपी के अविलेख मिलेख है, असोग की अभिलिकों को तीन भागों में माटा जा सकता है सिलालेक इस्थम्मलेक और फिरे गुहालेक असोग की सिलालेकों की कूल 1750 इसी में इसी में पढ़ द्रेटी फैंतियर ने की थी इसकी संख्या 14 असोग की अभिलिक पढ़ने में सबसे पहले सफलता अठारहे सो सथीस में जैमस की थी तो याद रखिए असोग की खुचकी है 1750 में यह और सबसे पहले पढ़ने में सफलता इसने प्रप्त की 1837 में जैमस defense को यह अब बात करते हैं लोग रुखर सिलालेगों है सिलालेग और उन मिपासुवली कि देन की गई है दूसरे सिलालेग की बात करें तो इसमें असोख ने मनोस एबन पस्वों दोनों की चिकित्सा विवस्ता का उलेक किया तीसरा सिलालेक की बात करें तो इसने इसमें राच किये दिकारियों को यह जादिश दिये गए कि वे हर पांच में वर्स के उप्राद दौरी पर जाए सिलालेकों के कुछ धार्मिक नेमों का भी सिलालेक मिलता है किया गया है इसमें चौथा सिलालेक है असोग का इस अभी लेक में भेरी गोस की जगए धमकोस की गोश्णा की गई है अब आप करतें पांच में पांच में जो सिलालेक है इस सिलालेक में धरब महामात्रों की निवति की विशा में जानकारी मिलती है छट नवा जो शिलालेक है इसमें सच्ची घ्या सच्ची भेंट तथा सच्चे श्रष्टाकार का विध किया गया है है इसमें अजीत दिया कि राजा तथा अच्च अदिकारी हमेंसा फ्रुजा गेज्ट में सोचें रखलते हैं हम द्यारव ए सललेकी तो इसमें धमेघ की व्याक्ता की गई है कि अब बात करके हैं flex अब 100 कि सभी पितार के विचार उनका की संभाण की बात कही दिन के ना रों कि अ огрई का हमारी तेध कुरलेंगे उद्य में कि सर्फब्र लेंग युद्दिका वर्ण किसमें तेरह वे वे सिलालेक बेद की बात करें असोख ने जंता को धार्मिक बीवन बिताने क्लिए पेरित क्या है अगे बात करते हैं असोख के इस्थम्बलेकों की संख्य कितनी साथ जो केवल ब्रंवी लिपी में लिखे गए करा से पूलुमों इस्टनले को WeGO सिद्वर बसक्राद करें U sv Assistant नश sä 답द करा है तो फिर को सब्सक्राइए लक्री डिया लिच खें दिस्टनले को अकबर ने लावात के सबस्क्राइए दिल्ली टोपरा है गो यह इस्तमलेक फिरोज साह दुगलक के द्वारा तोपरा से दिल्ली लाए गया फिर दिल्ली मेरट जो अभी इस्तमलेक है पहले मेरट में था इस दिल्ली इस इस्तमलेक को फिरोज साह द्वारा दिल्ली लाए गया फिर है रामपुर्वा तो यह इस्तमलेक चंपारण विहार में स्थाप थे इसकी कोई 1872 में काल लायल नेकी थी तेरे लोरिया अरे राज तो ये चंपारण बिहार में है लोरिया नंदन गड़ चंपारण बिहार में ये इस इस्थमलेग पर मोर का चित्त बनाबगा है कौसामभी अभिलेग को रानी का अभिलेग भी कहा जाते हैं इसी में लुम्मिनी के धम यातरा के तवरां असोग द्वारा भौ राजस की दर घटा देने की जोश्ञा गीए असोग का सादवा अभिलेग सबसे लंबा है फिथम फिथक सिलालेग में ये जोश्ञा की गई है सभी मनुस मेरे बच्चे हैं असोग का सारी पुना कंध एवं आर्मी बहासाओं में पराप्त हुआ। समराज में मुख मंत्री एवं पुरोवत की नियुक्ति के पूरु इनके चरित तो काफी चाचा परका जाता था वो वदा परीच्छन कहा जाता था इसे जाच परकू। समराट की साहता के लिए एक मंत्री फरिषद होती थी जिसमें सदस्तों संख्या 12-16 20 हुआ करती थी अरत्सास्त में सीसस्त अधिकारियों की रूप में तीर का उलिख मिलता है जिसे महामात्वी कहा जाता है इसकी संख्या कितनी थी अठार है अरत्सास्त में चार जासुसों को अरत्सास्त में चर जासुसों को कहा जाता था चर असोक के समय में मौर प्रांदों में प्रांदों की संख्या कितनी थी पांच प्रांदों को चक कहा जाता था प्रांद देख ले थे जह मौर प्रांद और उनकी राजदानी तो उत्तरा पत इसकी राधानी थी तख्चला अवंती राश्ट तो इसकी उच्जेनी थी राधनी कलिंग इसकी राधानी तोसली थी दशना बन पर फिराध्वी पूरी प्रांटंट पाटली कुझ थी बात करते हैं वोग प्रांतों के पिसासन को कुमार या आरे पुत्र या राष्टिक का लाते थी फिरांतों का भीजा विवाजन विशय में किया विशय पती के अधीन होते थे पिसासन की छोट सबसे छोटी काई थी ग्राम जिसका मुख्या ग्रामिक था कि फिसासकों में सबसे छोटा गोपता जो दस ग्रामों का सासन समादता है मैगरस्थिनीच के रुसार नगर का फिसासन तीस सदसों का एक मंडल करता था जो छे संप्कियों में विवाजेग था पित एक संथी में पास सदस होती थी ठीए अब अरत्थिसास्त में बढ़ेती कि दीज देख लेंते हैं मंतरी मंतरी पिधान मंतरी पुरोऋेद धरम एंसन्रागा फिछा सेथा , सेनपति , युवराज राज्पुत्थ था इए दुब आरी तो उसकी द्वार रखचा था अंतरवेदी अंतरपुर का द्याख़् समाहर था या आये का संग्रे करता था सन्निधा था, तौराज की एकोश कादेक्षDh था, थिसास था ये कारागार कादेक्षDhf, फ्रदेश्टी कमिस्नर थाइces, पोर ये नगर का कोदवाल था, बिवधार ये था अद्यश्टDh kなるほど, नायक नगर कादेक्षDh, कर्मांतिक औद्योग वे एवनता, कारखनों काद अध्यक्षता मंत्री फरिशत अध्यक्षताय। दंडी वाल सेना का समान एकत्यत करने वाला। दुरुपाल दुरुग रख्चत। अंत्पाल सीमावाल सीमावरती दुरुगं का सन रख्चत। ठीक। तो यह थे सब अस्त। साथ में बढ़ते तीत। विक्री करके रोग में मूल का दस्वा भाग वसुले जाता था। इसे बचाने वालों को मित्युदंड दिया जाता था। में अगस्तनीच के अनसार एक ग्रोह नुमाई मार का निर्मार अधिकारी था। जेश्टिन के अनसार जेश्टिन के अनसार चंदकुप्त मौर की सेना में लगबग पच्छास हजार अस्वार होई सेनिक ते नो हजार हाथी और आठ हजार रत थे। जेश्टिन के अनसार चंदकुप्त ने धन्दों को फैलर सेना से तीन गुनी अधिक संख्या में अर्था साथ हजार आदमियों को लेकर संफून भारत को रोण डाला। योद्य च्छित में सेना करने तर्थ करने वाली अधिकाई अधिकारी नायट कहलाते से सेन विवाब का सबसे वड़ा अधिकारी सेना पती था मैगस्थ्मीज के अनुसार मौस सेना करक्ठा का फास सदस्थी है और छे सम्थियां करती थी यहां देख लिए हम लोग फिसास सम्थे सम्थियों के कार तु पिथ हम लो सम्थी इसका आफ़ा हो दे मुटके कार देख लेते हम लोग तित्थम सम्ती थी जो जद सैना की विवस्ता करती थी दूतिया सम्ती या कायत एभं रसत की विवस्ता तितिये सम्ती पैदल सैनकों की देखरेक चत्थुर्थ अस्वारवईयों की सैना की देखरेक करती थी पंचम थी जो गज सैना की देख करती थी कि मौ पिसासमें को प्ट विभाग महामात शरुप नामक अमात के दिन था कि है अ अर्धए जबढ़ाने वाले गुप्टशन को संचार कहा जाता था असों के समझ चन्वधिए नियायलय के नयाधिस को राज्यों कहा जाता था सरकारी घूम्मी को सीता भूमी कहा जाता था थे बिना बर्सा के अच्छी खेती होने वाली भूमी को आदेव मात्रक कहा जाता था मेगस्तनीज ने भारतिय समाज को साथ बर्गों में बभाजित किया दार्सनेक, किसान, अहीर, कारागार, कारीगर, सैनिक, निरिक्षण, सभासद सुतन्त बैस्याविती को अपनाने वाली महलाय, महला रूपा, जीवा कहलाती थी नदवन्स के विनास करने में चंदगुप मौर ने कस्मीर के राजा परवतक सिसायता प्राप्त की थी मौर सासन 137 बर सों तक चला, मौर बभन्स का अंतिव सास्थ तक था ब्रह दित इसकी हद्यावित के सहना प्रती पुस समित्य सुंग नगी और 180 इसमी में कर दी वो मगत पर सुंग बंस की न्यू डारी तो याद रखे मौर बंस का अंतिव सासर कूंता ब्रह दित चलिए तो दोस्तों हम लोग देख रहे हैं ब्रहमध बंस बात कर चुके थे हम लोग मौर बंस के बारे में अब ब्रहमध बंस के बारे में बात करते हैं समराज की पुस्त मित सुंग जिसने मगत पर सुंग बंस की न्यू डाली ब्रहमध जाती का थ हैं पुस्त मित सुंग सासकों ने अपनी राधधानी वीदी सामे इस्थापित की इंडो युनानी सासक मिनांडर को पुसमित सुंग ने पराजित किया पुसमित सुंग ने दो बार यस असमे यग किया इनके लिए पतंजली ने असमे यग दलाए भरभूत इस्तूप का निर्वाण पुसमित सुंग ने करवाया याद रखें भरभूत इस्तूप का निर्वाण किस से मित सुंग ने सुंगबंस का अंतिम सासकवा देवभूती इसकी हथ्या तेहत्तर इसवीपूर में वासूद्यों ने कल दी और मगत की गद्धी पर कन्नवांस की स्थापना की कन्नवांस की का अंतिम राजाद को था सुसरमा सिमुक ने साथ ईसापूर में सुसर्मा की अत्या करके और साथ वाहनद बंस की इस्थापना की साथ वाहनद बंस या आंद बंस भी होना जाता है इसे सासको ने अपनी राददानी पितिष्ठान मैं इस्थापित की पितिष्ठान आंग विदेश के और अंगवाद के लिए मैं साथ बाहर बंस कि पिरमुक सा सकते सिमुक साथ करनी गौत्मी पुत्त साथ करनी बश्रिष्ट पुत्त पुलवामी तथा यगिसरी साथ करनी साथ करनी ने दो इस्थ मेगी तथा एक राजी सूर्य सूर्य यद्ट किया साथ बाहर सास्कों के समय के पिसित्थ चाहितकार हाल एवं गुड़ाना थे हाल ने गाथा सब्त सतक तथा गुड़ारन ने वियहत कथा नावक पुस्तकें की रचना की साथ बाहर सास्कों ने चाह दी तामिश सीसाथ प्रोटीन और कांसे की मुद्राओं का फिचलन किया ब्रह्मनों को भूमी याद रखे ब्रह्मनों को भूमी अनुदान देने की विथा का आरम साथ बाहर सास्कों नहीं किया था साथ बाहर की भासा थी प्राक्रत एवं लिपी थी ब्रह्मी साथ बाहर का समाज था मात सत्तात्मक याद रखे साथ बाहनों की महत्फून कृतियां की कारले काक्चत अजंता एबं एलोरा की गुफाएं साथ करनी के अजंता म सवी सद्वान साथ को ठेखन अब बात करते हैं भारत की यवन राजी के बारे में भारत पर आक्मड करने वाले विदेशी आक्मड कारियों का क्रम देखते हैं में हिंदी युनानी सक पल्लाव और कुसाण ठीक सैलूकस के द्वारा इस्थाफित वश्चिमी तथा मद्देश या के विशाल समराज को इसके अत्रादिकारी एंटी ओकस पिथम ने आचुन बनाये रखा एंटी ओकस सेटेंड के सासनकाल में विद्रों के फासरों उसके अनेट ब्रांद सुतन्त हो गें वेक्ट्रिया के व बेक्टिया प्डियो डोटस पिथम के साथ इन राजाओं ने क्रमसास आसन किया डियो डोटर सेकेंड यूथी डेमस डेमी टीयस मेनेंडर यूके यूप्रेट्टाइब दस एंट्री आलकीडस तथा हर्मिक्स थे भारत का सबसे पहले भारत पर सबसे पहले अक्मड वेक्टिया के सासक डेमी टीयस ने किया इसने एक सनदब्य इसापूर में भारत पर आक्मड कर अफगानिस्तान पंग्रा कि सिंद्र के बहुत बड़े भाग पर अधिकार कर लिया इसके साकल को इसने साकल को अपनी राध्धनी बनाया इसे हिंद यूनानी हिंद यूनानी ये वेक्टियाई यूनानी का वेया है है हिंद हिंद यूनानी सासकों में सबसे अधिक विख्यात था मिनांडर एक सो पैसाट इसापूर से 145 इसके राध्दानी की साकल आध्धनीग स्याल कोड़ सिक्षा का प्रमुख कहने था मिनांडर ने नांग सेंड नागाजुन से बहुत धर्म की दीख्चाली मिनांडर के फिसन एवं नांगसेंग द्वारा दिये गए उत्तर के उस्तका की रूम में संगेत है जिसका नाम मिलिंद पनेहो अर्थात मिलिंद की फिसन या मिलिंद फिसन है हिंद युनानी भारत के पहले सासरक हुए जिनके जारी के सिक्कों के बारे में निश्चत रूप से कहा जाता था जा सकता है कि सिक्के किन किन राजाओं के भारत में सबसे पहले हिंद युनानी युनानियों नहीं सोने के सिक्के जारी किये याद रखिए भारत में सबसे पह ने भारत के पश्चमों तरसीवा प्रांद में युनान की प्राचीन कला चड़ाई जिसे हेलिनिस्टिक पाइट भी पाइट कहते हैं भारत में गंधार कला इसका उप्तम उधारन है ठीक है चली है हम बात करते हैं सक के बारे में युनानियों के बाद सकाय सकों भी पांस साकाये थी हर साका की रातानी भारत और अफगानिस्थान में अलग अलग भागों में थी पहली साखा ने अफगानिस्तान, दूसरी साखा ने पंजाब, तीसरी साखा ने मत्राव, चोतरी साखा ने पश्चिमी भारत, यह पांच भी साखा ने उपरी दक्कन पर प्रवुत इस्ताबित किया, सक मूलता मद्द एसिया की निवासी थे, और विश्चारा गाहे की कोज में भारत आये थे, अनुठोन इस इसापूर में वज्जेन के एक स्थानिया राजा ने सकों को पराजित करके बाहर ख़ड़ दिया, और विक्रमा दित की उपादी धारण की, सकों पर विजे के उपलक्ष में अठावन इसापूर में एक नया संवत, विक्रम संवत की नाम से पराम हुए, उसी समय से विक्रमा दित एक लोग प्रिय उपादी बन गई, जिसकी संख्या भारती है इतियास में 14 तक पहुँच गई, गुप्त समराठ चंद गुप्त सकों की एक अन्य साखाओं की तुल्ला में दच्छिन भारत में प्रभुत इस्थापित करने वाली साखाओं ने लंबे समय सबसे लंबे अर्से तक सासन किया, लगवक चार सताथ दीतों, गुजरात में चलने समुद्री व्यापार, चैसा का काफी लावान वित हुई, बह कि वड़े भाग पर था, इसने काठिया वाड कि अर्दसुद्र सुदर्संजी मौरयाउं द्वारा निर्मित का जीरुद्धार किया, रुद्यदावन संस्कित का बड़ा प्रयमी था, उसने इस सबसे पहले विसुद्य संस्कित भासा में लंबा अविले, गिरनार अविल चत्तब कहते थे, याद रुखे, भारत में सक राजा अपने आपको क्या कहते थे, चत्तब, हम बात कर लेते हैं हम लोग कुसानों के बारे में, ठीक है, पलों के बाद कुसान आये, जो यूची एवं तोखरी भी कहलाते, यूची नामा की कबीला पांच कुलों में बट ग कुजुल, कड़ फीसिस, इस बंस का सबसे तापी राजा था, कनिस्क, इसकी राजधानी थी, पुरुस्पोर या पेसावर, कनिस्क की कुसानों की दुथिया, राजधानी थी, मत्रा, ठीक है, कनिस्क ने 78 इसवी में, एक संबद चलाया है, जो सक संबद कहलाता है, इसे भ के सासनकाल में कुंडलवन, कस्मीर में, फिसिद बहुत विद्वान, वसू, मित्र की अध्यक्ष्चा में हुई, कनिस्क, बहुत धर्म का महायान संपदाय का अनवयाई था, आरामी कुसान सास्कों ने भारी संख्या में सण मुद्राय चलाई, जिसकी सुद्धा गुप्त काल की सुन मुद्धाओं से उतक्रेष्ट है, कनिस्क का राजवेद आयूरुवेद का विख्या विद्वान चरक था, जिसने चरक सहिता की रचना की, महावी, महावी वास, सूत की रचना का रवसू में थे, इसे ही बहुत धर्म का विस्वकोस कहा जाता है, कनिस्क के राजवी असुगोस ने बौद्धों का रमायड बौद्चरित की रचना की, बसूमित फास, बसूमित फास, नागारजुन महाचेत, संगरक्ष भी कनिस्क की दर्वार में विवुविशित थे, भारत का आईश्टेन, आईश्टेन नागारजुन को कहा जाता है, इसकी पुष्टक है माद्ध में सूत, इस पुष्टक में नागाजुन ने सापेक्ष्टा का सिध्धान्द पिस्तुद कियो, कनिस्क की मित्तियों, एक सो दो इस्वी में हो गई, कुसाण बंस का अंधिम सासक हुआ, वासु देव, गंधार सेली में मत्वरा सेली, कौन से रेसम बनाने की तक्नीकी का आवस्कार सबसे पहले चीन में होगा था, याद रखिए, ठीक है, चलिए तो हम बात करते हैं, गुप्त समराजी के बारे हैं, किसमें, गुप्त समराज, गुप्त समराज का उदय, तीसवी सताब्दी के, अंत्वे प्रयाग, प्याग के गुप्त बन्स का संस्था बग्दा स्थी गुप्ति, दो सो चालीश से दो सची इसमी तक इसका साहन रहा, ठीक है, श्री गुप्त का उत्रादीकारी घटोध, घटोध, कच्छ हुआ, दो सची से तेनसो वीस इसमी था, गुप्त बन्स का पिधम महान समराज चंद गुप बेठा, इसने लिक्षी राजकुमारी देवी से, कुमार देवी से विवाय किया, इसने महा राजा धी राज की उपादी धारं की कि इसने चंद गुप्त पिथम ने गुप्त संबत 319 से 320 की शुरुआत चंद गुप्त पिथम ने चंद गुप्त पिथम का उत्तरादीकारी हुगा समुद्ध गुप्त जो 335 इस भी में राजगद्धी पर वैठा इसने आर्या वर्त के 9 सासकों और 10 शिना वर्त के 12 सासकों को पराज़ित किया इनी विजियों के कारण इसे भारत का नैपोलियन कहां जलता हुगा समुद्ध गुप्त का दरबारी कभी था हरी सेंड जिसने इलावाद फिसस्ती लेग की रचना की थी याद रखिए समुद्ध गुप्त था जो गिष्णू का उपासक था है समुद्ध गुप्त ने अस्व मेग करता की उपादी धारन की समुद्ध गुप्त संगीत परेमी था ऐसा अनुवान उसकी सिक्कों पर उसे बीड़ा बादन करते हुए दिखाय जाने से लगाया गया है चंद गु जो 380 इस्वी में राजगंती पर बैठा चंद गुप्त सेखेंड के सासनकाल में चीनी वध्यात्री फाहियान भारत आया याद रखिए चीनी यात्री फाहियान किसके सासनकाल में आया था भारत चंद गुप्त दुतिये के सासनकाल में सकों पर वीजय के उपलक्ष में च चान्दी के सिक्क्य चलाए चंद गुप्ति सेकंड का उत्त्रादीकारी हुआ कुमार गुपति फर्ष्ट या गोबिन्द गुपति 415-456 नालंदा भृसम विध्याले की स्थापना कुमार गुपति ने की थी यादुर किये है कुमार इसकंद गुप्त ने गिर्णार परवत पर इस्थित सुदर संजील का पुनर्दार किया कि इसकंद गुप्त ने पर्ण दत्त को सौरार्ट का गवर्नर निप किया इसकंद गुप्त के सासनकाल में हूडों का आकमर शुरू हो गया अंग्तिम गुप्त सासक था भालू गुप्त के गुप्त समराज की सबसे वड़ी प्रादेसे किकाई थी देश जिसके सासक को गुप्त कहा जाता था एक दूसरी प्रादेसे किकाई भूब गुप्ती थी जिसके सासक को उपरी कहलाते थी गुप्ती के नीचे बिसाय नामक विशाय नमाग पिसासने की काई होती थी जिसके पिरमुक होती थे विशाय पती पुलिस विभाग का मुक अधिकारी दंडफा से कहलाता था पुलिस विभाग के साधारन करमचारी को चाठ एवं भाड कहा जाता था पुलिस विभाग की सबसे चोटी काई ग्राम का पिसासन ग्राम सबाद वारा संचालिट थे ग्राम सबा का मुक या ग्राम ही कहलाता था एवं अनन सदस से महतर कहलाते थे ग्राम समुवाओं की छोटी काई वो पेट कहा जाता था गुप्त सासक कुमार गुप्त के दामोदर पूर तामपात में भूमी भी क्री संबंदी अधिकारियों के क्रिया कलापों का उल्लेक है बूराजřिस कोल उत्पादन का एक बटए 4 से एक बटए 4 भाग से एक बटए 6 भाग हुगा करता था आर्थिक उप्योगता के आधारपन निम्न पिकार की भूमी थी, छेत्र, किरसी करने योग भूमी थी, छेत्र, वास्तु, ये वास्त करने योग भूमी थी, चारा गाह भूमी, पस्मों के चारा योग भूमी थी, खिल, ऐसी भूमी जो जोतने योग नहीं होती थी, खिल बो पिद्धान को चेश्टक ठक कहा जाता था ठीक है गुप्त काल में उज्जेन सरवादिक महत्कून ब्यापरिकेंद था गुप्त राजाओं में सरवादिक सवड मुद्राएं जारी की इसकी सवड मुद्राओं को अभिलेक में दीनार कहा गया कायस्तों का सरवपितम वाड़न याग वलक इसमिती में मिलता है जाती के रों में कायस्तों का सरवपितम वाड़न ओसनम इसमिती में मिलता है बिवंद जंगल में सवर जाती की लोग अपने दिवता को मनुस्त का मास चड़ाते थे कौन से जाती है सवर जाती है पहली बार किसी सती होने का प्रमाण 510 इसवी के भानुगुप्त के एरण अविलेक से मिलता है जिसमें किसी भोज रात की मित्तिव पर उसकी पत्नी के सती होने का उल्लेक है गुप्त काल में वैस्त्यावती करने वाली महलाओं को गडिका कहा जाता था बुद्ध वैस्त्याओं को कुठनी बिध्ध ब्रद्ध वैस्त्याओं को कुठनी कहा जाता था गुप्त समराथ व्यश्णो धरम के अन्वयाई थे तथा उन्होंने इसे राज धरम बनाया था विश्णु का बाहन गरुण गुप्तों का राज चिन्न था गुप्तिकाल में व्यश्णो धरम संबंदी सबसे मत्पूड उसे देवगर जहासी का दौसा का दस आउतार मंदि है अजन्ता में निर्मित खुल 29 गुफाओं में बरत्मार में केवल 6 ही से से जिनमें गुप्तिकाली ने जिसमें गुप्तिकालीन है इसमें ुथक्रीन मरणासन्य राजकुमारी का चित पिसंसनी गुप्तिकाली शितसाला का गया है, इस शितसाला में बॉदिके जर्म, जीवन, महाव भीनिसक्रमण, महापरी निर्मार की घर्टनाओं से संबंदी छित है, कीए गए है उद्ध है। अजंता की गुफां, अजंता की गुफा हैं बॉद धर्म की महायान साका से संबन देते हैं गुप्ति काल में निर्मित अंड गुफा बाग की गुफा है युग्वालियर की समीफ बाग नामकिस्तान पर बिंद परवत उकाट कर बनाई गई है चंद गुप्त सेकेंड के सासनकाल में संस्कित भासा का सबसे दिख पिसिद कभी थे कालीदास याद रखिए कालीदास चंद गुप्त दुथिये के सासनकाल में कभी थे चंद गुप्त दुथिये के दरवार में रहने वाले आरयो बैदाचार धरवन्तरी थे बात कर लेते हैं कुछ मंदिर, गुप्त कालीन, पिसिद मंदिरों की बारे में, विश्मु मंदिर तियाब रखी ये तिगवा, जवलपुर्म मद्धपिदेश में है, सिव मंदिर ये भूमरा, नागोदा मद्धपिदेश में है, हुआरवदी मंदिर ये नैना कुठार में ह को दृस्टा मंदिर यह देवगड जहासी में सेव मंदिर वीटर गाउं मंदिर एंटो का मंदिर लच्मन मंदिर द्वारा निमित इंटो द्वारा टेकर लच्मन मंदिर कानफौ अथि आंगे देखते हैं गुप्त काल में विश्णु सर्मा द्वारा लिखित पंच्टन्थ संस्कित को संसार के सरवादिक फिचलित गंत माने जाता है वाइविल के बाद इसका इस्थान दूसरा है इसे पांच भागों में बाटा गया है मित्रवेद मित्रलाग संधी बिग्रें लब्थ प्रडास आपरिच्छा कारित आरवट ने आरवट्टियम एवं सूर सिध्धान्त नामगरंथ लिखे तो याद रखे आरवट्ट ने आरवट्टियम एवं सूर सिध्धान्त नामगरंथ लिखे इसी ने सरवपतम बताया है कि इत्वी सूर के चारों और गुंती ह चंद गुप्त सेकंड की दरबार में रहने वाली प्रमुक विद्वान थे पारवट वारा है मेरे महिर धरवंत्री और ब्रमा गुप्त पुराणों की दरत्मान रूप में रचना गुप्तकाल में हुई इसमें इतिहासिक परमपरां का उले हैं गुप्तकाल में चांदी के सेकों को रुपया, रुपयका कहा जाता था याग वलक, नारद, क cricket,点, दृसपती स्मित्यों की रचना गुप्तकाल में ही हुई मंदिर वनैने की कला का जनम गुप्तकाल में ही होगा सांस्किते कुपलब्दियों के कारण गुप्तकाल को भारती एतिहास का स्वर्ण क्यों कहा जाता है याद रखे सांस्किते कुपलब्दियों के कारण गुप्तकाल को भारती एतिहास का स्वर्ण क्यों कहा जाता है चलिए दों लोग देख चुके की बात करें पुस्यवूती वन्स या वल और लांस के बारे हूं कि गुप्त वन्स के पतन के बाद जिन नए राजबंसों का उद्य हुआ उनमें में तक मोक्री के पुस्यभूती या योपट गौर्ण प्रमॉक्त श् değişikating उससे भूति वंस के स्था पकते उससे भूति इसकी राजधानी थी थाने सो हर्याना प्रांत के करणाल जिले में इस्तिद्वरत्मान थाने सर्व नम्मकिस्तान परती फिवाकर वर्धन इस वक्स की सुदंत्ता का जनमदार्थ था था तथा पित्थव प्रभावसाली सासर था जिसने परमवट्टाचा वट्टारक और महराजा धी राज जैसे सम्मान जनक उपाधियां धरट की प्रभाकर वर्धन की पत्नी थी यसुमति यसुमति से दो पुत्थ हुए राजबर्धन और हर्सवर्धन तथा एक कन्या कन्योच के मोखरी राजा ग्रह वर्मा के साथ हुआ मालवा के सासर देवगुप्त ने ग्रह वर्मा की हत्या कर दी तो राजबर्धन की हत्या कर दी ससांक सेवधरम कानवाई था इसने बौधी वेक्ष को कटवा दिया था तो याद रखे ससांक ने बौधी वेक्ष को कटवाया था राजवर्धन की मित्तिव के बाद 606 इसवी में 16 वर्ष की अवस्था में हर्ष्वर्धन खाने सुर की गद्दी बर बैठा हरस को सिलादित की नाम से भी जाना जाता है इसने भट परंभटारक नरेच की उपादी धारन की हरस में ससांक को पराजित करके कन्वोच पर अधिकार कर लिया और उसे अपनी राजद्धनी बनाया हरस और फॉलकेशन दुतिय है हरस और फॉलकेशन दुतिय की भी नर्वदा नदी के तट पर कौनसे नर्वदा नदी के तट पर योग दुगा जिसमें हरस की पराजर हुई चीनी यात्री हुएंड सांग हरस बर्धन के सासन काल में बारत आया था चीनी याक्तिरी वें सांग हर्ष बर्धन के सासिन काल में बारताया था वें सांग याक्तिरियों में राजकुमार नीती का पंडिर बर्तमान साक्ट मुनी कहा जाता है वें नालंदा विस्तु विधियाले में पढ़ने एवं बहुत गरंत संग्रह करने के उस देस से बारत आया था हरश 641 इसवी में अपने दूद्ध चीन बेजे तथा 643 तेवं 645 इसवी में दूद्ध उसके दरवार में आये हैं हरश ने कस्मीर के सासक के से बुद्ध ग्रत दंत और से बल पूर्वक प्राप कि हरश के पूरवज भगवान से और शूर की अनन्न उपासक थे प्यारव में हरश भी अपने कुल देवता सिव का प्रम्वक्त था चीनी यात्री होईन्शंग से मिले के बाद उसने बहुत धर राज्यो कि महायान सा खhar को राज्य श्रग्यद पिदान किया तता होई पूर बाट दुवन गया हरस के समय में नालंदा महा विद्यालाय महायान बौत धर्म की सिक्षा का प्रिदान कहने था हरस के समय में प्रयाग में पिती पांच में वर्स एक समारों आयुजित किया जाता था जिसे महा मोख्ष परिशत कहा जाता था वह इंसांक स्वें छट्रेव समारों में संभलित हुआ वाडबट हरस के दरवारी कभी थे उन्होंने हरस्चरित एदम कदंबरी की रचना की प्रिये दर्षिखा रत्नावली नागानंद नामक तीन संस्कृत नाटक गरंतों की रचना हरस ने की थी कहा जाता है कि धावक नामक कभी ने हरस से पुरुस्काल लेकर उसके नाम से इनों नाटक लिख दिये थी हरस को भारत का अंतिम हिंदू समराट कहा जाता है लेकिन वाड़ना तो कर्क्टर हिंदू था ना ही सारे देश का सासक ही हरस के अधीनस सासक महाराज अत्वा महासावंत कहे जाते थी हरस के मंत्री फरिशत के मंत्री को सच्छिव या अमात कहा जाता था पिसासन की सुधा के लिए हरस का समराज कई प्रामतों में विवाजित था प्रामतों को भुपती कहा जाता था पिते भुपती का सासक राज इस्थानिया उपरे अत्वाराष्टिय कहलाता था हरस्चरित, हरस्चरित में प्राम्तिय सासक के लिए लोग पाल सब्द का आया, भुक्ती के ववाजल जिलों में हुआ था, जिससे जिले की संग्यार थी, जिसका पिदान था विसाय पती, विसाय के अंतर कई पाठक होते थे आधनिक तैसिल, ग्राम सासन की सबसे छोटी काई थी, ग्राम सासन का ब्रधान था, ग्रामक छपट लिए कहा जाता था, पोलिस कर्मियों को चार्ट वाट कहा जाता था, दंड फासित तथा दांडिक पोलिस विवाग के अधिकारी होते थे, अस्व सैना के अधिकारीयों को बेहदे सोर, पैदल सैना के अधिकारीयों को वलादी करत या महावलादी करत कहा जाता था, हरश चरित में सेचाई के साधन के रूप में तोला यंतों काउलिक मिलता है हरश के समय मत्वरा अस्तूती वस्तकों निर्माण के लिए पिसित था हरश चरित के अनुसार हरश की मंद्री परिशाद देख लेते हैं भंडी फिधान सचेव सिंग नाद फिधान सैनापती कुंतल अस्तू सैना का पिधान इसकंदवुप्त इसकंदवुप्त गज सैना का प्रमुख चलिए तो हम लोग देख चुके थे पुस्त से गोटी वन्स या बर्दन वन्स अब बात करते हैं दच्छिन भारत के प्रमुख राजवन्सों के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं पल्लाव बन्स पल्लाव बन्स का संस्थापक था सिंग विष्णू इसका कारकाल आया है पांसो पच्छत्र से 620 और इसकी राजदानी रही है कांची तमिलाडू मैं कांची पुरम थी वह बैश्णव धरम का अन्वयाई था सिंग किर्टार जुनियम की लेकक्ते भारवी सिंग संग्य विष्णू के दरवार में रहते थे हैं पल्लाव बन्स के तिरमुक सासक हुए जिनमें क्रम साथे महेंद बर्वन पिफम इसका कारकाल राया है छेषजो से 630 इसवी फिर नर्सिंग बर्वन पिफम इसका कारकाल राय 630 660 महिंद वर्मन दूती है तो इसका काल काल रहा है 660 670 फिर आया परमेशुर वर्मन पित्थम तो इसका काल काल रहा है 670 680 फिर आया नर्सिंग वर्मन सेकंड इस 704 से 728 रहा है 704 से 728 इसवी तक फिर आया नंदी वर्मन बर्मन सेकंड 731 से 795 तक पल्लाव वंस का अंतिम सासक हुगा आ पराजित इसका काल काल रहा है मत्य विलास पहसन कीज था कि रजना महिंद वर्मन पित्थम ने की थी महावली पुरम में के यह कास्म मंदिर जिने रत काल गया इनका निर्माड पल्लाव राजा नर्सिंग वर्मन पित्थम के द्वारा करवाए गया था यह रत मंदिरों में सबसे छोटा इन मंद्रों में सबसे छोटा रत रुपती रत है जिसमें किसी पिकार का अलंकरण नहीं है बिलता ठील बातपी कोंड की उपादी नर्सिंग वर्मन पित्थम ने धारन की थी अरवों की आकमर की समध पल्लोगों का सासक कुंता नर्सिंग वर्मन सेकंड उसने राजा सींग राजाओं में सिंग आगम पिरिये सास्तों का प्रेमी और संकरभाक्त सिविक का उपासक की उपाद यह दारन की उसने कांची के कैलास मंदिर का निर्वार कराया इसने नर्सिंग वर्मन पिथम में जिसे राज से सिद्धे सुर मंदिर भी का आ जाता है इस मंदिर के निर्मार में देविड स्थापत कला की शुरुआत हुई महावली पुरम में सोर मंदिर भी है दस कुमार चरित के लेकर दंडी नर्सिंग वर्मन दुदिय के दर्वार में लेते थे कांची के मुक्ते सोर मंदिर तथा बैखुंट पेरुमाल मंदिर का निर्वार नंदी वर्मन दुदिय ने कराया था याद रखिए कांची के मुक्ते सोर तथा बैखुंट पेरुमाल मंदिर का निर्वार नर्सिंग वर्मन दुदिय ने करवाया था पिसे दे वेश्णों संत्रों मंदई अलवार नंदी वर्मन दुदिय के समकालीन था अब बात करते हैं हम रोग राष्टकूर्वन्स के बारे में राष् मुद्बहान मालखेट 16 तुद्ध कर राष्टकूर्वन्स के सासके बारे में बात करें तुकिष्ण पित्हम फिर उसके बाद बारो व attachments दुदिय आमोग वर्स जिर्चृक्ड टुदिय ंड तीटिय ओफेश्न तीए एहलुण की सद्धिक एलास मंदिल का निर्माण किसने पिरत्थम ने करुए था ि याद रुखिए काटि के 결 stolen का निर्माण किसमें करह Caribान करंवाया था और एलोरा के पिसिद कैलास मंदे का निर्वाण किस ने करवाए किस ने पित्थम ने करवाए धुरू राष्टपूट बंस का पहला सा सक्ता जिसने कनोश पर अधिकार करके करने ही दुत्री पक्षिये संगर्स में भाग लिया और पितिहा नरेश दुवत्स राज पाल एव त्री पक्षिये संगर्स में भाग लेकर चक्का यूद्ध और एवं उसके संरख्चक धरमपाल पितिहार बंस के सासक नागवक्ट दुतिये को पराजित किया इसने पल्लोव पांडव पांडव केरल एवं गंग सासकों के संग को गोविन्द तितिये ने नस्ट किया अम अमोग बरस जैन धर्मकाल वाई था ज्याद रखियें इसने कंडर में कभी राजमार की रचना की आधी पुराण की रचनाकार जिंसें थे गडिता सार संग्राय के लेकक महावीराचार एवं अमोग बित्ति के लेकक थे सक्तायन अमोग बरस की दरवार में रहते थे सब अ संग्भद्धर नधी में सलीस में लेकर अपने जीवन का अंत किया थे परेंसी भारत को कि स्यार इसने तदकाली राष्टकूट सासकों भारत का सिर्फ शिष्यस का राष्टकूट बन्स का अन्दिम महान सासक कि सब्साधिये थे इसे में कन्नड भासा कि कभी पॉन रहते थे जिन्हों ने सांती फुराड की रचना की फिर बात करते कल्याडी के चालूट तेलग दुतिये ने 973 इसमी में करक को हराकर राफ्ट पूट राज पर अपना अधिकार कलिया और कल्याडी के चालूट के बंस की नियू डाली एलोरा एवन एलीफेंटा महराष्ट गवा मंद्रों का नर्वाण राष्ट पूट के समय के हुगा है एलोरा में 34 से एलकत गुफाएं इनमें एक से बारे तक बहुत हो और तेरह से 29 तक हिंदुओं एवन 30 से 34 तक जैन ग्रुन्तों की गुफाएं हैं याद रखिए एलोरा क तीनों दर्वनों की गुफाएं एक से बारे तक हैं बहुत दों की 13-39 हिंदुओं 30-34 जैनों की गुफाएं राष्ट कूट से बैशनों साथ संपतायों के साथ साथ जैन धर्म के भी उपा सकते राष्ट पर आता है हमारा चालुपवल्स होनाता है चालुपवल्य कल्ले आडी कल्ले आड़ी चालुपवलस की इस्थापना ते Алब दोतिय ने की इसकी रादी था निती मानन नमकिन चालुकग बंस के प्रमुख सा चक वे तैलब पिथम तैलब दुदी ये विक्रमा दित चैश्ञ सौमेसोर两 विक्रमा दित 6, शिक्स सुमेसोर तितिय तेलब तितिय सुमेसोर पिथम सुमेसोर पिथम ने मानने खेट से राजधानी हटाकर कल्याडी करनाटक को बनाया इस बंस का सबसित प्रितापी साच्टवा विक्रमादित शिक्स में चटा विलहरर एवं ग्ञाने सुर विक्त्रमादित शिक्स के दरबार में ही रहते थे। यागववलख ऑलक इसमीतर इसमीती परव्याक्या नावग्रंध की रचना वहान ग्यान है सुन्ने की थी। याद रखिए में ताक्षरा इसकी रचना विग्यारिसों ने की विक्रमांक मांक देवचरित की रचना विलहर ने की इसमें विक्रमादित ते सिष्ट से विक्रमादित शट्वा की जीवन पर शष्ट के जीवन पर प्रकाष डाला फिर आया हमारा चालुक कुवल्स वतापी जैसिंग ने वातापी के चालुक वन्स की स्थापना की जिसकी राधानी वातापी वीजापूर के निकड़ती इस वन्स के पिरमुख सासक हुए फुलकेसिन पिथम, किरिटी वरवन, फुलकेसिन दुतिय, विक्यमादित, वीनेदित, विजयादित इन में सबसे पितापी राजा था, फुलकेसिन दुतिय, महाकूट इस्तमलेख से प्रमाड़त होता है कि फुलकेसिन दुतिय, वहू सोवार्ड, एबं अगनीश्टॉम, टॉम एक संपन कराया था, जिनेनिक का मिगोती मंदिर, फुलकेसिन दुतिय ने वरवाया था, फुलक कि उपादी विधारणकी, फुलकेसिन दुतिय ने फ़रमेसोर की विउपादी दारनकी, और भध्चिना, पत्येसोर की विफ उपादी दारनकी, अब बात करते हैं, फुलकेसिन दुतियों को लगवद 642 में इस विय में परवास्त किया, इसकी रादानी बदामी पर अहिकार कर लिया, संभावत राइसी योद में फुल के सिंदूतिये मारा गया, इसी विजय के बाद नर्सिंग भरवन ने वताफी खोड की उपादी दारएं की, ये होल अभिलेक का समद्ध फुल के सिंदूतिये से है, उसके लेका तेरवी कीरती आजन्ता के एक गुहा चित में फार्सी दूद मंडल को स्वागत करते हुए फुल के सिंदूतियों को दिखाए गया है, वताफी का निर्भार करता था कीती वर्मन कुमाना जाता है, मालवा को जीतने के बाद विन्या अधित ने संकलोतर पतनात की दारण की थी, याद मादित दुतिये के सासनकाल में ही दखन में अर्मों ने आकमड किया, इस आकमड का मुखामला विक्यमादित के भतिजे फुल के सी न किया, इस अभियान की सफलता पर विक्यमादित दुतिये ने इसे आओ निजिनासर की वुपादित पिदान की, विक्यमादित दुतिये क पिधम पत्णी लोक महादेवी ने पट्टत कल में विरूपाक्च मंदीर तत्था उसकी दूसरी पत्णी तिरों लोक देवी ने तिरों लोके सुर्मंदिर का निर्मार कराया इस बंस का अंतिम राजा गेती वर्मंदु दिये था इसी इसके सामंत दंती दुर्ग ने फरास्त कर नए राष्ट पूट बंस की स्थाबना की अब बात करते हैं चालुक बंस वेंगी की वेंगी के चालुक बंस का संस्थाबग विश्नु बर्धन था इसके राध्धानी विंगी आंताविकिन में थी हुं इस मड़श के प्रमुक्षासा कुए जैसिंग पितम इंद वर्धन विश्णु भर्धन दुतिये जैसिंघ मैं बू और विश्णु तितिये विश्णु बर्धन तितिये इस वछंस के सबसे सखं़, थीसाली, सबसे परतापी राजा मिक्रमा दिद दूधियोंった जिसका सेनबती था, फंडरंग, अब बात करते हैं चोल, चोल नौवी सताब्दी में, नौवी सताब्दी में चोल वछंस के फलों के ध्रौनसा उसेसों पर स्थापित उआ इस वरंस के संस्थावक थे विज्य को सबसुत स्थाओं नर्केश्री उपादी धारण गदो और निकनी सुंभिज। देवी का मंदिर भी बनवाय थिसने चोलों का सुतंत राज Aussłe अदित पित्तम ने स्तावित किया कि पलहों पर विजय पाने के अपरांथ आदित ने lease कौतन चोल बंस के प्रमुक राजा थे परांतक पिथम, राज राज पिथम, राजिन्द पिथम और राजिन्द दुटिये, कुलो, तुंग, तक्कोलम की योद में राटकूट नरेश, खृष्ण तितिये ने परांतक फर्ष्ट को पराजित किया, इस योद में परांतक का बड़ा राजा दित्त मारा गया राजा दित्त राज राज पिथम न स्री लंका पर आक्मर किया वहां के राजा महीम माच को पंचम को महीम महीम पंचम को भाग कर स्री लंका के दच्छड जला रोहर में सरन लेनी पड़ी थी राज राज पित्थम स्री लंका के बिजित के देशों को चोल समराज का नया प्रांथ मुंडी चोल मंडलम बनाया उलन रुवा को इसकी राध्धानी बनाया राज राज फर्ष्ट सेव धर्म कानवाई था याद रखिए इसने तंजोर महराज से राज राजी सुल कस्य मंद पाल सासक मधीफाल को पराजित करने के बाद राज जेंद पित्थम ने गंगे कोड चोल की उपादी धारण की और नवीन राध्धारी गंगे कोड चोल पुर्म के लिए के चोल गंगम नामक विसाल तालाप का निर्माड कर आया गजनी का सुल्तान महमूत राजद पित्थम का संकाली था याद रखिया राजद दुधिया ने फ्रक के सरी की और बीर राजद ने राज के सरी की उपादी दारण की चोल बंसकां तिम राज़ा हुआ राजद दितिये ठीक है यहाँ चोल काल में भुमी के विर्कार देख लेने हम दो, जैसे बेल, विल्लेन, वगाई, तो गेर ब्रह्मण किसान स्वामी की भूमी थी है, ब्रह्मा देव, तो ब्रह्मणों को बहार में दी गई भूमी थी है, सालावो, किसी बिद्याले के रखराखाओं के भूमी की, देवदान या तिरू मटकी नी, तो ये मंदिर को बहार में दी गई भूमी थी, पल्ली चन्दम, ये जैन समस्तानों को दान दी गई थी भूमी, थी, आंगे देखते हम लोग चोलों एवं पश्चमी, चोलों एवं पश्चमी चालपकों को भी सांती स्थावित करने के लिए, मैं गवा के कदम, सासक जैकेस पिथम ने भाई थी, विक्रम चोल, आभाव एवं अकाल से ग्रस्त गरीब चंता से राजस्त वसूल कर चिदंबरम मंदिर का विस्तार को बन रहा था, कलो तुंग, कलो तुंग सेखिंड के चिदंबरम मंदिर में इस्तित गोविंद राज की मूर्थी को समुद में पित्वा दिया सेखिंड कलांतर में बैष्णाव अचार रामानुजाचार निरुप्तमूर्थी का फुनर्दार किया और उससे तिरुपति के मंदिर में प्राण पितिष्ठित किया, चोल पिसासन में भाग लेने वाले उच्छ पदादिकारियों को क्या करते थे, पेरूंद्रम तथा न संपूर्ण चोल समराजच्छ प्रांतों में विवक्त था, याद रखिए, प्रांत को मंदलम कहा जाता था, मंदलम कोटम में कोटम नाडू में और नाडू कई कोरून रमों में विवक्त था, नाडू की स्थानिय सवाक नाटूर और नगर की स्थानिय सवाक और नगरतार कहा जाता था इस्थानिय सुसासन चोल पे सासन की मुख्वे से इस्था थी और सरव साधारें लोगों की समिती थी जिसका कारव होता था सारुचनिक कल्यान के लिए तालावों और बगीचों के निर्माड है तूँ गाउं की भूमी का दिगर करना सभा या महसभा यह मूलता अंग्यहारों और विरहमण वस्तियों की सभा थी जिसके सदस्थों को पेरु मक्कल कहा जाता था यह सभा वरियम नाम की सम्धियों के द्वारा अपने कारी को संचालित करती थी सभा की बैठक गाउं में मंदीर के निकट वेक्ष के नीचे या ता चोल काल में भूमी उपच का भूमी करता उपच का एक वट्टे तीन भार हुआ करता था गाउं में कारसंथी की सदस्था के लिए बेतन भोगी करमचारी रखे जाते थे उन्हें मद्धेस्थ कहते थी ब्रह्मणों को दी गई कर्मुक्त भूमी को चतुर्वेदी मंगलम पुद्दान दी गई भूमी को ब्रह्मा देव कहलाती थी चोल सेना का सबसे संगटित था फदाती सेना चोल काल में कासू सोने के सिक्के थे तमिल कभियों ने जैन डैनमुदर पिसिद्ध कभी था कुलोतुंग पिथम का राज कभी था ये इसकी र अभी देख लेते हैं हम लोगों उत्र मरों मीरूर अभी लेकर सार सभा सब्सेद्ध करता के लीए एक चुक लोगों को ऐसी भूमी का स्वामी होना चाहिए जहांसे भूह राजस वसूला जाता है, उनके पास अपना घर होना चाहिए, याद रखे, सभा की सदस्ता के लिए सभी सर्त्य थी, सभा की सदस्ता के लिए चुक लोगों को यसी भूमी का स्वामी होना चाहिए था, जहांसे भूह राजस वसूला जाये, उसके पास अपना जानकारी होनी चाहिए और इमानदार होना चाहिए यदि कोई फिछले तीन सालों में किसी समिधी का सदस रहा है तो वह किसी और सम्धी का सदस नहीं वन सकता जिसने अपने अपने संबंधियों के खात्ते जवा नहीं कराए वह चुनाव नहीं लड़ सकता था ठीट है आंगे देखते हैं कंबन और टेकू टन और पुगलेंदी कुंतमिन साहित का त्री रतन कहा जाता है पंप पुन और रन कंड़ साहित कि त्री रतन वाने जाते हैं परसी ब्राउन ने तंजोर के विहदिस और मंदिर के विवान को भारतिय वास्तुकला का निकस का माना है चोलकाली नट राज पितिमा को चोलकला का सांस्कितिक सार या निचोड कहा जाता है सेवसंत इसान सेव को पंडित राजिंत फश्ट के गुरू थे चोलकाल का सबसे महत्पून वंदरगार रखता काविरी पत्नम ठीक है बहुत बड़ा गाओं जो एक काई के रूप में सासित किया जाता था उसे तनियर कहलाता था उत्तर मेरो सिलाले एक जो सभा संस्ता का विस्तित बर्दन उपस्तित करता था परां तक पित्थम के सासनकाल से संब्दित था है चोलों की रादधानी कालकरम के अरसा थी औरेव तंजोर गंगेकूंड चोलकुरम कांची चोलकाल में सड़कों की देखपाल वागान संब्दी करती थी चोलकाल में आहम बस्तुओं को के आधान पदान का अधान था था चोलकाल के विसाल व्यापारि समूर्डिम्न ते वलन्जीय यार नाना देशी और मनिग्यामम विश्णू का उपासक अलवार सिफ के उपासक नयार संद कहलाते थे, तो याद रखें विश्णू के उपासक होग, अलवार, सिर्थ के उपासक, नय नार थे, संद थे, अब बात करते हैं हम लोग यादव वन्स, देवगिरी, देवगिरी के यादव की वन्स की स्थाफना पहलं पंचम ने किल, इसकी रातनानी देवगिर थी इस बंस का सबसे पिताबी राजा हुआ सिंगहड बारा सो दस इसवी से बारा सो चेहलीस इसवी तक इस बंस का अंतिम सुतन साथक था अलाम चन्द जिसने अलागदीन के सेनापती मलीक कपूर के सामने आत्म समर्पड किया था अब बात करते हैं हो इसल बंस द्वार सम्मुन्त के होइसल बंस की इस्थापना विश्नू-बर्दण की होइसल-बंस जादवबंस की एक साठाथ सिफ़ा थी बेलूर में चिनद्दा के सर्मंदिर का निर्सान विश्णू-बर्दण ने घ्यारा सो सक्त्राइस इससिन मं किय वो इसल बंस का अंतिम सासक्ता वीरवलाल तितिय जिसे मलिक कपूर ने राय था वो इसल बंस की राधानी थी द्वार समुत आधोने हलेविड अब बात करते हैं कदमबंस कदमबंस की स्थापना मयूद सर्मन ने कि और कदमबंस की राधानी थी वनवासी त्रह गंग देव गंग वन्स का संस्थापक्त था वज्चित हस्त पंचम अभिलीटियों को इनस्वार गंग वन्स की पिथम सासक को कड़ी वर्मा था गंगों की पैरावने एक राधानी कोलाल थी जो बाद में तलकाड हो गई तक पुत तक सूत पर टीका लिखने वाला गंग सासक्त था मा हाथ करते हैं लोग काक्तिये वन्स का संस्थापक्त थे वीटा पितम जिसने नल कॉंडा है दरावान में एक छोटे से राजिका गठन किया जिसकी राधानी थी अंग कॉंड इस वन्स का सबसे सकती सालिसासक था गडपती रुद्मा देवी गडपती की बेटी थी जिसने महराज का नाम गेंड किया जिसने 35 पर सासर किया गडपती ने अपनी राधानी वारंगल में सब तुरिद कर ली थी इस वन्स का अंतिम सासर हुआ प्रताब रुद्ध देव प्रताब रुद्ध वारा सो पंचानवे से तेरा सो तेइसी सबीदर चलिए तो हम देख चुके हैं दर्चिन भारत के प्रमुख राजवन्स अब बात करते हैं सीमा पलती राजवन्सों का अभियूदर ठीए तो सबसे पहले बात करते हैं पालवन्स पालवन्स का संस्ता पकों था गुपाल सास्सी सबचासीस भी मैं इसने स्थापना की जिस वंस की राधॉन्स थी मुंगीर गुपाल वंस जो था गोपाल था फिर बात धर्यमकानिय आईता इसने ओधन्त पूरी विस्तु विद्धिय लाई की की इस्थापना की थी उदंत पुरी पालवंस के फिरमोक सासक थे धरम पाल, फिर हुआ देव पाल, नारायन पाल, मही पाल, नय पाल पालवंस का सबसे महान सासक थे धरम पाल, जिसने पर किरम, सिला, विस्विद्याले की इस्थापना की थी कन्योज के लिए त्री पक्षिय संगर्स फाल बंस गुर्जर पितिहार बंस एवन राष्टकूर्ट बंस के बीच हुआ याद रखें कन्योज के लिए त्री पक्षिय संगर्स हुआ था जो इसमें सामिल थे पालवंस, गुजर्पितिहरवंस और राष्टपूर बंस के भी स्थाए पालवंस की ओर से स्वरपितम इसमें धरमपाल सामिल हुआ था ग्यारहेवी सदी की गुजराती कवे सोडठल ने धरमपाल को उत्रापत स्वामी की उपादी दी ओधन्दपूरी बिहार के फिसित बहुत मट का निर्माण देवपाल ने कराये था जावा के सैलन्द वंसी सासक वालपुत देव के अनरोद पर देवपाल ने उसे नालंदा में ये बहुत दी बिहार पनमाने के लिए पांच गाउं दान दीए थे टीरे गोडी रीती गौंडी रीती नामक साहित विद्या कभिकास पालसासकों के समय हुआ फालसासक बहुत धरम के अनुवयाई थे अब उसके बात करते हैं हम लोग सेन वंस किसके बारे में सैन वंस सैन वंस किस था अपना समंस सैन ने की थी राद में की थी इसकी राधनी नादिया लक-नौती थी जान के फिरमत्य साथा से विजय सेंगिंग, वल्लाल सेंग, युपं लचमर सेंग। सेनब का पिदह्म सुब्रित सदंत सासग विजय सेंग, जो सेवधरम का अन्वयाई था ते दान सागर एवं अद्भुद सागर नामगरंद की रचना सेंसासक पलाल सेंड की थी अद्भुद सागर को लच्मर सेंड पूर्ण कराया था लच्मर सेंड की राजसवा में गीत गुबंद के लेकर जैदेव पवंदूत के लेकर भोई एवं ब्रह्मण सर्वस्त के लेकर हलायूद रहते थे थालायूद लच्मर सेंड का प्विधान ने आए देश एव मुख मंत्री था विजर सेंड देव पाड़ा में प्रधुन ने सुर मंदिर सिव की विशाल मंदिर की स्थापना करवाई थी सेंड राजवन्स का पित्हम राजवन्स था जिसने अपना विलेग सरवपित्थम हंदी में क्रेइन करवाया था लच्मर सेंड बंगाल का अंतिम हिंदु शाषक था फिर वार करते हैं हम लोग कस्मीर के राजबंस के बारे में कस्मीर पर सासन करने वाले सासक बंस का कालकरम इस्तकाल था कार कोट बंस उत्फपक बंस लुहार बंस कशमीर में कारणकोट बंस हिंदूंस की थाम नगा किंधि कस्मीर कारकोट बंस का सबसे सकती साधिसाड़ी राजब भुए ललीटादिथ मुकताफीड कस्मीर का माद्थंद मंदे Mmर ले दिता वंग to से याद रंखिए मानतंड बंद र कस्मीर का किसने निर्वाड अहिकर वाई लिता दित्र मुत्स पीड़ नए कंग उसका के बाद कश्मीर पर उत्फल वंस का सासन हुआ इस वंस का संस्तापक था वंती वर्मन अवंती वर्मन अवंती वर्मन की अभियंता स्वे निस्यचाइ के लिए नहरों का निर्माड कर है नोसो सी ईस्वी में उत्फल वंस की रानी दिद्दा एक महत्वां का दुछी सासका हुई फल्लो वंस के बाद कस्मीर पर लोहार वंस का सासन हुआ लोहार वंस का संस्ताफक संगाम संगराम राज था संगराम राज के बाद अनंत राया हुआ इसकी पत्मी सूर्य मदी ने फिश śासन को सुधारने में उसकी साहता की लोहरवंस का सासका रर्ष बिद्धून कभी तन था, कई भowski कंगा ग्याता था ये लोहरवंस क रर्ष बिद्धून था कलहरड रर्ष का आश्रत कभी था जर्सीन लुहारवंसे का अंतिम सासक्ता जिसने ग्यारा सो अटाइस से ग्यारा सो पच्पन इस भी तक साथन किया जैसे इनके साथन के साथ ही कलहण की राज्टरंगनी का विवर्वन समाथ हो गया कि अब बात करते हैं कामरू का वर्वन बिस चोर्पर सतापदी के मतले कामरू का इस वर्वन की पिठीष्टा का संधापक पुस्ट से वर्वन था इसकी रा धहन ही प्राग यह उतिस्त नमग्स्तान पर थी कलांतर में काम रूप पाल समराज 가운데 अंग बन गया था झेल को कि चलिए मैं इस यह AH को बात करते हैं हम लोग राजपूर्थ राजवन्सों की उत्वत्ती कि नए राजपूर्थ राजवन्सों को देखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं गुर्जय पितिहार बनस मालवा का साथ सध्सकिन नांग ब पिथम नांगवट सेकेंड गुवराष्ट कोट समराथ गोवन्द तितिय नहराया था फितिहार वंसका सरवादिक सकती सालियर प्रतापी राजा हुआ मेहरवोज था मेहरवोज ने अपनी रातानी कन्योज में बनाई थी वह विश्णु भक्त था उसने विश्णु के सम्मा में आदी वराय की उपादिधारन की थी राजसेखर पितिहार सासक महेंद पाल के दरवार में रहते थी इस बंद का गुरजर पितिहार वसका अंतिम्द राजा हुआ हुआ यस पाल दस्तोच्छटीस इसवी में दिल्ली नगर की स्थापना तौमन नरेज अनंगेपाल ने ग्यहरेव इस सदी के मद्द में की थी अब बात करते हैं गहडवाल राठ और राजवंस गहडवाल वंस का संस्था पक्ट चंद देव था इसकी राधानी थी वानडसी कासी इस वंस का सरवादिक सकती साली राजा हुआ गोविंद चंद इसका मंत्री था लच्मीधा सास् प्रिकाड प्रिकांड पंडित था लच्मीधा जिसने कृत कल्प तरू नामग्रंत लिखा गोविंद चंद की एक राणी कुमार देवी ने सारनाथ में धरम चक जिन बिहार अबनवाई पित्वी तितिये ने स्वेंबर्ग से जैचंद की पुत्री सेंगविता का अभण क प्रिक्त लिया था इस वह न का अंतीत सासक हुआ जैचंद जिसने गोरी जिसे गोरी ने ग्यारएंसो चौराणवे इस वी के चंदा वरियोत्य में मार डाला था उसके बात करते हैं लोग चाह मान चौहान बंस के बारे में चौहान बंस का सथा वासुत्यीव जिस वंसकी प्यारंबिक राजदानी थी एच्छत बाद में अजय राज दुटिया ने अजमेर नगर की स्थापना की और इसे राजदानी बनाया किसे अजमेर को इस बन्स का सबसे सकती साली सासक अड़ो राज की पुलते विग्रह राज चतोर्थ वेसल देव हुआ जिसने हरी के लिए नामक संस्कित नाटक की रचना की थी सौमदेओ विग्रह राज चतोर्थ के राज कभी थे इन्होंने ललित विग्रह राज नामक नाटक लिखा था। जोपड़ा नावक मस्जित शुरू में विग्रह राज चतुर्थ द्वारा निर्वेत एक बिद्याले था पितिवीराज तितीये इस बंस का अंतिम सा सकता है चंद वरदाई पितिवीराज तितिये का राज कभी था इसकी रचना पितिवीराज रासो है किसकी चंदवरदाई की रचना को सी है पितिवी राज रासोय रडधमबॉर के जेनमतिर का सिखर पितिवी राज तितिये ने वरवाय था तराई का फित्थम युद 1191 में हुआ जिसमें पितिवी राज तितिये की विजय हुआ और गौरी की हार हुई फिर हुगा तराइन का दुतिय युग 1192 में इसमें गौरी की बिजय हुई और पितिवी राज तितिय की घार हुई अब बात करते हैं परमारवंस परमारवंस का सस्थाफक उपेंद राज था इसकी रातानी धारा नगरी थी फिराचीन रातानी उच्जेन थी परमारवंस का सर्भादिक सकती साली हुआ राजा भोज राजा भोज ने भोपाल के दच्छेन में भोजपुर नामक जील का निर्मान करवाया नेस धीय चरत कि लेकग के लेकग के शीर्ष ये पेबंद चिंतावनी कि लेकग मिरु तोँग थे राजा वोज ने चिकित्सा गड़ित एवं ब्याकरण पर अनेक ग्रत लेकिए भोज कृत युगती कल्प तरू में वास्तु सास्त की साथ साथ विभिद विज्ञानिक यत्तों बाउस के उपियोग का उलेक है नौ साइस साक्रट चरित की रचेता पदम गुत दस रूपक की में रोचेता थि धुन दनेक कलायए उत्त एवं अमितव जैसे विद्वान वाक्फती मुंझा के दर्वार में रहते थे है कवी राज की उपादी से विभुसित साथ सक्था राजा भोज राजा भोज ने कवी राज की उपादी द्हारण की थी बोज ने अपनी राध्दानी में सरस्तुती मंदिर का निर्मान कर आया था, इस मंदिर की परिशन में संस्कित बिद्यालय भी खुला गया था, बोज ने चितोड में त्री भुवन नारायन मंदिर का निर्मान कर आया, बोज ने भुवन नारायन मंदिर का निर्मान किसने कर आया था, बोज पूर नगर की स्थापना राजा भोज न की थी, पर्मार वन्स के बाद दोमर वन्स का, उसके बाद चाह, चाहमान वन्स का, और अंत में बारे सो संतानवे इस्वी में, अलाव दिन खिल्गी के सेनापती, नसरत खा और उल्गू, उलू खाने मालवा पर अजिकार कर लिए, अब बात करते हैं चंदेल वन्स के बारे में, कितिहार समराज की पतन के बाद बुंदेल खंड की भूमी पर चंदेल वन्स का सुतंत राजनितिक इतिहास प्यार हुआ, बुंदेल खंड का प्राशी नाम जिजाग उपती है, फितिहार समराज के पतन के बाद बुं याद रखिए बुंदिल खंड का प्राची नाम क्या है जेजाग गुपती चंतेल बंस का सस्थापक नन्नुप था 831 सी में इसकी रादानी खजुरा हो थी प्यारव में इसकी रादानी कलिंजर महुबा थी राजा धंग ने अपनी रादानी कलिंजर से खजुरा हो में स्थार नांतित की थी चंतेल बंस का प्रिथम सुतन्टेव सबसे प्रताफी राजा वगा यसो बरवन यसो बरवन ने कनोच पर आकमण कर फितिहार राजा देवपाल को हराया तब हो उसकी एक विश्णू की पित्मा प्राप्त की जिसे उसने खजराहों के विश्णू मंदिर में इस्थापित क कराया कि धंग धंग ने चिंद्णात विस्वणात इवंबेदनात मंदिर का निर्माण करण कर वाए कंदरिया महादियो मंदिर के निर्माण धंगदेवन्य के द्वारा 999 सिर्ण में करा गये धंगने गंगा जमना के संगम में सिव की आराधना करती हुए अपने सरीर कात्या किया चंदेज सासक विद्याधर ने कन्योज के पितिहार सासक राजजफाल की अत्या करती क्योंकि उसने महमूद के आपमण का सामना किये विनाही आत्म समर्पन कर दिया था विद्या धर ही अकिला सभार्तिय नरेश्ता जिसने महमूद गजनीवी की महत्वा कांची का सफल्त पुर्वख पितिरोद किया चंदेल सासक कीति वर्मन की राजभासा में रह राजसवा में रहने वाले किस्ने मिस्ने प्रुबोद चंदोदय की रजनगी इन्होंने महुवा के समी केती सागर नामक चलासर का निर्माण किया था आला उंदल नामक दो सेना नायक फरमर्दियों मर्दी देवों कि दर्वार में रहते थे जिन्होंने पितिवीराज चोहान के साथ योंद करते हुए अपनी जान गवाई थी चंदेल वंस का अंतिम साथ कौन था फरम फरमर्द देवों बारे सो दो इसी भी में कुत्व विद दीन एवक ये दिनता स्विकार कर ली थी फरमर्दी देव ने इस पर उसके मंत्री यजय देव ने उसकी हत्या कर दी थी अब बात करते हैं सोलंकी वंस या अत्पा गुजरात के चालुक को सासक की वारे में सोलंकी वंस का संस्था पक मूल राज पिथम था इसकी रातानी अन्य वार थी इसकी मूल राज पिथम सिवध्रम काल में आई था भीम पिथम के सासंकाल में महमूद गचनी ने सौमनात की मंदिर पर आपमण किया था किसके काल में भीम पिथम के सामंत्त विमल ने आबू परबगपर दिलवाड़ा का फिसिठ जैन मंदिर बन बाया सोलंक वस का पिखम सक्ति साली सासक गुआ चैसीन सिद्धराज किसिद्ध जैन विद्वान हैमचन्द जैसीन सिद्धराज की दर्वार में रहे थिती माउंट आवुद पर्वक राजिस्थान पर एक मंड़ग बना कर चैसीन सिद्धराज ने अपने सात्वों पूरवजों की घजार हुई मूर्तियों की स्थापना की मुडेरा की सूर मंदिर का निर्माण सोलंकी राजाओं की सासनकाल में सिद्ध पूर में रुद्ध महाकाल की मंदिर का निर्माण जैसे ही सिद्ध राज ने किया था सोलंकी सासक कुमार पाल ने जैन मतानुयाई था वा जैन दांके अंतिम राज की इंपेवलतक के रूमें पिसिद्दे सोलंकी बंस का अंतिम सासक हुआ भीम दुतिये भीम दुतिये कि एक सामंत लवड प्रसाद ने गुजरात में बगेल बंस की स्थाफना की बगेल बंस का करण दुतिये गुजरात का अंतिम हिंदू सासक था इसने लाद दिन खिल्जी की सेनाव पा मुकाबला किया अब बात करते हैं कल्चूरी चैदी राजवन कल्चूरी बंस का संस्ताफक कुकल था इसकी रातानी थी तिप्पूरी कंचूरी बंस का एक 37 सासक गंग देव था जिसने विक्रमा दित की उबादी धारण की फूर मदिकाल में स्वर्ण सिक्कों के बिल्पत हो जाने के पश्चात इनों ने सरवितम इसे प्यारम करवाया कंचूरी बंस सबसे महान सासक करणड देव था जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की और त्री कलिंग आप दीपती की वादी धारण की फिसे ते कभी राज सेखर कंचूरी दर्वाज में रहते थे अब बात करते हैं विलौ सिसोधिय वंस के सासक अपणने कुछ सूरी बंस ही कहते थे शिसोधिय वंस के सासक मेवार का सासन करते थे मेवार की राधानी थी चंद वी कम्दों में राडा कुंभा दोंब में करवाया था कंसा खतालीय यूुध ik 1518 इस भी में राड़ा सागा एवं इब्राहिम लोदी के बीच हुआ ठीक है तो चलिए दोस्तों हम लोग लूसेंट सामान ग्यान को देख रहे हैं उसमें हम लोग प्रागीन भारत को देख चुके हैं इस लेक्चर में हेलो दोस्तों तो हम लोग लूसेंट सामान ग्यान को देख रहे हैं तो पिछले लेक्चर में बात कर चुके हम लोग प्राचीन भारत की बारे में इतिहास को देखा है सबसे पहले हमने उसमें बात कर रहे थे हम लोग प्राचीन भारत की बारे में अब इस लेक्चर में बात मद्य कालीन भारत के बारे में ठीक है मद्य कालीन भारत को दिखते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं भारत पर अर्वों का आकमड मुहम्मद बिन कासिम की नेतत में अर्वों ने भारत पर पहला सफल आकमड किया अरवों ने सिंद पर 712 इस्वी में विजय पाई थी अरव आकमड के समय सिंद पर दाहिर का सासन था याद रखें सिंद का सासन दाहिर था इस समय भारत पर अरव आसियों के आकमड का मुख खुद्देश धन दौलक लूटना तथा इसलाम धरम का प्रिचार पिसार करना है तो याद रखें सबसे पहले मुखमद बिन कासिम के नितित में अरवों ने भारत पर आकमड किया अब बात करते हैं महमूद गजनभी के बारे में अल्पत गीन नाम के तुरुक सरदार गजनी समराज का सस्थापत था अल्पत गीन का गुलाम तथा दमान सुवक्त गीन था महमूद गजनभी सुवक्त गीन का पुत था अपने पिता के काल में गजनी खुरासान का सा सकता महमूद गजनभी 27 वर्स की अवस्था में 927 इसवी में गद्दी पर बैटा बगदाद का खलीफा अल आदिर विल्लाहर विल्लाल विल्लाहर ने महमूद गजनभी के पद को माननता पिदान करते हुए उससे यमीन अदौला तथा यमीन अल मिलार की उपादी दी थी महमूद गजनभी ने भारत पर 17 वार आप्मर किया महमूद गजनी ने भारत पर पहला आप्मर 111 इस भी में किया यह आकमर साही राजा जैपाल के विरोद्ध था इसमें जैपाल की फराजर हुई महमूद गजनी एक जार आठी सिवी में नगर कोट के विरोद्ध हमले को मूलती वाद के विरोद्ध पहली महत्पूर्जीत बताई जाती है महमूद गजनी ने थाने सोर के चक्क स्वामिन की कास निर्वित आदम कद पितिमा को गजमन नभी गजनी भेज का रंग भूमी में रख पाया महमूद गजनी का सबसेफ चर्चित आखमरता दस्सो चौबीस इसवी में सौमनात मंदिर सौराष्ट पर हुआ इस मंदिर की लूट में उसे करीब 20 लाख दीनार की संपत्ति हाथ लगी सौमनात की रखचा में सहायता करने के कारण अन्हिल्ग वाड़ा की सासक पर महमूद ने आखमरत किया सौमनात मंदिल लूट कर ले जाने की क्रम में महमूद पर जाटों ने आखमरत किया और कुछ संपत्ति लूट ली थी महमूद गजनी का अंतिम भारतीय अक्मरता दस्सो सत्ताईस इसवी में जाटों के विरोध था महमूद गजनी की मित्तिव दस्सो तीस इसवी में हुई अलबरुनी, फिर्दोसी, उत्वी, फरोकी महमूद गजनी के दर्बार में रहते थे अब महमूद गजनी के बात करते हैं मुहम्मद गौरी के बारे में गौर महमूद गजनी के अदिन एक छोटा सा राज्य था 1173 इस्वी में सहाब उद्दीन मुहम्मद गौरी गौर का सासक बना इसने भारत पर पहला आकमड 1175 इस्वी में मुलतान के विरुद किया याद रखिए मुहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आकमड 1175 में इस्वी में मुलतान के विरुद किया मुहम्मद गौरी का दूसरा आकमड 1178 इस्वी में फाटन गुजरात पर हुआ यहां का साथ सक भीन सेखन ने गौरी को बुरी तरह फरास्त किया अब बात करते हैं मुहमद गौरी द्वारा लड़े गए प्रमुख के युद्धों के बारे में तो तराइन का फित्थम युद्ध ये ग्यारे सो एकानवे इस भी में हुआ गौरी एवं पित्वी राज चोहान के बीच याद रखिए पहले तराइन के फित्थम यूद में पितिवीराज चौहान की विजय हुआ जीता तराइन का दुतिय यूद हुआ 1192 में ये भी गौरी और पितिवीराज चौहान के बीच हुआ इसमें गौरी विजय हुआ ठीक है फिर हुआ चंदावर का यूद तो याद रखिए ये हुआ था 1194 में गौरी और जैचंद के बीच इसमें गौरी विजय हुआ ठीक है मुहम्मद गौरी भारत के विजयत पिदेशों पर सासन का भार अपने गुलाम सैनापतियों सौंपते हुए गजनी लोट गया मुहम्मद गौरी की हत्याफ 15 मार्च 1226 भी को कर दी गई थी अब बात करते हैं हम लोग सल्तनत के बारे में सल्तनत को देख लेते हैं सल्तनत काल गुलाम बंस को देखते हैं सबसे पहले गुलाम बंस की स्थापना 1226 भी में कुतुब बुद्दीन एवक ने किया किसने की कुत्व बुद्दीन एवक ने वह गौरी का गुलाम था कुत्व बुद्दीन एवक था जो गौरी का गुलाम था कुत्व बुद्दीन एवक ने अपना राज्यवी से 24 चुन 1226 भी को किया गए कुत्व बुद्दीन एवक ने अपनी राधदानी लाहौर में बनाई कुत्व मीनार की निव कुत्व बुद्दीन एवक ने डाली याद रखिए कुटबुद्दीन एवक ने कुटब मीनार की निव डाली थी दिल्ली का कुबत उल इसलाम मस्जिद को बत उल इसलाम मस्जिद एवन अज्मे का धाई दिन का जोपडा नामक मस्चिद का निर्माण एवक ने कराया पुत्तुपिद्दीन एवक को लाख बक्स लाखों का दान देने वाला भी कहा जाता था प्राचीन नालंदा विस विद्याले को धुरस्त करने वाला एवक का सहाइक सेना नायक दख्ति का खिल्जी था एवक की मित्तिव 1210 इसवी में चौगान खेलती समय घोड़े से गिर कर हो गई याद रखे इसकी कुत्तुपिद्दीन एवक की मित्तिव 1210 में चौगान खेलती समय घोड़े से गिर कर हो गई इसे लाहोर में दखनाया गया ये पुत्व बुतीन एवक का उत्तिरादिकारी हुआ आराम साह है जिसने सरिफ आठ महीने तक सासन किया आराम साह की हत्याउस करकी इलतुत्मिस बारे सो ग्यारे में दिल्ली की गद्धी पर बैठा इलतुत्मिस तुर्कमिस्तान का इलवरी तुरqu था जो एवक का गुलाम था एवं दमात इवक की मिउयकतिकारी समय वह बदायू का गवर्नर था इलतुत्मिस लाहूर से राजधानी को इश्थानांत्रेथ करके दिल्ली लाया याद रखे कुट्व बुद्दीन एवक ने लाहोर को राजधानी बनाया लेकिन इल्टुतमिस ने दिल्ली को राजधानी बनाया लाहोर से हटाकर इल्टुतमिस पहला सा सक्था जिसने 1229 इसवी में बगदाद के खलीपा से सुल्तान पद की वैधानिक सुई किती प्राप्त की अब यहीं बात कर लेते हैं इल्टुतमिस द्वारा किये गए मत्पूंद कारेयों की कुत्व मीनार की निर्माण को पूंड करवाया इल्टुतमिसने इसकी न्यू किसना रखी थी? कुत्व बुद्दीन एवक ने सबसे पहले सुद्ध अरवी के सिक्के जारी किये इल्टुतमिसने चांदी का टंका उतावा का जीतल इक्ता पिडाली सुचलाई किसने इल्टुतमिस ने चालीस गुलाम सरदारों का संगटन बनाया इल्टुतमिस ने जो तुर्कान ए चहल गानी के नाम से जाना गया सरफितम दिल्ली के अमीरों का दमन किसने किया इल्टुतमिस ने यह सभी इल्तुतमिस्ट के महत्वन कारी थे अब बात करते हैं बोग इल्तुतमिस्ट की मित्यू अप्रेल 1236 शीचती सी में से हो गई इल्तुतमिस्ट के बाद उसका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज कौनसा रुकनुद्दीन फिरोज गदी पर बैटा पर हो है एक आर्व योग सासक था इसके अल्व काली इंसासन पर उसकी माँ साह तुरकान की चाही रही साल तुरकान के आवांचित प्रभाव से परेशान होकर तुरकी अमीरों ने रुकनुद्दीन खटाकर रजिया वेगम को सिंगासन पर आसीन किया इत्विकार रजिया वेगम पित्थम मुस्लिम महला थी जिसने सासन की बागडोर समाली रजिया ने परदा पित्था का त्याक कर तता पुरुसों की तरह दोगा काबा कुला है टोपी पहिनकर राज द मुई जुद्दीन यकूद को अमीर अकूर घुडे का सरदार निफ्ट किया गैल तुर्कों को सामंत बनाने के रजिया के प्रयासों से तुर्की अमीर विरुद्ध हो गए और उसे बंदी बनाकर दिल्ली की गत्थी पर मुई जुद्दीन बहराम साय को बैठाया रजिया की साधी अलतुनिया के साथ भी रजिया की साधी किसके साथ भी अलतुनिया गया इसके साधी करने के बाद रजिया ने पुनाहा गंदी प्राप्ट करने का प्रयास किया लेकिन वह आसपल लई है रजिया की हत्या 13 अक्टूबर 1240 को डाकों के दारा कैथल के पास कर दी वहराम साहे को बंदी बनाकर उसकी हत्या मई 1242 में कर दी गई वहराम साहे के बाद दिली का सुल्तान अलाउद्दीन मसूद साहे 1242 में बना बल्वन ने सडेंद के द्वारा 1246 इसवी में अलाउद्दीन मसूद साहे को सुल्तान पत से हटा कर नसरुद्दीन महमूद को सुल्तान बनाया नसरुद्दीन महमूद ऐसा सुल्तान था जो टोपी सीकर अपना जीवन निर्वाहा करता था बलबन ने अपनी पुत्री का विवार नसरदीन महमूत के साथ किया था बलबन का वास्तमिक नाम था बहाउत दिन वल्दृत्मिस का गुलाम था तुरकान ए चहल गानी का विनास किसने किया बलबन ने बल्बन ने 1266 इसीवी में ग्यासुद्दीन बल्बन के नाम से दिल्ली की गद्धी पर बैठा यह मंगोलों की आकमण से दिल्ली की रक्षा करने में सफल रहा राजदर्वार में सिजदा पैबोस फिर्था की सुरुवात बल्बन नहीं की थी बल्बन ने फार्सी रिती रवाज परादारित नव रोज उत्सव कुप्यारम करवाया अपने विरोधियों के फिती बल्बन ने कठोर लोह एवं रक्त की नीती का पालन किया नसुरुद्दीन महमूद ने बल्बन को उल्गू खां की उपादी फिदान की बल्बन के दर्वार में फार्सी के पिछट गवी अमीर खुसरो एवं अमीर हसन रहते थे गुलाम बंस का अंतिम सासक्पून हुआ समसुद्दीन सम्मूद्दीन केमूर्स अब आप करते हैं खिल्जी बंस ठीक है अब खिल्जी बंस को दिखते हैं खिल्जी बंस रहा है 1290 से 1320 इस वीता गुलाम बंस के सासन को समाप्त कर 13 जून 1290 इस भी को जलाल उद्दीन फिरोज खिल्जी ने खिल्जी बंस के इस्थापना किए किलो खरी को अपनी राजधानी बनाया है टोने जलाल उद्दीन की हत्या 1296 में इसके उसके भतीजा तथा दमाद अलाउद्दीन की जीने कर दी कड़ा मानिकपुर में कर दी थी इलावा में इए बारे अक्टूवर बारे सुच्चानमय में अलाउद्दीन दिल्ली का स्ल्तानमना अलाउद्दीन के बच्वन का नाम था अली तथा गुरसासमितvoll लाउद्दीन कील्जी ने सैना को नगत बेथन दैने यहां इस्थाई सेना की नियू रखी दिल्दी सासकों में अलाउद्दीन की जी के पास सबसे विसाल सेना थी यहीं पात कर लेते हैं अमीर खुसरो के बारे में तो अमीर खुसरो का मूल नाम मुहम्मद हसन था अमीर खुसरो का नाम मूल नाम क्या था मुहम्मद हसन उसका जनम पट्याली फश्चमी उत्तर पिदेश में बदायू के पास 1293 में खुसरो पिसिद सूफी संद सेख निजामुद्दीन उलिया के सिस्ते वह पल्वन से लेकर मुहम्मद तुगलक तक दिल्ली सुल्तान के दरवार में रहें इन्हें तूतिये ये हिंद तूतिये हिंद भारत का तूता के नाम से भी जाना जाता है अमीर खुसरो को सितार एवं तबले के विसकार कर से अमीर खुसरो को ही दिया जाता है ठीक है किस-किस का सितार और तबलेगा आंगे बात करते हैं लोग अलाव घोडा दागने सेनकों की कहुलिया लिखने की पिता की सुरू आप किसने की अलाउद्दीन खिंजीर है कई बार पूचा जा चुका है घोडा दागने और सेनकों कहुलिया लिखने की पिता किसने सुर दरखो बढ़ा कर उपच का एक वटे बारव एक वटे दो भाग कर दिया इसने खंस लूट का धन में सुलतान का इस्ता एक वटे चार बारव करा दिया इसने ब्यापारियों में वेईमानी रोकने के लिए कम तौलने वाले वैक्ति के सरीर से मास काट लेने कादिश दिया इसने अपने सासनकाल में मूल नियंतल पडाली को दृरता से लागू किया दच्छिर भारच की विजय के लिए अलाउदीन ने मलिक का फूर कोद भेजा जमयत खाना मस्चिद अलाई तरवाजा सीरी का किला हजार खंबा माहिल का निर्माड अलाउदीन खिल्जी ने करवाया पूर कौन से है जमयत खाना मस्चिद अलाई तरवाजा सीकरी का किला हजार खंबा महिल का निर्माड किसने करवाया अलाउदीन खिल्जी ने देवी अधिकार की सिध्धान को अलाउदीन ने चलाया सिकंदर एसानी की उपादी सिश्वेम को अलाउदीन की लिने विवुष्थ किया अलाउदीन ने मलक यकूब को दीवान एक रियासत निवक किया अलावद्दीन द्वारा निवत फरवाना नवीस नाम अधिकारी बस्तूं की पर्मिट जारी करता है साहना ये मंडी यहां खध्यानों को विक्री है तू लाया जाता था सराय ये अदल ये बस्त सक्कर जडीबुटी मेवा दीपक तते अननिर्मित बस्तूं ये बिखने के लिए आती थी वाजार नियंतन करने के लिए अलावदीन के लिए द्वारा बनाये जाने वाले नवीन पद्दे दीवान ये रियासत यह ब्यापारियों पर नियंतन रखता था यह बाजार नियंतन की पूरी विवस्ता का सर्चालन करता था कौन दीवान ये रियासत सहना ए मंडी पित्ते एक बाजार में बाजार का अधीक छक्त है सहना ए मंडी वरीद बाजार के अंदर गुम कर बाजार का निरीक्चन करता था वरीद मुन हियान बागुप्त चर गुप्त सूचना प्राप्त करता था मुन हियान बागुप्त चर आगे बात करते हैं लोग पूल नेंतर्ण को सफल बनाने में मोहत सिव सेंसर एवब नाजीर नापतौल अधिकारी की महत्पूर भूमी का थी राचस सुधारों के अंतरगत अलाउद्दीन ने सरप्थम मिलक इनाम वक्क के अंतरगत दी गई भूमी को बापस लेकर उसे खाल सा भूमी में बदल दिया अलाउद्दीन खिल्जी के द्वारा लगाये जाने वाले दो नवीन करते चराई कर दुधारू पसुवंपर लगाये जाता था गड़ी कर घरों एवं जोपडियों पर लगाये जाता था अलाउद्दीन खिल्जी की मित्यों पाँच जन्वरी 1300 सूला को हो गई थी कुटप बुद्दीन मुबारक किल्जी 1326 बीको डिल्ली के सिंगाशन पर बैटा इसे नगनिस्तरी फुरोस की संगत पसंद थी कुटप बुद्दीन मुबारक किल्जी को मुवारक किली कभी-कभी राज़ दर्वार में इस्तिरियों को वस्त पहन कर आ जाता था वर्नी के अनसार मुवारक किली कभी-कभी नगन होकर दर्वारियों की बीज दोड़ा करता था मुवारक खाने खलीपा की उपादी दारन की मुबारक के वजीद खुसरोग खाने 15 अपरेल उननी 15 अपरेल 1320 सीच्पी को इसकी हत्या कर दी और स्प्रेम दिल्ली के सिंगासन पर बैठा खुसरोग खाने पेगंबर के सैनपती की उपादी दारन की चलिए खिली बंस को देख लिया अब बात करते हैं तुगलक बंस 12-1320 से 1398 कितना 1320 से 1398 इसवी तक रहा है तुगलक बंस पांच सेक्टमबर 1320 इसवी को खुसरोग खान को पराजित करके गाजी मलिक या तुगलक गाजी ग्यासुद्दीन तुगलक की नाम से आठ दिशंबर 1320 को दिली के सिंगासन पर बेटा ग्यासुद्दीन तुगलक ने करीब 39 बार मंगोल आकमणों को विफल किया याद रखिए ग्यासुद्दीन तुगलक ने करीब 29 बार मंगोल आकमणों को विफल किया ग्यासुद्दीन ने अलाउद्दीन के समय में लिये गए अमीरों की भूमी को पुनाह लोटा दिया इसने सिचाई के लिए कुए और नहरों का निर्मार करा आया ग्यासुद्दीन तुगलक ने सम्भवतास नगरों का निर्मार करना आने बाला ग्यासुद्दीन पिथम सा सकता है ग्यासुद्दीन तुगलक ने दिल्ली के समीव इस्तित पहाड़ियों पर तुगलका बात नामक का एक नया नगर स्थापित किया रोमन सेली में निर्मित इस नगर में एक दुरुप का निर्मार भी हुआ है इस दुरुप को चपन कोट के नाम से भी जाना जाता है ग्यासुद्दीन तुगलक की मित्यू ग्यासुद्दीन तुगलक की मित्यू तेरे सोफचीसी सीवी बंगाल अवियान से लोटते समय जूना खा द्वारा निर्मित लकडी के महल में दबकर हो गई ग्यासुद्दीन के बाद जूना खा मुहम्मद बिन तुगलक के नाम से दिल्ली के सिंग्ञासन पर बैठा मत्यकालीन सभी सुल्तानों में मुहम्मद तुगलक सरवादिक सिक्चित विद्वान योग बैक्ती था मुहम्मद बिन तुगलक को अपनी सनक भरी योजनाओ, क्रोल कित्तों एवन दूसरों के सुप दुख के इती उपेक्च्छा भाव रखने के कारण सुपनसील पागल रक्त प्रिपासू कहा जा जाए थे मुहम्मद बिन तुगलक ने क्रिसी विकास के लिए अमीर एकोही नामक एक नभीन विवाग की इस्तापना की तो याद रखिए अमीर एकोही नामक विवाग की स्तापना किसने की थी? मुहम्मत बिन तोगलक ने एकनी राध्धानी दिल्ली सिद्योंगरी महस्थाना नितित की और इसका नाम दॉलता बाद रखा संकेतिक मुद्राओं के इंतगत मुहम्मत बिन तोगलक ने पीतल ताबा धातुगों के सिर्के चलवाए जिनका मूल चादी के रोपे में टंका के बराबर होता था मुहम्मद बिन तुगलक द्वारा क्रियानवर चार योजनाओं को देख ले थे करमसा पहली है दुआब छेत्र में करविद्धी ये 1326 से 1327 इसी में हुई सांकेतिक मुद्रा का पिचल 1329 से 1330 खुरासन और कराचिल का वियान ठीक एक मुख के योजनाओं थी अब बात करते हैं आगे देखते हैं हम लोग अफिर की याक्तरी इपन बतूता अल्लाग हुआग इमन बतूता अफिर की याक्तरी इमन बतूता 1333 में भारत आया सुल्तान ने से दिल्ली का काजी निव्ट किया 1342 में सुल्तान ने से अपने राजदूत के रूम में चीन मेजा इपने बतूता की पुष्ट के रहेला में मुहमत तुगलक की समय की घटनाओ का वड़न है इसने अपनी पुस्तक में विदेशी व्यापारियों के आवागमन डांग चोपियों की स्थापना यानी टांग विवस्ता गुफ्ट चर विवस्ता के वारे में लिखा मुहमत बिन तुगलक की मित्यू बीस मार्ज 1399 में सिंद जादे समय ठटा के निकट गोडाल में हो गई मुहमत बिन तुगलक के सासनकाल में दच्छन में हरी हर एवं बुक्का कौन-कौन से हरीहर एवं बुक्का नामक दो भाईयों ने 1336 इस्वी में सुतंत राज विजय नगर की स्थापना की थी तो याद रखें विजय नगर की स्थापना हरीहर एवं बुक्का ने 1336 में मुहुम्मत बिंतोग लग के सासनकाल में ही समय में ही दच्छन भारत में ही महाराश्ट में अलाउत दीन वहमन साहन है 1347 में सुतंत वहमनी राज की स्थापना की मुहम्मद बिन तुगलक की मित्यु पर इतिहासकार वर्णी लिखता है कि अंतितार लोगों को उसके उससे मुक्ती मिली और उसे लोगों से महम्मद बिन तुगलक सेख अलाउत दीन का सिस्था वह सलतनत का पहला सासकता जो अजमेर में सेख मुईन दीन चिस्थी की दरगार और बहराईच में सलार मसुद रगाजी की मकबरे में गया मुहम्मद बिन दुगलक ने वदायों में मीरन मुलहिम दिल्ली में सेख नजामुद्दीन वा लिया मुलतान में सेख रुकनुद्दीन अजूधन में सेख मुलतान आधी संतों की कब्रव पर मकरूरी बनवाए फिरोष्ट दुगलक का राजजव सेख थट्टा के नजदी 20 मार्ज 1391 में कुगा पुना फिरोष्ट का राजव सेख दिल्ली में अगस्त 1391 में कुगा खलीपवाद द्वारे से कासिम अमीर उल्फ मुम मीन यूपादी दी गई फिरोष्ट दुगलक याद रखिए फिरोष्ट दुगलक ब्रह्मनों पर जज़िया लागू करने वाला पहला मुसल्वान सासक बना फिरोष्ट दुगलक याद रखिए फिरोष्ट दुगलक ब्रह्मनों पर जज़िया लागू करने वाला पहला मुसलिम सासक था फिरोष्ट दुगलक ने एक नया कर सिच्चाई कर भी लगाया जो पचकाई वटी दस बाभाग था फिरोज तुगलक ने पांच बड़ी नहरों का निर्माना किराय था फिरोज तुगलक ने तीन सो नही नगरों की स्थापना की इनमें हिसार फिरोजाबाद दिल्ली, फतेहबाद, जौनपूर, फिरोजपूर पिरमुक थे इसके सासनकाल में खिज्जाबाद तोपरा गाउं तो मेरण से असोग के दो इस्थम्मों को लाकर दिल्ली में स्थापित किया ये भी पूचा जा चुका है कि असोग के मेरण और खिज्जाबाद दो इस्थम्मों को दिल्ली कौन लाया था तो ये था फिरोज तोगलक ठीक आगे बात करते हैं सुन्तान फिरोज तोगलक ने अनात मुसलिम मैलाओं विदभाओं एवं लड़कियों की साहता के लिए एक नए विबाद दीवान एक है रात की इस्थाबना की तो याद रखे दीवान एक है रात की स्थापना की ती सुल्तान फिरोज तोगलक ने दीवान एक है रात किसे संबन दे थे तो ये मुसलिम मैलाओं विदभाओं और इम लड़कियों की साहता के लिए एक विबाद था सल्तनत काली सुल्तानों में सासन काल में सबसे अधिक दासों की संक्या करीब एक लाग असी हजार फिरोज तुखलक की समय थी दासों की देखवाल के लिए फिरोज ने एक नए विभाग दीवान ये बंदगान की स्थापना गी तो याद रखें दीवान ये बंदगान विभाग की स्थापना फिरोज न कथा थतु हाथ ए फिरोज साही की रचना किया इसने जियाउद्दीन जियाउद्दीन बनने एवन समसे सिराज अफीव को अपना सरक्षन पिदान किया इसने ज्वाला मुखी मंदर के फुस्तकाला से लूटे गए तेरे सो ग्रंतों में से कुछ को फार्शी में विद्वान अफाउद्दीन द्वारा दलायते फिरोज साही नाम से इनवात कराया इसने चांदीतामी के मिसरन से निर्वेज सिक के बहारी संख्या में जारी करवाए जिससे आगधा या बिक्ष कहा जाता था फिरोश्तोगलक की मित्यू सेप्टमबर 1388 में हो गई 1388 फिरोश काल में निर्मित खाने जहां ते लंगानी के मकवरी को सुला जेरूसलम में निर्मित उमर की मस्जिद सिखी जाती है सुल्तान फिरोश तुगलक ने दिल्ली में कोटला फिरोश साहिद दुरूप का निर्मान कराये था तुगलक बल्स का अंतिम सासक हुआ नसरुदीन महमूद तुगलक इसका ससन दिल्ली से पालम तक ही रह गया तेमूर लंग ने सुल्तान नसुरुदीन महमूर तुबलक के समय तेरे सु अंठाउन में मिद्दिली पर आक्मठ किया नसुरुदीन के समय में ही मली कुसर सरक पूरबादी पती की उपादी धारन कर एक हेजडा मलीक सरवर से ने जौनपूर में सुतन्त राज की स्थापना की अब बात करते हैं सेयद बंस के बारे में तो इसका सासन का लाए सेयद बंस का चौदै सो चौदै से चौदै सो इंक्यावनीश भी था सेयद बंस का संस्ता पक था खिज जिखा इसने सुल्तान की उपादी ना धारन कर अपने को रेयत ये आला की उपादी से खुस रखा खिज जिखा ने भार से लोटते समर्द तैमूर लंग ने खिज जिखा को मुलताल लाहोर दिपालपूर का सासक ने उपिया खिज जिखा नेमित रूप से तैमूर के पुत साहरो को कर भेजा करता था खिज जिखा की मित्तियू पीस मई 1421 में हुई खिज जिखा के पुत मुबारक खा ने साहे की उपादी दारण की यहिया यहिया बिन एहमद सरहिंदी को मुबारक साहे था सरक्षन प्रप्थ था इसकी पुस्तक तारीक ए मुबारक साही में सियद बंस की विशे में जानकारी मिलती है युमना के किनारे मुबारक का बाद की स्थापना मुबारक साहे ने की सियद बंस का अंतिम सास्त सुल्टान कौन हुआ अलाउदीन आलम साहे शियद बंस का सासन करीब 37 वर्स तक रहा याद रखे फिर आया लोधी बंस तो लोधी बंस आया 1400 इंक्याउन से 1526 तक लोधी बंस का संस्था वक्त था बहलोल लोधी वोग 29 अपरेल 1400 इंक्याउन को बहलोल साह गाजी की उपादी से दिल्ली के सिंगासन पर बैठा दिल्ली पर इत्थम अफगान राज्यों की स्थाबना कसे बहलोल लोधी को दिया जाता है बहलोल लोधी ने बहलोल सिक्के का विजरन करवाया था बहलोल सिक्के का याद रखना वह अपने सरदारों को मकसद ए अली कहकर बुलाता पुकालता था वहलोलोधी वहलोलोधी अपने सरदारों के खड़े रहने पर स्वैम भी खड़ा रहता था वहलोलोधी का पुत्त निजाम खा सत्रे जुलाई 1489 में सुल्तान सिकंदर साह की उपादी से दिल्ली के सिंहासन पर बैठा 1544 में सिकंदर लोधी ने आगरा सहर की स्थापना की तो याद रखिए आगरा सहर की स्थापना किस ने की थी सिकंदर लोधी ने 1544 में ठीक है भूमी के लिए मापन के प्रमार्डिक विमाने गजे एसिंदि सिकंदरी का पिछलन सिकंदर लोधी ने करवाया था गुल रुकी सीर्षर से फारसी कविताय लिखने वाला सुल्तान सिकंदर लोधी था सिकंदर लोधी ने आगरा को अपनी नई राजधानी बनाया इसके आदर्स पर संस्कित के आईवेद ग्रंत का फारसी में फरहंगे सिकंद्री के नाम से अनवाद हुआ इसमें नगर कोट के ज्वाला मुखी मंदिर की मूर्ती को तोड़ कर उसके टुकडों को कसाईयों को मास तॉलने के लिए दे दिया था इससे मुसल्मानों को ताजिया निकाल ले एवं मुसल्मान इस्तिरियों के पीरों तथा संतों के मजार पर जाने पर पिती बंद लगा दिया गले की बीमारी के कारण सिकंदल लोदी की मित्तियों 21 नवंबर 1517 इस्वी को हो गई थी इस दिन उसका पुत्र इब्राहिम साह की उपादी से आगरा के सिंगासन पर बैठा 21 अपरेल 1526 इस्वी को याद रखें 21 अपरेल 1526 इस्वी को पानीपत के पित्थम युद में इब्राहिम लोदी बाबर से हार गया इस युद में वह मारा गया बाबर को भारत पर आकमर करने के लिए निमंतर्ण पंजाब के सासथ दौलत खाल लोदी एवं इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान ने दिया था मौट की मस्जित का निर्माड सिकंदल लोदी के वजीर द्वारा करवाए गया था अब हम बात करते हैं सल्तनत कालीन सासन विवस्तागीर केंद्री ये फिसासन का मुखिया होता था सुल्तान वलवन एबं अलाउद्दीन के समय अमीर फिरभाव साली हो गए अमीरों का मात्र चर्मोतकर्स पर था लोधी बंस के सासनकाल में सल्तनत काल में मंत्री फर्षत को मजलिस एक खलवत कहा जाता था मजलिस एक खास में मजलिस एक खलवत की बेठक होती थी बार एक खास इसमें सुल्तान सभी दरवारियों, खानों, अमीरों, मालिकों और अनरहीसों को बुलाता था बार ए आजम सुल्तान राज्किय कारेयों का अधिकान स्वाग पूरा करता था अब बात करते हैं हम मंत्री और उनसे सम्बंदित उससे सम्बंदित विभाग तो सबसे पहले बात करते हैं वजीर विधान मंत्री ये राजस विभाग का प्रमुक था फिर बात करते हैं हमनों मुस्रिफ ये मुमालिक ये महालिका खार का था पिर अंतों एवं अंडवे भागों से प्राप्त आये एवं ब्रेक वे का लेका जुका फिर था मजूम आदर तो ये उदार दिये धन का हिसाब रखता था खजीन को साथ देक्ष था आरज ए मुमालिक याद रखिए दीवान ए अरज अत्वा सेन विवाग का प्रमुक अधिकारी था है सद्ध उस सुदूर ये धरम विवाग एवं दान विवाग का प्रमुक था काजी उलकजाद सुल्तान के बाद नियाय का सरवोच अधिकारी था ये वरीद ये मुमालिक तो ये गुप्त चरविवाग का प्रमुक था अब बात करते हैं वकी लेदर तो इस सुल्तान की वहतिकत सिवाओं की देखवाल करता था दीवान ए खेरात ए दान विवाग था दीवान ए बंदगान ए दास विवाग था दीवान ए इस्तिहाग ए पैंसन विवाग था ठीक है अब बात कर लेते हैं यहीं देख लेते हैं कुछ विवाग और बनाने वाला सुल्तान तो दीवान ए दीवान ए मुस्त खराज इबित इसे बिभाग था जैसा कि आपको पता है अलाउद्दीन खिल जी ने इसकी इसे बनवाए था किसने अलाउद्दीन खिल जी ने फिर बात करते हैं दीवान एक को ही याद रखिए किरसी बिभाग था ये ये मुहम्मद बिन तोगलक ने बनाया था दीवान ए अरज ए सेन बिभाग था ये बलवन के समय बना दीवान ए बंदगान ए फिरोज साथ तोगलक ने बनवाए दीवान ए खेरात ए फिरोज साथ तोगलक ने दीवान ए इतिहाग ए फिरोज साथ तोगलक ने तो याद रखिए दीवान ए मुस्त खराज विति बभाग अलावदिन के लिए दीवाने कोही मुहम्मद बिन तुगलक दीवाने अर्ज सेर्न विवाद बलवन दीवाने बंदकान तुगलक फिरोष्ताय तुगलक दीवाने खेराद फिरोष्ताय तुगलक दीवाने इस्तिहार फिरोष्ताय तुगलक अब आगे बात करते हम लोग यह सुकर्वे उस्ता दिख लेते हैं तो उस ये मुसल्वानों से लिया जाने वाला भूमी करता खराज गैर मुसल्वानों से लिया जाने वाला भूमी करता जकात मुसल्वानों पर धार्मित करता है संपत्ति का 40-30 तो जजिया कर ये गैर मुसल्वानों पर धार्मित करता खम्स की बात करें तो यह लूटे हुए धन, खानों, अत्वा भूमी में गड़े हुए खजानों सुथ प्राप्त, संपत्ती का एक वटे पाँच भाग था जिसमें सुल्तान का अधिकार था, तफ़ा सेश चार वटे पाँच भाग पर उसके सेनकों अत्वा खजानों को प्राप्त करने वाले ब्यक्ती का होता था परन्तु, फिरोज तुगलक को छोड़कर अन्न सभी सासकों ने चार वटे पाँच हिस्सा स्वैम अपने लिये रखा सुल्तान सेकंदर लोदी ने गड़े हुए खजानों में से कोई हिस्सा नहीं लिया था अब बात करते हैं लोग आगे देखतें दिल्ली सल्तनत अनेक प्राफ्तों में बटा हुआ था जिसे एक्ता या सुवा कहा जाता था यहां का सासन नयाव या वली या मुक्ती द्वारा संचालित होता था यक्ताओं को सिकों जिलों में विभाजित किया जाता था जहां का प्रवुक अधिकारी सिकदार होता था जो एक सेनिक अधिकारी था सिकों को परगनों में विभाजित किया गया था आमिल पर्गने का मुख अधिकारी था, मुस्रिफ लगान को निश्चित करने वाला अधिकारी था, एक सहर एक सहर या सो गाओं के सासन की देखरे एक अमीर ए सदा नवक अधिकारी करता था, सुल्टान की स्थाई सेना को खास खेल नाम दिया गया था, मंगोल सेना के वर्गीकर्ण की दसमलो पेडाली को सल्तनत काली सेन विवस्था का आधार बनाया गया था, सल्तनत काल में वारूत की साहता से गोला फेकने वाली मसीन को मंग, लीक तथा अर्राद कहा जाता था, अलाउद्दीन की जी ने इक्ता विवस्था को समप्त किया था, किसने अलाउद्दीन की जी जी ने, इक्ता विथा की दोबारा सुरुआत हुई फिरोज दोगलग न की थी, सल्तनत काल में अच्छी नसल के घोड़े तुर्की, अरव, एवं रूस से मंग वाय जाते थे, हाती मुकता बंगाल से मंग आय जाते थे, सल्तनत कानीन, सल्तनत कालीन कानू सरियत, कुरान और हदीस पराधा रिथा, मुस्लिम कानू के चार महत्वूर्थ रोते, कुरान, हदीस, इजिमा, कयास, सुल्तान सप्ता में दो बार दरबार में नयाय करने के लिए उपस्तित होता था, मैं यही देख लेते हैं, दस अस्वार होई, एक सर एक खेल, दस सर एक खेल, एक सिफ़, सिफ़ सलाई, दस सिफ़ सलार, एक अमीर, दस अमीर, एक मलिक, दस मलिक, एक खान के बराबर होता था, ठीए, अब बात करते हम लोग आगे, पिसिद इस्थान और पिसिद्धी के कारण तो सरसूती अच्छी किसमे के चावल के लिए था ये अनिय अनिही वाड़ा ये ब्यापारियों का तीस दिस्थल के रूम में था सतगाव ये रेश्मी रजाईयों के लिए पिसिद्ध था आगरा ये नील उत्पादन के लिए फिसिद्ध था वनारस सोने चांदी एवं जड़ी काम के लिए फिसिद्ध था सुल्तान सप्ताय में दो बार ये देख चुके थी सल्तन काल में लगान निर्धारित करने की मिस्तरित फिडाली को मुक्ताई कहा गया भूमी की नाब जोग करने के बाद चेतफल के आधार पर लगान का निर्धारण मसाहत कहलाता था पूर्ता केंद के नेतिन में रहने बाली भूमी को खालसा भूमी कहलाती थी अलावदिन ने दान दी गई अलिकाज भूमी को छीन कर खाल सा भूमी में परिवर्थित कर दिया था देवल सल्तनत काल के में अंतराश्टिय बंदारगार के रूमें पिसिद दिता चलिए अब बात करते हैं मोग सल्थनत काल को दीख चुके हैं अब बात करते हैं विजय नगर के बारे में विजय नगर समराज के बारे में विजय नगर समराज विजय नगर समराज की स्थापना 1336 CCV में हरीहर एवं बुक्का नामक दो भाईयों न की थी जो पाँच भाईयों के परिबार के अंगे थे तो याद रखिए विजय नगर की स्थापना किसने की हरीहर एवं बुक्का इसने 1336 में की विजय नगर का साब्दिक अरथ होता है जीत का सहर हरीहर बुक्का ने विजय नगर की स्थापना विध्यारन संत से आसिवाद प्राब्द कर्द की थी हरीहर बुक्का ने अपने पिता संगम के नंबर संगम राजबंस की स्थापना की विजय नगर समराज की राध्दानी हमपी थी विजय नगर समराज की खंधर नदी परिस्ते थे इसकी राजवासा तेलगू थी ठीक हरी हर एवंबुक का पहले वारंगल के काक्तिय सासक प्रताब रुद्देव के सामत थे विजय नगे समराज के पर क्रमसा नेमन बंसों ने सासन किया संगम सलोग सलोग तुलोग अरावीडू बंस ठीक अब यहीं संग हम मल्स के प्रमोख सास को तो हरीहर इसने 1336 से 151336-1356 तक किया फिर आया बूपका पिथम तो इसने 1356 से तेरह सो सतक्तर तक किया तरह हरी हरु सेकंड तो इसने तेरह सो सतक्तर से चौदैसो चार तक किया देवरायद पथम तो इसने इसने है 144 से 1422 तक त्राया सेकंड तो इसने चोदैसो से 146 तक मलिकार जूर्ण इसने 1440 से 1465 तक तिरुपाक्च सेकंड यह है राद 1465 से 1485 तक ठीक अब बात करते हैं लोग आगे देखते हैं बुक्का ने बेद मार्ग फित्थिष्ठापक की उपादी धारन की हरीहन ने संगम सासकों में सबसे पहले महाराजा धीज राज की उपादी धारन की इटली का यात्री निकोलो कांटी कौन इटली का यात्री निकोलो कांटी विजे नगय की यात्रा पर देवराय पिथम के सासनकाल में आया था देवराय पिथम ने तुंभध्धा नदी पर एक बांध बनवाय ताकि जल की कमी दूर करने के लिए नगर में नहरें ला सके सिचाई के लिए उसने हरिद नदी पर भी बांध बनवाया था संगमबंस का सबसे प्रताफी राजा हुआ देवराय दुतिये इससे इमाडी देवराय भी कहा जाता है फार्सी राजदूत अब्दुल रजात देवराय दुतिये के सासनकाल में बिजे नगय आया था पिसिद्ध तेल्व कभी स्रीनात कुछ दिनों तक देवराय दुतिये के दरफार में रही फरिष्टा के अनुसार फरिष्टा के अनुसार देवराय सेटन में अपनी सेना में 2000 मुसल्हवानों को पहती किया था और उन्हें ज्यागिरियन्ती थी एक अभी लेक देवराय दुतिये को जग बेट कर हातियों का सिकारी भी कहा गया है देवराय दुतिये ने संस्कत गरंत महानाटक सुधानीदी एवं बिरमा सूत परभास लिखा मलीका अरजुन को वो ओड देवराय भी कहा जाता है सालो नर्व सिंग ने विजयनेगर में दूसरे राजवन्स सालो बन्स की स्थापना की से 15達-104 और डर्लव. tu know बन्स का सालो लो बन्स का साथनन ने इसंयों और स्थापना की तुरूबन्स 4500 काहटर तक है इस इसकी स्थापना वीर नर्सिंग ने की है फिर लू बन्स की स्थापना वीर नर्सिंग कुए किषिन देवराय ऑफे 8 अगेस्त्रसणौंग उससिक बना सालोंक तिम्म्ह और्म देवरय के यूग मंतरी 24 नावम किष्ण देव भारत का सरवाधिक सक्ति साली सासर बताई किष्ण देव राय के सासनकाल में उर्तिगालीया दौमी दोङना लेव विजय रगर आया था कुष्णर राय के दर्वार में तेलगू साहित के आठ सरफसिष्ट कभी रहते थे जिन्हें अश्ट दिगज कहा जाता था इसके सासनकाल को तेलगू साहित का किलासिकल किलासिक युक कहा गया जुआ कि घुछन्य देवराय ने तेलगू में अमुक्त माल्याद एबम संस्कित में जामेवती कल्यारं की रचना की पांड़ू महात मै की रचना तेनाली रामकिष्ण की नागलपुन नामकिणगर हजारा एबम स्वामी मंदिर का निर्वार किष्ण देवराय ने करवाया था किष्ण देवराय की मित्तियु 1529 में हो गई किष्ण देवराय ने आंद भोज अभी नाव भोज आंद पिता माय आदी उपादी धारन की थी तुलू बंस का अंतिम सासक हुआ सदासिव राक्षी राक्षसी तंगडी या ताल बंनी हटी ये तीनों एक ही है राक्षी राक्षसी तंगडी तालीकोटा बंनी हटी का यूद 23 जन्वरी 1565 में हुआ इस यूद में इस यूद के कारण वीजय नगर का फतर हुआ वीजय नगर के बिरोध बने दच्छिन राज्यों के संग सामिलते वीजापूर एहमद मोर्चे के नित्त अली आदिल साह कर रहा था तालीक उटा की यूद में वीजय नगर का नित्त राम राय कर रहा था ठीक बिजय नगर के राजा के राजाओं और बह्मनी के सुल्तानों के तीन अलग लग छित्रों में आपस में ठकराते थी तुंग भद्धा के द्वाब में कृष्ण गोदावरी के खचार में मराठा वाड़ा के विदेश में तालीक उटा यूद के बाद सदासिब ने तिरूमल के सहयुक से पेनु कोंडा को राध्धानी बना कर सासन करना फ्यारम किया विजयनगर के चोत्रे राजवंस अरावीडू वंस ये 1570 से 1672 तक राध्धा इस थापना तिनु मल्ले सदासिब को आपदस्त कर पेनु कुंडा में स्थापित किया अरावीडू वंस का अंतिव सासक का रंग तिती है अरावीडू सासक बेंकट तित सेकेंड के सासनकाल में ही बोड़े यार ने 1612 इस भी में मैसूर राज की स्थापना की विजय नगर समराज की पिसासने की काई गक्रम घटते हुए इस पिकार था प्रांत मंडल कोटम या वल नाडू जिला नाडू मेला ग्राम पाँच पचास ग्राम का समू था और एक ग्राम था विजय नगर काली सेननारकों को नायक कहा जाता था ये नायक बस्तुताव भू सामन्त थे जिने राजा बेतन के बदले अथवा उसकी अधीनस्त सेना के रख रखाव के लिए बेसेज भूखंड दे देता था जो अमरम कहलाता था आयांगर विवस्त था पिसासन को सुचाव रूप से चला संचालित करने के लिए पित्य ग्राम को एक सुतन एकाई के रूम में संगठित किया गया था इस संगठित ग्रामीड एकाईयों पर सासन ही तुवार है पिसासनी अधिकारियों की निवक्ति की जाती थी जिनको सामेहिक रूप से आयांगर कहा जाता था ये आवेतने कोते थे इनकी सेवाओं के बदले सरकार इने पूनता लगानमुक्त एबं करमुक्त भूमी के दान कर दी थी इनका पद अनुवांसिक होता था वह इस पद को बैच या गिर्वी रख सकता था ग्राम स्तर की कोई भी संपती इना थी क्यारियों की इजाज़त के बगें ना तो बैची जा सकती थी और ना ही दान दी जा सकती थी करणडी नामक अनंगर की पास जमीन के क्रेवे क्रेश से संबंदी समस्ते दस्तावेज होते थी विजय नगर संबराज की आयका सबसे बड़ा स्रूत्ता लगान भूराजस की दर इस समय थी एक बटे छे बाबाग विवाह करवर एवन बधु दोनों से लिया जाता था विद्वा से विवाह करवार विवाह करने वाली इसकर से मुक्त थे उंबली ग्राम बिसे सिवाओं के बदले दी जाने वाली लगान मुक्त भूमी की भूधा अरण पदिती थी रक्त कोड़ गे योद में सोरी का पिदर्सन करने वाले मित लोगों के परिवालों को दी गई भूमी को कहा जाता था ठीक है रक्त कोड़ गे अब बात करते हैं विजयर अगर आने वाले प्रमों को देख लेते हैं ही हम लोग तो यह है यात्री यह जिस देश से आया है काल और सासक जिसके रजनकाल में आये सबसे पहले बात करते हैं निकोलो कॉंटी यह टली का था और यह आया है 1420 में देवराय प यह टएवराय सेकेंड की काल में ठीक है फिर अधाय नुनीज यह पूरतगाल था 1450 में आये मलीका अरुझन के सासन काल में आये प्रेय डूमिंग फायस पूरतगाल थाई 1515 में आये किष्ण देवराय के समय आए प्र वार वोषा यह पूरतगाल था 1515 16 इस भी किष्ण द अगे बात करते हैं लोग कुट्टगी कुट्टगी ब्रहमड मंदिर या बड़े भू स्वामी जो स्वयन किर्सी नहीं करते थे किसानों को पट्टे पर भूमी देते थे ऐसी भूमी को कुट्टगी कहा जाता था बेक्रिसक मजदूर जो भूमी के क्रेविक्रे के साथी हस्तांत्रित हो जाते थे उन्हें कूदी कहलाते थे विजे नगर का सेन विवाग कदाचार कहलाता था तथा इस विवाग का उच्च अदिकारी दंड नायक या सेनापती होता था टकसाल विवाग को जोरी खाना कहा जाता था चिट्टियों की तरह व्यापारव में निफुन दस्तकार बर्ग की लोगों को वीर पंजाल वीर पंजाल कहा जाता था उत्तरवारा से दच्चिर भारत में आकर बसे लोगों को बढ़वा कहा जाता था वीजय नगर में दास्पिता पिजलिती मनुस्व के क्रेविक्रेगो बेस वग कहा जाता था मंदिरों में रहने वाली स्त्रियों को देवदासी कहा जाता था इसको अजीवका के लिए भूमी या नेमित बेतन दिया जाता था वीजय नगर की मुद्रा थी पिगोडा तथा वहमनी राज की मुद्रा थी वोड़ ठीक वीजय नगर की मुद्रा क्या थी पिगोडा वहमनी राज की मुद्रा थी वोड़ चलिए अब देखते हैं हम लोग बह्मनी राज बेजाएन अगर देख चुके हैं अब बह्मनी राज को देखते हैं मुहमद बिन तुगलक के सासनकाल में 1347 सिवी में हसन गंगु ने बह्मनी राज की स्थापना की किसने हसन गंगु बह्मनी राज की स्थापना हसन गंगू ने की थी याद रखिए अलाउद्दीन हसन बह्मन साह की नाम से सिंगासन पर बैठाई इसने अबनी राददानी गुलबरगा को बनाया इसकी राजबात साथी मराठी इसने अपना इस समराज को चार प्रांतों में गुलबरगा, दौलताबाद, बरार, बीदर में बाटा इसकी मित्ति ग्यारे फरवरी तेरा सो अंठाउन को हुए अलाउद्दीन हसन के पश्चात उसका पुत्त मुहमद साहिब के थम सुल्तान बना इसके काल में ही सबसे पहले बारूत काफेव, बुक्का की विरूत हुआ बीहिमा नदी, बीहिमा नदी के तट पर फिरोज जाबाद की स्थापना ताज उद्दीन फिरोज नकी थी रोज खागोलियों को पुरुत साहन देता था और उसने दौलताबाद के बास एक 12 साला बनवाई थी बात कर लेते हैं हम लोग यहीं बहमनी बंस के बारे में कि प्रमुक्स सासकों के बारे में तो सबसे पहले मुहमद साहिब पितम मुहमद साहिब पितम फिरोज ईद्रेन घ्रा ए रहा है रहा है तेरे से शंताओं से 1422 पिरा सिहाब उद्दीन एहमत पितं की रहा है 1422 से 1436 आलाओ उद्दीन एहमत यह रहा है सेकेंड यह रहा है 1436 से 1408 तक फिर रहा है सुल्दान समसुद्दीन मुहम्मद तितिये तो यह रहा है 1463 से 1482 तक आंगे बात करते हूं सिहाब उद्दीन अहमद पिथम ने अपनी राध्दानी गुलवरगा से हटा कर वीदर में स्थाफित की इसने वीदर का नाम मुहमद मुहमदा वाद रखा मुहमद सेकिंड के सासनकाल में फाजया जहां की उपादी से महमूद गवा को फिधान मंत्री नियुक्त किया गया आविद्ध्यले की स्थाफ ने कराई रियाजुल इंसा नाम से महमूद गवा के पत्तों का संग्राइग किया गया आगे बात करते हैं 1417 इसीवी में रूसी यात्री निकी इतन बह्मनी समराज की यात्रफ राया इस समय बह्मनी राज्जिक पर ताज उद्दीन फिरोज का सासन था किसका ताज उद्दीन फिरोज का सासन था बह्मनी समराज की चारों प्रांथ कि प्रांथ पती उसके बिरोध विसेश से जाना चाहते थे दोलताबाद का तरफदाय था मसनद ए आली बरार का तरफदार था मजलिस ए आली बिदर का तरफदार था अजाम ए हमायू गुलवरगा का तरफदार था मालिक नायव बिजापूर गुलवरगा ताराप में सामिलता यह सबसे भात्पूर ताराप था कलीम उल्ला है बह्मनी सबंस का अंतिम सासर था कौर कलीम उल्ला है इसकी मित्तिव के समय बह्मनी राज़ पांच सुतंत राज़ों में बढ़ गया यह सुतंत राज़ों से सम्मंदी थे ब्युगरण ये है ये राज्चे ये बंसे ये संस्थापक हो गया वो ये बरस हो गया तो बीजापूर इसमें आदिल साही ये इसके संपादक थे बंसे याद रखें यूसुप आदिल साही ये 1489 में ठीक अहमद नगर ये निजाम साही बंस था मलिक एहमद 1490 वरार इमाद साही फते हुलाय इमाद साही 1490 गोलकुंडा कुतुब साही कुलीद कुतुब साही 1512 बीदर वरीद साही अमीर अली वरीद 1526 में ठीक मुहमद पित्थम के मंतरी सैफुद्दीन गोरी ने केंद्रिय सासन का कार कई वे भावों में ब्रुखत किया उसे आठ मंतरियों को निपकिया जो इस पेकार है बकील ए सल्तनत दिल्ली के मलिक नवाब के समान वजील ए कुल सभी मंतरियों के कार का निरिक्चन बकील को छोड़ कर अमीर जुमला अरत्विवाक का अध्यक्ष थाए वजीर ए असरफ ए विदेशी निती ए वंतरवाज सम्विन्दी कार अध्यक्ष पेसवाग बकील ए सल्तनत का साहिक्ष था कोतवाल नगर का मुक्ष पुलिस सदिकारी था सद्दे ए जहां न्याय विवाग धरम तथा दान विवाग का अध्यक्ष थाए सुल्तान के महल तथा दरवार की सुरक्षक लिए विशेस अंगरक्षक सैनिक दल तथा था जिसे साख ए खेल क्या साख ए खेल कहा जाता था या चार विवागों या नौबत में विवाजित था जिसके मुक्ष अधिकारी सर ए नौबत होता था ठीक है बह्मनी राजजी में कुल 18 सासक हुए जिन्होंने कुल मिलाकर 175 वर्ष तक सासन किया ठीक है अब बात करते हैं हम लोग सुतंत प्रांतिये राजजी की बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं जौनपूर की बारे में जौना खाकी इसमिती में की थी जौनपूर में सुतंत सरकी राजवन्स के इस्थापना मलिक सरवर्ग ख्वाजा जहान ने की थी ख्वाजा जहान को मलिक वो सरक पूरुका स्वामी की उपादी 1394 में फिरो साय तुगलक के पुद्ध सुल्तान महबूद ने दी थी जौनपूर के अनसा सकते मुबारक साय 1399 से 1402 समसुत्दीन इब्राहिम साय 1402 से 1436 महमूद साय 1436 से इंक्यावन हुसेयन साय 1408 से 1500 तक लगभग 75 वर्स तक सुतंत रहने के वाद जौनपूर पर वहलो लोदी ने कबजा कर लिया सरकी सासन के अंतरकर विसेश इब्राहिम साय की समय जौनपूर में साहित एवं इस्थापत कला कि छित में हुए विकास के कारण जौनपूर को भारत के सिराज के नम से जाना गया अटाला देवी की मस्जिद का निर्माड 1408 में सरकी सुल्तान इब्राहिम साहिं द्वारक किया गया था याद रखे अटाला देवी की मस्जिद 1404 सिस 1408 में इब्राहिम साहिं द्वारक किया गया था इसका निर्मार करवाएगा अब बात करते हैं अंगले अंगले दिखते हैं अटाला देवी मस्जित का निर्मार कन्नोच की राजा विजैस चंद द्वारा निर्मित अटाला देवी के मंदिर को तोड़ कर किया गया था जामा मस्जित का निर्वार्ण 1470 में हुसेन साहिश सर्की द्वारा किया गया था जंजिरी मस्जित 1430 सीशवी में इबराहिम सर्की के द्वारा लाल दरवाजा मस्जित का निर्वार्ण मुहम्मद साहिश के द्वारा 1450 में किया गया अब बात करते हैं हम लोग कस्मीर के बारे में कस्मीर सोहा देव नामक एक हिंदू ने 1321 में कस्मीर में हिंदू राज की स्थापना की 1349 से 1449 में कस्मीर में साहमीर के द्वारा पित्थम मुसलिम बंस की स्थापना की गी कस्मीर का पित्म मुसलिम सासक था साहमीर जो समसुद्दीन साहमीर के नाम से गद्दी फरवेटा इसने अपनी राधधानी इंद कोर्ट में स्थावित की अलाउद्दीन ने राधधानी इंद कोर्ट शेहटा कर अलाउद्दीन पुर स्रीनगर में इस्थाबित कि हिंदू मंदरों और मूर्तियों को तोड़ने के कारण सुल्तान सिकंदर को बुद्ध सिकन कहा गया 1420 में जैन अलाबदीन सिंगासन पर बैटा इसकी दाहर में सहिस्दूता के कारण इसे कस्मीर का अकवर कहा जाता है इसे जैन उल आबदीन को थी जैन उल आबदीन फारसी संस्कित कस्मीरी तिब्विती आदी भासाओं का गयाता था इसने महाभारत मुराश तरंगनी को फारसी में अनुबात कराया 1588 में अकबर ने कस्मीर को मगल समराज में मिला रिया अब बात करते हैं बंगाल की में बंगाल एक्तियाद दूइन मुहम्मद बक्तियार के लिए ने बंगाल को दिल्ली सल्टिनक में मिलाया ग्यासुद दूबलक ने बंगाल को तीन भागों में वजित किया लखनोती उत्तर बंगाल सोनार गाओ पूर्वी बंगाल और सद गाओ दश्चिड बंगाल 1345 में हाजी इलियास बंगाल की विभाजन को समप्त कर समसुद्दीन इलियास साहे के नाम से बंगाल का साहसर बना पांडुआ में अदीना मश्जित का निर्माड 1364 में सुल्दान सिकंदर साहन ने करवाया बंगाल का साहसर ज्यासुदीन आजम साहन 1389 से 1489 में अपनी नियाई फिलितिया के लिए फिसे दिता अलाउद्दीन हुसेन साहन 1453 से 1518 तक राए हुसेन साहन ने राधधानी को पांडुआ से गौड इस्ताफित की इस्तानांतित की महाफिर वुचेतन अलाउद्दीन के समकालीन थे अलाउद्दीन ने सत्फिर अलाउद्दीन के सासनकाल में स्री किष्ण बिजय की रचना कर गुड राज खान की उपादी धारन की इसके वेटे को सत्त राज खान की उपादी दी गई नसरुद्दीन नोसरस साहन ने गौड में बड़ा सोना एवं कदम रसूल मस्चित का निर्माण कराया अब बात करते हैं मालवा वंस मालवा की दिलावर खाने 1401 में मालवा को सतंत गोसित किया दिलावर का पूत्त था अलब खान होसंग साहन की उपादी धारन कर 1405 में मालवा का सासक बना इसने अपनी राधधानी को धार से मांडू स्थान रांतित किया मालबा में खिल्जी बंस की स्थापना महमूद साह ने गी गुजरात के सासक बहादुर साह ने महमूद साह दुतिये को युद्ध में पराजित करके उसकी अत्या कर दी वो मालबा को गुजरात में मिला लिया मांडू के कले करने रवाण हुसंग शाहिं ने करवाया था इसके लिए में सरबादिक मत्पूर्ण दिल्ली तरवाई जाहे वाज बहादूर एबं रूख मत्ती का महल करने रवाण सुल्तान नसरुद्दीन साहिं ने द्वारा कराए गया हिडोला भबन या दर्वार अहौल करने वार होसंग सायं के दूरा करवाए गया जहाज महल करने वार ग्यासुदीन खिल जी ने मांडू में कराया था कोस्ट के महल कुमहमूद खिल जी ने फटेयाबाद नामकिस्तान पर बनवाया था अब बात करते हैं लोग गुजरात के बारे में गुजरात के सासक राजा करेंड को फराजित कर अलाउद्दीन ने 1297 इसवी में इसे दिल्ली सल्तनफ में बिलाया 1391 में मुहम्मद साहे तुगलक द्वारा नियुक्त गुजरात का सुविदार जफर खान सुल्तान मुझफर साहे की उफादी गरंड कर 1437 में गुजरात का सुल्तान बना गुजरात के प्रमुफ सासकों के बारे में बात करें तो एहमद साहे 1411 से 1412 तक महमूद साहे बेगड़ा 1480 से 1511 तक बहादुर साहे 1526 से 1537 तक एहमद साहे ने आसावल के निकट सावरमती नदी के किनारे एहमदावाद नामक नगर वसाया पातन से राध्धानी अटा कर एहमदावाद को राध्धानी बनाया एहमद साहे गुजरात का सबसे पिस्दे साथ से रिख हुए महमूद बेगड़ा महमूद बेगडा ने गरनार के निकट मुस्तफाबाद नामग नगर और चमानेर के निकट मुहमाद दावाद नगर वसाया 1572 में अकवार ने गुजरात को मुगलसम राजवन में ला लिया फिर वास के बाद आता है मेवाड अलाहुद्दीन खिलजी ने 1303 में मेवाड के गुही लौत राजवन्स के सासक रतन सींगों पराज़त कर मेवाड को दिली संतनत में मिलाया गुही लौत बंस की एक साखा से सौधिया बंस के हमीर देव ने मुहमत तोगलक को हरा कर पूरे मेवाड को सिस्तंत कर दिया राडा कुमा 1448 में चितोड में एक बिज़े इस्थम की स्थापना की किसने की राडा कुमा ने 1448 में खानवा का यूद 1527 में राडा साखा एबं बावर के वीच हुआ जिसमें बावर विज़े हुआ पंदरे सो चेतर में हल्दी गाटी का यूद राडा पिताब और अकबर के वीच हुआ जिसमें अकबर विज़े हुआ मेवाड की राडानी थी चितोरगण जहांगीर ने मेवाड को मुगल समराज में मिलाया थी अब बात करते हैं खानदेश तोगलक बंस के पतन के समय थिरोज साहे तोगलक के सूविदार मलिक एहमद साहे फरूकी ने नर्वदा ताक्ती नदी के बीच तीरह सो अड़तालीसी सिवी में खानदेश की स्थाबना की खानदेश की राडानी गूरान पुर्थी इसका सैनिक मुक्चाला अस्तीर गड़ था सूले सो एक इसवी में अकवर ने खानदेश को मोगल समराज में मिला लिया था ठीक है चलिए बहुम बात करते हैं सूफी अंदुलन के बारे में जो लोग सूफी संतों से सिस्सिता गेहनेट करते हैं उन्हें मुरीद कहते हैं ठीक है सूफी जिन अस्त्रों में निवास करते हैं उन्हें खान का है या मठ कहा जाता है सूफीयों के धरम संग वा सारा इसलामी सिद्धान्तों के समर्तल वे सारा इसलामी सिद्धान्तों से बंदे नहीं में विभाजित की अगया है बारत में चिष्टी तथा सोरेवरदी सिलसिले की जड़े काफ़ी गहरी थी ग्यारा सो 92 इश्वी में मुहम्मग गौरी के साथ ख्वाजा मुहिनुद्दीन चिष्टी भारत आया उन्होंने यहां चिष्टी परंपरा की सुरुआत की चिस्ती परंपरा की कुछ अन्नमत पूंसंत थे नजामुद्दीन ओलिया, बाबा फरीद वक्तियार काकी एवं सेख्स बुरहानुद्दीन गरीव बाबा फरीद वक्तियार काकी किसिस थे वावी बाबा फरीद की रचनाय थी गुरु गरंथ साहिब मैं सामिल है बाबा फरीद की रचनाय गुरु गरंथ साहिब मैं सामिल है याद रखिए बाबा फरीद बाबा फरीद दो मत्फूंसिस थे बाबा फरीद के एक नजामुद्दीन ओलिया, दूसरा था अलाउद्दीन सावे हजरत निजामुद्दीन औरिया ने अपने जीवन काल में दिल्ली के साथ सुल्तानों का सासन देखा जिसने हजरत निजामुद्दीन औरिया ने इनके प्रमुक्सिस थे सेख सलीन चिस्ती, अमीर खुसरो और अमीर हसन देह लवी सेख वुरहनुद्दीन गरीब ने 1340 में दच्छेन भारत के चेत्रों में चिस्ती संपदाय की शुरुआत की और दोलतावाद को मुक्केंद बनाया सूपियों के सुहरावर्दी धरमसंग या सिलसला की स्थापना सेख सहाबुद्दीन उमर सुहरावर्दी ने की किन्तु 1262 में इसके सोद्रल संचालन का सेख वदरुद्दीन जकारिया को है इनुने सेख वधरुद्दीन जकारिया को है इन्णोंने सेख एव्ध मुल्तान को मुक्क केंद बनाया सहरावर्दी धरम संके अनफिर मुक्संद थे जलालुद्दीन तबरीजी सेयद सुर्ख जोस भूरहान आदी सहरावर्दी सिलसले में ने राज को सुईकार किया था संरक्षन को ठीक सेक अबदुल्ला सतारी ने सतारी सिलसले की स्थापना की इसका मुक्ष थान था कैन विहाद कादिरी धरम संग या सिलसलाजी स्थापना सेयद अबुल कादिर अल जिलानी ने बगदाद में की भारत में से सिलागे पर वरतक थे मुहम्मद गौस इस सिले की अनुवाई गाने वजाने की विरूदी थे एक लोग सिया मत की विरूदी थे राजकुमार दारा साय जहा का सिष्टपुत कादिरी सिलसला के मुल्ला साय का सिस्था नक्सवंदी धरम संग या सिलसला की इस्थापना ख्वाजा वबेदुल्ला ने की थी भारत में खवाजा वकी विल्ला है ने की थी भारत में इसके 55 सारका से वकी विल्ला है कि सिस अकबर किसं-कालेन सेख ... ऐहमत सरहंडी को जा था सिर्दोसी सुहराबर्दी स्थाला की एक साख़ा थी जिसका कारछेत बिहार में था सिसले को सेख सर्फुद्दीन याया ने लोग प्रिय बनाया याया ख्वाजा नेजामुद्दीन किसिस थे चलिए तो इस सूफी थे अब बात करते हैं भक्ति आंदोलन के बार किसे भक्ति आंदोलन छटी सताब्ति में भक्ति आंदोलन की सुरुआत तमिल शित्रों से हुई जो करनाटक महराष्ट में फैल गई भक्ति आंदोलन का विकास बारे अलवार वैश्णों संतों और 63 नाज सेब संतों ने किया सेब संत अपपार ने पल्ला और राजा महंद बर्वन को सेब धरम सुईकार करवाया भक्ति कभी संतों को संत कहा जाता था और उनके दो समूज थे फिथम समूज वैश्णो संत जो महराष्ट में लोग पिये हुए बेभगवान बेठोबा की भक्त थे बेठोबा पंध के संत और उनके अनुवाई वरकरी या तीर्थे या तरी पंध कहलाते थे क्योंकि हर वर्ष पंडर पूर की तीर थे यात्रा पर जाते थे दूसरा संभू था पंजाब ये वर्म्राजिस्थान में हिंदी भासी छेत्रों में सक्रिय था इसकी निर्गुण भक्ती हर विसेश्था से परिभगवान की भक्ती में आस्ता थी भक्ति आंदोलन को दच्छिन भारत से उत्तर भारत में रामानन्द की द्वारा लाए गया बंगाल में किष्ण भक्ति की फैरंभिक फिती बादिकों में बिद्याफती ठाकुर और चंडी दास थे रामनन्द की सिक्छा से दो संपदाय दायों का फर्दु भाव हुआ सगोण जो पोनर जैनों में विश्वास करते थे और नर्गोण जो भगवान के निराकार रोग को पूछता था सगोण संपदाय के सबसे फिसिद्य व्याक्याताओं में थे तुलसी दास, नाभाचार, नाभादास जैसे रामभक्त, निमार्क, वल्लभाचार, चैतन, सुवदास, और मीरवाई, किसने भागत थे निर्गोण संपदाय में के सबसे फिसिद्य पिति निदी थे कबीर, जिन्हें भावी उत्तब भारतिय पंतों का अध्यात में गुरुमान गया है संकराचार के अध्यत तरसन के विरोध में दच्छन में व्यष्णों संतों द्वारा चार मतों की स्थापना की गई इन चार मतों को देख लेते हैं दच्छन में व्यष्णों संतों द्वारा इस्थापना चार मत स्री संपता है यह रामा नो चार द्वारा की गई थी स्कीता विसेश्ट द्वेतबाद ब्रह्मा संपता है मादवाचार द्वेतबाद रुद्य संपता है विष्ण स्वामी सुध्ध द्वेतबाद सनकादी संपता है नमारका चार द्वेतबाद द्वेतबाद यह सभी चार मत थे अब बात करते हैं हम लोग भक्ती अंदुल भक्ती संतों के अंदुलन के संत तो सबसे पहले बात करते हैं रामा नुज्जा चार ग्यारवी सदी में इनों ने राम को अपना राद बाना इनका जनम 1017 इसीवी में मदराज के निकट फेरुंबर नाम हकिस्थान पर रामा नुज्ज ने बेदान्द में फिसीक्षण अपने गुरू कांची पुर्म के यादाव फिकास से प्राप्त किया था फिर आये रामानंद रामानंद का जनम 12199 में प्रियाग में हुआ इनकी सिक्षा प्रियाग तथा वराणसी में हुई इन्हों ने अपना संपदा अमराम सीता की अराधना को समाज के समक्ष रखा इनके प्रमुक्त सिक्ष थे रहधास कबीर धन्ना सेना पीपा अब बात करते हैं कबीर के बारे में कबीर कबीर का जनम हुआ 1425 CCB में एक बिद्वा बिरहमडी के गर्व से हुआ था कबीर को जनम लोक लज्जास के भैसे उसने नौजासिसू को वराणसी में लहर तारा के पास एक तलाब के समी छोड़ दिया जुलाहा नेरू तथा उसकी फत्नी नीमा इस नौजासिसू को अपने घर ले आए इस वालक का नाम कभीर रखा इन्होंने राम रहीम हजरत अल्ला आदी को एक ही सुर के अनेक रूम माना इन्होंने जाती फिता धारमिक करमकान बाहे आडंबर मूर्ती पुजा जब तब आउतारवाद आदी की का घोर बिरूत करते हुए एक सुरवाद में आस्था व्यक्त की एवं निराकार व्यम्मा की उपासना को मात दिया निर्गुण भक्ती द्वारा निर्गुण भक्ती धारा से जुड़े कभीर ऐसे पित्थम भक्ते थे जिन्हों संथ होने के बाद भी फूनता ग्रहस्त जीवन का नर्वाह किया इनके अनुआई कभीर पंती कहलाए कभीर के उब देश सबत सिक्षों के आदिगरंत में संग्रेट है अब बात करते हैं लोग गुरू नानक की बारे में गुरू नानक का जनम हुए चौदे सो उनत्तर में आविभाजित पंजाब के तलवंडी नामाकिस्थान पर हुए था जो अब ननकाना साहे की नाम से विख्या थे इनकी माता का नाम था त्रपता देवी और पिता का नाम था कालूरां बटाला के मूल राज खत्री की बार हुए उन्होंने देश का पांच बार चक्क लगाया जिसे ओदा सीरा कहा जाता है उन्हों कीरतनों के माध्यम से उब्दिश दिये अपने जीवन के अद्दिव चड़ों में उन्होंने रावी नदी के किनारे करतारपूर में अपना डेहरा मट इस्थापित किया अप अपनी पुत्री की जगए पुत्रों की जगए अपने सिस्थ भाई लहना अंगत की को अपना उत्तरादीकारी निप्टिया इनकी मित्य हुई गुरु नानक की 1549 में करतारपूर में नानक ने सित धर्म की इस्थापना की थी नानक सोफी संत बाबा फरीज सिप्रभावित थे अब इनके बाद आते हैं चेतन स्वामी चेतन स्वामी का जनम होगा 1486 में लदिया बंगाल में के मयापूर गाउं में होगा था इनके पिता का नाम था जगनात मिसरा चेतन स्वामी के माता का नाम था सची देवी फार्ट साला में चेतन को निमाई पंडित कहा जाता थ इन्होंने गोसाई संकी स्थापना की साथी संकीरतन विथा को जनम दिया इनके दार्षनिक सिधान्तों को अचित अंचित भेदा भाव भेदा भेद भाव की नम से जनन जाता है स्तन्यासी बनने के बाद बंगाल छोड़कर पूरी उड़ी सामे चले गए जहाँ उन्होंने दो दसक्त भगवान जगनात की उपासना की आप बात करते हैं स्री बदवलवाचार स्री मदवलवाचार स्री मदवलवाचार का जनम 1489 में 1489 में चमपारन वराणसी में हुआ इनके पिता का नाम लचमडवट था मदवलवाचार का कि पिता का नाम लचमडवट मातक करनेम था यल मगू इनका विवा महलचमी के साथ हुआ इनके दो पोत्ते गोपीनात गोपीनात का जनम हुआ 1511 विठलात इसका हुआ 1516 में इनके गंगा यमना के समीब अरेल नामक स्थान पर अपना निवास स्थान बनाया बलवाचार ने भक्ती साधना पर विसेश जोड दिया इनके भक्ती को मोख्च का साधन बताया इसके भक्ती मालग को पुष्टी मालग कहते पिर आये गो स्थान बलवाी दिया इनके अपने थे मोख्च के कि रचना किसने की वो स्वामी तुल सिदा इंडिका जनब कहा हुआ था बांदा जली की राजा को गाउं में पंद्राइसो चंग्मन में फिर धन्ना धन्ना का जनब 1415 में होगा यह एक जाट परीवार में होगा राजपूता ने उसे बना रहा आकर रामानंद किस्से सबन ग था ठीक फिर बात करते हैं हम लोग रैदास रैदास जाती से चमार थे इस रामानंद के बाहरे सिस्सों में से इक थे इनके पिता का नाम रहू माता का नाम घुर बीनिया था यह जूता बना कर जीवो पारजन करते थे मीरा बाई ने इन्हें अपना गुरु माना इन्हों एक बात करते हैं हम लोग ने रैदासी संपदाय की इस्तापना की अब हैं दादू दयान एक कभीर के नुए थे इनका जनब चोग पंद्रह शुचंगन में हुआ पहम दावाद में इनका संबंध धूनिया जाती से था साभर में आकर इन्होंने अपना ब्रह्मा संपदाय कि इस था अपना की अक्पर ने धार्मित चर्चा के लिए एक बार फतेव पूर सिक्री बुलाया था यह नों निफक नमक अंदूलन की शुरुआत की थी ठीक है अब बात करते हैं लो मुगल समराज की बार है मुगल समराज मुगल बंस का संस्ताफ़क बावर था याद रखिए मुगल समराज का संस्ताफ़क को था बावर बावर उत्तर परवलती मुगल सासक तुरुक एवं सुन्नी मुसल्मान थी बावर ने मुगल बंस की स्थापना के साथ पद वादसाही की स्थापना की जिसके तहित वादसाय कहा जाता था चलिए तो बावर का कारकाल देखते हैं बावर आया 1526 से 30 तर बावर का जनम 24 परवड़ी 1483 में हुआ बावर के पित्तर का नाम था उमर सेख मीरिजा ये फरगना नामक छोटे राज के सासक थे बावर फरगना की गद्धी पर 8 जून 1494 में बैठा बावर ने 1507 में इस भी में बादसाय की उपादी धारन की जिसे आप किसी तैमूर सासक ने धारन नहीं की थी अब तर बात करते ह पिचार बुथ हुमायू, कामरान, असकरी, हिंदान, बावर ने भारत पर पांच बार आकमर किया था बावर भारत के विरोत किया गया फित्मा अवियान था 1519 में यूसोप जाई-जाती के विरोत इस अवियान में बावर ने वाजोर और भेरा को अपना दिकार में कर लिय बावर को भारत पर आकमर करने का नेवंतर पंजाब के सासर दोलत खा लोदी इवर मेवार के सासर राणा सागा ने लिया पानी पत के पिथम यूद के बावर में बावर ने पहली बार तोग लमा यूद नीती तोग खाने का फियू किया उस्ताद अली मुस्तपा बावर के दो के शिद्वे निसान्य वाज्थे जिसने पानीपत्ध की पित्वम्योद्य में भाग लिया था ठीक चलिए तो हम बात करते हैं वो बावर द्वारा लड़े गए योद्धों के बारे में बावर द्वारा लड़े गए प्रमुख्य उद्धों की बात करते हैं जब बरस देख लेने हैं कम हुए वो पक्ष देख लेते हैं कौन को सामिल आ और पईडाम क्या रहा है वो भी देख लेती तो फहला है मारा पानीपत का पित्थम यूद यह हुआ है 21 अपरेल 1526 में इब्राहिम लोदी एवं बावर के वीच हुआ है इसमें बावर विजय ही रहा फिर है खानवा का यूद तो यह 17 मार्च 1527 को हुआ है राणा सागा एव बावर के वीच वीच हुआ है इसमें पईडाम मेरे बावर विजय ही रहा फिर हुआ चैनेरी का यूद तो यह 29 जनवरी 1528 को हुआ है इसमें सामें मैंदनी राय और बावर और बावर इसमें भी विजय हुआ फिर हुआ घांगरा का यूद जह मैं 1529 को आप गानों एवं बाबर के बीच हुआ, बाबर इसमें भी बिजय रहा, याद रखिए, क्रम लगाने के लिए आ जाता है कई बार प्रिष्छाओं में, तो याद रखिए, पहले फानी पत का हुआ, 26 में, 1526, खानबा का हुआ, 1527, चदेरी का हुआ, 1528, धागरा का हुआ, 1529, बाबर को अपनी उधारता के लिए कलंदर की उपादी दी गई, खानबा योद में पिजय के बाद बाबर ने गाजी की उपादी धारन की थी, बात करते हैं, 30 जनबरी 1528 को जहेद दे देने के कारण राडा सागा की मित्ती हो गई, करीब 48 वर्स की आयू में, 26 दिसंबर 1530 को आगरा में, बाबर की मित्ती हो गई, प्यारम में बाबर की सब को आगरा के आराम बाग में दपनाया गया, बाद में काबुल में उसके द्वारा चुने गए इस्थान पर दपनाया गया, बाबर ने अपनी हाथ कता बाबर नामा की रचना की, जिसका अनुबाद बाद में फारसी में अब्दुल रहीम खान खा सूफी ख्वाजा उबे दौला अहरार का अनुजाई था वावर का उत्तरादीकारी हुआ हुमायू अब बात करते हैं हुमायू के बारे में तो हुमायू का करकल लाए 1530 से 1556 नसरुद्दीन हुमायू 29 दिसंबर 1530 को आगरा में 23 वाजस की अवस्ता में सिंगासन पर बैठा गद्दी पर बैठने से फैले हुमायू बदक्सा का सूविदार था अपने पिता के निदेश के अनुसार हुमायू ने अपने राज का बटबार अपने भायों में कर दिया था इसने कामरान को काबुल और कंधार मीर्जा और असकरी को संभल मीर्जा हिंदाल को अलवार एब मेवार की जावे दी अपने चचिरेवाई सुलेवान मीर्जा हुमायू ने बदक्सान के देश दिया 1533 सिस्वी में हुमायू ने दीन पनाय नामक नए नगर की स्थापना की चोसा का यूद 25 जून 1549 में सेर खां एबम हुमायू के बीच हुआ इस यूद में सेर खां का बिजय हुआ इस यूद के बास सेर खां ने से साय की पदवी गहण कर ली बिल्गाराम या कन्योच का यूद 17 में 1540 को हुआ से खां एबम हुमायू के बीच हुआ इस यूद में भी हुमायू पराजित हुआ सेर खां ने आसानी से आगरा और दिल्ली पर कपजा कर लिया कि आगे बात करते हैं लोग विल्गाम विल्गाम यूद के बाद हुमायू सिंध चला गया जहां उसने 15 वरसों तक गुमकड़ों जैसा निर्वास्चित जीवन विदित किया निर्वासन के समय हुमायू ने हिंदाल के अध्यात में गुरू फारसवासी सिया मीरी बाबा दोस्त ओर्ट मीर अली अकवर जामी की पुत्त हमीदा बानो बेगम से 29 अगस्त 1541 को निकाहा कर लिया कलांतर में हमीदा से ही अकवर जैसे महान समराठ का जनम हुआ 1555 में हुमायू ने पंजाब के सूरी सासक सिकंदर को पराज़त कर पुनाह दिल्ली पर बैठा हुमायू द्वारा लड़े के चार प्रमुक यद्धों का योद्धों का क्रम बताएं तो देवरा 1531 में 14549 वि दीन पनाय भवन में इस ते पुस्त कालाई की सेणियों से गिरने के कारण हुमायू की वित्ती हो गई हुमायू की रचना थी हुमायू नामा की रचना गुल बदन बेगम ने की थी हुमायू जी उतिस में विश्वास करता था इसलिए इसने सप्ताय के सातों दिन सात संतला सौर समराज का सल्श्टापक अवगण बंसी सेरशाय सूरी था था बस सेक चौधेय स॥ 312 में बजबाडै अहुस्यापुर में हुआ इस के बच्षपन प्राम के जमिदार थे फरीद ने एक सेर को तलवार के एक ही बार उसे मार दिया था उसकी इस बहादुरी से पिसन नोकर विहार के अफगान सासक सुल्टान मुहमद वहार खालोहानी ने उसे सेर खां की उपादी तिनान की सेर साह विल्गा मियुत 1540 इस भी के बाद दिली की गद्धी पर बैठा सेर साह की मित्थी कलेंजर के घेरे को जीतने के क्रब में 22 माई 1545 को हो गई मित्ती पिवाद वन उक्का नामक नामक अगनेस्त यास्त चला रहा था इसी की कारण हो गई थी कलिंजर का सासक कीरत सीम था सेसाय का मकवरा कहा है सासाराम में चील के बीच उचे टीले पर निर्मित किया गया है रोहितागड किला किला एक कुहना दिल्ली नामक मस्चित का निर्माण सेसाय की द्वार कराए गया सेसाय का उत्तरा दिकारी उसका फुद इसलाम साय हुगा सेसाय ने भूमी की माप के लिए 32 अंक वाली सिकंद्री गच एवं सन की डंडी का पिदान की सेसाय ने 178 ग्रेंड चांदी का रुपया एवं 380 ग्रेंड दामे के दाम चलवाये सेसाय ने रोहतास गड की दुरुप एवं कन्नोच की स्थान पर सेर सूर नामक नगर बसाया सेसाय के सब़ए पैदाबार का लगवग एक बटे तीन भाग सरकाल लगान की रूम में बसूल करती थी आंगे दिखते हैं काबूलियत एवं पट्टा पिथा की सुर्वा सेसाय सूरी ने की थी सेसाय पंद्रह सेटाली बुद को पठना के नाम से पुनहा इस्तापित किया सेसाय को ग्रेंड टेक रोड की मरम्मत करवाई सेसाय ने मलिक मुहंबर जैसी सेसाय के संकालीन थे दांग पिथा का पिचलन से साय द्वारा किया गया था अब बात करते हैं अकबर की बारे में तो अकबर का काल काल राए 1542 से 1605 तरह समराट अकबर का जनम 15 ओक्टूवर 1542 को हमीदा बानू बेगम के करव से अमरकोट के राड़ा वीरमाद साल के महल में हुआ अकबर का राज्यव से 14 फरवरी 1556 इसमी को पंजाब के कालानौन नामकिस्तान पर हुआ अकबर का सिक्षक था अब्दूल लतीफ इरानी वह जलालुद्दीन मुहम्मद अकबर चाद साही गाधी की उपादी से राज्य सिंगासन पर बैठा था अकबर बैरम खान 1556 से 1560 इसमी तक अकबर का सन रख्चक रहा अगर बात कर लेते हैं अकबर द्वारा जीते गए प सबसे पहले देखने फिदेश फिर सासक वर्स फिर मुगल सेनापती मालवा यहां का सासक था वाज बहादुर फंद्रह सो एकसर्ट में हुआ जीता और मुगल सेनापती थी सेनापती था आदम खा और पीर मुहमद फिर आया चुनार तो अभगान नो का सासन था यहां 1562 मे हैं पूण बादीन नारायन और यहां सेब्गापती थी यहां की सासर 1564 में यहां से जीतात बुगल सेनापती थी की सब्काशन मैं अधीनता इसको सव्यवार्य नेक् panuch регi निन सर्फुद्दीन मुगल सेनापती था मेवार गोदैसिंग और राणा पिताब थे यहां किसाथ से 1568 में स्वयम अकवन नहीं जीता था और 1576 में मांसिंग एवन आसब खाने राणा पिताब को रहा है फिर रण थम्बोर सूरज सूरज जन्व सूरज नहाडा 1569 में वो भगवान दास एवन अकवद की बीच ठीक ठीक अब कलिंजर इन राम चंदन था यहां किसाथ से 1579 में इसे जीता मजनुखा काक साह मोगल सेनापती थे मारवाड राव चंदन सेन थे यहां किसाथ से 1570 में से जीता अब बात करते हैं जेसल भी है तो यहां किसाथ सकता है रावल रावल हरी राय 1570 में इसे जीता इसने स्वेक्षा से अधीनता सुईकार की ठीक है फिर होगा वीका नेर कल्यान मल था यहां किसाथ साथ 1570 में इसने भी स्वेक्षा से अधीनता सुईकारी गुजरात मुजफर खा थेड़ था 1571 में इसे खाने आजम समराट अकवार ने जीता था विहार बंगाल तो यहां किसाथ सकता दाउद खा 1574 मुनीम खा खान खाना ने इसे जीता काबूल हकीम इल जा यहां किसाथ सकता 1561 में इसे जीता मांसीं इबंक हबान कष्मीर युसुप यकŁख खाएं भगवानद्स इबंकासिम simply उड़िशा निशार खाता यहां किसाशा 1572 में मांसीं न्ची जीता सिंद जानी बेल था यहां का सासक 1593 में अब्दुर रहीम खान खाना ने इसे जीता वलुचिस्तान पन्नी अफगान 1595 में मीर मासूम ने इसे जीता कंधार मुझफर हुसेन 1595 में साहे वेग ने इसे जीता अब दच्चिन भारत के देख लिए दें राज्यों को तो दच्चिन भारत की बात के ने तो खान देश अली खान था यहां का सासक 1599 में मुराद अब्दुर रहीम खान खाना अब्दुर फजल अकवर ने इसे जीता अध्मद नगर वहादुर साहे चांद वेवी था यहां का सासा 16 सो में इसे जीता असीरगड मीर वहादुर था यहां का सासा 1601 में अकवर यह अकवर का अंतेम अभियान था ठीक है असीरगड का अब बात करते हैं पानीपत की दूसरी लड़ाई पानीपत की दूसरी लड़ाई 15 नवम और 1556 को अकवर और हैमू के बीच हुई तो याद रखिए पानीपत की दुतिये लड़ाई किस किस के बीच हुई 1556 में हुई पहले तो याद रखिए फिर अकवर और हैमू के बीच मक्का की तीर थ्यात्रा के दौरन पाटन नामाकिस्थान पर मुबारक खान नामा पीवक ने वेरम खान की हत्या कर दी मई 1562 इसीवी में अकबर ने हरम दल को अपने को पूंगता मुक्त कर दिया हल्दी घाटी का योद की बात करें तो 18 जून 1576 को मेवार के साथ महराना पित इस उद्ध में अकबर विजय हुआ इस उद्ध में मुगल सेना कनेतत मान सिंग सिंग एवं आसब खाने किया अकबर का सेनापती था मान सिंग थे महराना महराना पिताब की मित्तियों संतावन बस क्यों है उन्हीं चनवरी 1597 वह हो गई गुजरात विजय के दोरान अकबर सरफिथम पुर्दगालियों से मिला और यहीं उसने सरफिथम समुद्ध को देखा दीवा दीन ए ए इलाही धरम का फिधान प्रोहित अकबर था दीन ए इलाही धरम सुईकार करने वाला पित्थम एवं अंतिम हिंदू सा सकता बीरवल अकबर ने जैन धरम के जैनाचार हरी विजय सूरी को जगद गुरू की उफादी इत्दानी की थी राजस फुराप्ती की जपती पढ़ाली अकबर के सासन काल में पिछली थी अकबर के दीवान थे राजा टोडल मलने 1580 में 10 साल बंदोवस्त लागू की अकबर के दरवार का फिस्द संगीतकार था तानसेन अकबर के दरवार के फिस्द चितकार थे अब्दूस समध दसवंत और वसावन अकबर के दरवार के चितकार थे अकबर के सासनकाल के प्रमुक्र गायक थे तानसेन बाज बहादूर बाबा रामदास और बीजी बीजो बाबरे अकबर के सासन प्लाडली की प्रमुक्र बिज़े इस्ता थी बंसब दारी पिता अकबर के समकाली फिसिद सूखी संद सेल सेख सलीम चिस्ती थे अकबर की मित्यू 16 अक्टूबर 1605 में हुई इससे आकरा की निकट सिकंद्रा में दपनाये गया अब बात कर लेते हैं अकबर के कुछ महत्मूर कारें की बारे में तो ये कारें और वर्स जब हुए हैं दास पिताकंत तो याद रखिए 1562 में अकबर को हरम दल से मुक्ती 1562 में तीर थे आत्रा कर समाप 1563 जजिया कर समाप 1564 फटेपुर सिक्री की स्थापना एवं राजधानी का आगरा से फटेपुर सिक्री इस्थानांतर 1571 एबादत खाने की स्थापना 1575 एबादत खाने में सभी धर्मों के लोगों की इनमती 1568 में याद रखी एबादत खाने में सभी धर्मों की लोगों के प्रिभेश केनमती का हुई 1578 मजहर की घोष्णा 1589 दीन एलाही की स्थावना 1582 इलाही संबत की सुरुवात 1583 लाजधानी लाहर इस्थाने इस्थानांतित 1585 आंगे देखते हैं इस्थापत के छित में अकवर की मत्पून कृतियां थी दिल्ली में हुमाईू का मकवरा आगरा का लाल किला फतेपुर सिक्री में साही महल दीवाने कास पंच महल बुलंद दरवाजा जोदावाई का मकवर महल इबादत खाना एलाबात का किला और लाह अबूल फजल टोडर मल भगवान तस तानसेन मानसीं अब्दुर्रहीम खानखाना मुलाद उप्याजा हकीम हुकाम ये नौरतन थे अब बात करते हैं आगे अबूल फजल का बड़ा भाई फैजी अकबर के दरवार में राजकवी के पत पर असीन था अबूल फजल ने अकबर नामा गरंद की रचना की वह दीन एलाही धरम का मुक पुरुहित था बीरबल के बच्पन का नाम महेश दास था याद रखे बी समराथ तांसेन का जनम ग्वालियर मेर हुआ इनकी पिरमुक्तियां थी मिया की तोड़ी मिया का मलहार मिया का सारंग कंठा भरन वाडी विलास की उपादी अकबर ने तांसेन को दी थी अकबर ने भगवान दास को अमीर उम्रा की उपादी दी थी ठीक है वहां के देखते यूसुप जायू की बिद्रोह को दबाने की दौरान बीरवल की हत्या हुई थी सोला सो दो में सलीम चहांगीर को सलीम भी बोला जाता है सलीम के निर्देश पर दच्छड से आगरा की ओर आ रहे अबुल फजल को रास्ते में बीर सिंग मुंदिला नामक सरदार ने हत्या कर दी मोगल समराट अकवर ने अनुबाद विभाग की स्थापना की थी नकीब खांग अब्दुलकादिर बदाव यूनी सेख सुल्तान ने रामायड एवं महाभारत का फारसी एनुबाद किया महाभारत का नाम रजम नामा योधनों की पुस्तक रखा 75 पंच्टंत की भार्षी भासा मैनुवाद अबूल फजल ने अनुबर ए सदात नाम सिक मौलाना हुसेंद फेज ने यार ए दानिस नाम से हाजी इब्राहिम सरहदी ने अथरव वेद का मौला साय मौमद ने राचतरंगनी का अब्दुल रहीम खान खाना ने तोजो के वाबरी का तथा फेजी ने लिलावती का फार्षी में अनुबाद किया फेजी ने नल दम दमयंती सूर्दास द्वारान लिकित कथा का फार्षी में अनुबाद कर उसका नाम सहेली रखा ठीक है आँगे बात करते हैं हम लोग अकवर के काल को हिंदी साहित का सवर्ड काल कहा जाता है अकवर ने बीरवल को कभी फुरिये एमनर्स हरी को महापात की उपादी पिदान की थी बूलन दरबाजी का निर्वार अकवर ने गुजराद विजय के उपलक्ष में कराया था चार वाग बनाने की परंगपरा अकवर के समय से सुरू ही अकवर ने सीरी कलम की उपादी अब दुस समद को एवन जड़ी कलम की उपादी मुहमद हुसेन कस्मीरी को दी थी मुगलों की राज्की अवासा क्या थी याद रखिए फारसी याद रखिए मुगलों की राज्की अवासा थी फारसी आगे देखते हैं लोग अब जहांगीर को देखते हैं तो जहांगीर का कारकाल रहा है 1605 से 1627 तब अकवर का उत्तरादिकारी सलीम जहांगीर याद रखिए जहांगीर का एक नाम सलीम भी है जो 24 अक्टूबर 1625 को इस भी को नसरुद्दीन मुहमद जहांगीरी वालसाही गाजी की उपादी धारण कर गद्धी पर बैठा जहांगीर का जनम 30 अगस्त 1929 में हुआ अकवर ने अपने पुत्त का नाम सलीम सूपी संत सेख सलीम चिस्ती के नाम पर रखा था जहांगीर को न्याय की जन्जीर के लिए याद किया जाता है यह जन्जीर सौने की बनी थी जो आगरे के किले के साहे बुर्ज एबं यावना तट परिस्तित पत्थर के खबे में ल मौत बिंद खाको है जहांगीर के बड़े सबसे बड़े फुत्त खुस्रों ने 1606 इसवी में अपने पिता की बिरोद बिद्रो कर दिया जहांगीर खुस्रों और जहांगीर की सेना के भी योद्ध जलंदर की निकट धहरावल नामक इस्थार प्रवा खुस्रों को युद्ध कंड़ में डाल दिया गया 5 खुस्रों की सहायता देने के कारण है जहांगी ने शक्खों के फांच आजुन देव को कि अहमत नगर के वजीर मलिक अंबर के विरोई सफलता से कुसोकर जहांगीर ने खुर्रम को साह जहां की उपादी बिदानी साह जहां को खुर्रम भी बुला जाता है 1622 में कंदार मुखलों के हस्त निकल गया साह अभास ने इस पर अधिकार कर लिया नूर जहां इरांग निवासी मेज्या ग्यास बेक की पुत्री नूर जहां का वास्तमिक नाप मेहरून निशा 1594 में इस भी में नूर जहां का विवार अली कुली बेक से संपल हुआ जहांगीर ने एक सेर मारने के कारण अली कुली बेक को सेर अफगान की उपादी पदान की 1605 इसमी में सेर अफगान की मित्तिव के बाद महरू निसा ने अकवर की बिद्वा सलीमा बेगम की सेवा में नियुक्त हुई सरफितम जहांगीर ने नावरोज तिवार के अउसर पर महरू निसा को देखा और उसके सौंदर पर मोगद होकर जहांगीर ने मई 1611 में उसके साथ विवाय कर लिए विवाय के पश्चाद जहांगीर ने उसे नूर महर या नूर जहां की उपवादी पदान की नूर जहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी की जहांगीर ने ग्यास बेग को साही दीबान बनाया एवं इत्माद उद्दौला की उपादी दी लाडली बेगम सेर अफगान मेहरून निसा की पुत्री थी जिसकी साधी जहांगीर के पुत्र सहर यार के साथ हुई नूर जहां की मां अस्मत बेगम ने गुलाब से इत्त निकालने की विदीख हो जी थी महावत खां ने जेलम नदी के तरपर 1626 में जहांगीर नूर जहां और उसके भाई आसब खां को बंदी बना लिया था जहांगीर के पाच पुत्र थे खुसरो फरवेज खुर्रम सहर यार और जहांदार थे 28 अक्टूबर और 1627 इस भी में भीमवार नामकिसान पर जहांगीर की मित्ती हो गई उसे सहादरा लाहूर में रावी नदी के किनारे दपनाए गये मुगल चित्कला अपने चर्मोतकर्स पर जहांगीर के सासनकाल में पहुची थी मुगल चित्कला जहांगीर के सासनकाल में अपने चर्मोतकर्स पर पहुची थी याद रखे जहांगी के दर्वगार के प्रमुक्षित्कार्ते आगा राजा अभूलहसन मुहम्मद नासिर मुहम्मद मुराद उस्ताद मनसूर विसंदास मनोहर एवं गोबरधन और फारू जहांगीर ने आगा राजा की नितत्त में आगरा में चित्र साला की स्थापना की थी उस्ताद मनसूर इवं अवूलहसल को जहांगीर ने क्रमसा नादिर अल उस नादिर नादिरु जिमा की बादी विदान की जहांगीर ने अपनी यात्मध्था में लिखाए कोई भी चि इत्ती द्वारा बनाए गया हूं मैं देखते ही तुरंद बता सकता हूं कि यह किस चितकार की कृति है यदि किसी चहरे पर आख किसी एक चितकार ने की बहुत किसी और ने बनाई तो भी या जान लेता हूँ कि आख किसने और बहुत किसने बनाई आंगे देखते हैं जहां की विसमाई को चितकाल का सडकाल कहा जाता है इत्माद उद्दौला का मकवरा 1626 इसवी में नूर जहां बेगम ने बनमाये था मुगल कालीन बास्तुकला के अंतगर निर्मित ये पित्थ में ऐसी इमारत थी यो पून रूप से बेदाग सफेद संगमल्मल से निर्मित थी तो याद रखे इत्माद उद्दौला का मकवरा 1626 में नूर जहां बेगम ने बनवाये था सरफितम इसी इमारत में पित्थ दौरा नामक जडाओ काम की अगये था असोप के कौसंबी इस्तमले बरतमार में प्रियाग पर समोद्दी की गुप्त की प्रियाग पिसस्ती तखा जहांगीर का लेग उठ्खीन है इस पर जहांगीर के मकबा का निर्मार नूर जहां ने करवाये जहांगीर के सासनकाल में कैप्टन होकिंस सर्ट टॉमस रोग विलियम फ्रेंच एडवर्ड टेरी जैसे इरोपिय याद्थ त्वियाद रखिए जहांगीर के सासनकाल में कैप्टन होकिंस सर्ट टॉमस रोग विलियम फ्रेंच एडवर्ड टेरी आये थे इरोपिय याद्थ वियाद थे अब बात करते हैं लोग साय जहां साय जहां तो इसका टैम काल है 1627 से 1627 इसका कारकाल करता है 1627 जहांगीर के बाद सिंगासन पर साय जहां बैटा जोदपुर के सासक मोटा राजा ओदै सिंग की फुत्री जगत गोसाई के गरफ से पांच जनवरी 1592 में में खुर्रम साय जहां का जनव लाहोर में हुआ 1612 में खुर्रम का विवार खासप खागी पुत्री अरजू मंद बानो बेगम से हुआ जैसे साय जहां ने मलिका ए जमानी की उपादी पिदार किया साज जून 1631 में पिसव पीड़ा के कालन उसकी मित्ती हो गई चार फरवी 1628 इस भी को साय जहां आगरे में अबुल मुझब पर सहब दीन मुहम्मद साहे किरन एसानी की उपादी प्राप्त कर सिंगासन पर बेटा आसप खाने साय जहां ने आसप खाग वजीर पद पर महावत खाग को खान खाना की उपादी पिदान की इसने नूर जहां को दो लाक रुपे पित्ती बरस की पैंसन देकर लाहोर जाने दिया जहां 1645 इसमी में उसकी मित्ती हो गई अपनी बेगा मुझब ताज महल की याद में साहे जहां ने ताज महल का निर्माड आगरे में उसकी कब्र के उपर करवाया ताज महल का निर्माड करने वाला मुख इस्थापत कलाकार था उस्ताद एहमद लाहोरी याद रखिए ताज महल का निर्माड करने वाला मुख इस्थापत कलाकार कुन था उस्ताद एहमद लाहोरी मायूर सिंगासन का निर्वान साइजाहा ने करवाया था इसका मुख कलाकाल था बे बादल खाम आंगे बात करते हैं साइजाहा के सासनकाल को इस्थापत कला का स्वनकाल कहा जाता है साइजाहा द्वारा बनवाई गी हिमारत ने थी दिल्ली का लालकला दिवाने आम, दिवाने खास, दिल्ली का जामा मस्जिद, आगरा मोती मस्जिद, ताजवाय, एस अभी साय जहाने मनवाए थे साय जहाने 1638 में अपनी राधधानी को आगरा से, दिल्ली लाने के लिए यूमना नदी के दाहने तटफर, साय जहानावाद की नियू डाली, आगरे की जामा मस्जिद का निर्वार, साय जहान की पुत्री, जहान आरा ने करवाया साय जहान के दरवार के फिर्मुक चितकार थी मुहमत फकीर और मीर हासिम, साय जहाने संगी तग लाल खांको गुड समंदर की उपादी थी, साय जहान के पुत्र दारा सिखो सरवादिक बिद्वन था, इसने भगबत गीता, योगो विस्ट उपनिसद इम रामायर कानुव खार्शी में करवाया, इसने सरे अकवर महान रहस्न नाम से उपनिस्दों का अनुवाद कराया, धारा सिको कादीरी सिलसले की मुल्ला साहे, बदक्सी कसिस से था, साहे जाहा ने दिल्ली में एक कॉलिज का निमार कराया, दारूर्ल यका नाम कॉलिज की मरमद भी कराया, सेप्टमबर 1667 इस भी में साहे जाहा के गंबी रूप से बीमार पढ़ने, मित्तिव का अपभार फैलने के कारण, उसके पुत्रों के बीच उत्रादिकारी का योद ये द टार माज, उसनमा सूजल मएं सूजा बंगाल, मुराद-गुज्याळथ, औरंगजेच धक्र में था, 15 एफरल 1608 में धार्मिट का योद के बीच, दारा और औरंगजेच की बीच दर्ममट का योद हुआ, इस eyebrow में धारा की पराजर हुई, शामूर गडब का य यह उगया 29 माई 1608 इस वी में दारा एवं ओरंग जेब की विचुगा इस युद्ध में भी दारा की हार हुई उत्र अधिकारी कांते में उद्धुगा देवराई की घाटी में 1669 इस वी में इस युद्ध में दारा की पराजित होने पर उसे इसलाम धरम की आउभिलना करने के एक अपराज में 30 अगस्त 1669 को हत्या कर दी साह बुलंद एकवाल की रूम में दारा से को जाना जाता है आठ जून 1608 को औरंग जेन्वे साह जाह को बंदी बना दिया आगरे के क्ले में अपने कैदी जीवन के आठवे वर्स 22 मई 1666 टीचुई को चोहत्तर वर्स की अवस्ता में साह जाह कुमित्ती होगी अब आता है औरंग जेब औरंग जेब की बारे में बात करने तो औरंग जेब 1689 से 707 तक रहा औरंग जेब का जनम 24 अक्टूबर 1618 को दोहाद गुजरात नामकिस्तान पर हुआ औरंग जेब के बच्पन का अधिकान समय नूर जहां के पास बीता 18 मई 1837 इस भी को फारस के राजगानारे की दिल रास बानो बेगम के साथ औरंग जेब का निकाय हुआ आगरा पर कब जाकर जल्दबाजी में औरंग जेब ने अपना राजजब से अबूल मुजब्फर मुहदीन मुजब्फर औरंग जेब बहादुर आलमगीर की उपादी से 31 जुलाई 1609 को करवाया दिवराई की उद्ध में सफल होने के बाद 15 मई 1669 को औरंग जेब ने दिली में पिरवेश किया साहा जाए कि साहां जहां के सांदार महल में 5 जून 1669 को दूसरी बाज़ राजजब से कराया औरंग जेब के गुरु थे मीर मुहमद हचकीम औरंग जेब सुन्नी धर्म को मानता था उसे जिन्दा पीर कह जाता था जैसिंग एवं सिभाजी की बीच पुरंदर की संदी 22 जून 1665 को संपन भी मई 1666 को आगरे के कले के दीवान आम में औरंग जेब की समक्ष सिभाजी उपस्ते तुए यहाँ सिभाजी को कैद कर जैपुर भावन में रखा लिए ठीव है इसलाम धर्म इसलाम नहीं सुईकार करने के कारण शिक्षों के नोवे गुरु गुरु तेज तेग बहादुर की हत्या औरंग जेब ने 1675 में दिल्ली में करवा दिया औरंग जेब ने 1689 में जजियाकर को पुनाह लागू किया औरंग जेब ने वीवी का मकबरान निर्वार्ण 1689 में औरंग अबाद महराश्ट में बनवाय था ठीए 1686 में बीजापूर 1667 में गोलकुन्दा गुजिर औरंग जेब ने मुगल समराज में बिलाई है मदन्ना एबं अकन्ना नामक ब्रह्मणों का संबन्द गोलकुन्दा के साथ तक अबूल हसन से था औरंग जेब के समय हुए जाट विद्रोय का नेतित गोकुला एबं राजाराम ने किया 1670 की तिलपत की लड़ाई में जाट परास्त हुए गोकुल की मौत के गात उतार दिया गया इसके बाप चूद जाटों ने 1685 में राजाराम की नेतित में उन्हां फिद्दोर किया इन जाटों ने सिकंद्रा में इस्तित अकवर के मकवरे को भी लूटा भरतपुर राजबंस की नियो औरंग जेव की सासनकाल में जाट नेता इव राजाराम की भतिजा चूरामन ने डाली औरंग जेव की समय में हिंदू मनसबदारों की संक्या लगबग 337 थी जो अन्द मोगल समराटों की तुल्ला में अधिक थी औरंग जेव की कफुद अकवर ने दुर्गादास की वहका में आकर अपने पिताप के खिलाब बिद्धो कर दिया औरंग जेव ने कुरान को अपने सासन का आधार बनाए इसके सिक्के पर कलमा खुदबाना नवरोज का तेवहर मनाना भांग की खेती करना गाना बजाना जहरो का दरसन तुलादान का पिता आधी पर पिती बंद लगा दिया इस पिताप में समराट कुन के जनम दिन पर सोने चांदी अन बस्तू में तौलने की पिताथी तुलादान को यह अकबार के जवाने में प्यारम उका था तुलादान इन सबी पर औरंग जेव ने पिती बंद लगा दिया ओरंग जेब ने दरबार में संगीत परपावंदी लगा थी सरकारी संगीतों संगीतग्ष को आउकास दिया। भातिए संगी सास्थी संगीत पर फालसी में सबसे अधिकुष्टक हैं ओरंग जेब की सासिनकाल में लिखी गई। औरंगजेव स्वयम बीड़ा बजाने में दक्ष था, औरंगजेव ने 1665 टीष्विं में हिंदू मंदिरों को तोड़ने कादिश दिया, इसके सासन काल में तोड़े गए मंद्रों में सौमनात का मंदिर, वनारस का विस्सुनात मंदिर, बीर सिंग देव द्वारा, जहांगीर काल में मत्वरावें निर्मित केसो राहे मंदिर थे औरंग जब की मित्तियों 20 फरवरी 1770 को होगी इससे एक खुल्दा बाद जो अब रोजा कहलाता है में दपनाएंगे, औरंग जब की समय सौमों की संक्या 20 थी औरंग जब दारूल हर्व कफीरों का देश को दावल इसलाम, इसलाम का देश में परिवर्दित करने हैं वो अपना महत्कूंलक्ष मानता था है, औरंग जब की सासन काल में मुगल सहना में सरवादेख हिंदू सहन पदी थी, यहां देखिए ठीक, अब बात करते हैं मुगल सासन विवस्तागी मुगल सासन विवस्ता, तो मंत्री फरष्द को विजारत कहा जाता है विजारत कहा जाता है 22 के सासन काल में वजीर पद काफी महत्पूर था समराट के बाद सासन के कारियों को संचालन करने वाले सबसे महत्पूर लिकाली थे वकील जिसके कर्तपों को अकबर ने दीवान मीर वक्सी सद्द मीर समन में बीवाजित कर दिया था औरंग जेब के समय असद खान ने सरवाधी 31 वरसों तक दीवान के पत पर कार किया मीरवक्सी द्वारा सरकत नाम के पत पर हक्त ताक्चर के बादी सैना को हर महीने वेतन मिल पाता था जब कभी सद्र नहाय विवाग के फिर्मों के का करता था तो उसे काजी कहा जाता है लगान हीन भूमी का नेचन सद्र करता था मदद इहमास समराट के घल्ली विवागों का पिदान मीर समांत कहला था भी अब मुगल काल की प्रम कारी वह उनके कार देख लिते हैं तो यह पद हैं और यह कार हैं सूवदार प्रांतों में सांती इस्थापित करना प्रांतों में कारकारणी का प्रृधान ओधा दीवान फ्रांटिया राजस का प्रांदीवान सीधे साही दीवान की हनती जवाब Sm एट प्रांदी weeds थैंद में सूंछ धाँ जिले का प्रौज आमिल प्र्या अमल गुजार पह अम Gabal ऐ का तुर। कि तैंसे ऐसे काम थे अब बात करते हैं हम लोग सूचना एवं गुप्त चर विभाग का पिधान होता था दरोगा इंटांग चोकी कहलाता था सरीयत के पिती खूल कार करने वालों को रोकना आम जनता के दुष्ट चरीता से बचाने का कार मोहत सिव नामक अधिकारी करता था पिसासन की दिष्टी से मुगल समुराज्य का बटबारा सूगों में सूगों का सरकार में सरकार का परगना या महल में महाल में महाल का जिला में या दस्तूर में और दस्तूर का ग्राम में बटे थे इसासन की सबसे छोटी इकाई थी ग्राम जिसे मावदा या दी ही कहते थे मावदा के अंतरकत छोटी-छोटी वस्तियों को नांगला कहा जाता था साह जहां के सासनकाल में सरकार एवं परगना के मत चकला नाम की एक नई इकाई इस्ताफिक की गई थी अब बात करते हैं भूमी करके बिभाजन के पर मोगल समराज की समस्त भूमी तीन भागों में विभाजी थी एक थी खालसा भूमी ने ने फिर थी जागिर भूमी तो इस तनक्वाय के बदली दी जाने वाली भूमी थी सैयूर गल या मदद एमास ये अन्दान में दी गई लगान भूमी थी इसे मिल्क भी कहा जाता थी सेर साय द्वारा बूराजे सेतु अपनाई गई जाने वाली पदती थी राई कौपयों अकबर ने भी किया ठीक है अकबर के द्वारा करोड़ी नामक अधिकारी की नियुक्ती 1573 में की गई इसे अपने छित में करोड़ दाम बसूल करना होता थी 1580 में अकबर ने 10 साला नामकी एक करप डाली पराम की इसे विवस्था को टोडर्मल बंदोवस्थे भी कहा जाता है इसे विवस्था के इंदगत भूमी को चार भागों में भी वाजित किया गया था बात करते हैं पोलज इसमें नेमित रूप से खेती होती थी बस में दो बार ठीक फिर हैं परती इस भूमी पर एक या दो वर्स के अंतराल पर खेती की जाती थी चाचर इस पर तीन से चार वर्स के इंतराल पर खेती की जाती थी बंजर यह खेती योग भूमी नहीं थी इस पर लगान नहीं वसूला जाता था ठीक पूलज परती चाचर भंजर फिर बात करते हैं आगे देखते हैं 1770-1771 इसी में टोडल मल ने खाल सा भूमी पर भूर राजस की नवीन पिडाली जप्ती प्रारम की इसमें करनेदारन की दो सेडिया थी एक तो तक्सीस दूसरी थी तहसीर औरंग जीन में अपने सासनकाल में नस्क पिडाली को अपनाया और भूर राजस की रासि को उपच का आधा कर दिया मुगल काल के कर्सक तीन बर भूमी बहाजित थे खुदकास्त एक थान उसी गाओं की भूमी पर खेटि करते थे जहां के वे नवासी थे फाही कास्त एक दूसरे गाओं जाकर किसी करते थे मोजारियन ये खुद कास्त किर्स्तों से किर्स्त्रेकों से भूमी किराय पर लेकर किर्सी करते थी मुगल काल में रुपए की सरवादिक ढलाई ओरंग जेप के समय हुई आना सिक्का का फिचलन साह जाहने करवाया शहांगीर ने अपने समय में सिक्कों पर अपनी आगती बनवाई साथ ही उस पर अपना नूर एवम नूर जहा का नामंकित करवाया किसने जहांगीर ने सबसे बड़ा सिक्का संसाओ सब सोना का था स्वैड का सबसे विचलिफ सिक्का एलाही था मुगल कालीन अर्थवस्ता का आदार चांदी थी का रुपया था देने कलेंदन के लिए तामे के दाम का प्योग होता था एक रुपया में 40 दाम होते थे मुगल सेना के बात करने तो मुगल सेना चार भागों में बखते थी पैदल सेना घुड सवार सेना तोख खाना सेना और हाती सेना मुगल कालीन सेन विवस्ता कूणता मनसबदारी पिथा परादा रहे थी इसे अकबन ने तारम किया था आगी देखते हैं 10 से 500 तक मनसबदार प्राप्त करने वाले मनसबदार 500 से 2500 तक मनसबद प्राप्त करने वाले उम्रा और 2500 से अधिग से उपर मनसब प्राप्त करने वालों को अमीर ए आजम कहलाते थी जाती से विक्ति के बेतन, पितिष्ठा कर ज्यान होता था जहांगी ने सवार्पत में दो असपा सिंह असपा की विष्सतागी सरपत्ह महावत खा को दिया गया यादर कि जहांगीर ने सवारपद में दोस्पा सिंग अस्पा की विवस्था की थी मुगल काली लगान बसूल करने की विवस्थाओं की बात करें तुगला वक्सी इसमें फसल का खुछबाग रफसरकार द्वारा ले लिया जाता था नसक इसमें खड़ी फसल की आधार पर लगान कानुमान लगा कर फसल कटने पर उसे ले लिया जाता था यह बेवस्था बंगाल में थी जबती इसमें कोई इसमें बोई गई फसल की आधार पर लगान का निश्चित किया जाता था, जो नगत दिया जाता था, अब बात करते हैं मराठों का उतकर्स, ठेक, मुगल को देख चुके, मुगल का लगो, अब बात करते हैं हम लोग, मराठा, मराठों का उतकर्स, मराठा समराज का संस्ताफक सिवाजी थे सिवाजी का जनम 6 अपरेल 1627 में सिबनेर दुरोग जुननार के समीपुगा सिवाजी की पिता का नाम था साहेंजी भोसले उनिकी माता का नाम था जीजावाई साहेंजी भोसले की दूसरी पत्नी का नाम था तुकावाई मुहिती सिवाजी के गुरु थे कौन्ड देव अध्यात्मक्षेत में सिवाजी के आचारण पर गुरु रामदाश का का काफी प्रभाव था सिवाजी सिवाजी का विवाज साई वाई निम्माल कर से 1640 में हुए सिवाजी ने सिवाजी को पुना पुना की जागिर विदान कर स्वेम भीजा पर रियासत में नौकरी कर लिए अपने से नभियान के अंदर के 1646 में सिवाजी ने सरफितम भीजा पर के तोरन नामक पाड़ी के लिए पदिकार किया 1656 में सिवाजी ने रायगर को अपनी राध्धानी बनाए बीजा के उक्रेश सुल्दान ने अपने योग सेनापती अपजल खा को सेप्टमबर 1665 में सिवाजी को पराजित करने के लिए विजा सिवाजी ने अपजल खा की अत्या कर दी सिवाजी सूरत को 1664 में एवं 1689 में लूटा पुरंदर की संधी की बात करें तो 1665 में महराजा जैसिंग एवं सिवाजी के मद्द संपन हुई थी याद रखिए पुरंदर की संधी कब हुई 1665 में किसके बीच हुई जैसिंग एवं सिवाजी के मद्द 1672 इसिवी में सिवाजी ने पन हाला दुरुक को बीजापर उससे चीना यहीं बात कर लेते हैं हम लोग महराज के पिर्मुक संतों को भी देख लेते हैं घ्यान देव या ज्याने सुथ ये 1271 से 1296 में महराज तुमें भक्ति आंदोलन के जनक होंते ज्यान देव या ज्याने सुथ मराठी भासा और साहित के संस्था पर भगवत गीता पर भावार्थ दीवी का नामक पियर टी का लिखी इनों जिसे सामन रूप से ज्याने सुरी के नाम से जाना जाता है फिर आते हैं नाम देव ये 1270 से 1350 जिनके अराध्य देव पांडरपुर्ण के बिठोवा एवन बिठल विष्णु के रूम में बिठोवा ये बिठल की उपासना को वरकरी वरकरी संपदाय के नाम से जाना जाता है जिसकी स्थामना नाम देव ने की थी पर बात करते हैं एक नात तो ये 1530 से 1530 नियार में इन्होंने रामाइड पर भावार्थ रामाइड नामक टीका लेका फिर आये तो कारां ये 1580 से 1650 इन्होंने बक्ती परक कभीताएं लिखी जने अभंग कहा गया जाता है ये अभंग भक्ती परक काब के जोधिकुन थे फिर आये रामदा महराष्ट के अंतिमहान संत कभी थे रामदास दस बोद उनकी रचनाओं और देशों का संकलन है किसकी रामदास की आले बात करते हैं लोग पांच जून 1634 सिवाजी ने रायगड में वराणसी कासी के पिती पिसिद्ध बिद्वान स्री गंगावट द्वारा ले अपना राजिव से कराया मोलोप से गंगावट महराष्ट का एक सम्मानित विरामड था जो लंबे समय से वराणसी में रह रहा था सिवाजी को औरंग जेव ने मई 1666 में जैपुर भावर में केद कर लिया जहां से वे 16 अगस्त 1666 को भाग ने किले मात्त 23 बरस की आईउ में 3 अप्रेल 1666 को सिवाजी की मित्ती हो गई आगे बात करते हैं सिवाजी के मंत्री मंडल को अष्ट पिधान कहा जाता है अष्ट पिधान में पेश्वा का पत सरवादिक महत्पूर संभान का होता था अष्ट पिधान की बात करते हैं पेश्वा पिधान मंत्री राजी का पिसासन इवं अर्थ विवस्ता की देखरिक करता था फिर है सरी ए नौवत इसेनापती था सेनवित पिधान राजकिये पत्रों को पढ़कर उसकी भासा सेली को देखता था सुमंत सेन विदेशी वंद्री था पंडेत राओ धार में कायों के लिए तिथी का निर्दारिन करता था नियाय देश्म नियाय विवाग का प्यधान था है सिवाजी ने दर्वार में मराठी को भासा की रूम में प्योग किया सिवाजी की सेन तीन मत्पों भाबों में विफक्त थी पागा सेन नेमित गोड़सवा से निखती सिलहक दार ये आश्टाइश गोड़सवा थी पैदल ये पैदल सेन थी सिवाजी की करवेवस्ता मलिक अंबर की करवेवस्ता पर आजार थी सिवाजी ने रस्ती द्वार माप की विवस्ता के स्थान पर काठी एवन मानक छड़ी के प्यों को फ्यारम किया सिवाजी के समय कुल उपच का 33 भाग राजस के रूम में वसुला जाता था जो बढ़कर 40 हो गया था सिवाजी ने किले की सुरक्चा के लिए नियुकत अधिकारियों की बात करने तो हवलदार ये था किले की आंतरे की विवस्ता की देखरात करता था सरे नोवत एक किले की सेना करने तो करता था समने एक लेकी याद विवस्ता पत्वेवार और भंडार की देखरे करता था आंगे बात करते हैं चौथ एवं सर्देश मुखी नामक कर्व से सिवाजी के द्वारा लगाएगा है चौथ याद रखिये चौथ था जो किसी एक छित को बरवाद ना करने के बदले दी जाने वाली रखम को कहा जाता था और सर्देश मुखी इसके हक का दावा करके सिवाजी स्वाजी को सिवाजी के उत्राधिकारी हुआ संभाजी था संभाजी ने उच्जेट के हिंदी एवं संस्कृत के प्रिकांड बिद्वान कभी कलस को अपना सलाह का निव्टिया मार्च 1689 मुगन सेनपती मखर रभ खाने संग मेसुर में छिपे हुए संभाजी एवं कभी कलस को गरफत संभाजी के बाद 1689 में राजाराम को नए चत्पती के रूम में राच्चव से किया गया राजाम राम ने अपनी दूसरी राध्दानी सतारों को बनाया राजाराम मोगलों से संगर्थ करता हुए सत्रह सोईस्वी में मारा गया राजाराम की मित्व विवाद उसकी विद्वापतनी तारावाई अपने चारवसीय पुद्ध सिभाजी दुद्धिय का राजीव से करवाकर मराठा समराज की वाफ्तवेक सरलक्षे का वर गया 1707 इसमी में ओरंगजेव की मित्व विवाद सम्माजी के पुद्ध साहु जी जो ओरंगजेव के कज्जे में थे भोपाल के निकट के मोगल सिविर से वापस महराष्ट आ गया साहु जी और तारावाई के भी 1707 में खेडा का योधगा जिसमें साहू बजय हुआ तो याद रखे, खेडा का योगा कम हुआ, 1707 इसमी में, साहू जी और तारावाइ की वहीं, इसमें साहू जी बजय हुए, साहू ने 22 जनवरी 1708 इसमी कुर 17 में अपना राज्यम से करवाय, साहू के नेतबत में, नवीन मराठा, समराजबा के पेस्वा के साथ ही बंसा नुगत हो गया था 1713 साहु ने वाला जी विस्वनात को पेस्वा बनाया इसकी मित्तियों 1720 में हुई इसके बाद पेस्वा बाजीरा और पिथम हुए पेस्वा बाजीरा और पिथम ने मुगल समराज की कमजोर हो रही इस्तिती का फायदा उठाने के लिए साहु को साहित करके ते हुए कहा कि आओ हम इस पुराने व्यक्ष के खोकले तने फिहार करें साखाएं तो स्तरम गिर जाई हमारे प्रेतनों से मराठा पता का किष्णा नदी से अटक तक पहराने लगी उत्तर में साहु ने कहा निश्चे रूप से ही आप इसे हमाले की फार गाड़ देंगे उनी संदे आप योग फिता की योग खुद थे हैं अब बात करते हैं पाल खेडा का योग यह हुए है साथ मार्च सत्राइस 28 में बाजी रॉपितम यौव निज्चाम मुल्क के बेच जिसमें निजाम की हार हुई निजाम के साथ मुंशी सिब गाउन की संदी किसके साथ हुई निजाम के दिल्ली पर आक्मर करने वाला पित्थम पेस्वा था वाजी राव पित्थम जिसमें 29 मार्च 1737 को दिल्ली पर दावा गोल लिया उस समय बुगल बात साहित मौम्मद साहित दिल्ली छोड़ने के लिए तियार हो गया वाजी राव पित्थम मस्तानी नावक महला से संबंध होने के कालन चर्चित रहा है वाजी राव किस तर्थम अब बात कर लेते हैं हम लोग यहां अंग्रेजों और मराठों कि संगर्ष के अंतरगत होने वाली संदियों की सूरत की संदी 1775 में पूरंदर की संदी 1776 छह्सित्र बड़ घाओ की संदी 1789 सालावाई की संदी 1761 बसीन की संधी 70008 देव घाओ की संदी अठाले सोतीन सूर्जी अरज्वन में की संदी 1803 राजा पूर घात की संदी 16 ग्वालियर की संदी नागपुर की 168 ग्वालियर की संदी 1817 पुना की संदी 1817 मन सौर की संदी 1818 तो याद रखिए सूरत की 75 में सूरत की संदी पुरंदर की संदी 1776 बड़ गाओं की संदी 1789 सालावाई की संदी 1782 वसीन की संदी 1802 देव गाओं की संदी 1813 शूर्जी अरजुन गाओं की संदी 1813 राजापुर की घाट की संदी 1814 नागपुर की संदी 1811 वालियन की संदी 1817ी पुना की संदी 1817 मंद सौन की संदी करने हैं अब देखते यांगे बात करते हैं लोगिता इसत्रै सो चालीराउप पित्हम की मित्ती वह गई देसराще पितम की मित्ती के बाद बाला जी बाजीराव 1740 में पेशवा बने 1750 में संगोला संदी संगोला के संदी के बाद पेशवा के आथ में साधे सारे अधिकाद सुरक्षित हो नाना साहब के नाम से भी जाना जाता है जलकी की संदी हैदराबाद की निजाम और बाला जी बाजिराओ के मद्धूई थी यादों कि जल्की की संदी हैदराबाद की निजाम और बाला जी बाजिराओ के मद्धूई बाला जी बाजिराओ के समय में पानी पत का तिती यह होगी 14 जनवरी 1761 को हुआ इसमें मराठो का हार हुई, इस हार को नहीं सहे पाने की कारे, वाला जी की मित्तिव 1761 में हो गई, माधाव नारायन पित्थम 1761 में पिस्वा बना, इसमें मराठो की खोई हुई पितिष्ठा को पुना प्राप्त करने के प्तरियास किया, माधाव राव ने इश्ट इंडिया कंपनी की पैंसन पर रहरे मुगल बादसा है, साह आलंदूतिया को पुनाहा दिल्ली की गद्धी पर बैठा है, मुगल बादसा है अब मराठो का पैंसन भागी बन गया, पेशवा नारायन राव की हत्या, उसके चाचा रगुनात लाव के द्वारा कर दी गई, पेशवा माधाव राव नारायन दुख्ती है, कि अलपाईव के खर मराठा राज की देखवे वारै भाई नाम्स, वारै भाई सभा नाम की वारै सदस्तों की एक परिशत करती थी, इस परिशत की दूमा थोन सदस्ते, महाधी जी सिंदिया और नाना फंडन वीज, अंतिम पेशवा रागुबा को पुत वाजी राव दु कि यह सहाइक संदी स्विकार करने वाला पिथम मराठा सरकार था, सरदार था, पिथम आंगल मराठा यूद, 1750 से 82 तक चला, इसके बाद 1776 में पुरंदर की संदी हुई, इसके तैत कंपनी रागुनात राओ के समर्थर को वापस लिया, तो याद रखे, आंगल मराठा कि संदी हुई थी, फर्स्ट यूद के बाद, दुति ये आंगल मराठा यूद, 1830 से 1850, इसमें बहुत सले, नांगपुर में अंगरेजों को चुनोती थी, इसके पल सुरूप 7 दिसंबर, 1830, याद रखे, 1830 के, देवगाओं की संदी हुई, तो पिथम यूद के बाद, क 1830, इसमें बहुत सुरूप 8 में हुए, इसे उद्ध के बाद, महराठी सक्ति और पेश्वा की बंसा उद्ध को समप्त कर दिया गया, पेश्वा बाजी राउद दुतिये ने, कोरे गाओं एपन अश्टी के उद्ध में हानने के बाद, फर्वरी की 1818 में में मेलकम की सम्म आत्म समर्पड कर दिया, अंग्रेजियों ने फिस्वा की पत को समाप्त कर बाजी राउद दुतियों को कानपूर के निकट पेट्थूर में पैस्टन पर जीने के लिए भीर दिया गया, जहां अठारा सु संताउन, अठारा सु त्रेवन में इसकी मित्ति होगी, अठारा हेलो दोस्तों, पिछली हम लोग बात कर चुके हैं पिछली लेक्चरों में, लूसेंट सामान ग्यान के प्राचीन भारत के बारे में, और मद्यकालीन भारत के बारे में, इस लेक्चर में बात करते हैं हम लोग, आधुनिक भारत के बारे में, तो सबसे पहले देखते हैं, उत्तर कालीन मोगल समराट उत्तरादिकारियोद में गुरू गोविन सिंग ने बहादुर साह का साथ गिया बहादुर साह का पूरुन नाम है मुज़्जम बहादुर साह को साह ए बेखवर के उपनाम से पुकार जाता है साज जहांदार साहे अपने सासन में लाल कुमारी नाम लाल कुमारी नाम की वेस्या को हस्टिफ करने के आदेश दे रखा था मुगल कालीन इतिहास में सियर बंदू हुसेन, अली खां इबंअ अब्दुल्ला खां को सासन निर्माता के रूम में चान जाता है जहांदार साहे को लंपट भूर्ग भी कहा जाता है फरुक सियर को मुगल बंस का गहड़त कायर कहा जाता है किसे फरुक सियर को सुमर सुमदर यूगतियों के प्रिति अत्यदेक रुजान के कारण मुहम्मद साहे को रंगीला बात साहे कहा जाता है तो रानी सेने खैदर वेग ने 9 ओक्टोबर 1720 को सेयर बंदू हुसेन अली खाप की हत्या कर दी थी यही बात करने हैं कि हम लोग सिस्टन्त होने वाले राज एवं संस्थापकों के बारे में तो सबसे पहले बात करते हैं अवद अवद के संस्थापकता साधत खां है दराबाद चिन किलिच खां या निजाम उल्ड मुल्क आसप जाहें तरह रोहिल कंड तो यहां का साथा वीर दाउद इवं अली मुहम्मद खां बंगाल बंगाल का साथा मुर्सीद कुली खां करनाटक का साथा सदु धुल्ला तुल्ला भरत पूर चूरामन एवं वद बदन सिंग्काया कसा चाहें मोगल समराट मोहमद साहें ने साधत खां को बुरहार उल्क की उपादी दिती सहाधत खां का असली नाम था मीर मोहमद अमीर ठेक हैं इरान के समराट नादिर साहें ने 1749 इस भी में दिल्ली पर आख्मण किया याद रुखे इरान के फारस इरान के सासक समराट नादिर साय ने 1749 में दिल्ली पर आख्मण किया वो समय दिल्ली का सासकता मुहम्मद साह नादिर साह को इरान का नैपोलियन कहा जाता है नादिर साय लगवक सकतर करोड़ रुपे कुद की धन्रासी और साय जहां का बर्वाया हुगा तक्ते हाउस तथा कुई हिनून हीरा लेकर फारस बापत लोग हुए इराण तक्ते ताउस मयूर सिंगासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सासक कौन था मुहम्मद साय साय हालम दुथिये साय हालम दुथिये अंगली गुहर के सासंकाल में 1803 इसवी में अंग्रेजों ने दिल्ली पर कपज़ा कर लिया पानीपत का तितिये यूद 1761 में मराठा एवं अहमद साय अंग्दाली की सेड़ा के वी चुगा है इस यूद में मराठों की हार हुई थी गुलाम कादिर खाने 1806 में वो साय अलंदुतिये की हत्या कर दी बहादुर साय दुतिये जब पर अंति मोगल समराट था तैवार पूछा जो कुछ चुका है यह अंति मोगल समराट का कौन था तो याद रखे बहादुर साय जाट सेकेंडर जापर यहीं बात कर लेते हैं लोग उत्तर मोगल काल 1707 से 1712 जहांदार साय यह 1712 से 1713 फरुक फरुक सीयर एराय 1713 से 1719 मुहमद साय एराय 1719 से 1748 इसी एहमद साय एराय 1748 से 1754 आलम गीर सेकेंडर एराय 1754 से 1769 आलम साय आलम दुथिये 1769 से 1769 से 1769 से 186 अकबर दुथिये तो एराय 1866 से 1836 बहादुर साय जापर एराय 1836 से 1867 तक ठीवे 1867 की त्यांती में भाग लेने के कारण अंग्रेज़ों दौरा वहादुर साय जाफर को बंदी बनाकर रंगूर भिर दिया एहमद साय अबदाली का वास्तमिक नाम था एहमद खार इसने आठ बार भारत पात्मट किया अब बात करते हैं हम लोग भारत में यूरोप पिये ब्यापारी कंपनियों का आग्मन शत्तरे मई भारत के पश्मी तरफ काली कट बंदरगार पर पहुच कर भारत इव इरोप की बीच नए समुद्रीमाग की खोज़ की थी 1505 इस्विं में भारत में पुर्टगाल वाइसराय बनके आया तो याद रखिये 505 में फ्रांसिस्ऐ द अलगोडा मhरत में पुर्टगाल वाइसराय बनके आया है पंद्रहक्तो नो में अलग कान सोब दालों करक भारत में पूर्दगाल का और बॉल करक नेंं पंद्रहक्ती शुन में वीजापुर की इरुसोप आदिनसाईगो शिघवा कुछ जी था पुर्दगालियों ने अपनी पहली व्यापारे कोटी कोचीन में खोली थी ठीक 1596 में भारत आने वाला पिथम डश्च नागरिक था कार नेलिस देह हस्त मान दश्चों का भारत में अंतिम रूप से पत्र हुआ 1769 में अंग्रेज उन दश्चों के विद्धू हुए बेदरा युद्ध से हुआ थे इंगर 31 दिसंबर 31 दिसंबर 1620 को इंग्लेंड की राजी एलिजा ब्रत पिथम ने इस्ट इंडिया कंपनी को अधिकार पत्त फिदान किया प्यारब में इस्ट इंडिया कंपनी 1609 हिस्वी में जहांगीर के दर्वार में आया था 1615 हिस्वी में समराथ जेम्स पिथम ने सर्टॉमस रो को अपना राजदूर बनाकर मुगल समराथ जहांगीर के दर्वार में बेजा अंग्रेजों की पिथम व्यापारिक कोठी थी क्या सूरत में 1608 में पुली गई 1611 में दच्छिट पूर्म समुद्य तटपर शर्म पिथम अंग्रेजों ने मुस्लिक पत्नम में व्यापारिक कोठी कष्ट की स्थापना की 1660 में इंग्लेंड के समराथ चाल्स दुतिय का विवाय पुर्दगाल की राजकुमारी कैथरीन पिससे होने के कारण चाल्स को दहेज्म के रूम में बंबई परात हुए जैसे उन्होंने 10 पॉंड के वारसित ग्राइपर इस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया 1690 में इस भी में अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी ने तीन गाउं सुद्था दुति कालीगाट गोबंदपुर की जमीदा अरिवारा सुरुपे मुक्तान का त्थ्राप की और यहां पोर्ट पिलियम का निर्मार किया कालंतर में यही कलकत्ता नगर कहला है जिसकी सबसे पहले बात करते हैं पुर्टगाल इस्ट इंडिया कंपनी तो इसकी स्थापना हुई शोला सुदू में दैने से इस्ट इंडिया कंपनी इसकी स्थापना हुई शोला सुदू में दैने से इस्ट इंडिया कंपनी इसकी स्थापना हुई शोला सुदू में दैने से इ तिकत थीज में देखें भारत में फ्रांसीसी की पित्थम कोटी ठैंको के रूप की द्वारा सूरत में 178 में इस्थापित की नहीं याद रखना आपना की 1644 में पित्थम करनाटक यूद 1746 से 348 इस्वी में ओस्टेरिया के उत्तरादिकार यूद्ध सित्रभावित था 1789 इस्थ ब्रीत इस्थी वुए एला साफल की संदी के द्वारा ऑस्टेरिया का उत्तरादिकार योद्ध समप्त हो गया इस संदी के थैंड पित्थम करनाटक यूद्ध समप्त हो गया नहीं में तुसरा करनाटक यूद 1749-1775 में हुआ इस युद्ध में फ्रांसी सी गवर्नर रूपले की हार हुई उससे बापस बुला लिया गया उसी की जगें गोड हीू कुबारत में अगला फ्रांसी सी गवर्नर बनाये फॉंडू चेरी पांडी चेरी की संदी जनवर यह 1775 के साथ युद्ध वराम हुआ त पूर्णा था युद्ध के बाद कौन से संदी हुई है एला साफल और दूतिये करनाटक एंद्ध के बाद हुई और लिच्छिदी की संदी फिर यह करना थका तीती है तीसरा यह व्योंड़ता है 1756 से 63 में वीचु जो 1776 में शुरू हुए सब्त वरसी है यह उत्ध का यह गंग था फेरिस की संदी होने पर यह उदिसमात हुगा 1760 में अंग्रेजी सेनान सर आयरपूट की नेतत्य में वांडिवास की लड़ाई ने फ्रांसीसीयों को पुरी तरह हराया 1761 में अंग्रेजी ने फांडिचेरी को फ्रांसीसीयों से छीन लिया 1763 में हुई फेरिस की संदी के द्वारा अंग्रेजी ने चंद रगत को छोड़कर सेस अंड प्रदेश को लोटा दिया जो 1749 इस भी तक फ्रांसीसी कब्जे में थे यह पिदेश महारत की आज यदी तक फ्रांसीसी के कब्जे में रहे हैं अब बात करते हम लोग बंगाल पर अंग्रेजों का अधीपत मुगल समराज जिके अंतरगत आने वाले फ्रांसों में बंगाल सरवादिक संपन राजी था फिलासी का यूद 23 जून 1767 को अंग्रेजी सेनापदी रोवाइट कलाइड बंगाल के नवाब सिराजित दौला के बीच में फिलासी का यूद कब्गा 23 जून 1767 को अंग्रेजी सेनापदी रोवाइड कलाइड था फिलाइड के नवाब सिराजित दौला के बीच हुगा जिसमें नवाब अपने सेनापती मीर जाफर की धोका दहड़ी करने के वाद कारण पराजित हुगा अंग्रेजों ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब ब बंगाल का नवाब बनाया मीर कासिम ने अपनी राध्धानी मीर कासिम ने राध्धानी को मुरिशी दाबाद से मुंधेर मुगल मुगदलपुर में स्थाना अंदित किया वकसर का यूद 1764 इसी में अंग्रेजों तथा मीर कासिम अबद के नवाब सुजाद दौला और इसी हुद में अंग्रेजी सेनापती हेक्टर मुनरो था याद रखिए एक तरफ से अंग्रेजों लड़ रहे थे दूसरी तरफ ते मीर कासिम अबद के नवाब सुजाद दौला और मुगल समराथ साह आलम दोती है इसमें अंग्रेजों की जीत हुई हेक्टर मुनरो इसक सब्सक्राइब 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 तरेसट से सत्रहसो पैसट निजाम उन्दॉला ये सत्रहसो पैसट से सट्रहसो चैसर से इस भी तर फ्रुक्स के बाद आता है मुबारत उन्दॉला इस सत्रहसो सत्रहसो सट्रश सैसर सपच्पच्पच्पट नहीं बात कर लेते हैं वकसर की व्लंदॉ के बार फिर मीर कासन कीजगें मीर जाफर को नबाब बना दिया पाद जनवरी सत्रह सो पैसाट को मीर जापर की मित्थी वह तर बात करते हैं अक्रेजों के मैसूर संबन्द से कि सत्रह सुट्रीजी विए हैदर अली ने मैसूर का सासिक बना को और है दर अली की मित्थी 1782 इसमी में दुथीय आंग्रे में सूर्य उद्धिके द्वरान है एदर अली का उत्तराधी करी उसके पोत्र टीपू सिल्तान विए 1787 इसमी में टीपू ने अपनी राध्धानी श्री का सदस्रे बना याद रखिए कई आठ मुछाचे शुका जी स्री रंग पत्नम में स्वतनतता का अव्यवच लगवाया था इसने टीपू डूटी यही बाद कर लिए देवनों प्रमुक्ह योद्धों के बारें ओबर्स ओर गवन्न तो पिथां जो आंगल में सुर युग दुगाँ ये 1767 से 1759 तक दो तीये आंगल में शुर युग दुगाँ यू 1732 द्रेसो चोराची वरेंग घ्रिंग्स था जुगर्वेंडर जरेल इस सत्रा सुनवान में कारण 25 की समय 14 आंगल मैसूर यूद 17 सुनगिनार में लौर्ड पेले जली के अब बात कर लेते हैं मत्पूर संदियों के बारे में मत्पूर संदियां तो पित्तम आंगल मैसूर यूद के बाद मद्रास की संदिवी 1767 कोने पित्थम अंगल के बाद पतनम की सट्रे में 279 कुछ धिया और वसुर्युद्द के बाद मन्गलूर की संधी चल घर सजी 5 1792 में मद्रास की संदी 1799 मंगनूर की 1784 स्री रंग पत्नम की 1772 टीपू की मित्यु चत्तोर्ट आंगल मैसूर युग्दिके द्वरान 1799 में 1760 इसमें में वांडी वास का यूद्वा जिसमें अंग्रेजों ने सर आयर घूट कि लियतित में लाली के निद्वाली फ्रांसी सी सेन्द पराजित किया अब बात करते हुएए सिफ्ध की पारिवे बारे में सिख्धाय की सथापणा का सरी जोहिए को जाता है पिथम गुरु थे गुरु जन्म I इससे कि कहला है यह वहाद्व वासा है कि वावर एवायू के समकाली थे सन 1496 की कार्थिक पूर्वा को नानक को अत्यात अध्यात में को नरज जीवन का वहाद सुगा था गुरू नानक ने गुरू का लंगर नमक जिसोल सहभागी भुधन इस्तावित किया था गुरू नानक ने अनेक स्थानओं के अगना खर्व क्यों संगत अधरमशाला पंगत लंगर इस्तावित कि युछ एंगे बाt है तो river transplant में गुरू नानक संगीत और पंगत संगत और प करतारपुर में मित्ती हो गई गुरु नानक की फिर बात करते हैं गुरु अंगल तो इस पंदरा सो नतालिस से वाओन शिक्खों के दूसरे गुरु इनका करम एक नाम था लहना इन्होंने नानक द्वारा शुरू की गई लंगर विवस्था को इस्थाई बना दिया था गु मुखी लिफी कौना मुखी लिफी लिफी का मुण अंगल ने किया सिख्षों के तीसरे गुरु के अमर्दास dai फंदरह सो बांट से चौह तरिस भीता गुरु अमर्दास ने हिंदूओं से पित्थ होने वाले कई कार किये हिंदूओं से अलग विवाय पद्धिति लवन को पिछलिक्त किया, फिर हैं अकबर के गुरू, अमरदास ने गुविन्दे वाल जाकर भेट की पर गुरू पुत्री बीबी बहानी को कई गाउंदान दिये, अमरदास ने 22 गद्दियों इस्थापनागी पिते पर एक महंत की निक्ति की, बीबी के पती रामदास, सब पंद्र 24 से 84 सिखों के चोत्री गुरू हुए और रामदास, अकुबर में ने 22 बहानी को पांच भीगर भूमी दी गुरू रामदास, इसी भूमी पर अमरद सर्ण नामक जला से खुदवाया, और अमेस्था नगर की स्थापना थी, रामदास ने, गुरू रामदास ने अपने ती 15 सक्यासी से, 16 सो पाच तर सिखों के पाच वे गुरू थे गुरू अजुन, इन्होंने सिखों के धार में गुर्थ, आदी गुर्थ की रशना की और गुरू अरजुन ने, इसमें गुरू नानक की तीड़ा प्रातनाय एवं गीत संक्ले थे, गुरू अजुन ने अवरतस मंदर, जलासे के मंदर, हर मंदर साहिब का निर्मान कराया, राजकुमार की साहिथा कंड़ के काई, जहांगी इन्हें 1606 में गुरू अरजुन को मरवा दिया था, किसने याद रखिये, जहांगी इन्हें, सिखों के छटे गुरू वे हर गोविन से, 1606 से 165, इन्होंने सिखों को सेन संगठन का रूप दिया, तका अकाल तक्त या इस्तों के सिंगासन का निर्मार करवाया, ये दो तलवार बाद का गद्धी पर बैठते थे, दरवार में नगाडा बजाने की व्रस्ता थी, इन्होंने अम्रत सर की किलावन्दी की थी, किसने गुरू को बंद सिखों के साथवे गुरू की बाद करें, तो हरीर, हर राय, हर राय, 1645-1661 हुए, इन्होंने दारा सिखों को मिल्ले आने पर आसीवाद दिया, सिखों के आठवे गुरू हुए, हरीकिसन, 1661-64, इनकी मित्तिव चेचक से हुई थी, हरीकिसन की, दिल्ली जाकर गुरू पत क दिवारे में औरंग जिव को समझाना पड़ा था, सिखों के नौबे गुरू हुए, तेज बहादु, 1664-75 इसलाम सुईतार नहीं करने की कारण, औरंग जिव रहने बर्तमान सीज गंग में गुरू द्वारा की निकट मरवा दिया था, ठीक, सिखों के दस्वे एबम अंत गुरू गोविल सिंग अपने को सच्चा पादसाह कहा, इन्होंने सिखों के लिए पांच कार अनिवार की अर्था, ठीक सिखों के पार कच्छा और कड़ा रखने की अनुमती दी, सभी लोगों को अपने नाम के अंत में सिंग सब्द जोड़ने के लिए कहा, गुरू गोविल सिंग का निवास इस्थान आनन्द पूर साहिब था, यह उनकार इस्तिली पाउता थी, इनके दो पुत्तों ए फतय सिंग और जुरावर सिंग, सरहिंदे के मुगल भॉजदार वजीर खाने दीवार में चलवा दिया था, इनके दो पुत्त फतय सिंग गुरू गोविल सिंग ने खाल्शा पंत की स्थाफन की तो याद रखे हैं, गया सिंग के सथाफन में। और कहा कि गुरु वाडी सिक्क समधाय की गुरु का कार करेगी गुरु गोविन सिंग की हक्तिया 1788 में नादेड नामक इस्थान पर गुल खान नामक पठाने कर दीदी बंदा वहादु इसका नाम इसका जनम 1670 में पूर्श जिले की रजोली गाव में इसके वच्पन का ना सामधियों भारद्वास जास्थान बंदा कॉद्देश पंजाब में एक सिक्क राज इस्ताबित करना था इसके लिए नो नो एकड़ कुरादारी बनाया इसने बंदाबाद उन्हें इन्होंने गुरु नानक एवं गुरु गोविन सिंग के नाम के सिक्के से लवाए बंदा ने सरहिंदे के मुगल कोईदार वजी खांकी हत्या कर दी मुगल वास्तार थरुक सियर की आदिश्पन 1760 में बंदा सिंग को गुरु दास्पन नागल नावकिस्थान पर पकड़कर मौद के लहाट उतार दिया साहदरा कल्ब कतलगड़ी के नाम से विख्या थे जहां बंदा ने हजारों मुगल सेटकों की मौद की धार उतार रहाए बंदा की मित्ती के बाद सिक्र कई छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ गए 1747 में नवाब करपूर सिंग की पहल पर सभी सिक्र के टुकड़ियो लुवालिया के नित्त्य राख गये जिसके बाद 12 दलो में विवाज़त किया गया इसे मिसल का गया मिसल अर्भी वासा के सब्सक्राइब जिसका आरते है समान रडजी सिंग रडजी सिंग का जनम गुजरावाला में दो नममा सत्रोइस वस्टी इस भी तो हुगा सुकर श शुकर चकिया मेसल को प्रमुकिस्थान दिला दिया था श्यूद्ध रडजी सिंग लावर का सब्सक्राइब पच्छी सप्राइल 1889 में को चाल्स मैटकॉफ और महराजा रडजी सिंग की अमरत साथ की संदीवी रडजी सिंग राज चार हुआ में बटाता था पेशावर कस्मीर मुल्तान लाहोर महराज रडजी सिंग का विदिस मंत्री था ठकीर अजुद्ध दीन विवंबित मंत्री था दीनानाथ साथ जून 1849 में रडजी सिंग की मित्ती हो गए तिथम आंगले सिख्यों 1845 से 1846 के भी चुगा दुद्धी आंगले सिख्यों 1849 में होगा अंगले जो इन सिख्धों के भी संदिजों के बारे बात करें लाहोर की संदी इन नो माइच उन 1846 को ही वह बहरो याल की संदी इन 22 दिसम्द 1846 को ही इस संदी के तरह राजत दली सें संरक्ष्ण इस रुग अंगले जी सेना कि उत्तरवास पंजाब में मान लिया गया महारानी जिन्दा को राजा दलीव सींग से अलगकर 48 सजार रुपरी बार्शिक पेंसंदेकर सेख्पुरा भी दिया गया दूतिये आंगल सिख्यूद के दौरां पहली लड़ाई चीलिया चीलियान वाला की लड़ाई सिख्धनेता सेरसी और अंग्रेजी कमांड़ा गप के भी बंदुई लड़ी गई दूसरी लड़ाई गुजरात के चैनाव नदी के किनारे चाल्स नेपियर की नेतत्त में अंग्रेज्जों ने एक चीज फरवरी ने अठारा सो उननचास को इस वी को लड़ी इस हुद में सिख्धी बुरी तरे सिपराजित हुए लोड़ ड अब इसर्फ विश्दिधिरा को हिनूर कुमारानी वेक्टोरिया को भी दिए घिक चलिए तो अब हम लोग देखते हैं कंपणी के अधीन गवर्णर जनर वंगाल पी गवर्णर जनर लिखते हैं सबसे पहली सबसे पहली बात करते हैं रोवाइट क्लाइब 1767 से 1760 फिर पुना दुवारा बना 1765 से 1767 याद रखिए रोवाइट क्लाइब 1767 से 1760 तक रहे पहले दूसरी बाद 1765 से 1767 तक रहे इसने बंगाल में दोएट सासन की विवस्ता की जिसके तैस राजस वसूलें इवं सैनिक सरक्षण इवं विदेशी मामले कंपनी के अधीन थे जब कि सासन चलाने की जिम्मेदारी नवाप की थी नवाप के आउटों में होती थी तो याद रखिए दोएट सासन में होती तो कि द्वारा कंपनी के संरक्षण में ले लिया रोवाइट के लाइब ने बंगाल की समस्चित के लिए दो उप दीवान बंगाल के लिए मुहमद रजा खा और विहार के लिए रजा सिताव राय कुनिप किया अन्डे गवर्नर गुवरले लाम्त शत्रे सो त्रीसर सी उनत्र तक राजी कार्टियल ये सत्रे सो उनत्र सी बहत्तर बोरेंग एस्टंस शत्रे सो बहत्तर सी चोहत्तर तक ठीए तर बात करते हैं लोग कंपनी के दिन गवर्नर जनल की बात करें तो रेगुलेटिंग एक्ट सत्रा सो तहत्तर इस भी जनसार बंगाल की गवर्नर को अब अंगरेजी छेत्रों का गवर्नर जनल कहा जाने लगा जिसका कारकाल पाज बरसों का निरधायत किया गया मदरास इवं बंबाई के गवर्नर को इसके अधीन कर दिया गया इसके में जो गवर्नर अंगरेजी छेत्रों के गवर्नर जनल कहा जाने लगा इसकी तहर मदरास इवं बंबाई के गवर्नर जनल गवर्नर को कर दिया गया इस पेकार भारत में कंपनी के दिन इत्थम गवर्नर जनल बोरेंग हैस्टिंग 1774 से 85 में हुआ वर्रिंग हैस्टिंग 1750 में कंपनी के किलब के रूम में कलकत्त आया था और अपनी कार कुसलता के खारण कासिम वाजार का दियक्ष बंगाल का गवर्नर कंपनी का गवर्नर जनल बना फिर आया वर्रिंग हैस्टिंग बोर्रिंग हैस्टिंग के बारे में बात करें तो 1774 से 85 तक रहाएं 1785 तक इसने राच्किये कोसागार को मुर्सिदाबाद से अटाकर कलकत्ता लाया 1772 में इसने तित्यक जिले में एक फोजदारी तथा दीवान अदालतों की स्थापना की इसने 1781 में कलकत्ता मुसलिम सिक्षा के लिए के विकास के लिए पिथम मदर्सा इस्थापित किया इसी की समय 1772 में जोनाथम डंकन ने वनारस में संस्कित विद्याले की इस्थापना गी गीता के अंग्रेजी अरवाद विलियम विलिंग्स को हैस्टिंग्स ने ही आश्रे दिया था इसी के समय सर विलियम जॉन्स ने 1784 में दा एसीयाटिक सुसाइटी और बंगाल की इस्थापना की सर विलियम जॉन्स ने 1784 इस्थापना की इसने मुगल समराट को मिलने वाला 20 लाद रुपे की बाहत से पैंसन बंद करवा दी इसी के समय सत्रह स्थी सी में भारत पर पहला समाचारपत दा बंगाल गजट का पिकासन हुआ जैम्स अगश्टर्स हिक्की ने किया था इसने इसी के समय रेगुलेटिंग एक्ट के तहए 1774 में कलकत्ता में ये उच्छ नियालयकी स्थापना की गई जिसके अधिकार्चित कलकत्ता तक था कलकत्ते के वाहर का मुकत्मा सभी पूर्णा सुना जाता था जब दोनों पक्ष सहमत हों तो इसमें बंगाल ब्रह्मन सभा नंद कुमार पर जूंटा मुकत्मा लगाकर नियालयक ने सेफ़ासी की सजा सुनवार दी थी पिथम आंगल मराठा यूद 1785 से 82 तथा दुत्तिय आंगल मैसूर यूद 1780 से 1784 बोरेंग हेस्टन की समर में ही लड़े गए ठीक है पिथम आंगल मराठा यूद सालवाई की संदी 1782 यूद दुत्तिय आंगल मैसूर यूद मंगलोर की संदी 1784 की द्वारा स्वाप्त हुई इसी के काल में बोर्ड और रेमेनू की स्थाबना हुई फिर्ट्स इंडिया एक्ट 1784 की विरूद में इस्तिपा देकर जब बॉरेंग हेस्टन अक्षरवरी 1785 में इंग्लेट पहुंचा तो बरक द्वारा कि उसके उपर महावियोग चला लगाया गया फरन्तु 1795 में इसे आरोपों से मुक्त कर दिया गया फिर आता है सर जॉन मैट फरसंद 1785 से छासी इसे आर्स्थाई गवर्नर जनर्र निफ्ट किया गया था फिर आता है लौड सब्सक्राइब करने वाली अदालतों में जिसमें तीन बंगाल के लिए और ये विहार के लिए निफ्ट की कॉर्णबालिस 1793 इस भी में पिसिद्ध कॉर्णबालिस कोड का निर्वाण कराया जोग सक्तियों के पिठक करन पिठक की करन सिद्धान पर अलारी था पुलिस करमचारियों के बेतन में विद्धी के साथ ही ग्रामीर चित्रों में पुलिस आधार फिराप्त जमीदारों को इस अधिकार पर बंचित कर दिया गए कमचनी के करमचारियों के ब्यत्तिगत व्यापार पर इतीवंद लगा दिया गए इसने जिला पुलिस जिला में पुलिस थारा की श्थापना का एक दर एक दरोगा को इसका इंचाज बनाएगा भालतियों के लिए सेना में सुविदार जमादार प्रशासनिक सेवा में मुनसित सदर अमीन या डिप्टी कलेक्टर से उंचा पदम नहीं दिया जाता था कौन वालिस की समय में इसने 1793 में इस्थाई गंदोबस्त की पतिति लाग की जिसके तहर जमीदारों को भूराजर्स का लगवग 90 पितीसत कंपनी को लगवग 10 पितीसत अपने पास रखना था इस्थाई बंदोबस्त की यूजना जौन सौन ने बनाई थी इसे बंगाल बिहार उडिशा वनारस मद्रास की उत्री जिलों में लागू की गई थी इसमें जमीदार भूराजर्स की त जनक माला जाता है तेल याद रखिए नागरिक सेवा का जनक माला जाता है कौन वालिस में फिर आता है सर्जौन सौन 1793 से अंठाउन तर आहस्थ चेप की नीती वत्तौनाईस में सर्जौन सौन। फिर आता है लौर्ड वेलेजली साहाइक संधी की पद्धिती शुरूगी लौड वेलेजली ने भारत में साहाइक संधी का फियुक वेलेजली से पूर्ण से सी गवर्ननेट डूपले ने की जा था साहाइक संधी करने वाले राज्यों की बात करें तो हैदरावाद 1789 में मैसूर 1799 तंजोर ऑफ्टूवर 1799 अवद 801 केसवा दिसंबर 801 बरार और एवं पॉसलिंग दिसंबर 803 सिंधियाने 804 एवं अन्य साहाइक संधी करने वाले राज थे जोदपूर जैपूर मच्छडी बूंदी भरत्पूर इसी के समय टीवू सुद्दान चौथे आंगल मैसूर रियोद 1799 में मारा गया आंगल मैसूर रियोद 14 लौड वैली जली के समय ही हुगा था इसी ने कलकत्ता में नागरिफ सिवा में भलती की वीबुकों को सिक्षित करने के लिए होड बिलियम कॉल बैले जली के समय में ही हुई थी इसी ने की यह स्वर्म को बंगाल का सेर कहा करता था लौड कानवाले इस 1805 में दूसरा कारका सुरूबार परंक्तु सीख ही उसकी वित्तिव होगी अब बात करते हैं सर जौर्ज वालों 1805 से 1807 बैलोर में सिपाही विद्व इसके काल में ह बैलोर में सिपाही विद्व किसके काल में हुगा था सर जौर्ण वालों के फिरा है लौड मिंटो कि थम 1807 से 1803 इसके काल में रजी सिंग केवां अंग्रेजों की बीच 25 अपरेल 1809 कुर्ण अम्रत सर की संधी हुई इसी के सबाद चार्टर एक्टर 1813 पास हुए तो याद रगें रटवि Sound और अंग्रेजों की बीच अम्रत घसकी संदी हुई था है याद रखें अम्रति संधी संधी किसके करी हुई थी त postpon मिंटो एहां के कार्षा में हुई थी और इसके काल में एक कारवार हुआ चार्टर रेक्ट 1833 पारित हुआ अब बात करते हम लोग लॉड हेस्टिंग्स 1813 से 1823 इसी के समय आंगल नेपाल लियुद 1814 से 1626 में हुगा इसे नेपाल के अमर्सी थापा को आत्म समर्पड़ करना पड़ा मार्च 1816 इसी में अंग्रेजों और गौर्खों के बीच संगोली की संदी के द्वारा आंगल नेपाल लियुद का अंथ हुआ याद रखे संगोली की संदी थे अंग्रेजों और गौर्खों की बीच हुई थी लॉड है हेस्टेंग्स के समय इसके समय में पिंदारियों का दमन कर दिया गया पिंदारियों के फिर्मुक नेता में वासिल मोहमद चीतु और करीम खांति इसने मराठा की सक्ति को अंतिम रूप से नश्ट कर दिया बिची कि समय अठारा सुबाइज में टैनेंसी टैनेंसी एक या कास्थिपकारी अदीनियम लाझ किया गया लौद हैसिंग्सिंस की समय आख़ लाउड ह्यूर्व अ 1890 1823-1828 इसके समय में कित्थम आंगले बर्मायों दुगा 1824-26 दुगा 1826 में बर्मा एवं अंग्रेजों की भी यांडो की संदी होई 1824 में वैरभपूर का सेंद में विद्रोव भी इसी के समय हुआ फिर आता है लौर्ड बेल बिलियम लौर्ड बिलियम बैंटिक अठारे सो अठारे से तर्थम अठारे सो तीन में मद्रास का गवर्नन था इसी के समय अठारा सुच्छे में माथ्य पर जाती है चल्ड ना लग अरफ़ूर के सेंपोंने विद्दोव करतिया 18zięki चार्टॉरभ आ calling till Gug कुल दो दौरा बंगाली इतांव्ट सेखे額र्ट के दौरैंब बंगालली गवन राव नटाीक बना दिया इसस्तार भारत का पहला गवर्नर जनरल लॉर्ड विलियम बैंटिंग बना लॉर्ड विलियम बैंटिंग भारत का इतना गवर्नर जनरल राजा राम मोहन राय कि सहयोग से वैंटिंग ने 1829 में सत्फी पिधा को सभाब्स कर दिया वैंटिंग ने इस पिधा के कानूव खिलाब कानूव बना कर 1829 में 117 की द्वारा महिलाओं को सभी होने मैं अक्वर और मराठा इस्वाओं ने भी सथी पिधा पर रोक लगाने को तर्यास किया था बैंटिंग ने कर्नल सलीवन की सह कायता से 1830 तक ठगी पिता को सबाप्त कर दिया सन 1835 में बेंटिंग ने कलकत्ता मेडिकल कॉलेज की स्थापना की इसी के सब्सक्राइब मैकाले की अनुसंसाफर अंग्रेजों अंग्रेजी को सिक्षा का माध्यम बनाया गया मेकाले का कानून कबरगी करण भी किया गया बें इसने भारतियों को पत्तरदाई पदों को रिप्त किया इसे सिसु वाइलका की हत्या पर भी पित्रम लगा दिया चलिए तो बात करते हैं चार्ल्स मैटकॉफ 1835 से 1836 तक रहा चार्ल्स मैटकॉफ इसने अपने एक वरस के कारकाल में फ्रेज पर से नियंतर नटाया मुक्ति दाता भातिय फ्रेज का मुक्ति दाता कहा गया फिराय लॉड ऑखलेंड यादर रखे फ्रेज मुक्ति दाता किसे का चार्ल्स मैटकॉफ राय लॉड ऑपलेंड अठाहरे सो चैसरे इसके समय में सबसे बडमा परिभण फित्थम आंगल्य आपगार लियुथ 1849 से में 1849 में इसने कलकत्ता से दिल्ली तक ग्राण टेंड रोड की कमरम्मत करवाया फिर आया लौड एलिन वरू 1849 फित्थम आंगल अपनान युद्न समाप्त हुआ इसी की कारखाल में सिंद को अगस्त में 1833 में फून रूप से विदेशी समराज में मिला लिया गया दास किता का उन्गूलन इसी के सभय हुआ 1843 के एक्ट थायब की द्वारा फिर आता है लौड एलिन वरू की बाद लौड हार्डिंग अठारे सुचावालिस से अड़तालीस तक रहता है इसके काल की सबसे मत्कून घटना थी पित्थम आंगल सिक्ख्योद अठारे सुच्च्च्च इसमें अंग्रेज विजय इसने डर्वली पित्था पर पितीवंत लगाये इसने लौड हाइडिंग फिर आता है लौड डलो ऑठारे सुच्च्च्च दुथी आंगल सिक्ख्योद अठारे सुच्च्च तथा पंजाब का वेटिस आसन में भी लें 1849 के समय दुतिये आंग्द सिक्ख्योद दुगा 1849 में तथा पंजाब का वेटिस आसन में मिले 1849 में हों जगत कुसिद कि सिक्ष्राज का पिसेद्ध हिरा कोहनोर महाराणी विक्टोरिया को भेद दिया गया दुतिय अंगल बर्मायोद सन 1852 में लुवर बर्मा एवं पेगु को अंग्रेजी राज में मिला लिया दलहुजी ने सिक्के पर दो अंग्रेजी डॉक्ट्रों के साथ दुर्विवहार कारूप लगाकर सन 1850 में उस पर अधिकार कर लिया सिक्के पर ठीक अठारे सुधान में एक इनाम कमीशन की स्थापना की गई इसका उद्देश भूमी रहे जागीनों का पता करके उन्हें छीनना था दर्वजी का सातनकाल उसके व्यवगत सिद्धान डॉक्ट्रन और लेप्स के कारण अधिक याद किया जाता है इस नेती के तहत अंग्रे सतारा अठारे सॉड़तालीस जेतपूर गुंदिलखंड और सांवलपूर उडिशा ये अठारा सौनिन चास में बगाड हिमाचल पिदेश अठारो सुपैचास में उदेपूर मत्पिदेश अठारे सुबाउन जहांसी अठारे सुट्रेपन नांगपूर अठारे नाँपूर नाइठारे सुच्छयुः अबाद को पुर्आएजी सपराज में मिला लिया वस समय बगता नवावधा वाजीद अली 2966 में इसने तो खाने की मुझ्ठाले को खोल खाता से मेरत इस्थाना दित्किया शेना का मुख्याल है सिम्ला में स्थाफित किया इस में सिक्ष्छा संबिधी सुधारों में डल्लवजी ने 18 जंगर में बुढ़ डिस्पेश को लागू किया इसके अनसार जिलों में एंग्लों वरने क्विविवलर कि इसकूल तर्मक नगरों म में एक सिक्षा ने देशक न्युक्त किया गया दल होजी को भारत में रेल लिवी का जनक माना जाता है इसी के समय भारत में पहली बार 16 अपरेल 1803 पर में वंबाई से थाड़े के बीच 34 किलोमीटर पित्तम रेल चलाएगे तो याद रखिए कई बार पूछा जा चुका है रेल भी का जनक दल होजी है और सबसे पहले भारत में चली 16 अक्टूबर 1803 बन वंडे एकजाम में ये देट भी पूछ लेता है तो याद रखिए इसको 16 अपरेल 1803 बन ये चली थी बंब हो भारत में पहली बार दाखटिकेट का पिचला हुआ दलोजी की कालुदि इसने पिथक रूख से भारत में पहली बार सारवजनिक निर्माण विभाग की स्थापना कि इसने 18 से चंग्ण में एक सुरतलत्य विभाग की रूंब लोक सेवा विभाग की इसी की समय 1803 में कल लकत्ता आग्रा के बीच पहली बार विजली से संचाले तार सेवा सुनु इसने सिमला को दृष्म काली राधानी बनाया इसी के सब्भातिय नागरिक सेवा एथु पहली बार तितियुकता परिशा सुनु हुई डल्होजी ने नर्हवली पिथा को रोपने का भी प्रियास कि दल्होजी के बाद आता है लॉड कैनिंग अठारह सो चपन से बासर यह बात में कंप्रीन द्वारा नियुक्त अंतिंग गवर्नर जनरल था तथा बैटिस अबराठ के दीन नियुक्त भारत का पिताव वाइसराय था लॉड कैनिग इसके समय में की सबसे मत्कुम गठना है सर पादर थी अठारह सो संतावन का इतिहासिक विद्रोण लॉड कैनिंग के समय में इसी विद्रोण के बाद में सासनिक सुधार के अंतवारत का साजना कंपनी के हादों से सीधे बैटिस सरकार के नियंदर में ले ली जा गया कैनिंग के समय इंडियन हाइको टेक्ट में जिसके द्वारा बंबई कलकत्ता तथा मद्रास में एक-एक उचनियाले की इस्थाबनाब की कैनिंग के समय में इस संद अठारह सो छपन में विद्भा पुनर में वाया दिनिये पारित हुए मैंकाली द्वारा प्यारूपित दर्ण सेहता को 1889 इसी में कानून बना द कर दिया गया 1861 इसी में इंडियन कांसिल एक्ट पारित हुए तथा पोर्टपोलियो पिडाली लाउग की गई फिराता है कैनिंग के बाद था है लौड एल्गी अठारह सो बासट से ट्रेसर इसने बहावी आंदूलन का दमन किया और 1863 में धरम साला मैं इसकी मित्ति भूटान ने बेटे समराजपरातमर कर दिया अफगानिस्तान के समद्ध में इसने आहस्त छेप की नीती अपनाई जैसे सामदार निस्त्रिता के नाम से जन्र जाता है इसी के सवाएं उडिशा में सन 1866 में तथा बुंदेर संड़ और राजपूत राजपूता नामें 1868 जो लगतर में भीशण अकाल पड़ा इसे चेम वेल हेंडरी के नेतत्त में एक अकाल आयोग का गठन किया इसमें 1855 इसके द्वारा भारत और यूरोप के भी पित्थम समुद्री टेली ग्राफ सिवा सुरूमी फिर आता है लौड मेव तो लौड मेव ने अजमेर में मेव को लिच की स्थाफना की सन 1872 में इक किल्सी विभाग की स्थाफना हुई लौड मेव के काल में एक अफगान ने सन 1872 में चापू मार कर इसकी हत्या कर दी तो याद रखिए और जंडगरना भी लौड मेव के काल में पूई थी फिर आता है लौड नार्थ भ्रोग 1872 से चैतर इसके समार में बंगाल में बायानक काल पड़ा इसने बड़ोदा कि मलहार राओ गैकवार को बिश्टा चार क्यारों मैं पंचित कर मंद्रा स्वेतिया नौड लौड नौड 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 यह गोश्णा की कि मेरा उद्देश करों को अठाना तथा आना अवस्षक वेधानिक कारवाईयों को बंद करना है पंजाब का पिसिद्ध कुका बंद्रोड नौड इसी के समय हुए था नौड ब्रूप के समय इसी के समय स्वेज नहीं खुल जाने से भारत एवं बेंटे एवं साहित्काल था साहित्काल में इसे ओवन मेरी डिक के नाम से जाने जाते हैं इसके समय में बंबाई मद्रास है दरावाद पंजाब मद्ध भारत आदी में भयानक अकल पड़ा लिटर ने रिचेर्ड इस्टेची की अध्यक्षिता में एक अकाल आई कि इस्थापना क जन्वरी अठारों सिस्थात्तर वेटेंड की महरानी विक्टोरिया को केस्तर ये हिंदी की उपादी से सम्मालित करने के दिल्ली दर्वार का एवजन किया इसी कि लॉड लेटर की समद्ध मार्च यठारों सो थात्तर में लेटर ने भारतिये समाचार पर अधिनियों वर् और लेटर विसे इसका राख्यवादी समाचार पथ सोम प्रिकास को पीतीवन करने के लिए आया था सौम प्रिकास को बात करते हैं फायर नियर अखवार ने वर्नार की लग तुरेश एक्ट अठारेसो अथात्तर का समत्रु गिया थे इसी कि समय सर्था अठारेसो अठतर म में भारतिये सस्त अदिया पारिखवा जिसके तर सस्त रखने कि वंप्यापार करने की लाइसेंस को अनिवार बना दिया इसने सिविल सिवा पर इच्छा में प्रवेस की अधिक्तम आई एक्कीस बार से अटा कर 29 बारत कर दी लिट्टन ने अलीगड में एक मुसलिम एंग में फिर आता है लॉड रिपन अठारे सो असी से पचासी में लॉड रिपन रिपन ने सरप्तिम समाचार पत्रों की सुतंता को बहाल करते हुए 1882 में वर्ना की में फ्रेस एक्ट को समाप्त कर लिया इसने सिब्ल सेपा में प्रवेस किया यह उननीज से बढ़ा कर 21 बस कर दी इसने स्थानिय सुसासन की सुरूबात की इसी के समय महारत में 1881 में सरप्तिम नईमित जनगरना करवाई याद रखे यह नईमित जनगरना थ तब से लेकर अब तक पितेग दस बार्स के तंत्राल में जनगरना की जाती है नेमित भारत में पहली वारत जनगरना सन 1822 में लौड मेयो के काल में रिपन के द्वारा 1881 में पित्थम कारखाना अधिनीम लाए गया रिपन के समय में सेक्षडिक सुधार के तग बिलियम हं इन्टर किया देखिता में एक आयो गठित किया गया इसके समय में यूप यो की विरोध भारतिय नियादीस को दोड़ा मोकद्र में की सर्माई के लिए इल्वर्ट विध्ययक विस्तुत किया है लेकिन यूप बास्यों की प्रवल विरोध के कारण इसे वापस लेना प्रिपन को भारित के उद्धारत की संग्या दिए अब बात करते हैं लौड दफ्रेंग कि रहा है 1884-1888 इसके समय तितिये आंगली वर्मा यूद्गा अंग्रेली जान मिला लिए लौड डफ्रेंग के काम इसी के समय में बंगाल ट्रेंस नेंसी एक्ट अवद ट्रेंसी एक्ट पंजाग तर्नेंसी एक्ट फारत हुए इसके समय के सबसे महत्कून घटना थी जान है 1885 अधाइस दिसम्मर 1885 में यह ओं के नेततमे भारतिए राश्टिये कोउरिस की स्थावनाक कभी यह तो यह रखिए 181885 बंबाइ में हुई थी एक हो को यूम के नेतर और यह हुई थी लॉर्ड डफरिंग के कारकाल में ठीक है इसकी स्थाद में अब बात करने हैं लॉर्ड लैंस डाउन अठाय सो अठाय से चौराण में भारत अभगानिस्तान के बद्द सीमा रेका डूरन रडेका करनेदारन इसी की समय में लॉर्ड लैंस डाउन के अठाय सो एकानुवे इसमी में दूसरा कारिक खाना अधिनियम लाया गया इसमें इस्तरियों को ग्यारे घंटे पिती दिन से काम करने पर पितीबंद लगा लगाएगा साथी सप्ता में एक दिन की छुप्टी में वस्ता की विए लॉर्ड लैंस डाउन की कारकान है फिर आया लॉर्ड एलिगिन दूति है अठाय सो चौरानुवे से जन्यानुवे भारत को तलवार की बल पर विजित किया गया और त विहार पंजाब मध्यपिदेश में भाहिंकर अकाल पड़ा लॉर्ड एलिगिन दूतिये के कालकाल में फिर आया लॉर्ड करजन ही रहा है अठारा सुनियार में से पांच तर करजन नहीं सो पांच में 1901 में सबसे पहले सर कॉलिन एक कॉर्ट इसकॉर्ट मॉन क्रीप की अ तॉमस रेले की अधिश्था में विश्विद्याला आयो की स्थाफना के कावी लॉर्ड करजन के काल में 1904 में भारतीय विश्विद्याला अधीनिय पास हुआ इसने सर एंटिनी मैक डॉनल की अध्यक्ष्टा में एक अकालायो की कगठन भी किया लॉड करजन ने इसने सेंड लॉड करजन कि अधिकारियों के विशिक्षण के लिए क्योटा में कॉलिज की स्थाफना की प्राची ने इसमारेक परिक्षन अधिनियम 1904 की द्वारत में पहली वाद इतिहासे के मालतों की सुरक्षाय और मनमत की विध्यान दे लाए इसकार के लिए करजन भारतिये पूरा तत्य विभ का निमार कर आएगा करजन की भारत में रोदीकारियों के सरभादिक मातपूरता 1905 में बंगाल का विभाया याद रखिए 1905 में बंगाल का विभाया लॉर्ड करजन के समय में बूवए अब बात करते हैं लौड मेंटो दुशिया 1905 से दस्तन में इसके सबां में आगा खा चाहए आगाखा और सलीम पुल्ला घाकिव दौर्ण धाकव में 1906. में मुसलिम लीग किस्ताफना घीए अगाखा और सलीम दौला गे लेडतत्त में और लौण मिंटे दुथिये दारका ही 1907 में कॉंग्रेस की सूर द्विल अधी विपसर परमें कॉंग्रेस का विभाजन हो गया इसने इसके साथनकाल में 1907 में आंग एवं रूसी कितीनी दीवंदल के बीच बैठा कुई मुस्वनमानों के लिए अलाइक निर्वासन विबस्था मेंटो वारले सुधार अधिनियम 1909 में कि द्वारा किया गया फिराया लॉर्ड हार्डिंग दूथी है 1910-1915 तर इसके समय बेटेंट के राजा जौर्ट पंचम भारता है कि 12 दिसम्मर 1911 दिल्ली में एक भब बतारवार काईजन के हुगा जहां बंगाल विभाजण रद्य करने की गोछना की गई भारत की तब कल्कतर से दिली स्थांद्य करने की गोशना की गई 1912 में दिल्ली भारत की राद्धानी बनी है आपको यहां बताते हैं तो याद रखिए लॉर्ड हार्डिंग दुधिये के समय बंगालवी भाजन को रत्त करने की गोष्णा की गई कलकत्ता से दिल्ली इस्थांतित करने की गोष्णा हुई 1911 में लेकिन दिल्ली भारत की राजधानी बनी 1912 में ठीक है याद रखिए लॉर्ड करजन के कलक में बंगाल वीभाजन हुआ था 1905 में और लॉर्ड हार्डिंग दुधिये के कलक में वीभाजन रत्त हुआ तो याद रखिए कई बार पर इच्छा में पूछा जा चुका है कि बंगाल वीभाजन किसके कलक में हुआ था तो लॉर्ड कर दिली में बंपेगा गया इसी के समय 28 दुलाई 1914 इस वीबु पित्थम में से उद्ध्यारम हुआ इसी के साथनकाल में व्रोज में हिता ने बंबी क्रोनिकल इवन गड़े संकर विध्यारती ने प्रताप का विकासन किया इससुला में लॉड हरें को बनारस हिंदु विध्यारय का तुलाधी बक्ती नेउख किया है लोड अबाय लॉड चेंज पोड उनिस्से सोले से 21 तर कांग्रेस के लगनोग दिविशन 1916 में कांग्रेस के का एक ही करन हुआ मुस्लिम लीग के साथ सम्झोता भी हुआ 1916 में पूना में महिला इसको द्याराइगी स्थापना हुए इसके लॉर्ड चम्सपोर के काल में इसके समावे 1919 में रॉलेक्ट वारित हुआ लॉड चम्सपोर के काल में इसके काल में 13 एपरेल 1919 में जलिया वाला वाग अमुरत सर हत्याकांड हुआ याद रखिए याद रखिए जलिया वाला हत्याकांड का हुआ 13 एपरेल 1919 को चम्सपोर लॉर्ड चम्सपोर के कार काल में वह हुए खिलापत अंदोलर एवं गांगी का असभी अंदोलर इसी की समाव गुए तिटिये अंग से अपगाने उन्विय के समावग लॉड चम्सपोर के समाव ठीर चम्सपोर के वाद आता है Esto in 1921 से छबीसका पांच फरवरी 1922 को घटी चोरी-चोरा कांड उत्तरप्रदिश के गुरकप्र जिलेवत के बाद महत्वा गांदी ने अपना असाहिवा अंदोलें बापस ले लिया तो याद रखें चोरी-चोरा कांड का हुआ पांच फरवरी 1922 को 1923 में चितरणजंदास इवा मोतिलाल नहरू ने इलावाब में कॉंग्रेस के इंतरगत स्वराज पायटी की स्थापना गी 1923 के चुनाओं में इस तलकुमात्य प्रांत बंगाल में पूर महमन मिला तो याद रखें स्वराज पायटी की स्थापना किसमें की थी तो इसकी शिपरणजंदास और मोतिलाल नहरू ने की थी लॉड रेडिंग के काल में प्रेस फ्रेंज और वेल्स ने नवम्मर 1921 में भारत की याद्रा की इस दिन पूरे भारत में हरता लाइव पायविट किया गया उन्नी से की समय मोगला वित्व हुगा इसे के का लॉड किया गया याद रखिए बातिये कमिनिष्ट काईटी का विठ्रा कभगा उन्नी से की समय में एम एन रोय द्वारा किया गया उन्नी सो पचीसी से फिसिद्ध आर्य समाजी राष्टवादी नेता स्वामी सिध्धानंद की हध्या करती गई थी उन्नी सो पचीस में लॉड एरविन ये उन्नी सो छबी से एकत्तीस तक रहता है लॉड एरविन तीन फरवरी 1928 को साइवन कमीशन बंबई पहुंचा कब तीन फरवरी अठारग 1928 को बारह माच 1930 में गांधी के द्वारा सविनय एयुग्या आंदोलन पहरम किया गया लाला लाजपत राएं की वित्ति द्वारा दिल्ली के असेमली होल में 1939 में बं फिका गया इसी के समय लॉड इर्मिन के समय लाहुर जेल में चतिन दास में 13 जुलाई 1939 को भूंखड़ताल सुरूगी और भूंखड़ताल के 63 वेदिन यानि कि 13 सेक्टमबर 1929 को उसकी वित्ति होगी भूंखड़ताल का कारण भारतिये और यह मंगेज्यों के दिनों के वीच बेवार में किया जाना है वहित्भाव था 1929 में कॉंग्रेस के लाहुर अधिवेशन में फूर सुरॉड का लक्ष ने दार्ज किया गये और 26 जन्मरी 1930 को सुतंता दिवस मानाने की गोश्णा की गये तो याल रखिए 26 जन् जन्वरी 1930 को सुतंता दिवस मनाने की गोश्णा की गई अब बात करते हैं आगे 12 जन्वरी 1930 में लंधन में पितम गोल में संभीन हुआ इस्टेमालिया में कॉंग्रेस में भाग नहीं लिया था 5 मार्च 1931 को गांधी इरविन समझवत्य पर हर्स्ट्रक्षर की वे साधी मे सब्सक्राइब कर दिया गया लॉड एरविन के समय में अब आता है लॉड बिलेंगेटन लंदर में साथ सप्टमबर से एक दिसमबर 1931 तग याद रखिये दूतिया गोल में समेलन का इस समय में कॉंग्रेस ने भी भाग लिया तो कॉंग्रेस की का इतिने नित महत्मा गांधी ने किया याद रखिए दुतिया गोल में समेलब में गांदी जिने भाग लिया था कॉंगरिस की तरब से एक साथ सेप्टम्बर से एक देसमार 1931 के भी चुगा था दूसरी गोल में समेलब की असफ़ता के वाद महत्मा गांदी ने इसे गांदी जी बहुत दुखी हुए उन्होंने इसे अटाने के लिए आमरण कुछ रष का ट वह क्वायरियो कंट्र दिया अंत्र में एक समुझोता वज़े से पूणा सम्जोते के नाम से गय जाना जालता है चीजमें दलिद बर्गों के लिए साध्र ही सीटों कहरेक्षन किया गया पूणा सम्झोता 24 सेक्टमबर 1932 कोणगगगगगग harassing 1932 को पूना समझाता हुगा, 17 नवंबर से 24 बिसमबर 1932 तक लंदन में तितिये गूल में समेलन कायजिन किया गया, कॉंग्रेसमें ने इसमें भाग नहीं लिया, ठीक है दूतिये, मैं लिया था, तितिये में निगिले, बिहार में 18, 1934 में बहेंकर मुकम पाया, भारत सरकार अधिनियम 1935 पास किया गया, लौर्ड विलिंग्टन ने कॉंग्रेस के बंबई अधिवेशन 1915 में हिस्सा लिया था, इस अधिवेशन की अधिक्स्ता सर्व सत्यंद फिसन्न से गहा नहीं की थी, लौर्ड विलिंग्टन है, ठील, अब आता है लौर्ड लिन लेथ को 1936 से इसके समय में पहली बार चुनाव कराए गये, लौर्ड लिन लेथ को विसा नहीं है, कॉंग्रेस ने 11 में से 7 प्रांतों में अपनी सरकारे बनाई, एक सेप्टमर 1949 को दुथिये विस्यूद प्यार हो गया, बेटी सरकार ने बिना भार्तियों से पूछे भारत को भी योत म नारा दिया, ना कोई भाई, ना कोई पाई, और इसने अपने द्वारा सासित प्रांदों के सभी मंती मतलों उने से त्याखपत्र दे दिया को उनके से, एक मई 1949 में सुवाशन्द बॉस ने फारवर्ड विलोग नाद किये, नहीं पार्टी बनाई, तो याद रखे, पाकिस्तान की मांग की गई, 1940 में लीक, लीक के लाहर अधिवेशन में पहली बार पाकिस्तान की मांग की गई, आठ अगस्त 1940 को अगस्त पिस्ता कॉंग्रेजों की द्वारा, आठ अगस्त 1940 को अगस्त पिस्ता कॉंग्रेजों की द्वारा लाया गया, किसके द्वारा बात के होते हैं लॉड वेवल 944 से सेंटारिस दग राग सिम्ला चम्दोंता 1945 में है चेविनेट में निसो चहालीश में है है जाधर के विनेट विनेट मेंічन है इस में तरिपोर्ट इसन में सन के सदस्थ टेज़ पोर्ट येरा पैंथिक लॉररेंस ओंट लेये जैटनर तो रिए याद रखें केमिनेट में सनाया उनिस चालीस में इसके सदफ थे इश्टेफोर्ड, किप्स, पेंथिक, लारेंस, एवी, अलेक्जेंडर, 20 फर्वरी उनिस सहतारीस को पिदार मंतिर लॉर्ड किलेमेंट इट्री लेवर पाइटी के थे, ने हाउस ऑफ होमन्स में यह गोश् सक्ता भारतियों के हाथों में दे दी जाएगी, तो याद रखें, 20 फर्वरी उनिस सहतारीस में, पिदार मंतिर लॉर्ड लीमेंट इट्ली लेवर पाइटी के थे, ने हाउस ऑफ होमन्स में यह गोश्ना की, जून उनिस सहतारीस तर पिरुष सक्ता भारतियों के हाथ में दे दी जाएगी, अब बात करते हैं, लॉर्ड माउंट वैटन, मार्च 1947 से जून उनिस सहतारीस तकरा, चार जुलाई उनिस सहतारीस, इस भी को बैटिस संसद ने इटली द्वारा भारतियों सवतार्थिता विदेयक पिस्तत किया, इटली द्वारा भारतियों सवतार्थि गोष्णा किये, 15 अगस्तों 1947 को भारत सतन्त हुआ, सतन्त भारत को पिथम गवर्नर जनल लॉर्ड माउंट वैटन था, हुए, और सतन्त भारत को पिथम एवं अंतिंग भारतिये वायसरा है, जनल चक्क वर्ती राज गोपालाचारी हुए, तो याद रखे, सतन्त भारत के सतन्त भारत के पिथम गोपालाचारी हुए, यहीं बात कर लेते हैं हम लोग, अंग्रेजी सासर की दरोत, महत्पूल्ट वे द्रोमों के बारे में, आंदोलन, प्रभावित, छेत, सम्मंदित, नेता और नेतत, सभय कभगा, तो सबसे पहले बात करते हैं सन्यासी वित्तों पिर भाविच्छे थे बिहार, बंकाल, सम्मंदित, नेता थे इसके, केरना सरकार, दिर्जी, नारायन, यह 1860 से, 1760 से 1820 के बीच हुआ, फिर हुआ फकीर वित्रो, यह बंगाल में हुआ फकीर वित्रो, इसके नेता थे, मजनू, मजनून साहें, एवन चिरागली, यह 1760 से फिर हुआ चुरा, चुवारों बित्रो, इवाकुडा वंगाल में हुआ, तो यह हुआ दुर्जन सीं, इसके नेता थे, 1790 इस भी में हुआ, फिर बात करें, पॉली गरों का वित्रो, तो यह तमिलाणू में हुआ, इसके नेता थे, बीर, पी, कट्टावा, वम्मान, 1789 से, 19, 1801 में हुआ, ठे, फिर आया बेला तम्मी विद्रो, तो यह तैवन कोर में हुआ, मेलू थम, पी, इसके नेता थे, 1808 से, 1908 से, 1809 के विछ वा, फिर बात करें बील विद्रो, तो यह पश्टमी घात में हुआ, शेवाराम, इसके नेता थे, 1825 से, एकात्तीस के विच वाइन, रमोसी विद्रो, तो ये पश्च्मी घात में हुआ, इसके नेटा थे चित्तर सी, 1822 से 1929 के भी जह थे, पागलपंती विद्रो ये असम में हुआ, टीफु इसके नेटा थे, 1825 से 27 के भी जह विद्रो, असम में हुआ, फिर्ग सीकनेटा थी तपर्ट परच्ष आलगे जनी अगले में धुद्र नम्मिटा थी आलगा। फरायती अंदूलन तो ये बंगाल में हुगा सरियात उल्ला पुखु मिया इसके नेता थे 1838 के वीच्छुगा नील विद्रो तो ये बंगाल विहार में हुगा तिरूत सीम इसके नेता थे 18 जंगन से बासक की संथाल विद्रो ये बंगाल और विहार में हुगा सिद्धू कान्यू इसके नेता थे 1856 मुंडा विद्रो ये विहार में हुगा बिर्शा मुंडा इसके नेता करता थे 1899 से 1900 के वीच पाइक विद्रो उडिशा में हुगा वक्सी जग बंदू इसके नेता थे 1870 से 1825 के बंगाल में हुए दिगंबर इसके नेता थी 1869 से 60 की हुए पावना विद्रों पावना बंगाल में इसान चंदराय एवन संभूपाल इसके नेता थे 1873 से 76 की बीच हुए दक्कन विद्रों ये महराश्ट में हुए ये हुगा था 1864 से 75 की हुए मोपला विद्रों ये मालावार केरल में हुए अली मुल्ड सियार इसके नेता थे 1822 की बीच कूका अंदुलन ये पंजाब में हुगा था भगत जवाहर इसके नेता थे ये हुगा था 2022 की बीच रम्पाओं का विद्रों ये आंध्पिदेश में हुगा सीता राम राजू इ 1882 ताना भगत आंदुरन ये बिहार में हुआ जत्रा भगत इसके नेता थे 1914 ते भंगा आंदुलन तो ये बंगाल में हुआ कंपा राम सिंग और भवन सिंग इसके नेता थे 1940 में ते लंगा ना अंदुलन ये 1940 में हुआ ठीक भगर जवाहर मल की सिस्थ राम सिंग ने 1872 में आंग्रे जो कडाई से समा कडाई से सामना किया बाद में ने कैद कर लंगून बेत दिया गया जो 1885 में इनकी मित्तियों में ठीक अब बात करते हैं 1872 की महान करांती के वारे में 29 मार्च 1872 को मंगल पांडे नामों की सेनिक ने बेरगपूर में गाय की चल्पी मिले कालती उसों को मुह से काटने से स्पष्ट मना कर दिया है अलसुरू उसे ग्रफ्ता कर लिया है और आठ अपरेल 1877 को फांसी दे दिया है याद रखिए मंगल पांडे को फांसी का हुई आठ अपरेल 1877 को दस माई 1877 इस वी के दे मेरट की पैदल टुगरी 20Ni ने 1877 की करांथी की शुरुआत की अब बात करते हैं 1877 की महान करांथी की प्रमुक्त कैंद ये कैंद हो गया भारती नायक हो गया विद्रोव की तिथी होगए ये वेटिश नायक हो गया विद्रोव का दमाने वाले य कि अगल कि सबसे पहले बात क्रदें में दिल्ली की है कि तो यहाई नायक जो सासुक्ते बहादुर साज्यापथा वो बक्त कहा सैंगने द्द किया वक्त खाल कि तो इन्होंने वेट्रोव की तारीक की हैं 11 – 12 में इंड़ा संताओं यहां वेटिश नायक में बिद्रोव कि यह कई बार पर इचाहों में बूच लिया जाता है तो दिल्ली यहां का नेतत किस ने किया बहादुर साजय पर वबक्त खाने और यहां बिद्रों का दवाने का नेतत किस ने किया नेकलसन एम हटसन ने 21 सेफ्टमबर 1857 को दवाने की दिद्धि यह बात करते हैं कानपूर में नेतत किस ने किया नाना सहा और तत्याटौपी 5 जून 1867 ठीश यहां कानपूर में दवन किस ने किया 1867 कि राधि में तो यह थे कैप्वबन 6 सेफ्टंबर 1807 लखनों भी बात करें तो बीगम हजरत महल थी है चार जून 1807 पर इन्हों ने विद्धरो किया कैम्पवल मार्च 1807 में इन्हों ने विद्धरों के दवाने का काम किया तो याद रही कानपूर और लखनों विद्धरों किसमें दवाया कैम्पवल ने अब बात करते हैं जासी तो रहानी लक्षी में आई थी जासी किसास में दून 1807 में यह रोज ने यहाँ बेटिस नाइफ था जिसमें विद्धरों दवाने का काम किया तीन अपरयन अठषरासो 58 फि थी एला बात कि बात करें तो ले आक तली थी अधार चाह दरूसी कि तो इसी ऒढ़ा कि और यहाँ विद्धरों दवाने का गाम किया कर्णल नील ने अठारसों अधान लाट ने जग्दी श्फुर कि बात कि तो खान बहादॐर खान वाहा हा । तो बंसे अध्रेश ऑ में दवायार यह तु आखा आरन गिवा लिए न मैं दवाया ons देख लेते हैं हम लोग, एक बारों, दिल्ली में 18 संताओं की किरामती का नेतरत किस ने किया, महादुर साय जापर्ना, ओव बक्त खाने, कानपूर में नाना साहब दत्याटों पे, लखनाउ में वेगा भजरत भाई, जासी में नानी लक्षिनवाई, इलावत में लियाकत अली, जगदीशपूर में कुमर सिंग, बरेली में खान महादुर था, खैजाबाद में मौल्वी एहमत खान, फथेपुर में अली मुल्ला था, तत्या टॉपी का वास्तविक नाम क्या था, राम चंद पांडू रंग, तत्या टॉपी का वास्तविक नाम, राम चंद बंडू रगता, अठारव सुसंताओं की क्रांती के स्थाने विद्रोईने ताओं में 27 के रंगा बापुजी गुपते, हैदरावाद के श्रोना जी पंडेत, और रंगा रावा पांगे, मौल्वी सेयद अलावतीं, करनाट के भीम राव, मुंडगी, शोटा सिंग, कोलापुर के अन्ना जी फंडावीज, तत्या मोतित, मद्रास के गुलाम गोस, सुल्दान वक्स, चिकलकुट के अरंगिरी, किष्णा, कुएमबटूर के, मुल्वागल स्वामी, केरल के, विजय कुदारत कुंजी इमामा, मुल्ल कुण ना, कि छित में चिंता हुपती, और उनका वतीजा सन्यासी हुपती, गंजम में राधा किष्ण गंड से तथा, असम में दीवान मनीराम दत थे, ते, अब बात करते हैं, भारत का सितनता संगयस, पहला अंग्रेजी विरोधी संगयस सन्यासियों के द्वारा सुरू क किया गया था, सन्यासी विद्रोह का उलेग बाकिम चंद चटर जी के उपन्यास आनन्दमट में किया गया था, 1887 में दादाभाई नौरोजी ने इंग्लेंड में भारतिय सुधार सम्ति की इस्तापना की थी, याद रखिये, भारतिय सुधार सम्ति की इस्तापना इंग्लेंड में नहीं थी, दादाभाई नौरोजी ने 1887 में, 1887 के बाद, वेंटिस्ट, सरकार का रूख, के वजशूपश्मदर सी अलवसंख्या का पिती नित करती है। ये किसे ने कहा था? डप्रेण ने. करजन ने कहा था? कॉंगरेस अपने पतन की ओ लड़ा ती वीध जा रही है। एक कर्जन ने कहा था, अरवेंद भुस के अमसार कॉंग्रेश छे रोग से मनने वाली है, अरवेंद भुस के अमसार कॉंग्रेश छे रोग से मनने वाली है, वाकिम चिंद चटरण जी ने क्या कहा, कॉंग्रेश के लोग पदों के मुंखे राजनितिक है, नौरोजी दत्त और बाच्छा ने धन्द विकास की से धन्द कफिती वादन किया, वेर्टिस हाउस और कॉमर्स का चुनाव लन्ने वाली तित सरब्विकम भारतिये दादा भाई नौरुजी थे, इन्होंने लेवरल फाइटी के उमीदवार के रूमें, खेंस्बरी से 1892 में चुनाव जीता, लौर्ड करजन ने 20 जुलाई 1905 इस्वी को बंगाल विभाजन का नेडाय किया, बंगाल विभाजन के विरोध में 7 अगस्त 1905 को कलंकत्ता के टाउन हॉल में सौधिसी आंदोलन की बोठना की, बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को प् 1905 को प्रभावी हुआ था, इस दिर पूरे बंगाल में सोख दिबस मनाया गया था, 16 अक्टूबर 1905 को, सौधिसी आंदोलन में बंदे भाजन नहीं चाहिए, बंगाल एक है, आदी नारे दिये गया है, 1906 में कलकात्ता में हुए कॉंग्रेस के अधिविशन की अधिश्टा करते हुए, दादा भाई नोरोजी ने पहली बार सौराज की मान पिस्तुत की, 1893 में वर्ष एक परिवर्तन बिंदू है, इसे भी देख लिए थे हैं, क्या हुआ हुआ इस प्लाएं, 1823 में स्वामी बिवेकंद, 1863 से 1902, अमेरिका 1893 में स्वामी बिवेकंद, अमेरिका की सिकागो नगरों के, याद रखिये एक तारीक याद रखिये, 1853, स्वामी बिवेकंद, स्वामी बिवेकंद, अमेरिका के भाईयों के साथ, शुरूंपिया, तालियों की गड़वा, गड़-गड़ा हट में, ना केवल उन्हें, वलकि भारत को बिस्के सर्वोच सित, देशों में लाकर खड़ा कर दिया, उन्हें तूफानी हिंदू कहा जाने लगा, उन्हें स्वामी बिवेकंद को, इस सिखागो कब गए, अठाए सु त्रेव, तेरानवे में, अठाए सु तेरानवे में, चौदे बस की बाद, योग, योगी राज अर्विंद भोस्त, भारत भूमी पर वापसी हुए, वो अठाए सु तेरानवे में, वनोंने एक लेक माला, निउ लेंप और ओल्ड पिकासित किया, 16 नवमर 1893 में, वो एनी वैसंट, भारत आई, मैं बनार सहर में रहने लगी, उन्होंने भारत पियों से कह था कि मैं हिदाय से तुम्हारे साथ हूं, और शंत्किती से भी मैं तुम्ही लोगों में से हूं, 1853 में महत्मा गांदी, अब्दुल्ला सेट नावग व्यापारी के मुकदमे में दच्छण पेका चलिए, तो याद रखिए, 16 नवमर 1893 में एन्थनी वैसंट भारत आई, और 1853 में महत्मा गांदी, अब्दुल्ला सेट नावग व्यापारी के मुकदमे में दच्छण पे किरांती कारी गतिविदियों की दिरिश्टी से 1893 नासिक में चापने कर बंदुवान है कि गुप्त संस्ता सोसाइटी पूर दा रेमूवल और से टिकल्स टू दा हिंदू लिलिजर इस्ताफित की सोदेशी आंगे देखते हम लोग सोदेशी आंदूलन की चलाने के तरीवे को लेकर की कॉंग्रेस 1907 में सूरत अधीवेशन में ओगवादी गरम दल उधारवादी दरम दल नमंदू दलों में विभाजेत होगी इस संबेलन की ये देट्टता रास बिहारी पौस ने की थी 1907 सुदेशी आंदूलन के आउसर पर ही रवेंदाट टैगोर रवेंदाट ठागोर ने अपना पिसेदी गीत आमार सोनार बंगला लेखा बाद में यही गीत बंगला देश का राष्टिय गीत बना बंगा बाल गंगाधर दिलक पहले कॉंग्री से लेता थे जिनों ने तेश के चापे कर बंगला दामुदर एवं बालकिष्ण निपलेक अधिकारी रेंड एवं ये इस्टरट की हत्या कर दी बंगल में करांतिकारी विचार धारक वरिंद क्वार्गोस एवं भूपेंदर नाथ दत्त ने पहलाए 1905 में वरिंद क्वार्गोस ने भावानी मंदिर न कि दृतनों में फ़ेया गत्ता हर्ग प्वेकासन किया महें अ UH यह पात्त दानल ने आस की मद्यौनग मिनिन अनुसील समिथी में हैंचन्द घुरूसी करागतिकारĩों से भंबनाने की कला सीखने की नि रूस चेल महराष्ट में बिनायक दामुदर्सावारकन 1904 में अभीनए भारत नामक संस्ता की स्थावना की अभीना भारास संगतन के सदर्स के पीए नुबापट बन बनाने की कला सीखने के लिए पेरिस गए दियों है महराट में करांतिकारी आंदोलन उभारने के असरे तिलक के पत केसली को जाता है तिलक ने 1893 में गड़पती येवन 1895 में सिवाजी उत्सम मनाया ना वारम किया वेलेंटाइन से रोले ने बाल गंगादे तिलक कुभातिय आसन तोस का जनका महराट से महत्पूर्ण करादीकारी पत काल का संपदन परांजबे परांजपे ने किया पिप्फल, चाकी और खुसीराम बॉस ने 30 अपरेल 1908 को इसमी को मोजप्र पुर के चैन किंग्स ओर की नत्या का प्रतिन किया कंती से बंप कैनेडी की गाड़ी पर गिरा जिसमें दो महलावी मिर्ती हो गई चाकी ने आत्मत्या कर लिए और कुसीराम बॉस को 15 वर्स की अवस्ता में 11 अगस्त 1908 को थासी दे दे देंगे में लंदन के स्यामजी कि लंदन में स्यामजी किष्ण बर्वा ने इंडियन होम रूल सुसाइटी की स्थाथना की तीस दिसम्बर 1906 को ढाका के नवाब सलीम उल्लाखा की ने दितर में सम्मीदान हुआ नवाब वकारूल मुल्क इसके अधाद्यश थे इसी सम्मीदान में अखिल भारती है मुस्लिम लीक का होदय हुआ लीक का सम्मीदान 1907 में कराची नगना और इस सम्मीदान के अनुसार पित्थम अधिवेशन 1908 में अमरस्तर में हुआ जहां आगा खाके कुषका अध्यक्त बना दिया गया मुस्लिम लीक का एक जुलाई 1909 मदन लालठींगरा ने बिलियम करजन वाईली की बोली मार कर हत्या कर दिया 16 अगस्त 1909 मदन लालठींगरा को मित्ति उतन दिया गया फिरा 21 देसंबर 1909 अनंद कन हरेड ने चेक्षन को बोली मार दिया वायतराय लौड आयडिंग ने 1911 में दिली में भब दरवार का आईविजन इंगलेंड के समराठ जॉड पंचम एवं मेरी की स्वागत में किया इस धरवार में निम्न गुष्णाय हुई बंगाल विवाजन को रद्क किया गया बंगाली भासा छित को मिलाकर अलग एक प्रांत बनाया गया विहार एक अलग राज बना जिसमें उडिस्सा भी सामिल हुआ राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली इस्तानांतित करकितने की विवाजधा में तिराय कर लिया यह जल्यान तीन सो इंक्याउन यात्रियों के साथ 26 सेप्टमबर 1904 को उगली पहुंचा बजबज नामक बंगरगार पर जहाज पहुंचने पर तलासी हुई और संगयश हुआ अठारे यात्री वारे गए और लगभग पच्चीस यात्री घायल हुए तेईस देटमबर 1912 कुरास बिहारी वोसले दिल्ली में वायसराय लॉर्ड हार्डिंग पर बंपिका इसमें के परड़ाम सरू तेरे व्यक्ति गरत्तार किये वे इसमें प्रमक्ति मास्टर अमीचन दीनाना अवद विहारी लाल लालमुकुन वसंद कुमार विश्वास थन्वन साहर एवं बलराज बालमुकुन वसंद कुमार विश्वास कुपासी देदी गई दीनाना दवाव में आकर सरकारी गवाब बन गए थी यादर कि मास्टर अमिंद चन्द और समंदित अवद व यारी लाल बालमुकंद और वसंतकुमार विश्वास को पासी दे दी गई थी एक नमबर 1913 में अनेट भर्तियों ने लाला हरद्याल की नेतत्त में सेंट फ्रांसिस लिखों में अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना की सोहन सिंग भाखना इसके पित्थम अध्यक्षित एक नमबर 1913 में विए लाला हरद्याल की नेतत्त में 1915 में अंग्रेश सरकार ने केसर एंदिकी उपादी से महत्मा गांधी को सम्मानित किया कॉंग्रेश के लखना अधिवेशन 1916 में हुआ कांग्रेश के इस अधिवेशन के दोनों दलों में एकता हो गई गरम दल और नरम दल इस अधिवेशन में मुस्लिम लीग ने भी कॉंग्रेश से मिलकर एक सैफ समिती किस था अपना की बाल गंगाथन तिलक ने स्वसाथन रात्य गित्व मार्च 1916 इस भी को उना में हॉम्रूल लीग की स्थापना की एनी वेशन्ट ने सेफ्टमबर 1916 को मद्राफ्ट में हॉम्रूल लीग की स्थापना की जॉर्ज अरूड निल को लीग का सचिब बनाए गया गांधी जी पिथम इस्थे उद्विके समय लोगों को सेना में भात्य होने की लिए प्रूत्साहित किया इसलिए लोगों ने भात्य कराने वाला एजेंट कहने लगे 1916 इसलिए में गांधी जी ने अहंदाबाद में करीब सावर्वती आश्रम की स्थापना की गांधी जी ने की उनेसा सोल्य में भ बिहार के के साल राज्कमान ने गांधी जी को चंपारन आने कहां पेरिद के गांधी जी ने सत्ययागह का सर्भर्रपिषम पियोग दज्चर अफेका में किया तो याद रोबकिए गांधी जी सत्ययागहए Alay'Tasar कि याके चंपारण बिहार में बिहार मेंfilm कि भी जो侈 सद्रिक भारत छंपारण काल्यों की समापत कर नहीं महत्म्हाल गांधी ने सुपप गुजरात के एक खेडा जली में करण नहीं आंदोलन चलाया एनोंने 19 मार्च 1929 को रॉलेक्ट एक्ट लागू किया है जिसके अनसार किसी भी संद्धे इस पर व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए ग्रतार किया जा सकता है परन्तु इसके विरूद ना कोई यकील ना कोई दलील और ना कोई पकीली किया जा सकता है रॉलेक्ट एक्ट 19 मार्च 1929 को लागूगा गांधी जी ने इस कानून के विरूद 6 परेल 1929 को देश व्यापी हर्दाल करवाई 13 परेल 1929 को इस भी को अमरस्तर में चलिया वाला बागत्या पानूगा तब 13 परेल 1929 को डॉक्टर सत्वाल और सेपुद्देन किचलू की गर्पतारी के विरूद में हो रही जनसवा पर जनरल डायर ने अधाद उन्द गोली चलवाई सरकारी रिपोर्ट के अनुसार इसमें 389 व्यक्ति एवाब कॉंग्रेस संती के अनुसार लगभग 1000 व्यक्ति मारे गए तो यादर की डॉक्टर सत्वाल और सेपुद्देन किचलू की गर्पतारी के विरूद में जनसवा हो रही थी तो इसमें जनरल डायर ने अधाद गोली चलवाई इसे ही अमरस्तर में जलिया वाला बागत्याकान कहा जाता है 13 अपरेल 1919 को जलिया वाला बागत्याकान में हंस राज नावा भात्तिय ने डायर का सहयो किया था हंस राज अंगला संकरन नायर ने चलिया वाला बागत्याकान के विरूद में वायसराय की कारकारणी पईस से सदस्ता से इस्थिपा दे दिया जलियावाला वाग हत्याकांड की विरोद में महत्मा गांदी ने केसर एहंदी की उपादी लोटा दी, जनरल वजाज ने राय बहादुर की उपादी एवं रविंद्रा टेगोर ने सर की उपादी बापस कर दी जलियावाला वाग हत्याकांड की जाज के लिए सरकार्नेट 19 अक्टूबर 1912 को लौड हंटर की अद्धिक्ता में कमेटिक अगट्म किया, पाँच अंग्रेश और तीन भालतियों, सर्चिमनलाल, सीतलवाड, सहव, जादा सुल्तान, एहमत, चगत, नारारे सतिस थे इसके, क बार्नेट सदर्स में मौतिला नहरू और गांदी जी थे, जलियावाल वाग कभी जली नावक्वित्ती की संपत्ती थी, खिलापत अंदुलन भारतियों मुसल्वानों को बित राष्टों की बिरोद, विसे इसकर वैटन की खिलाप, टर्की के खलीपा की समर्थर में अंद 23 नवंबर 1912 को हिंदू और मुसल्वानों की एक सेर्थ कॉन्फोल सुई जिसकी अध्यक्रता महत्मा गांदी ने की, लोले टेप, जलियावाल वाग कांडों और खिलापत अंदुलन के, उन्तर में गांदी जी ने 1 अगस्त 1920 को असाइव अंदुलन फेरम किया, असाइव आंदुलन को प्रुष्टी भारती रफ्टी कॉंग्रेस में दिसम्बर 1920 के नांगपुर अधीवेशन में किया, तो याद रखी कॉंग्रेस का नांगपुर अधीवेशन एक दिसम्बर 1920 को गा, मुहम्मद अली को सर्पितम असाइव अंदुलन में गिरपतार किया गया, गोरखपुर जिलेगी चोरी-चोरा नावकिस्थार पर असाइव अंदुलन कारियों ने प्रोध में आकर ठाने में आग लगा दी, जिसमें एक ठानेदार और 21 सिपाईयों की मित्ती हो गई, इस घटना से दुखित हो पर गांधी जी ने 11 फरवरी 1922 को असाइव अंदुल का गया, 1922 इसमी को मेवाड भी लांदोलन का नेत, मौतिलाल तेजावत थे, मेवाड भी लांदोलन के नेत, नेता कों थे, मौतिलाल तेजावत, 1923 में इलावाद में चितरंजन्तास, मौतिलाल नहरू ने कॉंग्रेस के अंदर अंतरगर स्वराज पार्टी की स्ताफना की महतमा गांदी से एक बार Congress के वेल गाओ अधिवेशन 1924 के ureauे याद रखे पूछा ज़ा सकता है कई बार पूछा ज़ा चुका है सरफ इंधा만 इंद सान्याल ने 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसीशन की स्थाफना की बहगत सींग 1928 में इसका नाम बदलकर हिंदुस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिक एसोसीशन रग दिया नागस्त 1925 को जब रेल गारी से सरकारी खजान सहारान सी लखनाव की वोर ऊई श्यारा है तो इसे कापी कांड कहा जाता है तो नागस्त 1925 को सरकारी खजाना नूटने का विचार राम पिसाथ विश्मिल का था इसमें राम पिसाथ विश्मिल राजेंद लहेडी रोसल सींग अस्फा को उल्ला खां को दिसंबर 1927 को फांसी दे दी गई सचेन संग्याल को आजीवन कारावास की सजा दी गई मनम्नम्नमत्नात गुप्त को चौदर विश्मिल राम पिसाथ विश्मिल यह कहते हुए मैं राज के पतन की उच्छा करता हूं फांसी पर लटक गई संभावता अस्फाक उल्ला खां पहले भारती करतिकारी मुसल्मान थे जो देश की सुद्धा के लिए फांसी के तक्तिप लटक गई इस्तिरियों ने सेम अपने अधिकारों के लिए आंदोलन करने का उत्देश से 1926 में अखिल भारती महला संग्य की स्थापना की याद र इमिन कमीशन तीन फरवई 1923 को भारत आया इसमें वाइड में कमीशन भी कहते हैं से 30 अक्टूबर 1923 को लाहोर में साइमन आयो की ब्रोध विदर्शन करते समय पुलिस की लाटी से लाला लाच पत्राय भैल होगी और बाद में उनकी मित्तिव होगी साइमन कमीशन का वहसक अजयात के बारें पंडिक जी के बारें इनका चंद सेकर ऐस पूरा नाहिक.. चनद सेकर सीताराम्तिवारी इनका जननम हुआ भावरा जहावक जिलाब.. बरत्मान अली राजपूर जिला मत्यदेश में जनम गुगा दायन का 23 जुलाई 1906 पिता थे इसके सीता रामतिवारी और माता थी जगरानी देवी सहीद पिस्तले अलफेट पार्क इलावा 27 परवई 1931 में संभाने संगठन से थे नौजवान सभा कृती किसान पार्टी इंदोस्तान सोसलिस्ट रिपब्लिकन एसोसियेशन आगे बाब करते हैं भगस्तन की नेतत्वे पंजाब के किराधी कारियों ने 27 दिसंबल 1928 पर लाहोर के ततकालीन सहाइक पुलिस कप्तान सांडर्स की गोली को गोली मार्दी पबलिक सेक्टी विल के पास होने के विरोध में आठ अपरेल 1930 को वटू किस्रदत देवं भगस्तिग ने दिली में सेंट्रल लेजिस्टलेटिव असेमली में खाली बेंचों को गवठेका उन्मी सो उनतीज में कॉंगरेस लाहोर अधि विसन में कॉंगरेस ने उन स्वराज का अतना लक्षे मोससर किया कॉग्रेस लाहोर अधिय दिली थ्यादर रखेंद्फिय इस अदिश्ताट पंडि जवाहलला नहलू कर जागवर अधिविशन की 31 दिसंबर 1937 को रात में 12 बजी जवाहला नहिनुने रावी नदी के तर्फन नौ गेद तरंगे जंटे को फेराये इसी दिन 26 जन्वरी इसके साथी पितेग बर 26 जन्वरी को सुतत्त दिवस रूप के रूप में मनाये जाने की परप्रा शुरू हुई 22-12 मार्च 1930 को गांधी की ने अपने 89 समर्थकों के साथ सावर्वती इस्तित अपने आस्रम से लगवक 322 क्लोमीटर दूर डांडी के लिए विस्थार किया चेपरेल 1930 को डांडी पहुंचकर गांधी ने नमक कानूं तोड़ा सुभाष्चन बॉस ने गांधी जी को नमक चत्यागाय की तोल्दा नेपोलियन के एलवा से फेरिस यात्रा से की थी याद रखिए दांडी मार्च का हुगा 12 मार्च 1930 को निटे और पहुंचेगा चेपरेल 1930 को डांडी पहुंचकर गांधी आंगे दिखते हैं आठ मार्च 1931 को गांधी ने एर्विन पैक्त हुगा इसके बाद गांधी जी ने समया एव्यां दोलन इस्तिकर करें गांधी एर करण आशक पिथम गोल में समयलन 12 नमबर 1930 तीटीय गोल में समयलन 17 नमबर 1932 में याद रखिए तीन नो गोल में समयलन किसमें इंगलेंट पिधार मंत्री चैन्स रेम जे मैंका डॉनाल्ड था डॉक्तर भीम राममेड कर लंडन में हुई तीनो गोल में समयलन 12 नमबर 1932 में अच्छूतों के पितिनी जी की रूम में बुलाया गया किसे भीम डॉक्तर भीम रामममेड कर को तीनो गोल में समयलन 12 नमबर 1932 को पुनहा सविने अयुग्या अंदोलन प्यारम कर दिया सविने अयुग्या अंदोलन अंतिम रूप से 7 अफरें 1934 को बापस लिया गया सविने अयुग्या अंदोलन में पठान सत्या ग्राणियों पर गोली चलाने से गणवाल राइफल्स ने एकार कर दिया 23 मार्च 1931 इसवि को सुखदेयों भागसीन और राजगुरु को फांसी पर लगका दिया गया था कॉंसीडेट है 23 मार्च 1931 को सुखदेयों भागसीन और राजगुरु को फांसी दी गई थी याद रखिए मई 1934 को कॉंग्रेस सोसलिस्ट पार्टी की स्थापना में 1949 में महत्मा गांधी द्वारब फिस्तावित पिस्त्यासी पठावी सीता रमया को हराकर स्वाष चंद बॉस कॉंग्रेस के अद्यफ चुने गए एक मई 1949 इस भी को सुवाष चंद बॉस में कॉंग्रेस के भीतर एक नए गुट का गठन किया जिसे फारवर्ड बिलोग कहा गया सुवाष चंद बॉस ने सुतंत्ता संगयोस के दौरान फ्री इंडियन लीजन नामक सेना बनाई थी, 13 मार्च 1940 को लंदन में पंजाब के सुनाम नामक स्थान पर किसरदार उधम सिंग ने पंजाब के भूधपूर लेप्टिनेंट गवर्णल डायर को गोली मार कर हत्या कर दी, गांधी जी ने 17 अक्टूबर 1940 को पाव नार में ब्यक्ति गस त्या गया है आंदोलन सुरूटिया, इस आंदोलन के पित्थम सत्या गयी थे विनोवा भावे, दूसरे थे सत्या गयी पंड जवाहलाल नहरू और तीसरे थे ब्रह्मा दत्त, ठीक है तब पहले याद रखिए पिनोवा भावे, दूसरे जवाहलाल नहरू, तीसरे थे ब्रह्मा दत्त, इस आंदोलन को दिल्ली चलो आंदोलन भी कहा गया, 24 मार्ट 1904 इसमें को मुसलिम लीग के लाहोर अधीवेशन में अध्यक्षता करते हुए, मुहमद अली जिन्ना ने भारत से अलग मुसलिम राश्ट पाकिस्तान की माल की, मुसलिम लीग के 1940 दिल्ली अधिवेशन की अध्यक्ष्टा लावाक्स में खली कुझ्ज मानने पाकिस्तान नाम से अलग राष्ट का पिस्ताव रखा वर्धा 1942 में कांग्रेश ने अंग्रेजों भारत छोड़ों पिस्ताव पारत किया 7 अगस्त 1942 इसवी को कॉंग्रिस की बेटे बंबई के इतिहासे ग्वालिया टेंग में हुई भारत गांधी के भारत छोड़ों पिस्ताव कॉंग्रेश कालसंती ने 8 अगस्त 1942 को सुईकार कर लिया भारत छोड़ों आंदोलन की सुरुआद 9 दिसम्मर 1922 इसवी को हुई सवेरे ही गांधी जी एवं कांग्रेस के अन्न सभी मत्मनेता गृपतार के लिये गांधी को पूना के आगा खा महिल में तथर कालकारी के अन्न सदस्तों को एहमद नगर के दुर्ग में रखा गया राचेन प्रिसात को भी नजर बंद कर दिया गया नौ मई उन्निस्तों चवालीस को गांधी जी को जिल से चुड़ा गया आज़ाद हिंद पहुच की स्थापना कविचार सरफ पूच्छ के टन मोहन सिंग के बन में आया आज़ाद हिंद पहुच की फित्थम डिवीजन का गठन एक सेक्टमर उन्निस्तों प्यालीस को केप्टर मोहन सिंग के द्वारा किया गया परंदू है आज़ाद हिंद पहुच का सफलता कुरवक इस्थापनागर सिरे रास बिहारी बॉस को दिया जाता है आक्टूबर उन्डिस्थाटालीस इसभी में सुवाश्चत बॉस को आज़ाद हिंद पहुच का सरवोथ सैनापती बनाए गया आज़ाद हिंद पहुच की तीन बिगेडों के नाम है सुवाश बिगेड, गांधी बिगेड और नहरू बिगेड महिलाओं के बिगेड का नाम था लच्मिवाई रेजिमेंट, आज़ाद हिंद पहुच का ज़ंडा कॉंग्रेस के तरंगे की भाती था जिस सिफर दहाडते हुई स्थेर का चिन्द था आठ नामबर उननीस सो तैतालीश सीशवी को जापान में अन्वान और निकवायद दुईव समूख सुवाश बॉस को सौप दिया नेता जी ने इसका नाम क्रप्सा सहीद दुईव और सुराज दुईव रखा ठीक टोपियो जाते हुए फार मूसा दुईव के पास अचानक हवाई जहाज में आग लग जाने से सुवाश्चंद बॉस 18 अगस्त 1945 इस भी को मारे गए परन्तो इस दुगटना को अभी तक प्रमाइड नहीं माना गया तो याद रखिए सुवाश्चंद बॉस 18 अगस्त 1945 को फार मूसा दुईव के पास अचानक हवाई जहाज में आग लगने से मारे गए सुवाश्चंद बॉस का जनब 23 जनबरी 1897 इस भी को कर्टक उड़ीसा में हुआ था ठीज जनबरी 1897 आगे बात करते हैं आज्याद हिंद फोच को गिरत तार अधिकारी पीके सहेगल करनल गुरू दयाज धिलन मेजर सहन वाजखा पर राजदुरहों का आरूप लगाकर दिल्ली के लाल के लिए पर नवंबर 1945 को मुकद्मा चलाए गया वायस राय ने इसकी सजाबाब कर दी इनकी तो याद रखिए किस-किस पर चलाए गया था दिल्ली किलाल के लिए पर मुकद्मा पीके सहगल कर्मनल गुरुदयाल धिल्ले मेजर सहन वाजखा आजाद हिंद पहुच के अवियक्तों की तरफ से तेहेज बहादर सप्प्रो जवाहलाल लहरू भोला भाई देशाई एवं के एन काटजू ने फेर भी की थे क्रांची में 20 परवरी 1946 को बायुचना के कुछ सेंकों ने 25 सरकार के बिदरोत हर्ताल कर दी बंबई डाहूर दिल्ली में भी यह से की फैल गई इसमें लगवग बाउन सो सेंकों ने भाग लिया इसकी फिरमुकमान ती ही भारतिय और अंग्रेज सेंकों में बराबरी का वे भार किया जाए नौसेना बिदरोत 19 परवरी 1946 को मुंबई में आई एनस तलवार नामक चहाच के सेंकों द्वारा किया गया था पांच जार सेंकों ने आजाद हिंद पहुंचके बिल्ले लगाए इन्होंने भी बराबरी की मांग की केबिनेट मिसन योजनाप को मुसलिम ल तो याद रखे मुसलिम लीग ने 6 जून 1946 और कांग्रेस ने 25 जून 1946 को केबिनेट मिसन के योजना को सुईकार किये जाने के पश्चार समीदान सभा के निर्मार के लिए हुए चुनाओ जुलाई 1946 में कांग्रेस ने 214 सामान स्थानों में से 205 स्थान पराप्त किये मुसल मुसलिम लीग ने 16 अगस्त 1940 को सीधी कारवाही दिवस मनाया कम मुसलिम लीग ने 16 अगस्त 1940 को सीधी कारवाही दिवस मनाया 27 मार्च 1947 को मुसलिम लीग ने पाकिस्तान दिवस के रूम में मनाया जब हालाल नहरू के नितत्त में अंतर्म जंकार का गठाम 2 सेप्टमबर 1946 को हुगा 26 अक्टूबर 1940 को मुस्लिम लीग ने अंतर्म सरकार में संभिलित भी पांस सादस 26 अक्टूबर सुदंत्त प्राप्ति के समय कोंग्रेस के अद्श कों हों ते जे के जेवी कि पलादी मुक वेरि करने के कारण फडेंद घोश की हत्या बैकुंट सुलक ने सुकल ने की थी महत्मा कांधी द्वार एस्थाफित हरी जन्स सेवक संग के सास्थाफब अध्यक्स थे घंस्याम दास बिड़ला गांधी जी ने कॉंगरिस की सदस्था थे दो बार त्याग पत्त दिया 1925 में और 1930 में गांधी जी ने कॉंगरिस की सदस्था से दो बार त्याग पत्त कपकप दिया तो 1925 और 1930 बाटो और बाटो और छोडो पनारा लीग ने दिसंबर उनिस्सो त्याइटालीज में करांची अधिवेशन में दिया कॉंगरिस का पिथम बेटिस अध्यक्ष कौन था जार्ज यूले मैं देश की वालू से ही कांगरिस से भी बड़ा आंदोलन खड़ा कर सकता हूं यह महतुमागांदी ने कहा था डंडा पौज का गठन पंजाब में चमंदू इपने किया था दीन बंदू मित करनाटक नील दरपन नील की खेती करने वाल लोंपर हुए अत्याचार का उले है रस्टवादी अहे रार आंदोलन मैहर उलहक न नाय करने की थी निरकारी आंदोलन की सुर्वाद दयाल दासने की थी ब्रह्मा समाज का इतीपात देविंदना ठापुर ने तेयार किया देव समाज की सल्तावक्ते सिव नारायण अगनी होती वरों इस्तरी सवा के सलस्तिक स्थाफना कलकत्ता में हुई थी भारत भाद्य के लिए यह नारा दिया आर समाज में अखिल भारतिये किसान सवाकिस्ता अपना लखनग में हुई थी जाद रखिए स्वामी बेवे कंद ने 1893 में में सिखागों में 20 से धरम संबिलन को संबोरित किया था दिल्ली सडेंद केस में दिनानात के द्वारा मुख्वेरी की गई थी अलीपूर केस में सरकारी गवा नरेंद गोसाई बने थे सबसे कमों में फांसी की सजा पाने वाली करांती कारी खुशी राम बॉस थे याद रखे सबसे कमों में फांसी की सजा पाने वाली करांती कारी खुदी राम बॉस थे इंकलाव जिन्दावाद का नारा भगस सिंग न दिया सहीत आज़म कि नाम से भगस सिग को जाना जाता है भगस सिंग को फांसी की सजा सुनाने वाले नयादिशते जे सिंग हेल्टन सबके लिए एक जाती एक धरम एक इसर का नारा स्री नारायन गुरू ने दिया था सवर्ण हिंदू की फांसी बात कॉंग्रेस करके कॉंग्रेस का चरेट निरूपन मुहम्मद अली जिन्दा ने किया था मैं किरांती कारी के रूम में कार करता है या कतन था जवालाल नहिरूजी का महत्मा गांधी रवेंक टेगोर ने सरप्तितं महत्मा का तो तो यादर कि महत्मा गांधी ईसे भेल कोams राक्ष्ट किता किसने कहा था सुवास्चन्द भॉस ठेव बल्ला भाई पटल को सरदार की उपाधी बारदोली सत्या ग्रह की सफलता के बाद वहां की महलाओं की और से गांदी जी ने प्यदान की थी सरदार की उपाधी बारदोली सत्या ग्रह की सफलता के बाद वहां की महलाओं की और से गांदी जी ने प्यदान की थी सुवास्चन्द भॉस को सरप्रितम नेता जी एडॉल पर हिटलर ने कहा था गोखले अध्यात्मिक राजनेतिक गुरू किसके थे एम जी गोखले के अध्यात्मिक एवम राजनेतिक गुरू थे एम जी रहणाडे महत्मा गांधी के राजनेतिक गुरू कों थे गुपालकिश्न गोखली सुवास्चन्द भॉस के राजनेतिक गुरू को थे देश बंदो चितरंजन तास बारत का किसे कहा जाता है सदार पल्लब भाई फटल को सुद्धी अंदुलन के प्रवत अक्कों थे स्वामी दयानन सरसुती उन्नीस भी सताबदी के भारतिये पुनरज यागरण का पिता राजाराम मुहन राय को कहा जाता है अखिल भारतिये हरजन संग के स्थापना महत्मा गांधी तहुम नकी थी चेव गांधी को अड़न अंघन, फचीर कहा था राश्छी है विवासा स्वामी विवेका दंद से संबंध को यंग बंगालांदूय लगा प्रवातक को था विविएन-डेयरी जीऊ यंग बंगालांदूया विवेएन security अंधि बिभाणी के सथा पारित किया भारत के पितावाई ग्रेंट ओल्ड मैन ओप इंडिया दादा भाई नोरी जीव के कहा जाते हैं गोपाल हरी देश्म को लोग हितवादी के नाम से भी जाना जाता है बिना ताज का वास्था है सुरेंद नाथबनर जी को कहा जाता है A.O. Hume को हर्मिट और सिमला कहा जाता है A.O. Hume ने 1885 से 1907 तक कॉंग्रेस के महामंत्री रहे कॉंग्रेस के पिताम मुसलिम अद्देश थे बदुरुद्दीन तेव जी रोलेक्टिक को बिना अपील बिनाद बकी तथा बिना दलील का कानून कहा गया मुहम्मद अली और सौकत अली ने 1920 में खिलाकल अंदोलन की सुरुवात की थी तीनों होल में सम्मिलन में भाग लेने वाले भारतिय नितागों थे लॉक्टर भीब राव मेड़कर 22 दिसंबर 1949 कांग्रेस मंती मंदल ने सामूरी के रूप से त्याकपत दिया था इस दिन मुस्लिम लीग ने मुक्ती दिवस के रूम में मनाया था पाकिस्तान सब्द का जनम दाता को था चौदरी रह्मत अली याद रखे कई बात पर इच्छाओंगों पूचा जा चुका है पाकिस्तान सब्द का जनम दाता को था चौदरी रह्मत अली गांदी जी ने किफ से पिस्ताव और कहा था कि वह यह एक आंगे की तारीक का चेक जिसका बैक iley夏 होने वाला है ठीक है Noricalime लिष्ट पोस्ट डिदेट्टिट डिटेक्टिग चेप संदोल इंडिपेंडेट्टेण्स और इंडियाओ कि स्थपना जवाहलाल नहरु और शुवार्षन बोस ने इंडिया इंडेपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडें सब्सक्राइब कि राष्टिये सुतंतता अंदोलन के दुरान को कुख्यात सेलूला जेल के अन्दमान में स्थित्थ आरे महला सवाकिस्तावना पंडिता रामावाई ने की थी अब बात कर लेते हैं हम लोग वहां तीये राष्टिये आंदोलन से समधित महत्पूर्ण संगठन यह उन संस्था हैं तो यह वो ही संस्था है और यह गए हो गए इस थापना भर्स संस्था पर बात करते हैं एसी आर्टिक सुसाइटी इसकी स्थापना हुई इसकी स्थापना की इसकी इसी आर्टिक स्थापना इसकी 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 दालांदुलां 1826 हेन लुई लुई वीवियन डेरू जीयो ब्रह्मा समाच 1828 राजा रांग मुहन राय तत्य बोधनी सवा 1849 देविन्दनाठ ठाकुर फिर हमारा बेटिस साथ चनिक सवां 1843 दादभाई नौरोजी परम हंस मंडली 1844 में गोपाल हरीदेश मुख में रहनु माई मजदायान सवां 1891 दादभाई नौरोजी नकीश की इस्ताबना वालिका विद्याले बालिका विद्याले 1871 आध एकाउन इंक्याउन जिवतिवा फिलेने ऐसी की स्थावना मोहुमंद मोहुमंट डन इंगलो लेक्तरीरी ससाइटी 1863 अग्दौल लथीज परम्हें इसकी स्थावना की साइंटिफिक ससाइटी 1864 सर्शेद एहमद खाने की इसकी स्थावना इस्ट इंडियार एसोस प्राथना समाज 1866 सभाइब नोर्व जी ने किस्ति पूर्णा सारव जी निक सभाइब 1866 एजी रनाडे ने की प्राथना समाज 1866 केश्व चंद के सहयुग से एम जी रनाडे पात्माराम पांडु रग पांडुकर देविंदनाट ठाकर आधी ने की थी पिर बात करते हैं वेद समाज तो 1866 आचार केश्व चंद सेंग सत्य सोदक समाज 1873 जेतीवा फुले ने किस्कि अलीगर मंडन डन एंगलो और इंटर कॉलेज 1875 सर्फ सेयद अहमत खाने किस्कि इंडियन लीग 1875 सिसिर कुमार घोस ने किस्कि स्थापना आरे समाल अधारे समझ दयानन सरसुती ने स्किस्थापना गीं इंडियन एस्सोसीएशन 1866 आंगंद मोहन बोस और सुरेंद बनर जी ने किस्कि इस्थापना थियो सवीकल सोसाइटी 1888 मेडम बिलाट वस्की एउट करनल अलकाट ने की यूनाइटेड इंडियन कमेंटी 1873 बेयोंच अंदत बनर्जी नेगी बार्तिय राख्टिय कॉंग्रेस्ट 1850 में एओ यूम नेगी फिर आतार गॉंबी प्रेसिडेंसी एस्सोसियेशन 1850 फिरोज मेता तेलंग एवं तेव जी नेगी वेलूर मट 1880 स्वामी बेवेकानन्द ने इंडियन सोसल कॉंफरेंस 1880 में महादेव गोविंद रनाडे सार्दा सदन 1899 नवाती रामाबाई ने कीज की स्था रामकिष्ण विसन 1870 स्वामी बेवेकानन्द ने कीज की अभीनो भारस स्था 1904 बिनायक दामुदकर दामुदर सावरकन ने सर्वेंट ऑप इंडिया ससाइटी 1905 गोपाल किष्ण गोखले ने कीज मुसलिम ली 1906 आगाखा एवं सलीम अनला कुल लाने की स्की स्था अनुसीलिनी समिती 1907 स्री वरेंद गोष्ण वूपेंद दत्त ने की सोसल सर्विस ली 1911 स्री नारायन वलहार जोसी ने की विस्वार्दी 1912 रभिना टेगवर ने की स्की स्था अभी गदर पार्टी 1903 ने हर्दयाल कासी राहम ने की स्की हिंदु महासवा 1915 मदन मुहनमाल विये ने इसकी इस्थावना की हम रोल लीग तो 1916 तिलक एवन एनीवेसेंटर ने की वीमेंस इंडिया एसोसीएशन 1917 में लेडी सदासेव आयर ने की खिलापत आंदोलन 1919 अली बंदु ने संस्थापक थे इसके अखिल भारतिये ट्रेडीर्मियन 1924 एम चोसी इसके संस्थापक थे सवराज काईटी 1923 में मौतिलाल नहरु याव चितरंजन दास इसके संस्थापक थे हिंदुस्तान रिपब इसकित हितकार्णी सभा 1924 बी आर अम्बेड कर जीने इसके संस्थापक थे राष्टिय समसेवक संग 1925 डॉक्टर हैड गेवाल नौजवान सभा 1926 भागस सिंग छवील दास इसपाल हिंदुस्तान सोचलिस्ट रिपबलिकन एसोसीशन 1928 भागस सिंग ने इसकी इस्थाप खोदाई शित्मत गार 1930 अग्दुल गफ़ार खान इसकी इस्थापना की हरीजन सेवक संग उडे 1932 में महत्मागांदी संस्थापक थे इसकी सुतंत सेर्मिक्स पार्टी 1936 बी आर अम्बेड कर इसके संस्थापक थे फॉर्बर्ड गलोग और 1949 सुवाश्चन्द बोस इसके संस्थापक थे आजदमिक्स49 राजविहारी बोस इसके संस्थापक थे आजदमिक्स संगटन थे संस्थाइं और जिस सर में बने वह भी और संस्थापकों को देख लिए आंने कि छलिए तो बात करते हैं मों भार्तीय राट्टिय है आंदोलन से संबंदि इन और न अंदोलन में स्ट्राइब सेभ्याइन पर रहे वह हेंगेक में संबंदिक के बात करें करें इसकी सथापनप Agriculture ही य में बबनूब भी थी फिराया बंग भंग आंदोलं इस सौधिसी आंदोलं 1905 में हुआ बंगाल के विभाजन में के विरुद्ध में आया था है मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 आगा खां एवं सलीहीं उल्ला खाने धागा में की फिराया कॉंग्रेस का भी भाजन 1907 नरम एवं गरम दल में भी भाजित हुई सूरत फूट फिराया हुम रोल आंदोलं 1916 तेलक एवं एनीवेसिंट ने सुरूं किया था है फिराया लगनव दिसंबर 1916 कॉंग्रेस तथा मुस्लिम लीग के भी समझता था है फिराया मॉन्टेग्यू गोष्णा 20 अगस्त 1970 भारतिय मंत्री लॉर्ड मॉन्टेग्यू ने गोष्णा की थी रोलेक्ट एक्ट 19 मार्च 1919 काला कानुन भी का जाता है जिसके अंतर के किसी भी व्यक्ति को स संदेह के आदार पर गैक्तार किया जबता है फिर आया जलिया वाला बागत्या कंड हुआ 13 अप्रेल 1929 को जनरल डायर ने इसमें सामिलता है इसने किया अमरस्तर खिलापत आंदोलन 1919 सौकत ली एवा मॉम्माद अली ने हंटर कमेटी की रिपोर्ट बिकासती 28 माई 1920 को जलिया वाला बाग से संबंदेथ थी है कॉंग्रेस का नांग्पुर अडिवेशन दिसम्बर 1920 में असहेव आंदोलन का विस्ताव पारित हुआ है असहेव आंदोलन तो यह एक अगस्त 1920 से शुरूंगा इससे संबंदेथ ब्यक्ति थे महत्मा गांदी चोरी चुराकांड पांच परबडी 1922 गोरफ पुर्ज लेके उत्रक्देश में इस गटना के बाद असहेव आंदोलन बापस ले लिया गया था स्वराज पार्टी के अगठन एक जन्मरी 1923 मौतिलाल नहरू और चितरण जन्दास न किया हिंदूस्तान रिपबलेकन एस्सोसियेशन ओक्टोबर 1926 सचेंद सन्याल साइमन कमीशन की न्युक्ति आठ नमबर 1927 जौन साइमन की अध्यप्स्ता में सास्त दस्तिया आयुक क पगठन किया गया तो आगे बात करते हमनों साइमन कमीशन का भारत आगमत तीन परबढ़ी 1923 भारत में लाला लाज पत्रायट की नितत्त में विरोद में उनकी लाटी पर हुआ हुआ उनके उपर नहरू रेपोर्ट अगस्त उनिस वट्थाइस पंडित मौलतीला नहरू की अध्यक्ष्तम बारदोली सत्य गया आप्टूबर उनिस वट्थाइस गुजरात के खिसानों की का लगान विद्धी के विरोद में सर्दार बल्ला भाई पटल की नितत्त में अन्दूलन हुआ लाहूर 17, 8 अपरैल 1929 भागस्तीं वट्थाइस असेमली में पंप एक उनिस पंडित का लाहूर अधी मिशन दिसमबर 1929 उन्षदाद स्वाधिंता की का प्ष्ताव शाधिंता दिवस दो जन्वरी 1936 जन्वरी के स्वाधिंता दिवस के रूमें मनाने की खोश्ना की गई आगे बात करते हैं नमक सकते आगें ये वारे मार्च 1930 से मार्च अपरेल 1930 तक महतुमा कांदी द्वारा सावर्वती आश्रम से डांडी जाकर नमक बनाकर नमक कानून काउलिगन करना सामिनताज में सभीने एव ग्यांदुलन सभीने एव ग्यांदुलन की सुरुवात हुई पितमगोल में समेले बारे नमबर 1930 पिधानमंतरी मैक डॉनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आईजित किया गया था गांदी इर्विन सम्झोता आठ मार्च 1931 को मत्मा गांदी एवं बायर वायसराय इर्विन की मत्य संपन तता सभीनाय एक्या आंदूलन इस्थखत करने की गोश्णा की गई इसमें फिर आया दुदियर गूल में सल मेलन पिर साथ सेप्टमबर 1931 गांदी जी ने संबिलन म में भाग लिया थ्रायक कम्यूनल अवर्ड शंपदायक पंचाट 16 अगस्त 1932 मैं मैंक डॉनाल्ड द्वारा फित्तक पित्ती निदित्य पिदान करना फिराया पूना पेक्ट सेप्टमबर 1932 गांदी जी और डॉक्टर अंबेड कर के वीच एक समझता हुए जिसके संपद सब्सक्राइक पंचाट में दलतों के लिए प्रहांतिय विवस्थाभी का सभाव में करब में में एकत्तर इस्थान सुरक्षत किये गए थी जो बढ़कर 148 सदी गये तितिये गूल में सम्मेलन 17 नवंबर 1932 इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं किया कांग्रेस सोचलिस्ट का गट्र माई 1934 जयपेकास नारायन मेनू मसानी और सम जोसी कोंग्रेस सूचलिस्ट पाइटी का गट्र माई 1934 जयपेकास नारायन मेनू मसानी सम जोसी आगे बात करते हैं होरवर्ड विलोग का गठन एक माई 1949 इसे संबन दें थे सवाश्चन्द मुक्ति दिवस 22 दिशंबर 1949 मुसलिम लीग के द्वारा कॉंग्रेस मंदी मंदलो के त्यागपत पर मनाय गया था हूँ पाकिस्तान की मांग की बात करें तो 24 मार्च 1940 को मुसलिम लीग के लाओर अधिवेशन में एक मांग की गई अगस्त पिस्ताओ आठ अगस्त 1940 वासराय लिन लेत्गो के समय में हुआ है किप्स मिसन का पिस्ताओ मार्च 1942 इस्टीफर्ड किप्स कि भारत छोड़ों बंदो पिस सभी राजनितिक दलों का सम्मेलन था है नौसेना विद्दूर 29 फरवरी सरी 19 फरवरी 1946 यह मुंबई में हुआ पिद्धान मंतिली एटली की गोशना 15 मार्च 1946 भारत को स्वतंत करने का स्वासन दिया है केमिनिट मिसन का आगमर 24 मार्च 1946 वैटिस मंतिमंडल के तीन सदस्टों पैंतिक लॉरेंस सर एश्टीफर्ड किप्स पैंतिक लॉरेंस सर एश्टीफर्ड किप्स एवन एप बी एलेक्जेंडर का भारत आगमर केमिनिट मिसन योजना का पेकासन 16 मैं 1946 को हुआ थिराया पिद्ध्यक्च कानरवाही दिवस 16 अगस्ट 1946 मुश्लिम लीजग्वारक बना गया थि अंत्रिम सरकार का गठन साथ अंत्रिम सरकार का गठन दो सेप्टमबर 1940 को नहरू पिधानमंत्री बनेश में मांट बेटन योजना 3 जून 1947 वाइस राय मांट बेटन भारत विभाजनिक योजना रखी स्वतंतिता की तुराप्ति 15 अगस्ट 1947 भारत स्वतंतिता दिनियम द्वारा भारतिय गर्दंत की स्थापना 7 जनवरी 1950 डॉक्टर राजिन पिसाथ इत्वराश्ट पती बनेग अब बात करते हैं भारत के महांस सहीदों के बारे में ये नाम है उनके सम्मंदित गटनायन और सजाय ठीक तो सबसे पहले बात करते हैं खुसी राम खुदी राम बोस की तो 1908 में सैसन जग्ज गैंस फोर कि गाड़ी पर बम फेकने के कारण बेड़ी रिलिविस्टेशन पर ग्रत्तार हुए जे और 11 अगस्त 1908 को फांसी दी गई ने तो याद रखिए खुदी राम बोस को 8 अगस्त 1908 को फांसी दी गई थी प्रे अस्फा कुल्ला खां तो 19 अगस्त 1925 इजवी को का को दी डाक गाड़ी डकेंती केस के अभियोग में गिरख बंदी बनाये गए और 18 दिसंबर 1927 को फांसी गई ने फिर हैं उधम सीन 23 मार्च 1940 को सर माइकल ओडायर को केक्स टन और लंदर में गोली मारने के कारण गिरखता हुए 31 जुलाई 1940 को फांसी दी गई ने फर बात करते हैं लोग भाकस्तिन तो सांडर्स की हत्या एवं आठ अप्रेल 1929 इसवी को केंदी ये विधान सभाव में बंफेकने के के आरव में ग्रफतार हुए संडर्स की हत्या के केस में मौत की सजा गई ने 23 मार्च 1930 को फांसी बात के साथ बात करें तो बगस्तिन के साथ के केंदी ये सम्हीली में बंफेकने के आरव में ग्रफतार हुए थे वन्हें आजीवन का रवास का दन्द मिला वटू के सरफ दत्त हुए फिर बात करते हैं चंद सेकर राजाग जी की तो काकोरी डागगाडी डखेंती केस में कि मुख अभियुक्त तथा अंग्रेजी सरका मैंने जिन्दा या मुर्दा पकड़ने के लिए 30,000 रुपे को रुक्सकार की गोशना की थी 27 फरवरी 1931 को अलफेड पार किलावाद में सहीद हो गए 27 फरवरी 1931 को फिर बात करते हैं मास्टर अमी अमी चंद दिल्ली सडेंद के प्रमों के क्रामतिकारी अमी चंद फरवर 1931 को चार साथी में पसाजने फासी देगी फिर अबद बिहारी और अबद बढ़ाई दिल्ली सडेंद केस केस और लाहोर बमकांड के आरोब में फरवरी 1934 में बंदी बनाएगे 8 माई 1931 को फासी देगी मदललाल धिंगरा एक जुलाई 1909 इसवी में कर्मा बिलियम करजन वैली की हत्या करने के कारण गरफतार किया गया और 16 अवेस्थ 1909 को इन्हें फासी पचड़ा दिया गया दामोदर चापे कर 22 जून 1897 में इसवी को फिलेग कमिशनर रेंड और लेटिनेंट एयर स्टर्ड की हत्या की सेल्कले में अपने भाजियों के साथ गरफतार में रेंड एंड एवं एयर स्टर्ड की हत्या एर्यूपीय की पित्थम राजिनतिक हत्या थीश्तों अठारे अप्रेल 1897 को फासी के तक्ते पर चड़कर सहीद होए इनके भाई वालकिष्म चापेकर को 12 मई 1899 तथा बासू देव चापेकर को 8 मई 1899 को फासी पर लटका दिया गया तो राय राजगुरू 17 दिसंबर 1928 को सांडर्स सांडर्स की हत्या में भाग लेने की पारण 30 दिसंबर 1929 को पुना में एक मोटर गयराज में गरपता हुए वो 23 मार्च 1931 को केंदिय जल लाहर में भगस्तिंग और सुकदेव के साथ फासी दे दी गई ने फिर बात करते हैं वासुदेव बलबंत फड़के एक सस्तक्त सेनाग बनाकर बेटिस सरकार की बिरोद का बिरोद करने की कारण 21 जुलाइं 1889 में को गरपतार में इन्हें काला पानी की सजार के सिलसिली में अधर में आमरा ठंसन करके 17 फरवरी 1883 में ने पराण तरग दी परें कारतार सी सरावा तो इक गदर पार्टी के सक्रिय कार करता हो लाहो सेनिक सडेंत नेता यह से गरपतार किये गए 16 नवंबर 1915 को फासी के धक्ते पर जोलते हुए सहीद हो गए करतार सी सरावा फिर बात करते हैं राजेंद लहीडी लहीडी यह दर्चड़ेस और वम कांड तथा काकूरी काकूरी डाग गाड़ी टकें थी कांड के सिलसिले में गरपतार हुए 17 दिसंबर 1927 को गोर्णडा की जिल में ने फासी दिगे तरह अनंद कनहरे नासिक के जैक्सन हत्याखन के प्रमुक अवियुक्त होने के कारण बंदी बनाए गया वह 19 अपरेल 1910 को इने फासी दिगे 21 अक्टूबर 1943 को सिंगापूर में आजाद भारत के आस्थाई सरकार की स्थापना की घोष्णा की तथन जापानी सेना की साहता से अन्वान एवन उन्हें को वारत दूइत पर अधिकार करते हुए 24 में भात्तिय सीमा के इंफाल चेत्मां तरवेश लिया 18 अगरस्त 1945 को बायुयं दुरगटना मेंड की मित्ति होगे प्रंतु इस दुरगटना को अभी तब प्रमार्डित नहीं माना गया फिर बात करते हुए विश्णूंगड़ेश वेंगल 23 मार्च 1915 को विस्पोटक ब मेदनापूर के जिला मजिश्टेट वर्ज बर्ज पर गोली चलान के आरूम में 2 सेप्टमबर 1923 को गरफतार में 26 ऑक्टूबर 1934 को पासी पर लटका दिया गया ने को साल कौवर 9 ऑक्टूबर 1942 को बेटिक्स सेनेट गाड़ी को पट्री से उतारने के संद्रम में गरफत दिए त्रे असिद भट्टाचारी कि इना 13 मार्च 1923 को हभीवकर जमें वी डाक्ट लकेती तथा हत्या के अनुमामलों में मामलों में मामलों के सिलसले में गरफतार किये तो दो जुलाई 1934 को सेहटल शेल सिलहट जेल में रफासी दिए बात करते हैं जगन्नास सिन्दे के बारे में सोला को ठाने पर हुए रामले का अभियो लगा करने बंदी बनाए है वो बारे मार्च जन्वरी 1931 को इने फासी दिए हरी के सन्थ 23 दिसंबर 1930 इसवी को पंजाब के गवर्ना पर गोली चलाने के आरों में गरफतर किये नौ जुन 1931 को इने फासी तरह सूर सें 18 अपरेल 1930 इसवी में चटगाओं इस्तिद बेटिस सस्तागात पर आकमण में भाग लेने के कारण गरफतार हुए और 11 जन्वरी 1934 को इने फासी दिए लाला लाच पत्राय सत्तरह नौंबर 1928 इसको इसवी को साहिवन कमीशन का पिरोद करने पर पुलिस के द पीने के बाद उनका दियान हो गए चलिए तो आप हम देखते हैं भारतिय सुतंता आंदोलन के पिर्मों को बचन एवं नारे तो यह हो गए बचन या नारे और जिसना यह बुला है नाम हो गया इंकिलाब जिंधाबाद किसने का अधा बहकर सिंग्ध ने नारा दिया था करो या मरो किसने नारा दिया महत्मा गांडी जी ने जय हिंद किसने नारा दिया सुभास चंदवास पूर्ण सवराज किसने नारा दिया पंडिज जवाहालाल नहरु ने हिंदी हिंदू हिंदूस्तान किसने नारा दिया भालतेंदू तेंदू हरिश्चंद ने कि बीदों की ओर लोट लोटो किसे यह सद्गिसने का दैहार नंदय सरस्र शती जीने आराम हर और किसुने क्या इजपंडिज्वह दाल नहरों किसने किसने का महतमागान्दी झाल से चुनक महतमागान्दी झाल जवान जयकिसान किसंने नाझय है 1965 प्पाकरस्तानियों piece go टंटमक मारूफ रंगयों को भंगल पांडे करतbay जयचा किसका ना रहा था विनोवा भावे का गर्म्दुय किसका था सर्दार पल्लभाई प्टेल्टी का संपूर क्रांती गिसका नारा था जैभीकाउस नारायें वित्तुब विजैई विष्शत्रहंगा फ्यारा किसका नारा था स्याम लाल गुपता फार्सतकर वनदे मात्राम किसका नारा था वाकिम चंद चतरजी जनगड मनं, अधे, नायक ज्यहें, किसका नारा था? रवेनाट टाइकोल। समराज बात का नाशुक किसका नारा था? भागस स्मर्यूर। सुराज वात अध्यक्ताइच हैंच्छा Zoo Talk किसने का? वालगंगाथत तिलबने इस ह करनाप ज़रगेंची की दवन्म। इंदोस्तान हमारा किसने एक ग्लाव एकवाल ने तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आ जादी दूगा किसका नारा था सुवाश्चंद वॉस्प साहिमन कमीशन बापर जाओं किसका नारा था लाला लाजपतराई मेरी लाठी मेरी सिर्फ लाठी का एक एक फ्रेहार अंग्रेली सासन के तावूर की की सावित होगा यह किसने कहा था लाला लाजपतराई है मुसल्मान मूर्ग थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांगी और हिंदू उनसे भी मूर्ग थे जो उन्होंने उस मांग को ठोबरा दिया एक इसका वक्तब बथा अपूल कलाम आजात का थे वे नारे थे प्रुमुक अब बात करते हैं सुतंता अंदोलन से सब्मदित महत्कू आपर अबिव्याच दस्काफ कमे ढ़ें और लीडर हिंदूस्तान किस किति थी मदनमोहन माल वियरग ऑफ關係 अभिवदर लीडर हिंदूस्तान mother माल वियर इंडियन मेर्ट क्वाम बोधने किति सटेसरय और हैं डेमिपैंटेट्टि क्सकिती मोंती डाल नहरों की आज प्राजिवे की थी कामरेड हमदर्द किसकी थी मुहम्मद अली जिन्ना की के स्री मराथी दा मराथा अंग्रेजी गीता रहस इसके संपादक कुन थे इनके बाल गंगाधा तिलग करम योगी युगामतर बंदे मात्रम लाइफ डिवाइन सावत्री इन सबके संपादक कुन थे अरियर्ध गोष्ऑ इनके संपादक क्यों थे नेशन के गोपाल किस्न गोखले बंगाली ये Chanel, वंगाली ये इन अते इंसे इन मेकिम इसके संपादक सुरेंद नातबनर जी थे इनके भवानी बंदे कमतिय संपादक के रहत बैंद गुमार गोष् नव जीवन हिंदु स्वराज माई एक्सप्रिमेंट वित प्रूद इसके इन सब के संपाथ लिएकत मातमगांति संबात को मोधि इसके संपाद कर राजराम पूहन राए सुम पिकास इसके संपाद कि इसर्चंद विद्या सागत अमरत बाजार पत्तिका इसके ते सिसीर कुमार घोष वर्नाकुलर फ्रेश एक्ट के कारण को अंगला से अंग्रेजियों में प्रिकासित होने लगाल रंगलाय कामन बील न्यू इंडिया इसके संपादक थी एनी वैसेट त्री इंदोस्तान इसके संपादक लेकप थी तारगनाथ दास दारिगुस्प रिवुलियू सिनरी इसके सचन्दनाथ सन्याल पोवर्टी एंड अन्वेर्टिस रूल इन इंडिया रस्ट गुप तूर इसके संपादक थी दोनों के थी लाला सुरी दादा नौरोजी अन्हेपी इंडिया लाला लाजपत राई इंडिया वीवन्स फीडम गुवारी खातिर अल हिलाल इसके संपादक अगूल कलामाजा डिस्कवरी ओफ इंडिया गिलर्प शेज ओफिट वाल्ड इस्ट्री मेरी कहानी इसके संपादक थी चवाहलाल नहरू हिंट्स पोर रेल कल्चर इसके संपादक लाला हर्दयाल इंडिया अन्रेश्ट इसके संपादक सर्वेलेंटाइन श्रूल इंडिया फोर इंडियंस कौं थे चितरन्जन दास इसके संपादक वार ओफ इंडियंस इंडिपेंडेंट डेंस कौं थे बीर सावर करने लिखाते हैं त्रे अंगली है वोम एंड दावल्ड एवन गीता अंजली रवेंडाक टेप ठाकोर याद लख लख लिए गीता अंजली के लिए इन्हें नोबल प्राइज भी मिलाए नील दरबन दीनवंदू मेत्र सोजे वतन करंबूरिवी सत्रण्य के खिलाड़ी एपुस्तक लिए की प्रेम चंदने वांगे दरा तराने हिंड किसमें लिए मुहम्मद इकवालने भारत भारती किसमें लिए मैथली सरन गुप्तने भारत दुरदसा किसमें लिए वारती हैंदू ह्रिष्चन कॉंग्रेस कर किसमें लिए पट्टा भी सीता रवेजा सत्यार्थ प्रकास किसमें लिए दयानंद सरस्चिति इंडियन श्टेगल किसमें लिए स्वार्चन बॉसली आनंद मट देवी चोधुरानी बाकिंचन चटोपाद्यार राजारा मुहन राय कुभारतिये पत्तिकार्था का अगदूद कहा जाता है 1821 में उन्होंने बंगाली सप्ताहिक संबाल को मोदी और 1822 में थार्ची में मिराल उल अकवाद परम किया अब यहीं देख लेते हम लोगों उपादी प्राप्त करता इवं दाता ठीक उपादी प्राप्त करता और ये दाता जिसनों नदी गुरू उपादी ये गुरू देव रवेंडा टैगोर को किसन दी थी महत्मा गांधी नदी महत्मा गांधी को उपादी किसन दी थी महत्मा की रवेंडा टैगोर नदी याब रख्ये गुरू देव रवेंडा टैगोर को गुरू देव की उपादी महत्मा गांधी नदी महत्मा ग चुब्ला बाई पटंगू सघ्भार के उपादी कर्णाले वाल दौली, महलां। डॉक्टर राजन आपशाथ को देश रतन क्यपाद़ी कर्णाले महतमा गांदीली मुहम्माद अली जिन्ना कायदे आजम की उपादी किस्न दी थी महत्मा गांदी जीने सुभास्चंद बॉस को देश नायक की उपादी किस्न दी थी रवेंदरा टैगोर ने स्वामी बेवेकानंद को बेवेकानंद की उपादी किस्न दी थी महराजा खेत डीन महत्तमारांदी को राष्ट किता की उपादी किसमें दी सुवाश्चंद वासली राजा राम मुवर राइगो राजा की उपादी किसमें दी अकबर दूतिया चलिए तो हम बात करते हैं कॉंग्रेस अधिवेशन कब और कहां हुए अधारासो पच्छासी से 1947 तो तो सक्से मेरें हम लोग बात करते हैं है यहां देख लेजिए उपर से फैसा में देख लेते हैं लोग अमरतसर में हुआ 1909 में अमरुत सर में कब हुआ 1909 में यहां मानचित की मैप के साथ से देख लेए ते हम वोब से नीचे, अमरुत सर में में कब हुआ 1912 में लाहौर में कब हुआ 1893 फिर 1900 में 1909 फिर 1912 में तो यहाद रखेए 1893 में 1900 1999 और 1929 फिर यहीं बात कर लेते हैं हम्법 कराची की तो कराची में 2 बार हुए 1923 और 1931 यहाद रखे कराची में 1913 में हुए और 1931 में फिर बात करतेíchphones मेर्त में मेरट में एक बार हुआ, 1946 में, फिर दिल्ली की बात करते हैं, दिल्ली में तीन बार हुआ, 1908, 1923 और 1932, दिल्ली में कितने बार हुआ, तीन बार, 1908, 1923 और 1932, फिर कानपुर की बात कर लें यहीं, तो कानपुर में 1925 में हुआ, फिर यहीं लखनव की बात कर लें, तो 1899, 1916 तो लखनव में तीन बार हुआ और 889 में 1916 और 1936 फिर एलावाद की बात करें तो एलावाद में हुगा 1192 में और 1910 में बाकी पुरा में 1912 में बनारत की बाथ करें तो 1905 में गया अभिहार में हुआ 1922 में गौहाटी में 1926 में रामगड की बात करते हैं तो 1940 में हुआ रामगड में अब बात करते हैं नांगपूर में दो बार हुआ 1891 में हम्रावात्य में हुका 1897 में हैज़पुर में 1837 सूरत में 1907 में हुए पुना में पुना की बात करें तो पुना में 1895 में बेलगामлем इसमें 1924 मैं इसी में गांधी जी ने अद्धस्द تब कीisin केवल एक बार की उन्नीस सो चौविस में बैल गाव में वह थो अब बात करते हैं काकी नाड़ा तो इन्नीस सो थीज अब बात करते हैं कलकत्ता गी तो कलकत्ता में हुआ सबसे जानदा बार 1886 फिर हुआ हुआ अठारे सोनपे फिर हुआ अठाहर सो चानवे उनिस सो ए तो और गुआ हम सहीं त्युक्रिण सो और तो आट आजा सहीं तर वावन निस सो सकत्रहें फिर हुआ उनिस्टो इस कि रहुआ उनिस्टों ऑठाचाट्ञा पेँश। कि वर देख लिए तें कलकत्ता की 1886 में हुगा फिर वह नभवे में अथारे सो नभवे फिर एठारे सो चानुवे फिर उन्नीच सो एठ फिर उन्नीच सो च्छे पर उन्नीच सो ग्यारे में 1970 में, 1920 में, 1928 में और 1933 में दसवार हुआ कलकत्तम ठीड़, अब बात करते हैं बंबई की बात, तो बंबई में हुआ 1885 में पित्थम हुआ था, फिर 1889, फिर 1904, 1915, 1918 में, 1934 में, मद्रास की बात कर लें, तो 1887, 1894 में, 1898 में, 1903, 1908, 1914, 1927 में हुआ, ठीक, अब बात कर लेते हैं लोग, क्रमबाई क्रमब, तो सबसे पहले बात करते हैं, पहला, 1885 में, यह हुआ बंबई में, इसकी अध्यक्षता की थी, बेंचन्द बनरजी में, इसमें बहत्तर पिति निदियों ने भाग लिया था, फिर दूसरा हु नवरोजी ने इसमें अध्यक्षता की, पहला बंबई, दूसरा खलकत्ता, पहले के अध्यक्षते बेंचन्द बनरजी, दूसरे के दादा भाई नवरोजी, तीसरा, 1887 में, मद्रास में, इसमें बदरुद्दीन तेयब जी ने अध्यक्षता की, यह पित्थम मुसलिम अध्यक्षते, अंगला देगें, चौथरा, तो 1888 में, इलावाद में होगा, जौर्ज यूल, यह पित्थम अंग्रेज अध्यक्षता, जौर्ज यूल, याद रखें, इलावाद में, पित्थम मुसलिम अध्यक्षत कों था, मद्रास में हुई थी, तीसरी में, युकल कद्ता हुगा, इसकी अध्यक्षता की सर्फ रोज महेता, साह महेता हुई षाथ ना साथ इसकी अध्यक्षता की नांगप्र में मंद्रास में अल्थेड बेव कॉंग्री समीदान पर निर्माड हुगा इसमें 11 बाव हुगा 1895 में पूना में सुरेंद नात बने जीने इसमें इसकी अध्यक्षता हुग फिर बारह बारह बाव हुगा 1896 कलकत्ता में हुगा था रहीम तुला सयानी ने अध्यक्षता की पहल बार बंदे मात्रम गया गया था कलकत्ता अधीवेशन में याद रहुखिए 1896 में 12 बारह बारह बाव हुगा 18199 अमृवती में हुगा सी संकर नाय ने इसकी अध्यक्षता ही चौद हीएवा बारह बावब अनन्द मोहं दाशन ने हथी अध्यक्षता ही 15 बावा Animation रमेश चंदत नैं इसकी अद्याइक्ष्टा कीते सोरेवा हुआ कि दोम स्रेंध कार्द कमेर और वां में मंद्याइक्ष्टा की future unserem 1903 में मत्रास मैं नाज मोहन गोस्नः指 mount कुछ इसकी अध्यक्षता की, 20 बा हुगा, 1904 में बंबई में सर हेनरी काटन ने इसकी अध्यक्षता की, 21 बा हुगा, 1905 में बनारस में गोपाल किष्णे गोकले ने इसकी अध्यक्षता की, 22 बा हुगा, 1906 में कलकत्ता में दादवाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की, याद कैएई भा हुआ 1907 में सूरत में दॉक्टर काुछ की और राष भीहारी पोस इसके gjच्च थे कॉंग्रिज का कितंपे वाज़ण 1907 इस तो सूरतह्य कर रहे थे धुटर कना कुन कर सकते डॉक्तिट味 मदन:"Mohan Halwi." 26 दा इसके अद säखिष थे चपवीशवा, 1910 में इलाबाद मेुए। गिलियम Byderman," इसके अद अधैस्जवा", 1911 में कलकाथ्ता में हुए। सिवनारायन,"दर," इसके अधैस्जवा", पहली बाध्यानीटत्रizesuk HR Syndrome extended कि याद रखिए 1896 कलकत्ता अधीवेशन में बंदी मात्परम पहली बार गाया गया था और 1911 कलकत्ता अधीवेशन में पहली बार जनकड़मन गाया गया 29 वाद 1913 में गराची में हुआ नवाब सेयद मुहम्मद बहादोर इसके अध्यक्स थे वीस वाद 1914 मद्रास मुपैंदनाच बसूच इसके ते ते तीस वाद 1915 में बंबाई में हुआ सर्शतेंद सिंगा इसके अध्यक्स थे लॉड विलियम बेंटिंग ने भाग लिया थे 32 वाद 1916 में हुआ लखनव में अम्मीका चन्द चरण मयूंदार इसके अध्यक्स थे मुस्लिम लीग से सम्झोता हुआ लखनव सम्झोतें 33 वाद 1917 में कलकत्ता में श्री मती एजनी वैसेंट इसके अध्यक्स थे पित्हम महला थी आध्यक्स थे विसे सदी वैसन 1918 दिल्दी में हुआ पंडेत मधन मुखन मार्विये ने कि युँए 35 में अमरस्ता में हुआ पंडेत मौतिलाल नहरू ने इसके अध्यक्स थे पित्थी बार 1923 में लाह और नांगपुर में इसके अध्यक्स के कॉंगर्ट समिधार ने प्रई भी बतन उ Heinrich अगया इसके पत्राइश के देख्ष थे 37 वाथ 1921 में एहमदावाद में हुआ हकीम अलिमल खान इसके देख्ष थे 38 वाथ 1922 में हुआ गया देश बंदू चितरन जंदास इसके अध्ष थे 49 वाथ 1923 काकी नाड़ा मौलाना मुहमत अली इसके अध्ष थे विशेश अधिवेशन 1923 दिल्ली में हुआ अबुलकालाम अजाद इसके अध्ष थे सकते युगा अध्ष थे 40 वाथ 1924 वैलगाम में हुआ मत्माना थे दस्ते 41 वाथ 1925 में स्रीमती सरोजनी इसकी अध्ष थे पित्धां भारतिये महिला थे आध्ष थे अध्ष थे मैं कलकत्ता में हो गए तो स्रीमती एंधी सरोजनी पित्धां भारतिये महिला थे bloody 22 वाथ 1926 में गौार्टी में हुआ एस्री निवास आयक गाल इसके सदर्श्य सदर्श्य के तू खादी वस्त अनिवार कर दिये गए सदी वेशन में अब मात करते हैं तेन्तालीस वा मद्रासम डॉक्टर एम ए अंसारी इसके देखते और स्वाधिन्ता की मांग रखी गए में चहालीस दौह उन Das 93 में खलककता में पंडिस्मोंति लाल नहिरू ने इसके अद्रश्य सब्सक्ता की सदर्श्य सदी इस भाग लिया अधिकारों की मांग वी याद रह्किए मोलिक अधिकारों की मांग वही ननीसवسم Mehr current में कॉंगे सदी वेशन कराची में हुगा था सर्दार बल्लब भाई पटेल इसके अध्याश्ट तो तभी मौलेका दीकारों की मागई था 47 वाँ 1932 में दिल्ली में हुगा अमरत रट छोड़ दास इसके सेट इसके अध्याश्ट ते स्रीमती नेली सेन गुपता इसके अध्याश्ट थी उननचास वाँ 1934 में हुगा बंबई में डॉक्टर राजन पिसाथ इसके अध्याश्ट थी पचास वाँ 1936 लगनव में हुगा पंडिन जवाहलाल नहरू इसके अध्याश्ट थी इंक्यान वाँ 1937 में फैचपुर में हुगा पंडिन जवाहलाल नहरू इसके अध्याश्ट थी गाउं में आईजित पित्थम अधीवे संथाई थी इसके अध्याश्ट थी इसके अध्याश्ट थी तिरफण वाँ 1944 में मेरट में आचार जेवीक किपलानी थी इसके अध्याश्ट तिय के याद रखे आशार जेवीक किपलानी 46 गयंद sli में जैपुर में हुगा वीपात्ता विसीतर में दॉक्टर राजन के साथ 1947 में दिल्ली में हुए पिसे सदीवेशन के अधिश्ट थे याद रखिए ठीक है चलिए तो हम देख लेते हैं भारत की इतिहासिक लडाईयों के बारे में के उतिरायन का पिथमयोद्य कंवा? 1191 में यह हुआ था मुहम्मद गोरी को अbав याद रखना 1192 में सदीविराज पितिवी राज को हराया था याद रखिए तराइन के पहले यूद में पितिवी राज ने मुहमद गोरी को हराया तराइन के दुतिए यूद में 1192 में हुगा जूद उसमें मुहमद गोरी ने पितिवी राज को हराया फिरुगा चंदावर का यूद ग्यारा सो पज़ानमे में इसमें मुहमद गौरी ने चैचंद को हराया फिर पानीपित की पहली लडाई हुई 1526 याद रखना पानीपित की पहली लडाई का हुई 1526 वावल ने इब्राहिम लोदी को हराया फिर हुआ खानबा का योदे 1527 22 राण सागा को हराया चदेरी का योद्धुगा 1528 में बावर ने मेधिनी राय को हराया गहागरा का योद्धुगा 1539 में बावर ने अगवानों को हराया चौसा का योद्दुगा 1549 में सेसा ने हुमायू को हराया कन्नोच का योद्दुगा 1540 में सेसा ने हुमायू को हराया फिर बात करते हैं पानीपत की दूसरी लडाई हुई कम पानीपत की दूसरी लडाई हुई 1556 में अकवर ने हैमू को हराया ताली पोट का युद्ध हुगा 1565 में इसमें बिजय नगे समराज का पतन का हल्दी गाटी का युद्ध हुगा 1556 में 1556 में हल्दी गाटी का युद्ध का हुगा 1556 में अकवर में महराणा पिताब उभराया पलासी का यूद हुगा 1577 में अंग्रेजों ने स्राज़त गौला को हराया वाड़िवास का यूद कवगा 1760 में फ्रांसीसियों की पराज़े वीजन पानिपत का तीतिय यूद हुगा 1761 में एहमद सायपदाली ने मराठों को हराया फिर हुगा वक्सर का यूद 1764 अंग्रेजों ने मीर कासिम खुराया रोहिला के यूद कवगा 1774 में खुरदा का यूद गगा 1775 में निजाम की पराज़े वीजन पित्थम सुतंता संग्राम कवगा 1877 में भारत चीन ये उद्ध कर गगा 1962 में खित्थम भारत पाक ये उद्ध कर गगगा 1965 में दूतिये पाक के उद्ध कर गगगा उननीस से कत्र में याद रखिए एं कित्थम बिसेफद उद्य 14-18 तर इबन दूतिये विसेफद हुगा राजवंसों के बारे में संस्थापक उनके और राजदानी थे हरक बंस इसका संस्थापक था 27 राजग्रय इसकी राजदानी थी शिसुb नाव् V अन्द्व असνη वए शालिजी इसकी राय्ज्दानिठी नंद्व V अन्द्ष असनस्ताफप नंद्थ औहर्टें। शिसधा वट्व असनारिझाल औहर्टें। शिसधा ब्रेत्प्रे वट्व पार्प नोइल जामेर व्लीफ. तोर माड इसका स्याल कोड इसकी राध्धानी थी, सेंड वांस सामथ सेंड था इसका संस्ता पक लकनोती इसकी राध्धानी थी, परमार वंस उपेंड था इसका संस्ता पक धारा नगरी इसकी राध्धानी थी, गहडवाल वंस चंद देव था इसका सासर कन्नोज इसकी गुर्जत पितिहार वन्स नागवर्ट पिथम था इसका संस्था बग कंदोर इसकी राध्दानी थी राष्ट पूड वन्स दंती दुरुट था इसका संस्था पक मानने खेट इसकी राध्दानी थी सेद भंस खेजिखा था इसका सासर दिल्ली इसकी राध्दानी थी, लोधी भंस बहलो लोधी था दिल्ली इसकी राध्दानी थी, फिरे चोल भंस विजयायलाई था इसका संस्थावक तंजोर इसकी राध्दानी थी, पांडव भंस नेडियोन था इसका सासर संस्थावक मद तूरे स्किश राथद की हिद्वान्स भीलेव फोर था इस का चाहिक अचेश्न ऑीरेवान ने वीस। वश्मों गर्दन थे सभन द्वार समयकर गर्चर 혹 क क evac tensions कि पाइत्कोली सभी कि गषप युद च NOB Siyorsun था इसका संस्थांक विजय नगर इसकी गा democracy गदरी कि तुलों बान भी सेन्ग य ultimate इसका संस्थांस्था बढ़िए नगर आ수 शोलनकी बांश मुलराज था इसका संस्था पक आने हिलवार्ड इसकी राध्दानी थी सरकी बंस मलीक सरवर था इसका संस्था पक जॉनकोर इसकी राध्दानी भॉसले बंस सिवाजी था इसका संस्था पक रायगर थी इसकी राध्दानी थी आलं वकुंभाल था इसका संस्ताफंब जोई वासूधेटि आजमेर इसकी लोहारं संंग्राम राज था इसका इसका संस्ताफंब कैम कुषाण वकुंद इसका संस्तापग कुजरब कड़ फीस था पुरुसपढ़ इसकी राधदानी ठी से ठीस ही और धन ए सक वतित था इसका संस्तापग धनेसर ही जन्दिन एक शेumnर्ऑ सांदेलना भूण कर नंणों पहां का संस्तापग या मघुभा इसकी राध्दानी थी पलण इन सिंग वर्मन चतोर थाइस का संस्तावा कंची पुरां इसकी राध्धानी थी सुंग बंस पोसे समित सुंग थाइस का संस्तावा पाटली पुत राध्धानी थी चालोग बदामी इजय सिंग थाइस का संस्तावा कि थां बतापी इसकी राध्धानी थी चालोग बेंगी इने वल्व था इसकार शंस्तापक दिली में खिली बंस जलालुद्दीन खिली था इसकार शंस्तापक दिली राद्धानी थी स्यास्तोदद्ध रा mejor j findet दीन इसकार शोटाजा और भ्याज़कर यक्षार टे शलेकों साही वं इसका संस्तापक मलिक अहमद नगर इसकी राधानी थी, इमाद साही, हते उल्ला इमाद साही, इसका संस्तापक था, बरार इसकी राधानी थी, कुतुब साही वन्स, पुली कुतुब साही इसका संस्तापक था, गोलकुंदा इसकी राधानी थी, आदिल साही वन्स, आदिल सा इसका संस्तापक था वीजापुर राधानी थी, निजाम साही, मलिक अहमद था इसका संस्तापक, अहमद नगर इसकी राधानी थी, इमाद साही, फते उल्ला इमाद साही, बरार इसकी राधानी, संगम वंस, हरीहर एवं बुक्का था, इसका संस्तापक, वीजे नगर इसकी बह्मनी बनस晚 2014 अट page 2 अश्का कोडाbek ए assim चा षीराधृ से Meerea užाद बुल वर्गा विदर शनस्ता निति श्का है थी आरवीड़ू बनस तीनुमंबल इसका संस्ता पुक्त धा कोड़ा भाएlike 3 … वरी साहिल अमीर अली वरीत था इसका संस्ता पुडर शाहिए है मुगल बजह वावर्षिकास अपहा दिल्ली आगरा इसकी राताने थी। कारको वर्देवार्ध मैं दूर्दब भर्द था इसकास अफ़ा उत्फध बंस्थ इसकावमती वर्वन्थ था ऊच्बक हेथराबाद की निजाम निजाम उल्ध मुल्ध था हैदराबाद इसकी प्रातानी थी अब बात कर लेते हैं हम लोग सामाजुक सुधार अधिनियमों के बारे सिसु वद पितिवंद ए बेली जली ने किया गवर्णर जनल वर्ष 1798 से 1805 सिसु हत्या पर पितिवंद लगा सथी पिता पितिवंद लौर्ड विल्यम बेंतिंग के समय लगा 1837 सथी पिता पर पूर पितिवंद लगाए दास身 बढ़कितिवंद में एलरन वरु था इस समय限 зачем कि कारकाल में लगा 1838 के चै rottern अधिनियम द्वारा 1847 में दास्ता हो लाठ करकाल को पिती बंदित कर दिया लोहाग 2018すご street अंतर जाती है विवाए ऐस की नसद्धाउय समय इसके कारकालने हुआ 1801 लड़की के लिए विवाय की आयू 12दार चारदा एक्ट एर्विन के समय हुआ 1930 में यू लड़की की नाइ रखी गई 14 बस लड़कों के लिए आयू रखी गई 18 बस ठीक तुछ था हमारा बात भिपार्ट को देख लिया तो सब्से पहले बात की हमने इतिहास निपठ चुका ए प्राचीन, मद्य, और आधूनिक गाली ठीक है? एलो दोस्तों, तो चलिए इस लेक्शर में हम लोगों बात करते हैं विष्टु इतियास के बारे में, इससे पहले आप लोगों बताते हैं कि हम लोग भारत का इतियास देख चुके हैं, उसमें तराचीन, मत देखा लेएं ऑर आधानिक भारत तीनों लेक्पट्चरों को देख चुप है अब बात करते हैं इसमें भिष्ट इतिहास के वारे में ठीक है तो लुसनेट सामध्यान को देख रहे हैं हम लोग उसी कड़ी में हम लोग बात कर देख चुपन सब पहले बात करते हैं पुनर जागरण के बारे में criticisms पुनर जागरण का फ्यारं इटली के फिलोो ह्रेंस नगर में में से हुआ था। पुनर जागरन का कारम कहां से हुगा इटली के फिलो रेंस नगर से हुगा इटली के महान कभी दांगते 1260-1321 दांगते को पुनर जगर का अगदूद, पुनर जागरन का अगदूद माना जाता है पुनर जागरण का अब दूद किसे माना जाता है दानते हो इनका जनम फिलोरेंस नगर में हुगा था दानते ने प्राचेन लेटिन भासा को छोड़कर ततकालीन इटली की बोलचाल की भासा टसकन में डिवाइन कोमेडी नामक काब लिखा इसमें दानते ने सर्ग और नरक क एक काल्पनिक यात्रा की आए आंगे दैखें दानते के बात पुनर जागरण की भाव स्वावना आ फ्रसे देने वाला दूसरे व्यक्ति था प्रेटोग पेटोग को मानम बाद का संस्था पक माना जाता है? मानम बाद का जाता है तो यादः रखे पेटोग कोह एटली का आंड़ावासी था इतालियन गज्ध का जनक कहानीकार यूकोड सीओ किडे का मिरोन पिसे दिपुस्तक है आधुनिक विस्ट का पिथम राजनितिक चिंतक फिलोरेंस निवासी मैकिया वैली को माना जाता है आधुनिक विस्ट का पिथम राजनितिक चिंतक इसे माना जाता है फिलोरेंस निवासी मैकिया वैली को मैकिया वैली की पिस्तदो पुस्त के हिंदा पिंध जो राज जश्य नभीन चित्त पिस्तद करती है आधुनिक राजनितिक दर्शन का जना किसे कह जना जोली को पुनर जागरद की भावना ऑपी अभिवेक्ति एटली के तीन कलाकारों की क्रितियों में मिलती है एक अलाकार थे लियो नार्दो विंची माइकेल एंजलो और राफेल लिया लियो नार्दो दा विंची एक बहु मुखी तिदिवा संबन वैकती था वह जित्तकार मुर्दिकार इंजिनियर विज्ञानिक दार्षने कभी और गायक था लियो लियो ना मोनालीशा नमक अमर्चित्रों के रचेता होने के कारण किसे दिरा है तो याद रखें लियो नार्दो दाविंची के चित्र कौन कौन से थे दा लास्ट सपर और मोनालीशा माइकल एंजलो भी एक अधवुत मूतिकार एवं चितकार था दा लास्ट जज्जमेंट एवं दा कित्र कएठी को ओ मैंन माइकल एंजलो की कित्र आए निससन इस्ताम की गिरजगार की माईचल एंजलो के द्वारा भी चित बनाए गये थे लगवर realidade बहुत लगवी इटली का एक छितकार था इसकी सरप्यपहक्त्म किर्ती जीसस्द माता मैडोना कचित है पुनर जागरन काल में चितकला का जनक किसी कहा जाता है जियाटू को कहा जाता है पुनर जागरन काल का सर्फ्टेट निवंदिकार इंगलेंड का फ्रांसीस बैकन था हॉलेंड की इराज मस्ट ने अपनी पुस्तत दफदेज अप फॉली में ब्रंगात्मक धंसे पादरियों के अनैतिक जीवन एवं इसाई धनकी कुरितियों पर पिरभार किया फिहार किया इंगलेंड के लेकर टामस मोर्ड ने अपनी पुस्त का इउटोपिया में आदर समाज कर्चित पिस्तुत किया मार्टिन लूथर ने जर्मन बासा में वाईविल कानवाद पिस्तुत किया रोमियो एंड जूलियट सेक्स पियर की अमर्कृति है इंगलेंड के रोजर वेकन को आधुनिक प्रयोगात्मक बिग्यान का जनक कहा जाता है पिथवी सौर मंडल का कैंद है इसका खंडन सरपितम पॉलेंड की निवासी कौपर निकस ने किया पिद्वी सॉमर्ण शौर्म अंडल का कैंद है इसका सरपितम खंडन पॉलेंड ने वासी कॉपर निकस ने किया गेली लियो ने कॉपर निकस के सिद्धान का समर्थन किया जर्मन के पिसित विज्ञाने केपला ने गड़ित की सहायता से यह बताया कि ग्रह सूर के चारों और किस पिकार वोहते हैं निोटन गुर्पत्वा कर्षिन की नियम का पता लगाई है नियूटन है धर्म सुधार अंडलन के पिवर्तक Pr exploitation था जो जर्मन का रहने वाला undo का विल का नुवाद जर्मन भासा में किया था धर्म सुधारлена अंडलन की शुर्वाद ऐंगलैन में थी बिक विकलेप को धर्म सुधारांदुलन का प्रात्ता कालीन तारा किसे कहा जाता है? जॉन बिकलेप को इसके अनुवाई लॉला लॉलार्डस कहलाते हैं ısı किस ने की थी खोज किसटो फर कॉलंबस ने की थी अमेरिको बिस पूसी- इदली के नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिक पड़ा आ अमेरियो लिस पूसी ईडली के नाम पर अमुड़ीं का नाम अमेरिका प्षाद माहसागर का नाम इस पैनिवासी मह्लेंगलन ने vidéo प्रिशांद माहसगर का नाम करते हैं इस पेन निवासी मेगलन ने समुद्धी मार्ग से संपूर्ण विसका चक्कल लगाने वाला पितम बैक्ति कौन था मेगलन अब बात कर लेते हैं अमेरिका का सुतंता संगराम अमेरिका में बैटिस उपने वेसवात समराज की इंडियू जैंस पेठम के सास्काल में रखी डाली है रेड इंडियन अमेरिका की मूल नवासी हैं अमेरिका की मूल नवासी कौन है रेड इंडियन अमेरिका का सुतंता यो 1783 इस भी में पेरिस की संधी के तरह समाप्त हुआ, अमेरिका को फूर्ट सुतंतता मिली 4 जुलाई 1776 को, जो बाद में अमेरिका की पित्थम राष्ट वती बने, जॉर्ड बॉसेंटन, अमेरिका सुतंतता संगराम का ततकालीं कारण था, पॉस्टन की चाय पार्टी, जो 16 दिसंबर 1773 को इस घटना में अमेरिका का सुतंतता संगराम काराम हुआ, इस घटना का नाइप था, सेमबूल एडम्स, अब बात करते हैं, पिरजा पंद, पिरजा पंद की स्थापना अमेरिका में हुए, याद रखे, प्रजा पंद की स्थापना सरफ पंदम अमेरिका में हुए, इससे ही आधूने अमेरिका होको ही, आधूने गड़तन्द की जन्नी कहा जाते हैं, और धरम ने पे शुराज की स्थापना भी सरफ पंदम अमेरिका में हुए, आंगे दिखत तो नहीं तुक्त नहीं संसार में इस तरफ किखम लीकित सम्हिदां सहुखतराज अमैरिका ने 789 नहीं Ah बिस्तु में इस तरफ कितम लिखित समिधान सविक्तराज अमेरिका ने 1789 में लागुए 1781 में उपनिवेसी सेना के प्रमुक आत्म समर्बट करने वाले बैटन की सेना का लॉड कार्नोबाल इस था अमेरिका विसका पहला देश है जिसने मनुसों की समानता और उसके मौलिक अधिकारों की गोश्णा किया अमेरिका में दासों के आयत को 1808 में अवैद गोसित किया गया अबराहिम लिंका ने अमेरिका के राजपती 1806 में बने अमेरिका में ग्य ह्युद की सुरवाद 12 अफ्रैल 1861 में दस्चन इबंत्री राज़ों के बीच रुए दश्टी राज़ दास्ता की समय तक और उत्री राज उसके विरोदी थी अमेरिकी ग्य ह्युद की सुरवाद दस्चडी कैरोलीना राज से मिदी थी इसी योद्ध के फिल्सवरूप दास्विता का अध्धुगा, एक जनवरी 1863 को अबराहिम लिंकन ने दास्विता का उमूलन किया। प्रजातंद जनता का जनता के द्वारा और जनता के लिए सासन प्रजातंद की यह परिवासा अबराहिम लिंकन ने दी है। अबराहिम लिंकन की हत्या जॉन बेल की बूत नाम अब्यक्ति ने चार मार्च 1865 को कर दी। अमेरिकी गरह उद्दी की समापती 26 माई 1865 को इअमेरिकी फिलोसोफिल सोसाइटी की स्थापना ब्रंजामीन फैकलीन ने की थी। ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग फ्रांस की राज क्रांथी। फ्रांस की राज क्रांथी 1789 में लुई शोलाइबा के सासनकाल में हुए। इस समय फ्रांस में सामंती विवस्था थी। 14 जुलाई 1789 इसमी को क्रांथी कारियों ने वास्तील के कारागार की भाटक को दोड़कर बंदियों को मुक्त कर दिया। तब से 14 जुलाई को फ्रांस में राष्टी ये दिवस के रूम में मना जाता है। समांता, सुतंता और बंदूत्य का नारा फ्रांस की राज क्रांथी की देह है। आंगे देखते हैं लोग। मैं ही राज हूँ, मेरे सब्द ही कानून है। यकतन किसका था? लु चोदरवा का। वर्साय के सीज महल का निर्माण लुई चोदरोय ने करवाया ह। बशाय को फ्रांस की राँध्डानी लु चोदरवा ने बनाया। सत्रहोidedवा चोदर्वा सत्रहोचब चौतर में फ्रांस की गद्धि पर बैठा था। लुई सोलेवा, लुई सोलेवा 1774 में फ्रांस की गद्धी पर बैठा, लुई सोलेवा की पतनी मेरी एंत्वान नेत ओस्ट्रिया की राज कमारी थी, राष्ट की समाधी वर्साय की भड कीला राज दर्वार में था, लुई सोलेवा कुद्देश दुरोय के आरूप मॉट इस्कियू और रूसो ने सरवाद एक युगदा दिया, वाल्टेयर चर्च का विरोधी था, फिर आगे देखते है, रूसो फ्रांस में प्रजात तंतात्मक सासन पदिती का समल कर था, सौ चूहों की अपिक्चार एक सेंग का सासन उत्तम है, या उक्ती वाल्टेयर क थी, वाईय esण क फ्रांस की थी, ती सोसल कंटेक्ट्रा दू रूस का विरोधी, ती वाल्टेयर की रूसो की, एवब लेटर्डंज उन्गिलिस वाल्टेयर की रूसो की एवफेवं लेटर्ड़्येशू उन्गे स्मलों की भन्य की कि उने, स्टेटर्स जनेल के अधीविशन की शुरुआत, पांच मई सत्रहस नवासी में हुई, मापतवल की दसमलों पेडाली फ्रांस की देह ने याद रखे, मापतवल की दसमलों पेडाली फ्रांस की देह सांस्केतिक राश्टेता का जनक हारडर को कहा जाता है नेपोलियन का जनम नेपोलियम नेपोलियन का जनम 15 अगस्त 1789 में कौल सीका द्वीब की राध्धानी अजासियों में हुगा था नेपोलियन के पिता का नाम था कारलू भोना पार्ट नेपोलियन ने बेटेन के सैनिक अकादमी में सिक्षा प्रप्त की 1796 में नेपोलियम नेपोलियम ने टिटली में ऑस्टेरिया के पिर्मुख को सभाप किया थ्रांस में डारेक्टरी का सासन का अंधुए 1799 में नेपोलि ट्रांस का सम्राणड बना। आधनिक फ्रांस का निर्मातार नैपोलियन को माना जाता है। नैपोलियन ने ही सरपितमें इंग्लेंड को बनियों का देश पराथ। नेपॉलियन ने अपनी पत्नी जोसे जोजे फाइन को तलार देकर ओस्टिरिया की राजदानी ओस्टिरिया की राजकुमारी मौरीया लुईसा से साधी की ट्रानफर कायोद सत्ञ 21 अक्वार अथारे सो पांच में इंग्लेंड और नेपॉलियन के बीच हुआ था ट्राल पर का युद थो 21 अक्टूबर 1805 को इंगलेंड और नेपोलियन के बीच हुआ नेपोलियन ने बैंक कॉप फ्रांस की स्थाफना 180 में की थी नेपोलियन ने कानूनों का संग्राइट तियार करवा आया जैसे नेपोलियन का खोड कहा गया नेपोलियन को नील नदी के योद में अंग्रेजी जहाजी बेड़े के नायक नेलसन के हाथों बुरी तरह से पराजित होना पड़ा यूरोप के राष्टवा से मिलकर 1813 में नेपोलियन ने लिपजिक नामकिस्तान पर हरा दिया और उसे बंदी बनाकर एलवा के टापू पर भेज दिया गया परतो हुए एलवा से भाग निकला वो पुना फ्रांस का सम्राड बना अंतता मित राष्टों की सेना ने नेपोलियन को 18 जून 1815 को वाटरलो के यूद में पराजज कर बंदी बना लिया उससे सैंट ठैलेना दूई पर भेज दिया जहां 1821 में उसकी मित्ती हो गई नेपोलियन लिटल कारपूरल के नाम से भी जाना जाता है लिटल नेपोलियन को नेपोलियन कर पतन का कारणता उसका रूस पर आकुमट करना इंगलेंड के वाड़िज इवंब्यापार का वहि फ्रांस के प्रिवुत को सब्माक्ट कर दिया अब बात करते हैं इतली का एकी करण इतली का एकी करण 1922 सी के पूरवाल में इतली 13 राज़्यों में थे इतली के एकी करण का जन्क जोसेफ मेजिनी को माना जाता है मेजनी का जन्व Nicola में हुआ है। याद रखना है। याद रखना है। इतली के एककरण में सबसे बड़ा वाधक था ओस्टिया। इतली के एककरण में साडीनिया फीड मॉंट राज ने अगवाई की थी इटली की समस्या को काउंट काबूर ने अंतराश्टिय समस्या बना दिया इटली के एकिकरण की तलवार गेरी वाल्डी को कहा जाता है इटली के एकिकरण की सेजनी काउंट काबूर वो गेरी वाल्डी को दिया जाता है यंग इटली की स्थापना 1831 में थी ंजी अदी imply यह गेरी वाल्डी लाल कुटी नाम से सयनगा संगसन या ने किया था कार्बॉनरि शॉसाइटी का सथा पगेवर्टी था वेक्टर एमूनेल एमूनेल सालडी निया का सा सकता इटली के इकरण की शुरुवात लॉम्बार्डी और सालडी निया राज्यों के मेल से हुई इटली राष्ट का जनम दो अपरेल 1860 को माना जाता है 1871 में रॉम को सायुक्त इटली की राधधानी को सित किया गया यदि समाज में क्रांटी लानी हो तो क्रांटी का नेतिद नौ यूंकों के हाथ में दे दो यह कतन किस्ट का था जोसेफ मेजनी का इटली का एकिकरण 1871 में काउंट काउर ने किया इटली का एक्टा का जनम दाता को ने नेपूलियन इटली की एक्टा का ज जर्मनी का एकई करन बिस्मार्ग ने किया बिस्मार्ग प्रिसा के सासक विल्यम पिथम था का पैवानमंद्री था जर्मार्ग के सब्से यह देखर मारी को सब्सेदियन संग के समराठ का ताज आच्वर्वरी target steam करना यया विस्मार को सबसे अधिक भाय था फ्राज से जर्मनी में राष्टियेता का संदेश बाग था नैपोलियन बॉनापार्ट को माना जाता है जर्मनी के आर्ठेक राष्टबाद का फिता फैर्डरिक लिष्ट को माना जाता है जन्मरी जर्मनी राष्टी सभा को डायट के नाम से जाना जाता था या फैंक फायट में होती थी 1815 से 1850 के बीच जर्मन समराज का समराज कर आश्टिया का अधीपत था जर्मन राष्ट के निर्माण में राके बोमर लसर इत्यादी दार सिकों ने मत्कूं गुन जनिवाई फैंक फार्ट समीधान सभा का गठन मई 1848 में किया गया बिलियंग पिथम के सासनकाल में फिरिसा का रक्षा मंत्री वान रून एं सैनापती वान माल्टे था या रुपन तेई सेप्टमर 1862 में विसमार्ट फिसा का चैंसलर बना विसमार्ट का जनब का हुआ था एक अपले 1815 में बेडरवन बेडन बर्ग में हुआ था सेरे जोगा का यूद ने 1866 में और फिर्सा के आंगे आत्म समर्पन कर दिया तेईस अगस्त 1866 में फ्राग संदी के तहित और जर्मिनी संग में सामिल हो गया थ्रांस एवं पिर्सा के भी सेडान का यूद 15 जुलाई 1870 पूगा नेपोलियन तितिये ने पिर्सा के आंगे एक सेप्टम्बर 1870 को आद्म समर्पन किया बिसमार्ट ने जर्मनी को समराट वीडियन पित्थम का राजिव सेख बरसाय के राजमाय में किया सुडान के यूद के बाद जर्मनी का एकिरांट संभाब सकते हैं भूंसरी के रासिव समाज बान सब्कत्व हुए 9 आदर्सबाद समाजबाद का प्रिवक्ता रोबर्ट ओविन था कुमाने जाता है विग्यानिक समाजबाद का संस्ताफ़ कॉल मार्क्स जर्मनी का निवासी था Kor Lmaqs ने 10 Capital और Communist Manifesto नामकुस्तक लखी Kor Lmaqs ने 10 Capital और Communism Knee Fuesto नामकुस्तके लखी याग लगा फ्रासेजी संबराज साम harassment का जनार। सैंट शाइवन को माने जाता है फ्रासेज expedition का neo graduate ज़ैजवार्नार्डस ने किया London में Thabian Society की स्थापना 1884 इसभी में हुए दुनिया के मजदूरों एको कनारा कॉल मार्पस ने दिया रोस के साथको जार का जाता था यह जार साही विवस्ता मार्च में सब्सक्राइब जार का मुक्ति दाता की नाम से अलेकजेंडर दूतिय को माना जाता है रूस का अंतिम जाल सा सक्वा जार निकूलस दूतिय है मैं गुलनी से एसा की निक दोडार को नहीं चैका का संगेठन से लेनिन ने लाल स्यक्राइन का 1521 ने तृस ती सासक अलेकजेंडर दुथिया की हत्या बंबे स्पोर्टक में हुई थी एक जार एक चर्च वह एक रूस का नारक्ष ने लिया जार्ज निकोलस दुथिया ने रूस में सबसे अधिक संख्या इसलाव लोगों की थी अन्ना केरी नीना के लेकप थे लिए टॉल्स राय टॉल् अग नेयों कुमारा जाता है रूसी समराज्य चे वाद का समयबाद का जनक था फिलेखा नोग शोचल डेमोक्रेटिक डल सोचल डेमोक्रेटिक डल की स्था अपना उननीस सो तीन में रूस में हुए यह दो दो गोटों में विभाजित था बहुत से विक और मैंस मैंसे भी बौल सेविक गयात हुता है वह संक्यत मैंसे भी करत हुता है अल्व संक्यत बौल सिक डल का नेता था लेनिन बौल सेविक डल कानेता लेनिन था 16 अपरेल 1970 में लेनन ने रूस में कांतिकारी योजनाफिकासित की जो अपरेल ठीसिस के नाम से जानी जाती है 1931 में लेलन ने रूस में नई आतिक नीती लागू की आधुनिक रूस का निर्माता इस्टालीन को माना जाता है लेनन की मिर्ती हुई 1926 में राइट्स ऑफ मैन का लेकत था तॉमस पेंड मदर की रचना की है मैकसिस मैकसम गोड की ने इस्थाई करांती का सिध्धान प्रवर्तक था प्राट की पित्म पिस्ते हुद्धे के दौरान लेनन का नारता युद्ध का अंध करो काल मास्क का अजीवन साथी राए है फैडरिक अंगेल्स एब बात कर लेते हैं मिदों ओद्धोगे क्रांती का हुई Zeta में क्योंकि इंग्लेंड के पास ओपने वेसों के कारण कंचे माल और पूंजी की अधिकता थी इंग्लेंड में उद्दोगी क्रांती की सुरुआत सूती कपडा उद्देव से भी थी इंग्लेंड में उद्दोगी क्रांती की सुरुआत किसे हुई थी सूती कपडा उद्देव से सबसे पहले स्कॉट लेंड के मैं टम नामक बेखती ने पक्की सडक सडकें मनाने की पिधी निकाली थी 1761 में बेंड ले नामक इंजिनेर ने इंजिनेर ने मैंचेस्टर में वर्ष ले तद नहर निकाली 1814 में जोर्च इस्टी फैंसन ने रेल द्वारा कार खानों में बंदर गाहे तक कोईला ले जाने के लिए भाप इंजन का प्योग किया वो गुद्धोगी किरांती में जर ख गुई कुए अविस्कारों कि भी ताइच चलने वाला शेतल इसके अविसकार को ते जान 1733 इसपिनिंगे नि जेंस, हार गिप्स थे इसके अविसकारख, 1765 स्पैनिंग, जैनी, पानी की सक्ति से चाले रिचार्ड, आर्क राइट थे इसके अविसकारख, 1767 स्पैनिंग, न्यूल, क्रॉम त moż थे इसके अविसकारख, 1769 भुरा द्वरा चलाय जाने वाले करगा कार्ट राइटर थे इसके राइट थे संथ अब इसकारक सेप्टी लेंड हमपी हमपी टेवी थे इसके 1815 अब बात कर लेते हैं इंगलेंड में क्रांथी इंगलेंड में ग्रह युद चार्ल्स फित्थम के सासनकाल में 1642 में गुए इंगलेंड में गौरप उनकरांथी 1688 में हुई इसमें इंगलेंड का सासक जैम्स दुधिय था सौ वर्थी हैं इंगलेंड एवन फ्रांस के बिच हुएं सौ वरसी हैं इंगलेंड और फ्रांस के बीचुए गुलाबों का युद्थि किंसे कहते हैं इंगलेंड में हुआ था गुलाबों का यूद का होगा थे इंग्लेंड में, सौ वरसी यूद इंग्लेंड एभम प्रांस में, इंग्लेंड के सावन्तों ने राजा जौन को सन 1215 में अधिकारपत्वा स्ताक्षर करने को मलबूर किया, इस अधिकारपत्व को मेगना कार्टा कहा जाता, यह सरफ साध कारण के अधिकारों का दोश्कना पत्त था, ट्यूडर वंस के सकती साली राजाओं के सासनकाल में, संसद उनके हाथों की कट उतली बनी रही, एली जाक बैत पित्थम का संबन्द, ट्यूडर वंस सुष्टा, इंग्लेंड में ग्रह यूद साथ वरसों तक चला, ठीक, इ अंसत के समलतों को राउंड हेड्स कहा गया, अब बात कर लेते हैं हम लोग पित्थम विस्यूद्धी की शुरुवात हुई 28 जूलाई 1904 में, पित्थम विस्यूद्धी की शुरुवात हुई 28 जूलाई 1904, याद रखिये इडिट, यह चार वरसों तक चला, इसमें 37 इसमें 37 देशों ने भागी है, पित्थम विस्यूद्धी का ततकालिंग कारण था, और अस्टेरिया के राजकुमार, फरडिनेंड की व्रोसेनिया की राध्धानी सेरा जियो में हत्या थी, पित्थम विस्यूद्ध में संपूर्व इस दो खेमों में बढ़ गया था, मित देख थे आस्टेरिया, हंगरी और इटली, मित राफ्ट्रों में इंगलेंड, जापान, सेक्तरा जमेरिका, रोस, फ्रांस सामिल थे, गुप्त संदियों की पड़ाली का जनक विस्मार्ग था, आस्टेरिया, जर्मनी, इटली के वीच, त्री मोट का निर्माड़ गया 1882 म की गुप्त करांती की संस्था थी काला हांत, रोस जापानयोत 1904 से 1905 का अंत अमेरिकी राष्पती रॉजवेल्ट की अमध्यर्ष्था से हुआ था, मुरको संकट 1926 में पैदा हुगा, फित्थम विस्योदी के दौरान जर्मनी ने रोस पर आकमड एक अगस्त 1914 इस भी में किया, वो फ्रांस पर आकमा किया, तीन अगस्त 1914 के, आठ अगस्त 1914 को इंगलेंड पित्थम विस्योदी में सामिल हुगा, 26 अपरेल 1915 को इटली में राष्पों की ओर से पित्थम विस्योदी में सामिल हुगा, पित्थम विस्योदी की समय अमेरिका की राष्पती थी थी अमेरिका चे जुलाई 6 प्रेल 1917 में फिथम विस्थेउदि में सामिलूगा तो अमेरिका कब शेयोदि में सामिल 6 प्रेल 1917 को जर्मनी यू बाट द्वारा एंगलेंड में लुसी तानिया नामक जहाज को डोवाने के बाद अमेरिका फित्थम विश्युद्य में सामिल हुआ क्योंकि उस जाज पर बने वाले 1153 व्यक्तियों में से 128 व्यक्ति अमेरिकी थे फित्थम विश्युद्य की समाप्ती हुई 11 नवंबर 1918 को फेरिस सांथी संबेलन हुआ जिसमें 27 देश भाग ले रहे थे मगर संदी सर्तों की सर्ते केवल तीन देश बेटें फ्रांस अमेरिका तैकर गए थे तेरिस सांथी संबेलन में 37 संदियों की सर्तें ने रधायत करने में जिन राफ्ट अफ्चों ने बूंका नवाई वेते अमेरिकी राटपती बुल्डरो बिलसन और बेटन के विदानमंत कि योद्दे के हरजाने के रूप में जर्मनी ने से जर्मनी से 6 अरफ 50 करोड़ पॉंड की रासी मांग की गई अंतर राष्ट्य अच्छेत में पित्थम विश्युद्ध का सबसे बड़ा योगदान राष्ट संग की इस्थापना थी पित्थम विश्युद्ध के दवरा किरांती का नायक था सन्याद सेंग उन्निस सो पांच में सन्याद सेंग तुंग मैंग दल की स्थापना गी जिसका उस देश चीन में मंचू बंस के सासन को समफ्ट करना था किरांती कारियों ने सन्याद सेंग अपनी राध धानी अपनी सरका का देख्च चुना सन्याद सेंग को कोवी नीड नेड लीग सोसाइटी का संस्ता बक सन्याद सेंग था औनी सो ग्यारह में क्रांधी की बदेटी की इस्तापन होई बोहान सी-सी हगाई के शमरत्म में सनेयाद सेन रिए ऐ director भास ले सिए दीं सो बारह में सन्याद सेन if को मेन-तांग पार्टी की स्थाप्ना की कि इस पार्टी के पुरनर गठन के लिए introduced सैन माइकेल बॉरोडिन को आमन्तित किंए डॉक्टर सनयात सैन्ने अपनी सैन सेणा के सब्सक्किरेए जनर्ल गैलेन को चनाता डॉक्टर सन्याद सेन की तीन सित्धान थे दिराश्टवाद, लोकतंतवाद और सामाजिक न्याए डॉक्टर सन्याद सेन की चीन का डॉक्टर सन्याद सेन को चीन का राप्ता कहा जाता है किसे कहा जाता है चीं का राप्ता किसे कहा जाता है डोक्र सन्या casi की Euro 1925 में ईधु सामभादी लोग अलग को सिर में गिरायगत 1928 में शुरूंगा 1925 को वान के विसाल किसान अंदुलर करने तो माउथ से तोंग ने किया माउथ से तोंग का जनम 1813 में हुआ था उनान में च्यांग काई सेग ने केंद्रिय सरकार भी सत्ता नान किंग में समाली आंगे बात करते हैं हम लोग च्यांग काई सेग ने अपनी सरकार की स्थापना हारमोसा में किया सामभादियों के दमन करने के लिए च्यांग काई सेग ने बिलू सरटातंग वादे दल का गठर गिया मौत से तुंग के निधत में 1 ओक्टूबर उनिसो रंचास को जनवादी गड़राज की स्थापना चीन में कीगे चीनी सामयवादी गर्तंत का पिथम अध्यक्ष था मौत से तुंग चीन जनवादी गड़राज का पिथम पिथम पिधामंत्री था चाउ इन लाई चीन के जनवादी गड़राज की राधानी थी मौनान खुले द्वार की नीती चीन ने अपनाई चीन के द्वार खुलने का स्थरे ब्रेटेंड को दिया जाता है खुले द्वार की नीती का पितिपादक था जौन हे चीन के सियाक मरीज के नाम से जाना ज़ा गए चीन की स्थापना 1921 में हुई थी अब बात करें तुर्की के बारे में तुर्की को एउरोप का मरीज चीन को कहा जाता है याद रखना एउरोप का मरीज तुर्की को कहा जाता है पाम इसलाम में चीन का नारा अब्दुल हमीद दुद्ये ने दिया था यूबा तरकांग तुर्क आंदोलन की सुरुआत अब्दुल हमीद दुद्ये के सासनकाल में 1908 में हुई इतम बेसेउद के बात तुर्की के साथ भी सड़ अभमान जनक संदी सेवे की संदी 10 1920 को भी मुस्तफा कमाल पासा ने इसे मानने से इवकार कर दिया आधनी तुर्की का निर्माता मुस्तफा कमाल पासा को माना जाता है इसे अता तुर्क के उपनाम से भी जाना जाता है तुर्की का पिता मुस्तफा कमाल पासा का जनम 1891 में सेली निकाह में हुगा तुर्की म में एक्ता और प्रगिति सम्मिति का गठन 1889 में होगा प्यार में कमाल पासा एक्ता और प्रगिति सम्मिति के प्रभाव में आया एक सेनपती की रूम में कमाल पासा ने गलली पोदियूत में सांदार सब्लता असली इसके बाद 1929 में कमाल पासा ने सेनकपद से कितिपा दे दिया उन्नीस के अखिल तुरुक कॉंग्रेस के पित्वम अदेवियेशन की अत्यक्ष्टा मुस्तफा कमाल पासा ने की दियू 1923 में तुर्की एवं यूडान के बीच लोजान की संदीव हुए 23 अक्टूबर 1923 को तुर्की गरतन्त की गोठना हुए कमाल पासा ने तुर्की में 3 मार्च 1929 को खिलापत को समप कर दिया 20 अपरेल 1924 को तुर्की में नए समिदार्गी गोठना की गई तुर्की के नए गरतन्त का राश्पती मुस्तफा कमाल पासा हुए मुस्तफा कमाल पासा था मुस्तफा कमाल पासा द्वारा किये गए महत्मूर्टकार निमन थे इनमें 1832 में तुर्की भासा फरिशत की स्था हुए 1933 में तुर्की में पिथम पच्वर्शी हो जना लागू हुए 1934 में 1924 में तुर्की को धरमरे निर्वेश राज्य की गोषना इस्तापुल में एक मेडिकल कॉलिज की स्थापना ग्रुगोरियन क्लेंडर का पिचलन 26 देसंबर 1925 से लागू हुए इस्तापुल का पुराणा नाम क्या था कुस्तुन तुनिया ठीक 25 नवंबर 1925 को तुर्की में टोपी और और और्थों को बुर्का पहनने पर कानूनी की दिबंद लगाये गए कमाल पासागी मित्ति पर भी 1934 में अब बात करते हैं इटलीग में फ्रांसिश्टों काउद इसका जनम दाता था मुसोलीनी मुसोलीनी का जनम 1883 में रोमागना में हुआ मुसोलीनी मुसोलीनी के दल का नाम था फासिष्ट वाद इसकी स्थापना मिलान में की गई थी डियूस के नाम से मुसोलीनी को पुकारा जाता था फासिवादी राष्टवाद का समर्थन करते थे फासिवादी राष्टवाद का समर्थन करते थे फासिवादी दल के स्वैम से वक काली कमीच बहनते थे मुसोलीनी ने डियाज को कुसेना का दिकारी निउप किया मुसिल मुसोलीनी द्वारा बनाए गे नीमो की संख्या थी 22 राष्टिय निगम परिशत का त्यक्ष मुसोलीनी था जिसकी सदस्टों की संख्या थी 500 500 Grand Council और फार्सिष्ट फार्टी के सदस्टों की संख्या 25 थी 25 मौसुलीन ने ऑक्टोबर 1922 में रॉम पर 1935 में अभी सीनिया पर आख्माट किया जर्मन जापान जर्मनी के साथ मौसुलीनी ने रॉम वायरलिंग टॉक्यो धुरी का निर्माट 1936 में किया था मौसुलीनी ने 10 जून 1949 इसभी को दुतिय विस्योद के दौरान मित राष्टों के विरूत योद्ध की गूष्णागी इटली में फासीबात का अंद 28 अपरेल 1945 को माना जाता है अब बात करते हैं अंगला है जर्मनी में नाजीबात का उदर जर्मनी में नाजीबात का उदर धान उत्थान हिटलर के नितर्थ में हुआ हिटलर के जनम 20 अपरेल 1889 को बॉन में हुआ जर्मन समराट कैंसर विलियंग दुद्धिये ने 10 नवंबर 1908 को अपने पतसे स्थीपा दे दिया और 1923 में हिटलर ने नेशनल सोचलिस्ट पार्टी या नाजीबात की इस्थापनागी जर्मने वाकर्ष पार्टी का संस्थावा हिटलर के नितर्थ में हिटलर जर्मिनी क पिदानमंत्री बना उस्तमाइद राठ्वदी हेंडायन वर्ट था एक राठ एक नेटा कनारा हिटलर ने दिया था हिटलर की आत्मगत्था का नाम है माई कैंप मेरा संगर्ष नाजी दल का पिचार कार्ण बोए वाल्स समालता था जर्मनी ने जर्मन सुरक्षा परिशत क की स्थापना चार अप्लेड 1933 में हुए हिटलर ने 16 मार्च 1935 को जन्मनी में पुना जर्मनी में पुना ससुति करेंट की गोश्ना कि हिटलर ने एक सेप्टमबर 1949 को पॉलेंड पर आगमट किया हिटलर की विस्तारवादी नीती का पहला सिकार पॉस्टरिया हुए एडॉल और रिटलर के लिए सामी विरोधी नीती का अरत था यहूदी विरोधी नीती रिटलर ने 30 अपरेल 1945 को आत्मत्या कर ली थी अब बात करते हैं जापानी समराजवाद के बारे में इसके जापानी समराजवाद के बारे में जापान के समराजवाद का सबसे पहला सिकार हुआ चीन 1863 में एक अमेरिकी नाविक फेरी ने बल प्योग कर जापान करदवार अमेरिकी ब्यापार के लिए खुला जापान में आधुनी के फिरन के भिक्रिया की सुरुआत मौत सुहित्तों ने की 1872 में जापान में सैनिक सेवा हैनिवार प्रदी गई थी 1905 में जापान ने रूस को हराया जापान रूस सेवत की सवापती 5 सेप्टमबर 1905 को फार्ट्स माउथ की संधी के द्वारा हुई जापान रूस सेवत की सवापती 5 सेप्टमबर 1905 को फार्ट्स माउथ की संधी के द्वारा हुई थी जापान ने 1931 में अपनी समराजवादी आकांचाओं की पूर्थी के लिए मंचुरिया पर आप्मण किया 20 मार्च 1933 को जापान ने राष्ट शंग की सदस्ता त्यागडी पीत आतंग से जापान को संभोधित किया जाता था दुतिये विशेवत में जापान ने धुरी राठ पसा दिया अमेरिका ने जापान पर परमाडुगं 6 अगस्त 1945 को हीरो सीमा पर गिराया या अमेरिका ने जापान पर पहला अडुबं 6 अगस्त 1945 को हीरो सीमा पर गिराया दुतिये विशेवत में 10 सेप्टमबर 1945 को जापान ने आत्म समर्पन करती ला हीरो सीमा और नागसाकी पर अडुबं गिराया जाने के कारण जापान ने दुतिये विशेवत में आत्म समर्पन करती ला याद रखना हीरो सीमा और नागसाकी अब बात कते हैं आगे दुतिये विशेवत के बार ने दुतिये विशेवत की शुरूआद 1 सेप्टमबर 1949 को भी कभी 2 सेप्टमबर 1945 इसमें 61 देशों ने भाग लिया दुतिय विश्यूत का ततकालिम कारण था जर्मनी का ओलेंड पर आखमा दुतिय विश्यूत के दौरान जनर्वन जनरल रोमेल का नाम डिजर्ट आउक्स रखा गया म्यूनिक म्यूनिक पेक्ट सेप्टमबर 1934 में सपन हुआ जर्मनी ने वर्षाई की संधी का उलगन 1935 में किया इसमेन में गरे रिद हुआ 1936 में सेट प्रूप से इटली ये उन जर्मनी का पहला से कार हुआ इसमेन जर्मनी ग्वारा सोविये संग पर आखमड करने की युजना को ओप्रेशन बार वोसा कहा गया 23 अगर्ष को जर्मनी रूस आखमड समझोती पर स्था प्रूप जर्मनी ने रूस पर समझोता उलगन कारुप लगा कर उस पर जून 1947 में आखमड किया जर्मनी की ओर से 22 में 10 जून 1940 को इटले ने प्रमेस किया अमेरिका का 22 में प्रमेस हुआ आट सेक्टमबर उन्नी सेक्टारीस को 23 विसेउद के समय इंगलेंड के पिदार मंत्री थे वेस्टन चर्चिल और अमेरिका के राष्पति कों थे फैंकलीन डी रोजवेल्ट याद रखिए दूतिय विसेउद के समय इंगलेंड के पिदार मंत्री वेस्टन चर्चिल यह अमेरिका के राष्पति फैंकलीन डी रोजवेल्ट इंगलेंड की सांदार अलगावादी नीती के विचारक थे सैली सेवरी वर्साइगी संदी को आरुपिस संदी के नाम से भी जाना जाता है दूतिय विसेउद में जर्मनी की पराजय कसे रूस को दिया जाता है दूतिय विसेउद के दोरा अनवे एरिका ने 6 अगस्त 1945 को जापान पर अडूगम गिराया था दूत्राश्ट्य विसेद्न मित राश्टों दौरा फराजित होने वाला अंतिमदेश था जापा अमेरिका ने हेरो सीमा पर फैट मैं याद रखना यह वैसा याद पर अमेरिका ने हीरो सीमा पर फैट मैन नंगासाग की पर लिटल बॉय नामक एटमम जो 100 मेगावार्ट का गिराए गया था अंतराष्ट ये चेत में दूतिया विस्यूत का सबसे बड़ायों स्यूत्राष्ट संग की स्तापना है वियाद रखें जापान पर फिटमैन धीरो सीमा पर बम गिराए गया और नागा साकी पर ग्लिटल वाय चलिए तो ये था मारा विस्व का इतियास